आज से जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो काफी अवेटेट सब्जेक्ट है CPC ना Code of Civil Procedure, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे और जैसा मैंने आपको बताया है कि this is not just a revision, सिर्फ यह नहीं होगा कि मैं आपको section section बता दूँ और चीज़ें बता दूँ क्या problems में आती हैं, हम ची CPC में तो वह requirement आप सब समझते हैं कि कितनी जादा जरूरी है वैसा तो हरी subject में है, बहुत clarity के साथ इस subject को पढ़ने की कोशिश हम लोग करेंगे, बहुत सारी terminology CPC से related आप सब जानते हैं, जो आपको परेशान करती है, cause of action क्या होता है, subject matter क्या होता है, same title क्या होता है, decree, order, judgment तीनों में क्या difference है, preliminary degree क्या है, final degree क्या है, partly preliminary, partly final क्या है, यह बहुत सारी चीजें CPC से related है, जो लगबाग हर law student को परेशान करती है, और मेरी पूरी कूशिश रहेगी कि आगे जो हम यह 6-7 classes CPC के करेंगे, इसमें वो उन चीजों पर मैं आपको पूरी clarity दे पाहूं, I'll try my best तो start करते हैं, CPC पढ़ने civil procedure code और आप जैसा कि जानते है, it's a procedural law, it's a civil procedural law, ठीके, तो जिस तरीके से हमने CRPC को पढ़ा था, जिस तरीके से मैंने आपको एक CRPC का lecture recommend किया था, जो इस crash course का part तो नहीं था, जो मैं पहले ही YouTube पे upload हम लोग कर चुके थे उसको, कि CRPC पढ़ते कैस हैं, उस lecture को जरूर आप देखिए, तो आपको पूरा overall a holistic idea लग जाएगा about the complete subject, about the framing, क्या चीज CRPC हैं बताई गई है, उसका purpose क्या है, क्यों लिखा है, कहां से वो आया, और जो पूरी chain होती है criminal case की, उसमें कहां fit होता है, कौन सा chapter, कौन सा provision, उसकी जानकारी के लिए वो lecture थ मैं आपको पूरी एक civil suit की story बताऊंगे, और उसमें सारी चीज़े, आपको ऐसा लगता है CPC को देखके, कि ये बहुत ही भायानक subject है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, बहुत interesting और बहुत easy subject है CPC, अभी जब हमें discuss करेंगे, एक suit की कहानी, उसमें वो सारी चीज़ें आ कि ये क्यों लिखा है, कहां लिखा है, वो आपने एक बार जान लिया, तो CPC आपके लिए बहुत easy subject हो जाएगा, believe me, तो आज के class में मैं वो ही काम आपके साथ करने वाला हूँ, आपके पास CPC का bear act होना चाहिए, एक notebook और एक pen होना चाहिए, कुछ traditional चीज़ें हम लिखते जाएंगे, बाकी bear act आप रखिए, आज सिरफ और सिरफ content पर बात होगी, content का काम है, आपके पास वो होना चाहिए, चीक, तो मैं आपको overall पूरा idea दे दूँगा, इस subject का, क्योंकि इसको start, section wise, इसको start करने के पहले, ये बहुत जरूरी है, कि आप इस subject से थोड़ा familiar हो जाए इस पूरे act को समझ लें, इस पूरे code को आप समझ लें, कि इसमें है क्या, क्या लिखा है, क्यों लिखा है, ये सब समझ में आ जाएगा, तो एक-एक order के अंदर के rule या section के अंदर का meaning आपको बड़े अराम से समझ में आएगा, इसलिए कोशेश हम उस approach से चलने की करेंगे, और जैसा मैं बता चुका हूँ, लिली, CPC की classes होंगी, total seven to eight classes, that's it, इतने में हम पूरा CPC cover करेंगे, तो चलिए देखिए, CPC क्या है, कि civil का एक procedural law है, आप जानते हैं, laws को broadly divide किया है, criminal और civil laws में, criminal से related substantive law भी अपन पढ़ चुके हैं, that was IPC, और criminal का procedural law भी हम लोग पढ़ चु अब आप जानते हैं कि procedural law का काम क्या होता है, या procedural law का purpose क्या होता है, substantive law क्या करता है, substantive law parties के right बता देता है, और उसके लिए एक remedy बता देता है, अब जिस व्यक्ति का right violet हुआ है, उसको remedy तक ले जाने का जो पूरा process है, वो सब procedural law में दिया है, सेम चीज आपने IPC और CRPC के connection मे देखी है, अगर आपने CRPC अपने दिमाग में बिठा लिया है, तो same lines पे, काफी similarity है procedure में, same lines पे हमारा चलेगा CPC, CPC में भी क्या है, कि जैसे कोई भी civil law है, substantive civil law आप कोई भी उठा लेजे, उसमें rights दिये हैं parties के, और remedies दिये हैं, कि अगर right का violation होगा, तो क्या remedy आपको मिलन हैं, अब उस right के violation से remedy तक का जो सफर है, ये तय कराता है, ये procedural law जिसको हम कहते हैं, CPC, जैसे एक example से C-scope and start करते हैं, आप समझें, simple contract act आपने पढ़ रखा है, लगवग आप सभी ने contract act पढ़ रखा है, Indian contract act आपको बताता है, कि कैसे एक valid और enforceable contract existence में आएगा, है ना, formation कैस कैसे होगा, और अगर उसका breach, breach कैसे होगा, ये भी बताया है, Indian contract act ने, और अगर breach हुआ, तो उसके बदले में party को remedy क्या दी जाएगी, आपके और मेरे बीच में contract हुआ है, अगर मैं उस contract को breach कर देता हूँ, breach मतला मैं अपनी obligation को fulfill नहीं करता हूँ, जो मैंने लिया है, contract के तो remedy प्रस्क्राइब करी है, Indian contract act ने, जरा comment box में बता दीजे, कौनसी remedy देता है, Indian contract act, in case of breach of contract, कौनसी remedy देता है, contract act, कौनसी remedy देता है, Indian contract act, क्योंकि civil की remedies दूसरे acts में भी है, ये सारे भी आपने बढ़ा होगा, specific relief act, damages, that's correct sanskriti, damages दिये हुए है, contract में जो remedy है, वो primarily damages है, उसक compensation दिला दिया जाएगा, civil का basic purpose compensation दिला नहींगा, इसके, अब compensation के अलावा, specific performance भी आप contract की ले सकते है, specific performance अगर लेना है, specific relief act आपको भी दिलवा देगा, जैसे मानलीजे, अगर मानलीजे, मैं आपके साथ एक contract करता हूँ, आप में से कुछ student ने, इसी live series में, ये भी request करी थी कि सार मेंस वाले subject भी पढ़ा देना, यूपी के local law अगेरा यहाँ, यूट्यूब पे, आप में से कितने लोग चाते हैं कि यूट्यूब पे वो lectures भी हो जाए, मेंस के, आप में से जो चाता हूँ कि यूट्यूब के lectures भी हो जाए, मेंस वाले, इस, आल राइट, तो काफी लोग है, कुशान, तन्वीर, नीला, मियाश, सब चाहरे हैं कि हो जाए, चलिए मैंने आप से प्रेमिस कर दिया, कि ठीक है भाई, मैं आपको local laws भी करा दूँआ यूट्यूब पे, लेकिन आपको पता है कि मैं बहुत ही मतलब ही वेक्ती हूँ और बिना मतलब कि मैं कुछ करता नहीं हूँ, ठीक है, और मैंने आपके साथ एक agreement किया, कि बटा, अगर प्री होने तक, 12 फरवरी तक, आप इस चानल के सब्सक्राइबर को 25,000 तक पहुचा दीजिए, वीडियो शेयर करके, लाइक करके, चानल सब्सक्राइब करके, दूसर तनवीर ने कहा है कि क्लेम नहीं कर पाएंगे, मैं कह रहा हूँ, इसको अपन लीगल इंटेंशन ले आएं, मैं तनवीर के साथ एक agreement कर लेता हूँ, register कर लेते हैं, stamp कर लेते हैं, लीगल इंटेंशन आना चाहिए, बस, consideration हो जाए दोनों के लिए, कि आपने मुझे promise कर दिय कर दिया, अभी उस पर मज जाए एक contract की legality पर, आप process समझी है, कि मान लीजे, आपने ये बात कह दी, मुझे आपने ये promise कर दिया है, कि sir, 25,000 बक्या आपके, लेकिन आपको फिर पढ़ाना पड़ेगा, मैंने खाटी के contract में अपन agree हो गए, अब जैसे ही, मान लीजे 25,000 subscribers ह हो जाते हैं इस channel के, लेकिन मैं आपको means पढ़ाने से मना कर देता हूँ, मैं बोल दूँगा भाई, यही तो थी मेरी ninja technique, subscriber बढ़ागे, अब नहीं पढ़ा रहा हमें, this is called breach of contract, अगर वो valid contract है, तो अब ये contract valid था या नहीं, इसके लिए आप सुर्सेंटिब आपड़ेंगे, Indian contract act में लिए वाताया गया है, whether it is enforceable or not, अपन मान लेते हैं, अपन मान लेते हैं कि enforceable है, था ये enforceable, अब आपके साथ ये जो contract का breach हुआ, इस contract के ब्रीच के बदले में, आपके पास क्या remedy है, आप मुझसे damages compensation मान सकते हैं, या आप मुझे compel कर सकते हैं, अपना obligation fulfill करने के लि कहा specific performance मिलता है ये आपको पता चलेगा, contract और ये बढ़के, कि personal skill involved है, तो मिलेगा ये specific performance, चलो specific performance की मिलेगा, damage तो मिलेगा, ये सारा, आमने इतनी मेहनत करी थी, आपके वीडियो सकते share किये तो उसके बाद भी आपने पढ़ाया है, ब्रीच तो हुआ है, आप damage तो हमने, अ आप क्या करेंगे, basically, आप court जाएंगे न मेरे against, क्यों जाएंगे, क्यों कि मैंने आपके एक legal right का breach किया है, और वो legal right कैसा था, civil legal right था, उसके बदले में आपके पास civil remedy है, जसको पन केतने damages या compensation, आप contract act में ये तो बता दिया, कि कभे contract valid होगा, enforceable होगा, नहीं होगा, उसक कैसे मिलेगी ये नहीं बताया, इसलिए scene में क्या आया, CPC आया, CPC आपको बताएगा कि वो remedy आपको कहां जाके लेना है, कौन ले सकता है, कैसे लेना है, इन सारे सवालों के जवाब आपको इस code में मिलेंगे, CPC में मिलेंगे, तो logical, मैं बता रहूँ, आपने ये जो orders, orders प महँचा दिया, लेकिन मैंने मना कर दिया फिर भी पढ़ाने से, अब आप कहां जाएंगे, code जाएंगे, आप कौन है, अग्रीवट वख्ती है, जिसके right का violation में, एक term आपने CPC में सुना होगा, जो कि बहुत regularly आपको देखने को मिलेगा, उसको कहा जाता है, cause of action, इस term को क् cause of action, यह सुना है आप सबने, कई जगे मिलेगा, जो टी काट अब पढ़ोगे तो वहां भी मिलेगा आपको, और मैंने क्या कहा, इन सारे terms को समझ के calling अपने, रटना ही नहीं, यह सब कुछ समझेंगे, सेम title का क्या मतलब होता है, subject matter का क्या मतलब होता है, everything, cause of action का क्या जा रहे हैं, आप अगर मेरे against court जाना चाते हैं, कि action लेना चाते हैं मेरे against, इसका कारण क्या है, cause क्या है, कारण यह है कि आपके पास एक legal right था, जिसका मैंने violation किया है, आपके और मेरे बीच में एक valid contract था, उस contract से आपका legal right arise हुआ था, और मैंने उस right का कर दिया है violation, इसलि legal right था, कौन सा right था, contractual right था, आपके और मेरे बीच में contract हुआ था, जिससे आपका यह right arise हुआ था, और क्योंकि मैंने अपना obligation फुल्फिल नहीं करा, इस वज़े से आपके उस right का क्या होगा, violation, इसी को collectively आप कहते है, cause of action, cause of action, cause of action मतलब action करने का court जाने का जो कारण है, I hope that that's cause of action, so legal right plus its violation is cause of action, इसलिए आप court जाएंगे, आप देखिये, यह तो होगे contract की बात की, contract में आप इस करन से court जा सकते है, मेरे against, आपका जो right था, वो कहां से derive हो रहा था, contract से arise हो रहा था, हो सकता, आपके पास एक property हो, आपके पास घर है, जिस पर किसी और ने कभजा कर ल उस घर का उनर है, उसके दादा ने अपनी वसीयत में लिखके गए थे, कि हमारे पोते का होगा यह घर, जादा ने कहा था, यह important नहीं है कि नालयक, important ही है कि हमारा पोता है, इसलिए हम उसको घर देखे जाएंगे, और उस person को वो घर मिला था आपने दादा से, उनर था वो किसी और ने आके उस पर कबजा कर लिया, उसका राइट है, उसका राइट है, उसका राइट कर रहा है, उसमें रहे के वहाँ कबजा करके, so this legal right plus its violation gives a cause of action to that person, कि भही आप चले जाओ civil court, वहाँ जाके possession क्लेम कर लेना, वहाँ जाके possession आप मांग लो, court में जाके, ऐसे आप multiple cause of action सोच सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, legal right उसका violation तो एक cause of action, वो contract से भी आ सकता है, वो किसी दूसरे civil law से आ सकता है, किसी भी substantive law से आएगा, substantive law basically क्या है, right और remedy की बात करेगा, procedural law उस agreement को remedy तक पहुचाएगा, अब क्या कारेक्राम होगा, कैसे होगा, logically आप समझेंगे, तो C cause of action की अपन बात कर लें, जो व्यक्ति है, वो क्या करेगा, एक civil suit फाइल करेगा, criminal case कहा जाता है, civil में उसे अपन suit कहते हैं, उस proceedings को, सो इधर होगा क्या, एक suit, ये suit कौन फाइल करेगा, कौन फाइल करेगा, तो parties देखनी पढ़ेंगे, कौन फाइल करता है, suit भाई, अग् क्या कहते हैं, plaintiff कहते हैं उसे, जो अग्रिवड वक्ति है, ये जो plaintiff जाएगा, अपने राइट को enforce कराने, किस के अगेंस जाएगा, defendant के, जिस वक्ति ने उसके राइट का violation किया, so defendant के अगेंस, यहाँ defendant कौन हूँ, मैं हूँ, क्योंकि मैंने आपसे promise किया था कि आपने इन proceeding के अपने बात करें थी, तो society को crime से protect करना, किसकी responsibility, state की, इसलिए criminal case में institute कौन करता है, prosecution किसकी तरफ से होता है, state government की तरफ से, victim जाके case file ने करता है, वो जाके report करता है, government को, कि मेरे साथ यह offense हो गया है, अब आप मुझे remedy दिलाइए, सरकार अपनी तरफ से prosecution करवाती है, criminal code म यहाँ ऐसा नहीं है, civil में, आपके right का violation हो, आप खुच जाएए, तो plaintiff जाएगा, किसके against, defendant के against, अब यह जो suit institute होगा, अब देखो इसी में technical terms आते जाएंगे, CPC के, suit institute होगा, institution of suit, कैसे होगा, यह institution of suit, through a plaint, यह वक्ति जब court जाएगा, तो कुछ document, कुछ वर्चा वर्चा लेकि जाएगा, अपना matter बताने के लिए, इसको आप कहते हैं, plant, plant लेके यह वक्ति जाएगा, court में, अब यह जब अपनी plant लेके court में जाएगा, इसकी बात सुनी जाएगा, जनरल को सीचर अभी बता रहा हूं, उसके बाद एक चीज पर डिटेल में आएगे, यह वक्ति plant लेके जाएगा, court में, तो फिर court इसके matter को देखेगा, सुनेगा, अभी detailing और आएगी इसमें, कि इतनी आराम से court convince नहीं होगा, लेकिन पहले एक प्रीफ समझ है, कि यह plant लेके court पहुंचा है, court ने देखा, उसके बाद वो क्या करेंगा, हाँ बाई, किसने करा तुमारा र लिखके देगा court को, उस document को कहते हैं, अपन क्या, return statement, जो यह defendant लिखके देगा, उसको अपन क्या कहते है, return statement कहते है, यह अपना defense file करेगा, अपना पक्ष रखेगा court के सामझे, उसके बाद आप दोनों के बीच में argument होगा, पूरा सब करेकरम चलेगा, और end में कहां पूचेंगे एक judgment की तरह, end में होगा एक judgment, अब आप जानते हैं, CPC में सिरफ judgment से भी नहीं होता, judgment के साथ एक चीज और आजाती है इदर पे, जिसको हम कहते हैं, decree, और इसके साथ एक और term use होता है, that is called order, order, दो सब अला जो अपने आप, तो जब यह matter decide होगा, उसको कहते है judgment, जो finally decide होगा, कोई एक judgment देंगे, criminal case में भी या तो equitable होता है, या तो conviction होता है, इधर पे judgment किसे कहते हैं, उस detailed statement को, आप जिस भी conclusion पे पहुंचे, उसका जो पूरा detailed statement है, वो judgment है, इसमें पूरे reasons होँगे, क्यों आपने यह decide किया, अगर आपने मेरे against suit file किया है, और court ने formal expression को, जो भी adjudication है, एक word आएगा, adjudication, adjudication मतलब to decide, जब court या judge कोई चीज़ decide करते हैं, उसको अपन कहते हैं, इस adjudication के formal expression को आप decree कहते हैं, तो फिर यह judgment क्या थे, आप क्या रहो कि जो decide किया, वो decree है, उसका formal expression, फिर यह judgment क्या है, judgment पूरा detailed statement है, कि हम अगर एक conclusion पे पहु अब जिसके भी favor में वो आया, माली जो उस व्यक्ति के favor में आया, जिसके घर पे कबजा कर लिया गया है, तो पूरा उसमें detailing, judgment में पूरी detailing बताई जाएगी, सारी चीज़न के साथ, क्यों ये decide किया है, court ने कहां से आपने अपना title derive किया था, ये वो पूरा statement, लंबर वो बिल्कुल आप लूंग की तरह है, कैसे आप लूंग की तरह है, आप करें सर ये समद बता हो, आप तो ये बता हो, exam में क्या पूछा जाएगा, ये कहान ही नहीं सुननी है, हामें समझना ही नहीं सब्जेक्ट, हामें तो आप परी के question बता दो, बाई आते थे जो कहते पेच का, आपने सारी उसमें है, अपनी reasoning दे दी, पार्टी को इससे मतलम नहीं है, उसको अपना right देखना है कि मेरे right का क्या हुआ, क्या decide हुआ मेरे favor में, तो basically जो हम कह रहे हैं कि एक formal expression होता है, adjudication का decree, decree में वो काम की बात लिखी रहती है, judgment में सब कुछ लिखा रहेगा decree उस adjudication का formal expression है काम की बात, possession किसको दिलाई जाएगी, right determined हो जाएगा conclusively आपका, कि ये घर आपका है या नहीं है, ये होता है formal expression, इसको कहता है decree, क्योंकि जंता इसमें जाना नहीं चाहती है, इससे मतलब ही नहीं है, आपने क्यों decide किया, कैसे decide किया, हमें मतलब ही नहीं है, आप तो हमें बताओ, घर मिलेगा कि नहीं मुझे, इसने illegal possession ले रखी, वो किया रहा सार, बताओ, घर खाली करना है कि यान मत दो, कहां से आपने क्या, नहीं चाहिए, हमें तो आप बता दो, क्या करना है, खाली करना है कि रहना है, उस adjudication को दिया जाता है, इंदी form of decree, and that's the basic difference between judgment and decree, judgment वो पूरा descriptive document है, कैसे court उस conclusion तक पहुचा है, conclusion भी उसनों, उस conclusion तक कैसे पहुचा पूरा, जनता को इससे मतलब नहीं, जनता को तो चाहिए, आप तो लिख के देदो, हमारा है कि नहीं, घर बात कतम, हमें मतलब ही नहीं, check, तो वो document लेके, काम कतम, आप decide हो गया जिस वक्ति ये घर पे जबरजस्ति कबजा किया गया था, decide हो गया कि भया, possession का अधिकार आपका है, आपको ये मिल गई decree, पूरा judgment भी था, आपने अपने काम की बात ले ली, decree, उस adjudication का formal expression आपने ले लिए, लिखके देदिया court ने, कि बटा possession का अधिकार तुमारा, क्या इधर पर बात खतिम हो जाएगी, अभी नहीं होगी, आपने criminal proceeding में भी देखा कि trial court के judgment के बाद, अपील में जाते हैं, इधर भी जाएंगे, लेकिन इधर एक कहानी और है, वो कहानी यह है, क्योंकि आप जानते हैं, कि जो जानता है हमारी, वो इतने आराम से चीज़ें और बाते हैं, मान ले, इसा होता नहीं है, अब court ने बोल भी दिया, decree भी देती उस गरीब के favor में, जिसके घर पर कभजा कर लिया गया है, उसके favor में decree होती है, जिसके favor में decree होती है, उसको बोलते है, decree holder, जिसके against यह judgment दिया गया, जो हरा है, जिसके against judgment दिया गया, उसको बोलते तो आपको लगता है कि वो पैजेशन दे देगा ऐसा बिल्कुल नहीं होता है मैं आपको कितना ही समझा दूँ कि बेटा थोड़ा समझ के पड़ो लेकिन नहीं है तो आप कोटने भले यह बोल दिया कि जिस वेक्ति को आपने घर जिससे चीना है वो हगदार है इस घर के अब आपको क्या करना पड़ेगा और एक्जेक्योशन भी कराया जाएगा सेंटेंस का जो भी सेंटेंस दिया जाएगा उसका आपने पड़ाए क्रमिनल में जब उपन चेप्टर पढ़ रहे थे सी आर पीसी में लिखाता है कि अगर डिट्स पनेल्टी है तो लिखेंगे क यहां पर आपने लिख दिया आपने जज्ज्च्मंट दे दिया आपने डिक्री बनाके देदी कि वहीई यह आप में प्रसेशन के अग्दन है कि एतनी से काम ने चलेगा सर पॉसेशन दिलवाईए उसको प्रसेशन दिलवाईए इस तो यह वेक्ति जिसके फिवर में डिक लेकिन मेरे जैसे सात्रिक और नेक शरीफ व्रक्ति कब्जा करते नहीं है इसलिए संभावना कम है कि वो आराम से मान जाए बात अगर विक्री आने के बाद को खाली कर देता है वेलिंगोड कोई समस्या नहीं है बढ़िया है चुप चाप चला गया हो लेकिन जिस व्रक्ति इसना कब्जा किया वो आराम से जाने वाला अगर नहीं है वो खाली नहीं कर रहा है तो फिर यह एक और प्रसीडिंग चालू करेगा उसको कहते हैं एक्जेक्यूशन और जैसे सूट स्टार्ट होता है विद अप्लेंट एक्जेक्यूशन प्रसीडिंग करने के लिए दी इस जच्च्च्च्च उसके लिए होता है एक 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 एक्जेक्यूटिंग खोट उसके बारे में पनबढ़ेंगे वहीं जाके आप एक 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 एक्प्लिकेशन डिक्री मिलने के बाद अभी कहनी खतम नहीं तो देखो डिक्री का कम्प्लाइंस हो जाए खुद भाखु जिसने जबरजस्ति कभजा किया वह अपील करने जा रहा है तो अभी वह कारेक्रम भी चलेगा अपील भी चलेगी सांथ और एक्जिक्यूशन प्रोसीडिंग भी चल सकती है इस से रिलेटेड आप पढ़ेंगे रेस्टिटूशन रेस्टिटूशन यह होता है कि मान लीज इतनी बात आप common sense से भी समझते है कि that's how a proceeding is proceeded इस तरीके से proceeding होती है इतने में कोई problem नहीं आए होप आपको अब अपन जाएंगे थोड़ा detail में इन चीज़ों की और वहीं सारे order chapter हर चीज़ की बात करेंगे अब समझिए यह जो पूरी कहानी इसके बीच में भी बहुत इसमें आप एक बात यह समझी है कि आपने दो चीज़ें देखी है section लिखें और order लिखें पहले में उस कहानी को clear करते हैं एक तराफ आपको दिख रहे हैं sections और दूसरी तराफ आपको दिख रहे हैं orders और rather I should say section की बजा इसको अपन करते हैं parts और parts किसका collection है अलग-अलग sections का बहुत सारे sections को अलग-अलग parts में divide किया गया है जो similar type के provisions होते हैं उसको एक part में रख देते हैं यह बात आप समझते हैं IPC में भी अपनने पड़ा था एक parts separate offenses against human body human body के अगेंस जितने offenses हैं उससे related सारी कहानी एक particular part में ऐसे ही CPC parts में divided हैं जिसके सब part है section और जो अले दूसरा जो part division किया गया वो orders के form में हैं और orders subdivided हैं into rules orders का subdivision क्या है rules तो बहुत सारे rules लिखे हैं जिनको different orders में बाठ दिया गया अब यह कहानी क्या है section क्या है order क्यों है यह दो अलग-अलग बात ने इदर IPC में तो ऐसा नहीं था CRPC में तो ऐसा नहीं था है इसमें क्यों है बात समझना यह जो portion है यह जो section वाला portion है यह substantial portion है, यह बताएगा कि कैसे उस judgment, कैसे उस right के breach के बाद आप judgment तक पहुँच रहे हैं, क्या करना है भी सिकलिए, क्या आपको बताएगा कि suit institute होगा, कैसे होगा यह नहीं बताएगा, section बताएगे कि हाँ suit institute होगा, यह बताएगे कि execution होगा, decree का, कैसे होगा, इधर बताएगे, तो basic difference अगर अपन इधर समझें, order और parts या rules या sections के बीच, तो यह basically आपको बताता है, कि क्या होना है, होना क्या है, वो, कैसे होना है, उसका detailed procedure, that is, orders and rules, कैसे किया जाएगा तो यह क्या और कैसे का difference है, basically, यह elaborated rules है, इसलिए आप देखेंगे, कि जो sections है, उनके corresponding orders है, detail में बताएगी है बात, जरूरी नहीं कि दोनों के बराबर मिलें आपको, बहुत सारी ऐसी बात नहीं है, तो sections में complete हो गई, order की जरूरत ही नहीं उसके लिए, उसकी थोड़ी बहुत, जो detailing थी, वो section में दे दी, but that is the basic difference, अब जो समझ से आपको आती है कि कौन सा section सर किस order के साथ पढ़ना है, कौन सा rule पढ़ना है किस के साथ, तो वो आपकी समझ इसलिए नहीं आ रहा है, क्योंकि logic समझ नहीं आया proceeding का, एक बार meaning समझ में आगया कि क्या चल रहा है, तो फिर आपको ये सवाल किसी से पूछने की जरूरती नहीं पढ़ेगी, रोज बैटके ये वीडियो देखने की जरूरती नहीं पढ़ेगी, कैसे पढ़ते हैं CPC, कैसे करें judge बनने की तयारी, इतना देख लिया है, कैसे करें judge बनने की तयारी, कि बोला के पूछ लो किसी aspirant को कि यहां भाई हो गई, तयारी, कैसे करोगे, सोच लिया है, तो aspirant आके करता है, तो इसा एक दम, immediate नहीं सूचे, सूचेंगे, तो फिर क्या देख रहा हो बटा, बढ़ाई कर लो, बेरेट उटा के पर, कितना motivation क्या च इधर आईए, तो यह जो sections और parts हैं, यह बताएंगे कि क्या करना है, और उसका detailed version मिलेगा, इधर की वो कैसे होगा, अब इधर लिखा है, कि जब plant आ जाएगे, तो defendant को बुलाया जाएगा, समन बेच के बुलाएंगे, यह लिखा है, उस समन के पूरे rules क्या है, कैसे जाएग corresponding एक आपको order मिलेगा, उसमें बहुत सारे rules मिलेगे, कि समन कैसे जाएगे, किसको जाएगे, क्या होगा, और आगे का पूरा खारे क्रब, that's the only thing, जो यह दोनो बाते, जो यह दोनो चीज़े reflect करती है, sections और rules, और कुछ नहीं है, इस से जादा कुछ नहीं है, इतनी सी बात ह समझ में आगया यह, yes or no, इसका क्या काम है, उसका क्या काम है, समझ में आगया है यह, समझ से नहीं है इदर, तो बढ़ जाओं मैं आगे, orders rule, चलिए, बहुत बढ़िया, अब आईए ज़रा उस कहानी पर दुबारा, क्योंकि अब हम डीटेल में एक एक चीज़ देखने वाले हैं, अब हम एक एक चीज़ बहुत डीटेल में देखेंगे, कि जो पूरी आपने इत्ते अराम से जो हमें बता दिया है कि यह, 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 यह कहानी और यह, यह, चीज़ें होती हैं, ज़रा उसको अपना डीटेल में देखेंगे, देखिए, हुआ क्या था, आपके पास एक कॉज़ आपके राइट का वाइलेशन हुआ है, आपके जो आपने हिंदी में कहानी सुनी है, इसी में तोड़े टेक्निकल वर्ड अपन लाते जाएंगे, जो CPC नहीं उसका रहे हैं, ले देकर लिखा यह हिसाब है इसलिए परिशान है आप, या फिर हिंदी में लिखा है तो भया ना कि हिंदी लिखी है, वो भी समझ में नहीं आपन अलग ही टाइप फिल हो गया, अपने को ना इंगलिस समझ में आपकी में ज्यादा ही नहीं है, अपने को चाहिए बीच वाला हिसाब, तो आईए उस बीच वाले हिसाब में आज समझ लेते हैं, तो अब ये जो है कि आपको स्टार्ट करना है, आपको सूट शुरू क क्या करेंगे उसके लिए, तो हमने देखा, जो जिस वेक्ति को, जो अग्री वेक्ति है, जिसके राइट का वालेशन हो, वो एक प्लेंट लेकिया, एक डॉक्यूमंट, अपना केस बताओगे ना कोट को, उसके लिए क्या लाओगे, तो बस यही लिखा है CPC में, आप ज़ सिर्फ कंटेंट उपन करिया, वही सारी कहानि में आपको समझा दूँगा उस कंटेंट का, सबसे पहले देखिए, सेच्छन 26 इसके ऊपर एक हेडिंग लिखी है, इंस्टिटूशन ऑफ सूट, सूट कैसे इंस्टिटूट होंगे, सेच्छन 26 बताएगा कि प्लेंट से इं इंस्टिटूशन ऑफ सूट, अब वहां बता दिया प्लेंट से होगा, उससे ठीट थोड़ी से डीटेल बात इधर मिल दाएगी, क्योंकि क्या डिफ्रेंस है, सेक्षन और और रूल में, सेक्षन में बता दिया है, क्या करना है, वो बताएगे अपन, यह एक तो और मिल ग कहा करना है, तो यह सूट फाइल हमें करना है, कोट में, अब कौन से कोट में सूट फाइल होगा, किस कोट का जूरिस्टिक्शन है, कौन इंटाइटल है, क्या ले सकता है, क्या मैंटर नहीं ले सकता, यह सब पढ़ना पढ़ेगा, जैस और नो, किस कोट के पास जाना है, यह सब समझना पढ़ेगा या नहीं समझना पढ़ेगा तो CPC के content portion में आ जाएंगे वापर section की तरफ कि अब देखिए किस court में आप जाएंगे तो court जिसका jurisdiction है उसके पास जाएंगे जिस court का jurisdiction है उसके पास जाएंगे CRPC में आपने jurisdiction दो तरीके से देखा था एक था territorial jurisdiction और एक था आपका power wise jurisdiction कि कितना आप punishment दे सकते हैं उसके basis पे section 829 CRPC का इधर पर जो jurisdiction है वो तीन तरीके का है वाई साब एक आपका pecuniary jurisdiction कि आपके suit का valuation कितना कित्ते का suit है matter में जो subject matter है उसकी value क्या है कितने रुपे का इसको कहते है pecuniary jurisdiction territorial jurisdiction obviously दे सब्सक्रावाद में यह देखना पड़ेगा आपको तो territorial jurisdiction भी बताया गया है किसका रहेगा इसके अलावा एक होता है subject matter jurisdiction आप court को अगर एक specific subject matter दे दिया है कि आपको सिर्फ इसमें deal करना है तो आप सिरफ वो deal करेंगे specific subject matter का अलग court बना दिया है अगर तो आप उसी में deal करेंगे वो matter उसी court में जाएगा particular तो तीन चीज़ें चेक करनी पड़ेंगी pecuniary jurisdiction, territorial jurisdiction और subject matter इन सब के बारे में कहां बताया सब्सक्राइब देखिए section 6, court की बारे में जानकारी चाहिए section 6 देखिए section 6, pecuniary jurisdiction और इसके बाद आप 9 से बीच में भी चीज़ें हैं और important है, मैं आपको basic वो बता रहा हूं जो एक तम important बात हैं जिनको अपन ज्यादा पड़ेंगे, तो फिर आ जाईए 9 to 25 सब इस court के बा जाना है territorial jurisdiction pecuniary subject matter, यह सारी बातें आपको इदर मिल जाएंगी, सबसे पहले जैसा आपने 6 में देखा pecuniary jurisdiction दिया है, उसके बाद 9 के ऊपर heading देखिए जरा, part 1 suits in general में जो subheading है, jurisdiction of the courts and res judicata, jurisdiction दिया court का, section 9 मैं करते है, suit of civil nature की civil court है, वो किस तरीके matter entertain करेगा, यह बताएगा, फिर अब क्योंकि आप court जा रहे हो, तो court यह भी देखेगा, कि दुबारा तो नहीं आगे, same matter लेके, जब एक बार आपको भाईया decide कर दिया है, दो parties के बीच का dispute है, हम decide करके बता चुके दुबारा क्यों हा रहा है, multiplicity नहीं होगी, एक बार दोर देखिएगा इस पूरे CPC में, जो basic purpose है ना इस पूरे CPC का, वो यह है कि multiplicity of proceedings plus unnecessary delay यह नहीं होना चाहिए, मैंने आपको पहले बता है, court अपने जोसा free नहीं है, कुछ भी देख रहे हैं, कैसे करें, तीन महीने में judiciary की तयारी है, इत्ता free court नहीं है, court को चाहिए काम की बार, समझ नहीं है, इसलिए court प पूरी कोशिश करेगा कि मुद्दे पर बात हो, बस, कोई irrelevant बात नहीं चाहिए, सिर्फ काम की बात चाहिए court को, चिक सिर्फ काम की बात चाहिए, और कुछ नहीं चाहिए court को, फालतू बात नहीं चाहिए court को, इसलिए आप बहुत सारे provisions CPC में देख नहीं है, जो इस चीज 15 के उपर देखिए, जरा content में, place of suing लिखाए, कहां जाके sue करना है, कहां suit file करना है, हो सकता property, दो अलग अलग court के jurisdiction में जा रही है, इदर जाए suit file करने, ये सारी बातें आपको इदर मिल जाएंगी, और मान लिजे एक जगे institute हो गया है, अगर transfer करना है वहां से, कैसे होगा, एक court में institute हो गया, उससे उड़ागे transfer करना है, दूसरे के पास कैसे होगा, वो सारी कहानिया आपको इदर मिल जाएगी, 9-25 में, सब मिल जाएगा, इस court से related आपको इदर, जिक तो ये दिया है और क्यों दिया है, ये बात आप समझ लेंगे बहुत अच्छे से, अब क्योंक तो means भी फिरिए, उसकी पढ़ाई करवाईंगे तर, मैं उसका breach कर रहा हूँ, ये एक वेक्ती है, कुशान है, ये जाता है court के पास, मेरे against suit file करने, कि वो नितेश सर ने बोला था पढ़ाईंगे और ये तो फैल गया बात में, इनने पहले समझाया था कि selflessly मैं कुछ करता नहीं हूँ, बान लेना चाहिए था बात, लेकिन मैंने कहा मैं selflessly नहीं करता हूँ, तो अगर आपने मेरी requirement फुल्फिल करी तो मैं जरूर करूँगा पिर चाहिए उसके लिए जो हो जाए, और इसा, इतना selfish मुझे लगता इस दुनिया में सबको हो जाना चाहिए, जिस दि पर जाके viewers बढ़ा रहे थे और बाद में जिनके साथ चोट हो गई है, तो पता चला तेनवीर भी पहुंच गया साथ में, पता चला कि अरे वो और भी है, दो पाँच छे और है, तो कोट क्या बोलेगा, बेटा, सबको एकटे लिए, क्योंकि मैंने क्या कहा, कोट के पास ज पार्टीज, क्यों क्यों होंगी पार्टीज, इसको बोलते हैं, पार्टीज तू सूट, क्या बोलते हैं, इसको पार्टीज, क्यों क्यों होगा इसमें, इसके लिए कहा पचाना पड़ेगा, तो जरा ओर बन निकालिए, और बन निकालिए, जरा पार्टीज तू सूट लि ज्यादा नहीं कि यह सब बात आपको मिल जाएगी order 1 में पार्टी की बात कर ली कि कौन प्लेंटिफ कौन करता है तो अब देखते हैं यह प्लेंट क्या चीज है और इससे रिलेटेड अपने को क्या-क्या मिलने वाला है CPC तो अब देखिए आप प्लेंट प्लेंट से रिलेटेड रूल्स कैसी होगी प्लेंट क्या कंटेंट होगा कब वो रिजेक्ट हो सकती है कब वो एक्सेप्ट होगी सब कुछ तो इसके लिए आजाईए order 7 content में निकाल लीजिए यह लिखते जाए ना इधर साथ में सब मिल जाएगा प्लेंट से रिलेटेड कहां तक पहुंची कहानी अपनी आपको जाना था मेरे अगें सूट फाइल करने पहले आपने इंस्टिउट्यूशन देगा कित्ते आराम से साइड में हो लिया सेक्शन ने बस लिख दिया इंस्टिट्यूट करना है सूट थ्रू और उनने बस बता थिया कि सूट इंस्टिट्यूट कैसे होगा है स्सब खॉल अपको बता देगा कि क्या क्या होगा क्या होगा हो अब एक बात और समझेगा, प्लिंट तो आगे भाई सब, प्लिंटिफ ने अपना पूरा मैटर लिखके समझाया, कोट को, कि सर यह यह मैटर है, अब कोट को यह लग सकता है, कि यार अभी इसने, अब जोगो, कोट का क्या है, उसको बचाना अपना समय, उनके पास नहीं है, उनने सरफ काम की बातने चाहिए, तो कोट क्या कोशिश करेगा, कि इसको बहुत comprehensive बनाया जाए, इस सोट को, एक मैटर आप उनके सामने ले गए है, तो कोट यह कोशिश करेगा, कि जित्ती इससे related चीज़ें हो सकती है, सब भईया इसी में decide कर बाले ना, फिर मताना हमारे पूरा मैंने क्या बताया, से का purpose क्या है, समय बचाना, कोट के पास दुबारा मच जाए, से मैटर लेके मच जाए, एक चीज तरफ दौ बार मच जाए, अब माल लीजे, एक रिलीफ मांगने दे, क्या रहे हमेरे पास तो यहाला भी रिलीफ था, हमको तो यह भी मांगना थ भूल गए, थोड़ा सा मांगना, फिर दुबारा कोट के पास जाओगे, तो कोट बगा देगा, इतना टाइंग नहीं हमके पास, इसलिए कोट क्या ensure करता है, कोट यह ensure करता है, कि यह जो suit हो रहा है, यह properly framed हो, इसमें वो सारी बाते आजाए, जो इस matter से related हो सकती है, वो सब पाना चाहिए, इसको technical language में, CPC की कहते है, frame of suit, इसको क्या बोलते है, frame of suit, कैसे frame होना है, यह भी CPC ने बताया, क्योंकि CPC को पता है न, आप तो, आपके पास G1 में है, क्या समय क्या लावा, ताइम में आपके पास, कोट के पास time होना, इसलिए CPC ने इधर भी बता दिया, इसके लिए देखिए, order 2, order 2, clearly लिखा है, frame of suit में, सब कुछ include करना है, उनके जो rules है, वो इसी बात के लिए है, इस order के जत्ते rule है, उनका emphasis बस इसी बात पर है, कि भाया, सब include कर लो, properly frame कर लो, बार बार मताना हमारे पास, दोबारा entertain नहीं करेंगे, भगा देंगे, clear, तो य लिए ये provision दिया, frame of suit का, आगे बढ़ते हैं, इतना समझ में आ रहा है न, तो आगे बढ़ते हैं, अब इसके बाद क्या होगा, देखिए, court ने ये भी देख लिए, कि चलो भाया, proper framing है, जो जो मांग सकता था या व्यक्ति, सब इसने मांग लिया, आजम से, अब इसके बा Summons to Defendant Defendant को समझ जाएंगे, इस से related provision किदर है, तो देखते जाएए, content वाले part में, इस से related section भी मिलेंगे आपको, Summons to Defendant, section 27 देख लिजे जरा, इधर पर आप देख लिजे, section 27 देख लिजे, content में, लिखाए अधर, Summons to Defendant और उस से related, consequential एक दो section और दिये हुआ है, और यही बा कि आगे का, आगे की सारी जो बाते हैं, वो कहां बताई गई हैं, तो आप आगे देखिए, order में, order 5 निकाल लिजे, उसके लिए, corresponding बात समझने के लिए, तो order 5 में देखिए, issue and service of Summon, तो इसके साथ आपको क्या देखना है, order 5 देखना, order 5, पर सहा का doubt है कि जो basics बता रहे हैं, उससे pre clear हो जाएगा, परी किस से clear होगा, यह इस दुनिया में, किसी को नहीं पता, वो आपके पढ़ने से ही होगा, मैं basics इसलिए बता रहा हूँ, ताकि CPC आप पढ़ पाए, यह basics इसलिए हैं, ताकि यह जो डर है, इस subject का, इस barret का, व सवाल बताऊंगा, CPC से, 6-7 classes लूँगा, एक-एक सवाल बताऊंगा, क्या क्या हाएगा, प्रीम है, फोड़ा सबर रखनी की ज़रोच है बस आपको, section 27, order 5, यह बात करता है कि आप कहां नहीं कहां तर कहुंचे, आप कहुंचे court, court decide कर लिया कौन सा है, court ने देख लिया कि properly suit frame होना चाहिए, अब court ने का लाओ, बुलाओ, उसको, जसने right wallet किया, उसके लिए आपना आगे किस पर, summons पर आगे, summons बेजेंगे, किसको बेजेंगे, defendant को, summons बेजना है, यह section 27, इसने बता दिया, कैसे भेजी जाएगी, पूरे rule regulation कितर मिल गए, order 5 में, क्या होगा, कैस plaintiff already है, plaintiff ने already plaintiff देदी है, उसके बाद यह सारा कारेक्रम हो रहा है, summons बेज दिये गाए है defendant को भी, कि भाया तुम्हें भी आना है, अब इसके बाद क्या होगा, appearance होगी, इसके बाद क्या होगा, party की होगी appearance, तो देखिए, इसके बाद एक आपको मिलेगा order, appearance and उसके consequence, consequence क non-appearance के, क्योंकि court ने summon बेज के बुलाया है, अगर नहीं आए तो, मानले जे, वही व्यक्ति नहीं आया, जो suit लेके आया था, आप गय थे मेरे अगे suit लेके court, और आप ही court नहीं पहुचे, date of hearing पे, या मानले जे, जिसको summon बेजाता, वो नहीं पहुचा, तो appearance और non-appearance के consequence बताए जाएंगे आपको, CPC में कि क्या होंगे लिए, उसके लिए देखिए ज़रा, order, order 9 पे आईए, order 9 इसके बारे मां बताता है, कि ठीक है न, समन चलेगा न, अब appear होना आपको, appearance, तो appearance में आप देखेंगे, इधर पे आजाएगा आपका, order 9, plaintiff तो पहले plant लेके आया था, वो भी तो अपना side रखेगा, वो भी तो अपना पक्ष रखेगा, court के सामने, in writing, तो वो रखने के लिए भी, एक separate order मिलेगा, आपको, जिसको बोलते है, return statement, एक और order, return statement, अब इस return statement से related rule, आपको मिल जाएगे, किस में, order 8 में, जिसके लिए देख लिए, order 8, तो यह सम consequences मिल जाएगे, आपको, उसमें, order 9 में, और जो defendant है, वो अपना जो पक्ष रखेगा, in writing, जैसे plaintiff, ने plaint के थ्रू रखा, defendant अपना पक्ष रखता है, return statement के थ्रू, उस return statement के क्या rules होंगे, क्या कहा नहीं होगी, उसमें, किस तरीके से रखना है, क्या content होगा, जैसे plaint का order 7 में दिया था, ऐसे ही return statement का दिया है, order 8 में, order 8 देख लिए, यहीं लिखा है, return statement, set of counter claim में लिखा, उसके परें में मात करेंगे, अब appearance हो गई है, दोनों ने अपने-पने return भी file कर दिया, plant तो पहले ही file हो गए थी, return statement भी file हो गया, सब यह सारी चीज़े हो गई, हमने यह भी दे यह दोनों party appear होती है, तो फिर क्या होगा, parties का examination होगा, so इसके बाद क्या आएगा, एक चीज़ आपका, examination of parties, यह क्यों होता है, क्या होता है, अभी समझ ला, court parties को examine करे ना पहले, कि आप जो matter लेक्या, जो लड़ाई यह आपकी, वो समझ ले ज़रा क्या है, यह जो order है, examination of parties by the court, order 10, यह order आपका 10, इसकी sequence भी में change कर देता हूं, इसको आप वैसे ही लिख लीजिए, जिसमें दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप पहले लिख लीजिए रिटन स्टेट्मेंट, वाग की फोड़ा वाथ ओपर नीचे है, तो वो अपने एंड में एक बार और बेरेट में देखेंगे, जो चीज़ने छूटेंगे, क्योंकि सारी चीज़ने इस कहानी में शायद ना है, कुछ-कुछ बीच में भी आएगा, तो रिटन स्टेट्मे आपका, और ना ही अगया, अब यह सब हो गया, अपियर हो रही है पार्टी, तो क्या करेगा, कोट पहले उनको एक्जामिन करेगा, क्योंकि उसको देखना है, कि वागई कुछ है कि टाइम पस, आपके पास जीवन में समय कहलावाएग क्या, और ताइम पस करने कोट पहु अब जना है थोड़ा मैटर, कुछ है कि नहीं है, इसलिए पार्टी को एक्जामिन कर लेंगे पहले, वहाँ तो क्या होता है, क्रिमिनल प्रसीटिंग में आप जानते हैं, वहाँ पुलिस रपोर्ट पे कॉग्निसंस लिया जाता है, या फिर कंप्लेंट पे लिया जाता है और कंप्लेंट पे भी कॉग्निसंस लेके मजिस्ट्रेट क्या करता है, कंप्लेंट को एक्जामिन करता है, विटनस को एक्जामिन करता है, तब आगे करता है issue of process, यह CRPC में भी मने बताया था, क्योंकि कोट का टाइम फरी नहीं है, और पुलिस रपोर्ट पे तो कॉग्नि इसके बाद करे करें इधर भी तो होना है, इधर भी तो होना है, कोट को इंशार की वापर चीज़ें हैं, क्या हैं देखें तो matter, so examination of parties इसलिए order 10 लेका हुगा, अब इस examination कोई थोड़ा सा आगे लेके जाएं, कि parties से तो बात कर रहा है, इसके बात court यह कहेगा, कि भया, कि जैसे, ठीक है, written statement और plaint आ गया, ठीक है, plaintiff ने plaint फाइल कर दी, defendant ने written statement फाइल कर दिया, that's all right, उसके बाद parties appear, examine कर रहा है court, साथ में यह भी होगा, कि अब आप से, अब उसकी detail में जाया जाएगा, जो matter है, उसकी detail में जाया जाएगा, उन facts को और ढूंडा जाएगा, कि क् हम कहते है, discovery and inspection, इसको क्या कहते है, CPC में discovery and inspection, और आप देखेंगे CPC में discovery inspection कैसे होता, interrogatories के थू, interrogatory का मतलब समझते है, सवाल जवाल, जैसे CRPC में भी आपने पढ़ाता है, कि commission भेजते है, ऐसे witness जिनको बुलाया नहीं जा सकता, उनके लिए commission भेजते है, तो वहाँ भी party क पास अधिकार था कि interrogatories भेजतो साथ में, cross-examine करने के लिए, interrogatories बोले तो सवाल जवाब कर लिए, और facts को ढूंडना है, क्या है, case से related, क्या detailing उसमें जाना है, हमें issue को समझने के लिए, इसलिए क्या होता है, discovery and inspection होता है, इस से related provision आपको मिलेंगे, ज़रा section पर आईए, पहल बीन होगी, उस matter में है, parties के examination से बात नहीं बनें कि और भी चान बीन होगी, so section 30, इतर लिख लिजिए, section 30, और इसी के साथ, order भी, order 11 आपके पास है, इसके लिए, next content में चल रहा है, examination के बाद 11, discovery and inspection, अब जब यह सवाल जवाब आपका सिलसला चालू होगा ना, तो फिर कुछ ऐसी चीज़ा निकल के आएंगी, जो दोनों party मनती है, जैसे आपने मेरे अगर सूटवाई कि इन्होंने हमको बोला था, कि आप अगर यह subscriber 25 के पहुंचा दोगे, तो मैं आपको मेंस के लिए भी local local सब यहीं कड़ा दूँ ह और आप बोले हैं कि इन्होंने प्रीच किया है, अब यह जो dispute है ना मेरे और आपके बीच, इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़े होगी, जो हम दोनों मानते हैं, उसको कहते हैं हम एडमेट करते हैं, जैसे मैं यह हो सकता है, मैं यह माननों गोट के, मैं यह जब जब आप करता हूँ, बट मैंने ब्रीच नहीं किया, बात कुछ और हुई थी, यह जो कह रहे हैं कि इस समय पर पढ़ा ना था, उसकी बात नहीं हुई थी, तो ऐसा हो सकता है कि कुछ चीज़े मैं भी माननों, जो आपने allegations लगाए, मैं कुछ चीज़े मान सकता हूँ, इसको क्या कह कहते हैं, इसको कहते हैं admissions, जब दोनों parties जिन चीज़ें पर अगरी करती है, उसको क्या कहते हैं, admissions कहते हैं, और ये admissions आपको किदर मिलेंगे देखने को, तो वो मिलेंगे आपको order 12 में, अगला order देखिए admissions, हो सकता है कुछ चीज़े मैं माननों, खुदी accept करनों, यहां contract तो हुआ था भाई साब, यह तो हम मानते हैं, तो इसका फाइदा क्या है, अब बात समझना, इन admissions का फाइदा क्या है, फाइदा ही है, फाइदा ही है, पर यहां इसा कुछ बोला है, हमारे बीच में एक agreement हुआ था, यह मैं मानता हूँ, तो आप उस agreement को प्रूफ करने नहीं चा सामने वाला फिर क्यों उसमें क्यों पढ़ना आगे बात किस पर होगी जो आप एलिज करेंगे और मैं डिनाय करूंगा ऐसी बातों पर आगे बढ़ेगा कोड अब कोड को यह देखना है कि बेसिक डिस्प्यूट है किस चीज़ पर कौन से ऐसे इशूज हैं जिस पर आगे हमको डिसाइड करना है कुछ इशूज तो सेटल है ना औरटी होगे ना कुछ इशू तो अब कोड यह कुशिश करेगा कि कौनसी ऐसी बाते हैं जो एक पार्टी कर रही है दूसरी डिनाय कर रही है वो बनते हैं इदर इशूज आगे की जो प्रोसीडिंग होगे उन इशूज पर चलेगी तो इसके बाद एक चीज़ आप पढ़ेंगे सीपीसी में जिसको बोलते हैं framing of issues या settlement of issues इसको क्या बोलते हैं settlement of issues और issues कौनसी चीज़े बनती है जो पार्टी जिनाय करें एक करें दूसरा डिनाय करें अगर मान लिए दूसरी पार्टी ने मान लिया वो तो admission होगे उस पर क्यों बात करेंगे सो अगला order देखिया order 14 बीच में 13 भी है उसके बारे में बाद में बताऊंगा अभी कायन के बीच में disturb मत करना की यह भी छूट गया वो सब मुझे द्यानने में बाद में बताऊंगा सेट्लमेंट ओफिशुस होगा फिर देखा जाएगा कि किन बातों पर यागर ही नहीं कर रहें दोनों एक बंदा बोल रहा दूसरा डिनाय कर रहा इसको कितने सेट्लमेंट ओफिशूस डिटर्मिनेशन और सूट ऑन इशूट ऑन इसका रूल वन देख लिए फ्रेमिंग इस पर फिरेम करेंगे किन कि फिरेमिंग्य उपिशूस का भी फॉपस क्या है । पॉइंट पॉइंट भात हो जो काम की बात है वही बात हो उसप्रसेडिंग में इसलिए पूइच इसफ्रेंग करने का यह है ।акि ट्रैक्प कर रहे है प्रसेडिंग ऐसा नहीं कुछ फ् होती है अब कि उसको बताने के लिए कि उसको समझाने के लिए कि तुमको यह क्यों लाया है क्या विवाद है किस बात का उन पॉइंट्स को रख लगते हैं बस इसलिए एक और दिया है पूरा सीपीजी का सार क्या है कोट के पास समय ज़्यादा नहीं है तो इन दोनों के बीच में है एक्चुलि कोई डिस्प्यूट है ही नहीं ऐसा भी हो सकता है कि आप टाइम पास के एसाप से पहुंच वह है उत चलो कोई वेकेंसी नहीं है तो सूट सुटी खिल लेते हैं कोई विवाद है नहीं सबस्टेंस में कुछ विवाद है नहीं दिबर जस्ती तो ऐसे में क्य कर देंगे और उसमें भी आप देखेंगे रूल एकात कोड़ेंगे तो आपके समझ में आएगा ओडर 15 के कंटेंट पी अपन चल रहे हैं कंटेंट में पहला रूल देखिए पार्टी इस नॉट एट इसूट को लगता है कि कोई इसू है ने इनके बीच में पिर भी आगा तो पहली hearing में dispose or करा जा सकता आज ये बताएगा ऑगा शाटीं में बनते हैं और लगता है कि हाँ आगे बढ़ना है अब क्या करेंगे और अप अपनी बातों को प्रूफ करेंगे प्रूफ करने के लिए क्या करेंगे विट्नेस बिलाएंगे पहले हमने समन्न किसको बलाने के लिए बेजा defendant को बुलाने के लिए बेजा defendant को समन बेजने के बाद हमने देखा appearance of party and its consequences of non-appearance नहीं आया तो फिर क्या consequence होंगे वो हमने देखा उसके बाद parties का examination भी देख लिया हम अब जब issue बन गए है कि हाँ वापर proceed करने लायक case है आके बढ़ना है विवाद है तो अब उसके judgment तक पहुंचने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा विटनेस पो एक्जामिन करना पड़ेगा और एक्जामिन करने के लिए पहले बोलाना पड़ेगा तो अगला order देखिए फिर summoning and attendance of witness अगला order किस बात करेगा किस चिस की बात करेगा तो वो करेगा summoning and attendance चीक है तो summoning and attendance of witness यह किसकी attendance के अब अपन बात कर रहे हैं किसको समन कर रहे है विटनेस को defendant को अल्रडी बुला चोके है इनको बुलाएंगे अपन चीक इसके लिए आपको section भी मिल जाएंगे section 31 देख लेजे जारा content में section 31 देख लेगे और इसके लाव आप देखिए order 16 और order 16 A B कोई करती है अगर प्रिजन प्रिजन में है तो उसको बुला लिए जाएगा तो आप order 16 की हेडिंग देखिए summoning and attendance of witness और 16 A है attendance of witness confined or detained in prison जेल में है तो उसको कैसे बुलाएंगे और section 31 भी इनको बुलाने की बात करता है रहानी समझ में आ रही है ना issues मिलगा है court को proceed करने के लिए अब बात होगी प्रूफ करने की तो प्रूफ करने के लिए पहले witness लाओ तो witness को पहले अब प्रॉसीड करेंगे hearing होगी और examination होगा witness का आगे क्या होगा मान लीजिए आते हैं जिनको आपने बुलाया witnesses आएंगे और फिर क्या होगा hearing होगी matter की hearing and examination अब इससे रिलेटेट पूरे प्रोवेशन इधर इटीन मैप को मिल जाएंगे इनके examination से रिलेटेब अब एक बाद और ध्यान दखना इधर जो मैंने आपको CRPC में भी बताई थी कि मान लीजिए किसी व्यक्ति को कोट में बुलाना सही नहीं है वैसे तो लिखा है कि समन बेज़के आप बुलवा लीजिए विटनेस लेकिन इस तरीके के विटनेस हैं जिनको कोट बुलाना संभव नहीं है या बुलाएंगे तो अननेसेसरी इंकन्विनेंस होगा यह सब CRPC में पढ़ा था कि मान लीजे मुदी जी को बुलाना है ऐसे विटनेस मोपाल के कोट में तो पहले हेलिपेड की विवस्था होती है वरकतुल्य उनिवस्टी के ग्राउंड में पहले हेलिकॉप्टर उतरता है रूट बनाई जाती है कि वहां से लेके दसे रमिदान तर सिर्व उत्ती कि यह सब के लिए भी खर्चा पार्टी करना है इसलिए क्या करते हैं तो पीच में पीच में आएगा वी लिख लेते हैं इसलिए मैंने कहा सीक्वेंस में चलना बहुत पॉसिबल नहीं है इसलिए मैं आपको पता दे रहा हूं क्या क्या बाते हैं और वो कहां reflect हो रही है उ को connection भी बताऊंगा क्या पड़ने हैं क्या नहीं पड़ना अभी तो आप उस कहानी में सारी चीजस समझ लिए कि कि इसक चीज को आपको ज़रूरत पड़ती और यह सब लिखा है इतना सारा इंत ना सारा है सब क्यों लिखा ऐसी समझनिय आ रहा था कि यह क्या है और क्यों ह अगर विटनेस को नहीं बुलाना या किसी वक्ति को नहीं बुलाना तो कमिशन इसू कर लो उससे भी काम चलेगा वापस आते हैं अपने कहानी पर कि भाई आप एक्जामिनेशन हो रहे है विटनेस का और आपको लेने हैं एविडेंस यह जो लिए जा रहे हैं जो भी यह काम की बात अथेंटिक बात फालतू की बातें को चाहिए रहे हैं इसलिए कोट क्या कर सकता है उसकी बढ़ा सकता है कैसे बढ़ाते हैं अथेंटिसटी थ्रू एफिडेविट का क्या मतलब होता है क्या काम होता है एफिडेविट का क्या मतलब होता है या क्या काम होता ह क्या सब्सक्राइब और क्या जी अप्सक्राइब, इससे पूरा हो रहा है कि हमने कहां से चालू किया institution of suit से हमने चालू किया suit institute हुआ parties के बारे में देखा फिर party आई तो देखा कि frame of suit होना चाहिए कि properly frame होना चाहिए फिर हमने defendant को बुलाया समन करके उनका examination किया फिर witness बुलाए फहले issues settle हुए उसके बाद आपने witness बुलाए उनका examination आपने कर लिया यह process समझ में आ रहा है किदर जा रहा है civil procedure में क्यों यह सब लिखा हुआ है CPC में सब काम की बाते हैं कुछ फिजूल नहीं लिखा सब वही चीज़े हैं जो आपको logically भी जो होना चाहिए यह वही बाते हैं सारी अब यह सब हो गया examination examination होगा अब court क्या करेगा matter को decide करेगा actually तो अब क्या आएगा इसके बाद next तो next में आएगा आपका judgment अब यह सब विट्नस विट्नस एग्जामिन हो गए आपके बातें बातें सारी सुन ली तो आएगा क्या judgment and decree मैंने डिक्री भी आपको पहले ही बता दी क्या difference है judgment or decree के बीच मैंने आपको बता दिया है तो अब इसके बाद देखिए judgment and decree इसके लिए section order दोनों मिलेंगे section मिलेगा 33 order 20 section देख लीजे section 33 order 20 बात करता है judgment or decree अब इस से related provision substantial part आपको इसके बारे में पूरी कहानी आप देख सकते हैं 20 रूल है इसमें judgment and decree तो यह आपकी proceeding एक तरीके से end की तरफ आ रही है institution of suit से end तक बीच में क्या-क्या चीज़ें आ रही है वो मेरे ख्याल से आपके दिमाग में बैट रहे है तब जब यह प्रोविशन अपन पढ़ना चालू करेंगे न कि frame of suit जो order था उसके अंदर के जो rules है वो समझ में इसलिए नहीं आते क्योंकि आपको chain समझ में आनी चीए same as with CRPC इसलिए मैंने CRPC माप होगा ता पहले आप वो कहनी वाली चीज़ देखोगी यह सब fit कितर होता उस process में तब अंदर की बात ज्यादा अच्छे से catch होगी आपको वो correlation आपको समझ में आएगा कि simultaneous क्या क्या चीज़ें चल रही है तो भाई जज्मेंट इंडिक्री हो गया आप सरा एक बात और समझना अब मान लीजिए जो हमारा case चल रहा है आपने जो मेरे अगेंस सूट पाई दिया है कि इन्होंने बोला था कि मेंस भी पढ़ा देंग कि माल लीजिए जज्मेंट आया आपके favor में आपके favor में या चलिए थोड़ा सा benefit मुझे भी दीजिए माल लीजिए जज्मेंट मेरे favor में आया कि ठीक है ये फालतु बात कर रहे हैं बच्चे कुछ नहीं था आपने को यह सा मतब उसमें जो भी decision हुआ कि मुझे नहीं करना अब यह हो सकता है कि मैं खर्चा हुआ ना जिसके भी favor में आया जज्ज्मेंट खर्चा तो हुआ दोनों party का अब मैं कोट से कहूंगा कि साथ देखो एक तो इनको मैंने इनको हम लोगोंने MP ADPO के लिए पढ़ाया इनको हमने UP का crash course करवाया UP क्या मतलब यह तो सभी state के गारा बज़े तक और उसके बाद आप मतलब परिकाष्टा देखिए कितनी किस कदर मतलब ही हो सकते हैं लोग कि मतलब इन लोगों ने वो भी पढ़ा और फिर मेरा गन सूट फाइल करने आ गए कि वो नहीं उसमें मेरा खर्चा हुआ है मेरा समय गया है यह सब हुए मेरे स किसी के भी फिवर में हो सकता है कौस किसी की भी लग सकती है तो को समझ में भी बात होगी इदर प्रोसीडिंग में अन्नेसेसरी डिले कर रहे हैं तो भी कॉस्ट लगाएगा यह प्यूनिटिव मेशर भी कोट का समय है बहुत इंपॉर्टन आपने कोट का समय खराब किया उस पर भी कॉस्ट हो जैसे आप मैच में देखते है न क्रिकट में जिसने डिले किया उनकी मैच इसमें से पैसा लग जाता देना पड़ता क्याप्टन को पर सेटिंग डिले पर ही उस पर भी कॉस्ट प्रोविशन आपको मिल जाएंगे सेक्शन 35 देख लिए इस ते रिलेट है तो सेक्शन 35 35 A 35 B यह देख लीजे आप तो कॉस्ट की बात करते हो दिख जाएंगे यह प् इसका मतलब यह थोड़ी ना कि सामने वाली पार्टी वह फुल्फिल करी दे आपके राइट को कोड ने तो रिकगनाईज कर दिया दूसरी पार्टी की अगेंस और दूसरी पार्टी का माल लीजे अब्लिगेशन भी उन्होंने डिसाइड कर दे जैसे मैंने वह कब्जा करने वाला केस बताया कि एक व्यक्ति है जिसके घर पर किसी दूसरे ने कब्ज अब यह जो डिकरी होल्टारे क्या करेगा एक्जिक्योशन की प्रोसेडिंग के लिए जाएगा कि साब भो घर खाली भी तो करवा दो आपने बोल तो दिया कि मेरेको रहने काधिकार करवा हो तो कि मालेज़ आपने मुद्सा डामेज ले लिया आप जीत गाए वैं और मैंने काँ नहीं दे रहेए पर इस तो फिर आप जाएंगे एक अप्लिकेशन लेकर इस लिए अधिक्योशन के लिए ग्जीशन देखेंगे एसे सूट के लिए प्लेंट एक्जीशन की अप्लिकेश वो भी दिलवाने कोटी बीच में आएगा उसके लिए भी कोटी जाना पड़ेगा तो उसको बोलते हैं execution तो आप क्या करवाएंगे उस degree का आप करवाएंगे execution उसके लिए फिर आप कोड जाएंगे और execution के लिए आप सेक्शन सगर देखें तो देर आर मल्टिपल सेक्शन अगर आप देखेंगे तो सेक्शन आपके 36 से 74 काफी ज्यादा है 36 तो 74 यह सब्सक्राइब पॉर्शन और और 21 भी आपको इसी से रिलेटेड में लेगा अगर आपको सेक्शन में समस्या है 36 के ओपर देखेंगे पार्ट का नाम क्या लिखाए सेक्शन वाले कॉलम में जाहिए content में और उसमें देखिए जरा 36 के ओपर पार्ट तू execution वह सब अब देखो जरा एक बार देख भी लेना अंदर का कारेक्रम भी देखेंगे कैसे होगा तो थोड़ा सिमिलर लगेग अगर आपने पढ़ रखा है तो execution आपको पहले जन्रल बात बताईए फिर लिमेट आफ टाइम फॉर एक हैड आपको यह भी मिलेगा कि जो एक्जीक्यूट कर रहा है वो क्या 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 करेगा जो को क्या करना है कौन से क्वेश्चन करने करने और यह प्री में सवाल पूछा जाता है मतलब आप सोचना कि मैं बस आपको ऐसी कहाली सुना रहा हूं यह सब प्री के question है अगर मान लिजे 10 question आये है न तो यह बात समझ लेना कि तीन question तो सिर्फ इस पर बन जाते हैं कि structure clear है हमारे देमाद में CPC का content यह content वाला portion है यह structuring clear है कि क्या चीज प्रोसेस में किदर फिट हो रही है मैं बता रहा हूं दस में सतीन सवाल फिस पर बनते हैं आपकी और दस के नंबर पूछे जाते हैं basic चीज़ें पूछे वो सब किस पर बन जाएंगे आपके सिर्फ अगर यह processing आपके समझ में आ गई यहां compensation लेलो इनसे मैं नहीं देरा compensation फिर तो प्रापर्टी का attachment जैसे अपने CRPC में पढ़ा था परसन की प्रेजन्स इंशॉर करानी के लिए आप अटेच्मेंट कर देते हैं प्रापर्टी सेल कर देते हैं डिक्री एक्जिकूट करानी के लिए प्रपर्टी अटाच करके स तो एक बार तुरंत ब्रशब करते हैं जत्ती चीज़ें हमने पड़ी कहां से कहानी हमारी चाले हुई थी institution of suit से institution of suit में कहां institute करोगा court में करेंगे उससे related provision उसके बाद हमने देखा कौन करेगा तो party कौन plaintiff कौन defendant यह सब भी होगा उसके लिए एक order is separate parties to suit जो institution हो रहा है प्लेंटिफ कर रहा है कैसे कर रहा है प्लेंट से कर रहा है तो प्लेंट से रूल और 7 में पूरे मिल जाएंगे फिर क्योंकि आप प्लेंट लेका है court यह भी इंशूर करेगा कि यह suit पूरा comprehensive है कि नहीं इसमें सारी बात है हो जाएंगे कि इसके बाद भी कुछ रह जाएगा क्योंकि वह कोट का समय इसलिए frame of suit उससरे डूल भी देती है कैसे आपको फ्रेम करना है suit को क्या क्या include होगा उसमें उसके बाद हमने देखा समन टू डिफेंडेंट को बलाएं जाएगा उसके बाद वो ब्रिटन स्टेट्मेंट अपना पक्ष कैसे रखेगा थू रिटन स्टेट्मेंट अपीरंस और उसका consequence उसका रिस्पेक्टे बाद एक्जामेनेशन होगा पार्टी का order 10 के अंदर उसके बाद discovery inspection जानने के लिए matter को और वो सहरी कहानी फिर admissions हो जाएंगे कुछ ऐसी बात में जो दुनों पार्टी मान लेंगी तो उस पर issue frame नहीं होंगे आगे बात नहीं बढ़ेगी और जिन पर विटनस बुलाएंगे अगर आगे बढ़ना है proceeding में तो विटनस बुलाएंगे उनकी attendance फिर उनकी उनका examination होगा और उसी से related अपनने commission भी देख लिया फिर कि examination कैसे कर सकते हैं और फिर if it effect का चीज़ें उनसे ली जाएंगे अगर आपको इंशर करना है कि true information नहीं आए तो फिर judgment आएगा decree और cost भी लिवाए करी जा सकती है और फिर execution होगा इसके बीच में भी कुछ चीज़ें है दो तीन चीज़ें इसके बीच में हैं वह दो तीन क्या है attach and sorry arrest and attachment before judgment एक order आपको यह भी मिलेगा ज़रा बेरिक में देखिए arrest and attachment before judgment वो भी देखिए ज़रा that is also important in this story इस कहानी काई पार्ट है वो भी 38 order 38 देखिए 38 देखिए अरिस्ट के पहले ही बीच प्रसेडिंग में अरिस्ट हो रहा है क्यों हो सकता ऐसा मान लीजिए आपने मेरे साथ agreement किया था कि आप मुझे अपना mobile phone देंगे 10,000 रुपे में अब मैं proceeding तो फाइल कर रहा हूं court में जाके आपने breach कर दिया बाद आपने बाद में फोन देने से मना कर दिया मुझे तो मैं suit तो फाइल करूँगा लेकिन मुझे यह अंदेशा है कि मुझे चाहिए specific performance मैं court में जाके आपको यह सब होगा एक चीज़ आपने यह भी देखी कि डिक्री को execute करने के लिए भी यह सब होगा arrest और attachment लेकिन हो सकता है उसके पहले से संभाबना हो कि वो जो defendant है वो सब कायब करने तो आतो रहे वह तो कि property में रहेगी तो फिर कायब का सूट क्या दिंगा ऐसा भी हो सकता है य जजमेंट नहीं हो रहा कोट का तब तक उस property के देख भाल हो नहीं है वो कौन करेगा तो उसके लिए एक वक्ति ऐसी आर पीसी में जिसको कहते है रिसीवर इस से रिलेटेट भी प्रोविजन में लेंग रिसीवर से रिलेट को समानने के लिए होता है यह वैसे के रिसीवर सब्सक्ति वाट करता है कि यह परपोन संब्सक्ति कर दिए म हैँ अब को अब निक्स्त ने ब्रीफ में बता रहा हूं अभी हम लोग को पोडेंगे उवर ब्रुड़न और अइस प्र एक सोब ब्रूर्स दो लेकिन ये किस परपस के लिए परी के लिए जब पर इंडेट कोड़ते हैं जो फांडेशन कोर्स में जो पड़ाया जाता है उसमें मुझे दो-दो दिन लग जाते हैं के कापिक में जैसे CRPC का था जैसे CRPC है मैंने आपको याद होगा इस Crash Course में एक क्लास में इंवेस्टिकेशन कराया है 154 से लेके 167 सब फांडेशन की क्लास में जब उसमें बात होती है तो वह जाता है दो दिन सिर्फ 167 मेरको 2-2 गंटे की दो लगती हैं तो उसके अंर और इंट रिज्ट जीट है जो जानने लाइक आपके लिए एकजाम करक करने के लिए लिए और एकशाम करने के बात काम करने के लिए लगा C क्लास में भिसे वी खथम हुआ है तो अभी साला different लेकिन लेकिन मानिए CPC की चीज़ों को याद रखने और समझने के लिए यह बहुत जरूरी है जो हमने आज किया है इससे आपको समझ में आएगा कि यह सब्जेक्ट है क्या है वह जैसा मैंने आपको बताया कि यह जो रिसीवर होगा इसके अलाबा टेंप्रेरी इंजंक्श और इंटर्लोक्यूट्री ओडर भी इनी चीज़ों के लिए है बेसिकली कि जब तक सोटकाट डेसिजन होगा तब तक तो साफ काम ही खराब हो जाएगा अभी पहले कुछ तो रिलीफ दिलवाईए इंटर्लोक्यूट्री ओडर उनी को कहते हैं जो प्रसीडिंग के बीच म पास हो सकते हैं यह सारी कहानी भी आपको यहां मिलेगे अब आप ब्रॉडली देखेंगे तो यह जो स्टोरी में मैंने आपको सारी चीज़ें लिखी है यही सीपीसी है बस हो गया कतम से इसके लाब कुछ नहीं है जो आपने अभी कॉमन सेंस से बातें समझे कि इसके को डेटेल में पढ़ना है तो यह ब्रॉड आईडिया अगर आपके पास है कि यह है क्या चीज़ किस परफस के लिए है धन्यों यो यह बीबल तो इस अब आपको ब्रॉल का मतलब और इल्ग कूल पढ़ेंगे तो आपके जहन में जाओगा कि यह चल क्या रहा है की पहले तो यह पता की स्ट्र्चन कहुन है और चलो यह भी पता की ओडर क्यों है तो अच्छा आपदर का सब्सकूर आ vide सुप्रोबीज सिसली एक लें सोदिक बस किसी में प्रब्लम है चलिए अब जरा कॉंटेंट एक बार फिर निकाल लिए एक बार मैं ब्रीफ में आपको वो चीज़ें बता दूँ जो इस स्टोरी में नहीं आई है कुछ और एडिशनल बातें हैं उसको समझ लेते हैं तो रंद सीपीसी का कॉंटेंट निकाल लीज कि पहले खरीद के लाएंगे डिगलॉट वाला इंगलिश वाला है तो पढ़ेंगे नहीं पर कॉपी लाएंगे रेजिस्टर फिर याद आएगा जब पढ़ने बैठेंगे कि अरे ब्लैक पेन नहीं है तो फिर सोजाओगे कि कल ब्लैक पेन लेके आँँगा फिर पढ़ाई काम होती तो आज माहूल था सीपीज आज पढ़ा ही नहीं थी जीपीज के आज माहूल था सीपीज के लिए इसका बहुत परपस है आगे की चीज़ें पढ़ने है चलिए जरह सेक्शन पर आईए तुरंट प्रलिमिनरी वाला पार्ट देखिए बेसिक बाते बत ठीशन पर 26 के ओपर जो हैडिंग वो अलग आगी आज़ेंगी फार्ट को समझने के लिए इंटरोगेटरी बेजी जाएंगी इसके बात देखिए नेक्स समय ने के लिए जज्वेंन डिग्री तो आपके समझ में आगें एंड में एंगा जज्मेंट सेक्शन 33 उसकी बात क इस प्रोसीडिंग में जो पैसा इन्वाल वे कॉस्ट है मान लीजे डिक्री आई कि हाँ आपको इसको इतना पैसा दें जो भी इंटरस्ट वन रहा वो भी दिलवाए गाए गाए पिर कॉस्ट की बाद भी मने आपको बता दी क्योंकि आपने किसी पार्टी को अननेसेसरी सता पिर आते हैं अपन नेक्स पार्ट पे सूट इन पर्टिकुलर केस यह एक डिफरेंट बात है जो इस स्टूरी में नहीं आई है तो उसका भी ब्रीफ समझ लीजे है अब यहां बात है जो सरकारी करमचारी है वो भी फ्री नहीं है जबर जस्ती क्योंकि हराद में से इल कर रहा है वो पता चला काम चोड़के वो भाई कोट कर रहा है इसलिए उस पर थोड़े सेफगार्ट है उनका प्रसीजर थोड़ा सा कुछ उनके लिए स्पेशल चीजें बता ही नहीं है उनसे लिए उसके बाद नीचे आप इंटर प्लीडर भी देखेंगे इस वेरी इंपर सब बताऊंगा अब अब अपन पढ़ना चालू करेंगे तो याद तो करी लेंगे प्रोविशन समझेंगे भी है क्या इंटर्प्लीडर कौन है क्या पूरा सम्झाओंगा हिंदी में आपको उसके बाद देखें पार फाइव स्पेशल प्रसीडिंग यह भी एडिशनल ची सब्सक्राइब करने लिए अपने लिए इस लिए इस तरीके के प्रोविशन भी आपको मिलेंगे और कुछ स्पेशल पब्लिक नुसंस से रिलेड़िड इसके बाद नेक्स पर्ट पर यह सप्लिमेंटल प्रोसीडिंगे यहां कुछ बेसिक बातें और मिलेंगी जैसे वह मैंने कहा ना अटाच्मेंट अरेस्ट ज अटाच्मेंटों से रिलेड़ इसके बाद एक अपीछ अपील ऑई खेक्यूशन तो अपनी जगे मैंने कहा ना जो पार्टी हारी है जिसके अगेंस जेज्मेंट आया वो अपील में भी जा सकता है क्या जो पार्ट जिस पार्टी के फेवर में डिक्री आई है क्या वो भी अपील में जा सकती है ऐसे अपील इदर पर भी पढ़ना है तो इस स्टोरी में भी वो चीज आई थी अपील और यहां आप देख लिए सेक्शन दिये हैं 96 से लेके 112 अपील से रिलेटेड और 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 और रिविजन जैसे CRPC में देखाता है हाई कोट के पास रिफरेंस जाता है और वहां रिविजन भी था रिव्यू नहीं था क्योंकि क्रिमिनल को अपने ही जज्जमेंट को दुबारा रिव्यू करने का अधिकार नहीं दिया गया है तो उसके बारे में पढ़ेंगे अपन इसके बाद लास्ट में रूमेकिंग पावर बताया कि किस-किस के पास राइट है कि कौन अमिंट कर सकता कौन रूल बनाएगा वो सारी बाते हैं पन पढ़ेंगे कल थोड़ा बहुत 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 जादा प्री के लिए इंपर्टन नहीं है यह सब यह वाले आकरी के पार कि अब कुछ बेसिक बात मिसलेनियास में भी पड़ेंगे कुछ ऐसी चीज़ है जो इस कहानी में नहीं आई है जैसे के वेट वगयरा ये सारी बाते हैं पनी अदर पर मिसलेनियास में कुछ अधीशनल बात है मैजॉरेटी ओफ चीज अस्टोरी में आप देखेंगे खतम ह कि कि इसके बाद तेखिए ऑडर पे आई यह तो उडर में और हमने इस स्टोरी में कवर कर लिया पाइज कर लिया अब जब आ हमने पाइज की बाद कर लियूडर यह एक order separately दिया हुआ है, generally rule rule पढ़ते नहीं है pre में सिर्फ order का number पुछा जाता है और बहुत बार pre में पुछा जाता है order 3 में क्या है recognized agent and pleaders, यह ध्यान रखीगा, order 4 story में आ गया, 5 आ गया, उसकी जरूरत नहीं है, अब देखे 6, हमने plant और return statement की बात करी, प्लेंट 7 में दिया है, return statement 8 में दिया है, इन दोने को ही collectively बोला जाता है pleading's, plant और return statement को collectively बोलते है pleading's, इसमें अगर amendment करना है तो, क्या होगा, वो सकता है, क्या, इन सबसे, इस pleading's are rated, जो general बाते हैं, वो आपको मिलेंगी order 6 में, और उसके बाद specific मिलेगा, क्योंकि pleading's मतलब, दोनों, print of return statement, दोनों से जनरल बाते हैं, order 6 में, order 7 में specifically print के बारे में, order 8 में specifically return statement के बारे में, और फिर 9 onwards तो आपने कहानी सुने लिए, order 9 आपकी story में आ गया, 10 आ गया, 11 आ गया, 12 आ गया, 13 हमने छोड़ दिया था, सीधे 14 पर कहते है, 13 देखिए, production, impounding and return of document, जो document quote के सामन आपने produce होंगे, वो कैसे होंगे, और उनकी impounding quote जब भी कर सकता है, रोल बोल से प्रीमे question नहीं आते, सिर्फ order number याद रपना आपको, इसलिए, story में भी नहीं आया, उसके बाद आएगा, order 14 वो story में आ गया, आप समझ गया है, उसको, क्या है वो, disposal 15 भी में आपको बता दिय यहाँ, उसके बाद 17 adjournments की बात करता है, इसमें भी अंदर से question नहीं आते, जब proceeding चल रही है, रोज तो होगी नहीं, adjourn भी होगा, proceedings adjourn होती है, postpone होती है, उस से related बातें आपको इस order में मिल जाएंगे, फिर अगले order तो hearing of the suit and examination of witness, यह मैं आपको पूरा बता दिया, along with rules, उ आपको बता दिया, उसके बाद execution दिया है, तो वो सारी बातें आपको इधर मिल जाएंगी पूरे इसमें, इसके अलाबा जो additional चीज़ें, एक और बहुत important और अच्छी चीज़ आपको देखने को मिलेगी, इसके लिए आप देखिए ज़रा order 22, अब 21 में तो execution बता दिया, 22 स्टोरी में नहीं आया था, death, marriage and insolvency of party, देखें बीच प्रोसेटिंग में अगर किसी party के death हो गई, या वो insolvent हो गया, तो क्या होगा, या उसकी शादी हो गई, तो क्या होगा, बीच प्रोसेटिंग में, क्या करेंगे फिर, कैसे continue होगा, ये सारी बातें भी आपको मिले मतलब क्या correlate किया भाई नहीं, या तो आपकी death हो जाए, या तो आप insolvent हो जाए, या आपकी शादी हो गई, तीनों को एक में किन दिया भाई नहीं, तीनों को से कोची हो जाए, ये, मतलब जो similarity पिठाने का, वो देखें आपने, इतना बड़ी है, death, marriage, insolvency of parties, इसको पढ withdrawal and adjustment of suit, अब जब आपने suit file कर दिया हो सकता है, बीच में हर्दय परिवर्तन हो गया, इधर पर जिसने भी suit file कि उसका मन हो गया, बीच में हर्दय परिवर्तन कि नहीं, आपने मान लिजे मेरे अगिन suit file कर तो दिया था, लेकर बाद में लगा कि नहीं, या ठीक टाक लगती ह इसके बाद अगले जो कुछ orders है, वो बहुत important नहीं है, जैसे next order payment into court, court में जो payments होने वो कैसे होंगे, उस से rated rules है, फिर security for cost important नहीं है, बट basic बात में आपको बताऊंगो इसके बारे में, commissions, important है, इपन पढ़ चोक है, roles, जो दो question नहीं आते pre में, यह सम्में आपको अभी एक generally question इससे नहीं आते, उसके बाद next order, अब जो order start हो रहे हैं, 27 onwards, इन में order number के question पूछे जाते हैं कि किस order में क्या है, यह specific क्योंकि कुछ nature of suits, कुछ specific suits की बात है, उन में क्या special चीज होगी, जैसे इसमें देखिए आप 27 में suits by or against the government or public officers, वो ही मेना section में भी बताया, उनके following a substantial question of law, जहां question of law decide होना है, उसमें कैसे होगा, अगला order देखिए suits by or against military or development, उनके लिए अलग provision बना दिया, defense वालों के लिए, फिर आगे suits by or against corporations, उनके against कैसे होगा, suit, next order में suit by or against firm and persons carrying on business in name other than their own, firms के नाम में जो काम हो रहा है, उसके अगर suit file होए, तो क्या procedure अपनाया जाए इसके बाद next order देखिए suit by or against trustees, यह भी similar उसी तरी के special provision, इसके बाद suits by or against minor, यह बहुत important है प्री के लिए, अब party अगर minor है, unsound mind किया तो उनके बहाफ पर obviously बात है कोई और करेगा, क्योंकि वो तो competent नहीं है, तो उस बारे में पूरा provision इधर दिया है, और यह order काफी important है, जो इसके बाद next order देखिए, suits relating to mortgages of immovable property, immovable property का अगर mortgage हुआ है, तो वो उससे related पूरा, है यह suit. order पूरा, उससे related बताया गया है, but exam में नहीं आता है, जैसे मेंने का, इसके बाद interplete हरी है, समझना बहुत जरूरी है, बहुत important है, इसके बारे हैं बताऊँगा, यह specific nature का suit होता है, इसलिए वो story में नहीं आया है, जो general थी, हमने जो theme बनाई, CPC के जो story बनाई, वो general बातों judgment, before judgment, purpose, purpose, बता दिया, उसके बाद अगला temporary injunction, interlocutory order, यह भी में आपको बता दिया, होता क्या है, appointment of receiver के बारे में भी में आपको बता दिया, फिर आजहेंगी appeals, appeals related order, appeal from original decree, that is 41, उसके बाद appeals from appellate decrees, appeals from orders, appeal by indigent, appeal के अलग-अलग variation है, बहुत जादा important नहीं है, फिर reference, review, revision, जो section में दिया है, substantial part, उसी के corresponding orders, and that's how CPC comes to an end, यह हो गया CPC खतम आपका, अब I hope इस class के बाद आपके दिमाग में structuring बाढ़ गई है CPC की, कि यह जो इतने सारे section, इतने सारे order है, यह है क्या, इस पूरी story को जो मैंने आपको इस अलग-अलग 5 slides में बताया है, यह आपको जह साथ से 8 classes में लुगा है, आज की मिला के, इसके अलावा 6 से 7 classes और होंगी, depending on की कितना अपना चलता है, यह अगर आपके समझ में आ गया है, तो believe me, अब आप बेरट खुद उठाके भी बहुत कुछ पढ़ लेंगे, और बहुत कुछ आप समझ सकते हैं खुद से, अगर इसको सुनने के बाद आपको CPC थोड़ा आसान लगे, और जैसा मैंने आपको कहा है कि CPC उसके बाद evidence भी होगा 9 बजे वो भी मैं कराऊंगा आपको और इसी तरीके से, पहले उस subject को भी आसान करेंगे, फिर पढ़ेंगे, पहले आसान कर लेंगे अपने लिए subject, फिर पढ पहलेंगे, CRPC भी ऐसी पढ़ाते, CPC भी ऐसी पढ़ेंगे, तो आप कल से आईए 9 बजे, बेरिट ले लिजे, सब लेके आज आईए, बहुत बहुत धन्यवाद, अधिवक्ता, अटल, कुमार, तिवारी जी, और जैसा मैंने कहा कि मेंस का भी अगर आप इक चुके हैं, त लेकें, इतना मतला भी नहीं होता है, कहानी उसी की थी आज पूरी, सब्सक्रप्शन की, लाइक्स की, और सब्सक्राइबर्स, ठीक है, तो इस कहानी को ध्यान रखिये गए, अधिया है, अब जैसा मैंने आपको कलेक स्टोरी के फॉर्म में, पूरा CPC के जो और्डर्स हैं और जो section से उनको correlate करके बताया था, अब जो हम पढ़ेंगे, देखे, CPC को पढ़ने की न, अलग-अलग approaches हैं, और ये approach कौन सी होगी, ये depend करता है, कि किस purpose के लिए अपन पढ़ रहे हैं, जो समना आपको कहा था, कि अभी ये जो purpose है, इस crash course का, वो है आपके prelims examination, प्री निक से आपको पूरी judiciary के तीनों stages को consider करते हुए foundation batch होता है, तो उधर अपन अलग तरीके से बढ़ते हैं, वहां हम एक topic उठाते हैं, उससे related order, उससे related section, पढ़ते हैं और random इधर उधर से topic उठाके पढ़ा जाता है उसे, but for the purpose of prelims, जो मेरा opinion है, वो ये है, कि एक sequence में पढ़ा ज से ही है, ताकि क्योंकि यहां पर direct question भी बहुत होता है, सीधे-सीधे order के question, उनके rule के question, किस order के, किस rule में क्या दिया है, किस section में क्या दिया है, इस तरीके के सवाल भी equally important है आपके prelims examination में, along with a little conceptual clarity on the topic, तो हम जो पढ़ना start करेंगे आज CPC, यह हम करेंगे orders से, मैंने आपको sections का importance और order का importance है, उनका क्या है दोनों का, यह आपको कल की class में समझा दिया है, कैसे वो correlated है, हमने जो सारे topics देखे, उसमें कौन से section relevant है, कौन से order relevant है, वो भी मैंने आपको बता दिया, हम order से पढ़ना शुरू करेंगे, order के बीच में, जो भी corresponding sections उसके दिये हुए है, उनको हम देख लेंगे, क्योंकि sections में additional बातें भी बहुत सारी है, जैसे rest judicator है, rest subject है, उसको अभी नहीं लाएंगे, पहले एक बार थोड़ा सा simplified तरीके से CPC का थोड़ा सा process समझ लें, उसके बाद वो topic अपन उठाएंगे, अब इस process में भी बहुत सारे technical term CPC के हैं, जो आपके process होगा, समझा मैंने आपको थोड़ा बहुत पहले भी दिया है, जो बची-कुची कसर है, वो समझाऊंगा, लेकिन इस भी जो technical term है, वो जरू समझेंगे, जैसे order 1 से order 7 आज की class में पढ़ना है, तो इसमें आप term देखेंगे, necessary party एक term आता है, proper party एक term जो direct में नहीं मिलेग करती है, तो कोशिश करेंगे, with the help of examples, इनको अपन clear करते हुए चलेंगे, pre-k question पर ही ध्यान है, लेकिन इन पर भी question बनते है, prelims में, इसलिए ये जो basic terminologies है, इन पर clarity चाहिए, जैसे जब अपन resudicator पढ़ेंगे, तो वहाँ आपको जानना पढ़ेगा कि subject matter किस से बोलते है, parties का क्या मतलब है, litigating under the same title का क्या मतलब है, ये सारी चीज़ है, कैसे cause of action कल हमने समझा, तो जो terminology ऐसे use हो रहे ही, जिसको समझना चाहिए, जो आपको आना चाहिए, उसको मैं cover साथ-साथ करता जाओंगा, उस particular portion में, जहां वो fall कर रहा है, जैसे degree विकरी पाढ़ेंगे, तो कल की जो मैंने आपको कहानी बताई थी, उसकी sequence थोड़ी different थी, order 4 से मैंने बात करना चालू किया था, कि एक suit institute होता है, institution of suit से, क्योंकि वो आपको समझाना था, इस subject का structure, अभी जैसा मैंने कहा, अपने को pre के लिए CPC का bear it एक दम बढ़िया कर लेना है, कि questions छूटे ना, that's why we are starting with, orders और order 1 से अपन start करेंगे, सबसे पहले निकाल लीजए, bear it में order 1, जैसा मैंने आपको कल की class में भी बताया, कि order 1 का purpose क्या है, या क्या है order 1, तो parties to suit की बात करता है, क्योंकि भाई, एक suit institute होना है, अगर court में, तो एक तो ये चीज़ देटर्माइन होनी है, कि कि किस court मे ये suit institute होना चाहिए, आपको ये समझना है, एक तो, दूसरा ये समझना है कि वो parties कौन है, जो suit institute करेंगी, जो institute करता, उसको plaintiff बोलते हैं, जिसके against suit institute होता, उसको defendant बोलते हैं, ये मैं आपको कल बता चुका हूँ, कल के lecture में, तो अब इस से related क्या rules है, वो इस order में दिये इसका rule 1 देखिए सबसे पहले, who may be joined as plaintiffs, all persons may be joined in one suit as plaintiffs, where any right to relief in respect of or arising out of the same act or transaction or series of acts or transaction is at least to exist in such persons, whether jointly, severally or alternatively, तो ऐसे लोग जो same act से related हैं, उससे connected हैं, और उनका connection कैसा है, jointly, severally or alternatively, ये तीन term आप use कर लीजे, underline कर लीजे, इस से related भी prelims में questions, पूछे जाते हैं, जो cause of action हैं, उससे लोग किस तरीके से connected हैं, तो ये आपको आगे भी देखने को मिलेगा अभी, defendant के connectivity की बाता है, कि वहाँ अभी ये term आएंगे, jointly, severally or alternatively, तो अब मुझे लगता है, इसको याद करने के लिए आपको इसका मतलब पता होना चाहिए, तो वो अपन समझेंगे, प्लस यहाँ जो बात हो रही है कि किसको आप add कर सकते हैं, किसको नहीं, तो rule 1 तो सिर्फ कहता है कि इन लोगों को add किया जा सकता है, आप कर सकते हैं, चाहें तो same उसमें लाया जा सकता है, कल की जो class मैंने आपके साथ करी थी, जिसम कि जैसा मैंने आपके पहा था, कि court के पास समय नहीं है, और आपके पास जीवन में समय के लाहवा कुछ नहीं है, तो court को अपना समय बचाना है, उसके पास ज्यादा टाइम नहीं है, इसलिए वो कोशिश करेगा, जितना comprehensive suit हो जाए उतना अच्छा, जो जो party एक साहता सकती इनको एक साहत लिया है, इसलिए parties to suit में भी इस सब की बात करी गई है, सबसे पहले rule 1 में कौन-कौन join हो सकता है as plaintiff, तो आप देखिए, यहाँ यहीं पे वो सारी चीज़ें आती है, necessary party कौन है, proper party कौन है, यह जो लिखा हुआ है term jointly, severally और alternatively, इसका क्या मतलब है, तो इस च अंग लिजिए, एक घर है, यह एक घर है, और यहाँ पे दो भाई रहते हैं, इस घर के joint owners हैं, दो, A and B, they are the joint owners, they own the property jointly, यह दोनों इस घर में रहते हैं, अब एक व्यक्ति है C, एक person है C, और यह C आके इन दोनों भाईयों को dispossess कर देता है इस property से, यहाँ से possession से बाहर करके खुद possession हतिया लिता है इस property की, and they were the joint owners of the property, चेक, अब जब इस C ने इनको dispossess कर दिया, यहाँ से possession हतिया ली है, तो A cause of action आया, A और B के पास, yes or no, cause of action आप समझते है, legal right की existence और उस right का violation, तो A और B के पास legal right ता possession था, because they are the joint owners, और C ने उनके उस right का violation किया, सुदेहावा cause of action against C, अब बताये क्या A और B, has a plaintiff join हो सकते हैं एक suit में, yes or no, A और B, अगर C क्या again suit file कर रहे हैं, court में जाके possession का, तो क्या join हो सकते है, the answer is yes, और यह कैसे, इनका connection कैसे है cause of action के साथ, they are jointly interested into that, जो relief मांगा जा रहा है, जो rule 1 में लिखा है, any right to relief in respect of, जो relief मांगा जा रहा है, जो right to relief है, court से जो आप relief मांगने जा रहा है, possession का, हिसाब हमारी possession मापस दिलाइए, उसमें ये लोग कैसे connected है, jointly because they are the joint owners of the property, अब इन दोनों को join किया जा सकता है as a plaintiff, यहाँ यह बात समझे है कि इन दोनों को join किया ही जाना चाहिए as a plaintiff, कारण समझे है क्यों, अगर मान लीजि यह रहन देता हूँ, मैं मेरे को कोई मतलब नहीं है, मैं तो जा रहा हूँ कहीं और रहलूँगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन A एकदम करांतिकारी टाइप का व्यक्ति है, यह कहता है नहीं भाई, मैं तो जाँँगा अपनी property, चिक, अब A जब court जाएगा as a plaintiff, तो A क्या तो A को possession दिला दी जाएगी इस घर की, yes or no, अब जब A को possession मिल जाएगी यह suit जीतने के बाद, क्या यह matter conclusively determined हो गया, कि हाँ आप A यहां रहना चालू कर दे, क्या यह conclusively determined हो सकता है यह matter, yes or no, या इसमें यह possibility है, कि यह जो B है, यह बाद में आके लफ़डा कर सकता है, B बाद में आके लफ़डा कर सकता है, कि साब हम भी तो थे, ठीके आपने C के against आपने judgment दिया है, कि C की possession नहीं रहेगी, A की रहेगी वो ठीक है, लेकिन हम दोनों joint owner है ना, अब एक संभावना यह भी तो है, कि मानलो A ने ले ली possession, court के थ्रू, तो B बाद में फिर court जाएग Conclusively Determine ही नहीं हो पाएगा रहेगा, क्योंकि वो भी owner है, आप एक को कैसे देते रहे है property, दूसरा वाला भी तो है, तो जब joint donors होते हैं ऐसी चीजों में, या जहाँ पे ऐसा, ऐसी situation है, कि एक party को join अगर नहीं किया गया, तो conclusively Determine नहीं किया जा सकता, उस suit को ऐसी party को कहते है, necessary party, ऐसी party को क्या कहते है, necessary party कहते है, जिसका suit में होना जरूरी है, उस suit के proper decision के लिए, इसको कहते है, necessary party, अब इसलिए क्या होगा, कि A, अब एक बात और समझ लेना, जो terminology मैंने use करी थी, A जब suit file करने जाएगा, CK against, तो फिर भाईया, ये भी होगा, कि यार ये जो B है, A को भी पता है, कि अभी मैं suit file करके ले लूँगा position, B बाद में लफडा करेगा, तो B क्या करेगा ऐसे case में, because, sorry, A क्या करेगा, because B is a necessary party, क्योंकि वो भी joint होना है, तो A को ये रहेगा कि अगर मैं ले लूँगा, तो बाद में B लफडा करेगा, B is also a necessary party, तो A ऐसे में करता क क्या है, इसने तो बोला, तो चल भाई, suit file करते, B ने मना कर दिया, अब A तो गया है suit file करने, ऐसे cases में, A क्या करता है, B को भी एक party बना लेता है, लेकिन वो उसके साथ plaintiff की तरह add नहीं हुआ है, तो क्या किया जाता है, कि A जो है, वो B को suit में add कर देगा, as a defendant, A क्या करेग B को suit में add कर देगा, as a defendant, जबकि A जो right claim कर रहा है, वो B के against नहीं कर रहा है, वो C के against कर रहा है, लेकिन क्योंकि वो ऐसी party है, जिसका होना इस suit में जरूरी है, इसलिए उसने B को भी, क्योंकि वो साथ plaintiff की तरह आ जाता, तो ठीक हो जाता, लेकिन इदर नहीं आया, judgment आए, वो एकदम proper आए, सबके interest determine हो जाए, जितनी related party है, जो बाद में लफ़ला कर सकती है, सबका एक बार में judgment आजाए, सबके regarding, सबके right decide हो जाए, इसलिए ये A क्या करेगा, ऐसी necessary party को बनाना पड़ेगा आपको party उसे, क्योंकि वो necessary party है, उसको party बना लेगा, और इसको अ court के सामने ये matter आएगा, कि B, इसमें party क्यों है, इसे पूछेंगे भईया, तुम्हारा कुन से right की बात हो रही है, B, जब कहानी बताएगा, कि साब इसको बोला था ही, तो necessary party आ नहीं रहा था, इसलिए बोलाना जरूरी है, क्योंकि conclusively determine हो पाए suit, ऐसे case में court क्या करेगा, इ क्योंकि pro pharma defendant हमने उसको बनाया था, because he was also a necessary party, ताकि suit conclusively determine हो पाए, और फिर court ने उठागे, because he is not fit as a defendant, इसको इधर बना दिया जाएगा, co-plaintive, so that's the whole story around this, ये है आपका pro pharma defendant, जिसको जवर जस्ती suit में बनाया गया है, because he is a necessary party, अब देखिए, जो हम rule 1 में पढ़ रहे थे, जो हम rule 1 में पढ़ रहे थे, कि ये जो jointly, severely और alternatively क्या है, अब severely का मतलब समझे, ये jointly, because they are joint owners of the property, they have a joint interest in the property, severely कैसे होगा, उसके लिए समझे, जैसे मान लेजिए, अभी तो ये दोनों भाई, A और B एक property में, एक घर में, ये घर है, इसमें A और B दोनों रह रहे थे, देवर इन दोनों की शादी हो जाती है, और इसके बाद, ये जो घर था इनका, that was a two-story building, दो फ्लोर थे इसमें, तो पहले तो देवर थी joint owners of the property, लेकिन थोड़े समयत बाद, इन दोनों की हो जाती है शादी, और उसके बाद इस property का हो जाता है बटवारा, ये जो दो फ्लोर का घर ये डिवाइड हो गया, partition हो गया in favor of both the parties, a और b के बीच, और क्योंकि a की जो wife थी, उसको garden पसंद था, इसलिए उनने ले लिया ground floor, b की जो wife है, उसको पसंद है, balcony, इसलिए उसने ले लिया first floor, उपर वाला, ये उनकी wives की पसंद थी, इसलिए इस तरीके से इन गरीबों ने partition कराया, इन से तो किसी ने पूचा ही नहीं कि तो मैं क्या पसंद है, पहले दोनों वाइफ बड़े मज़े से रह रहे थे, फिर हुई शाधी, फिर हुआ partition दोनों की property का, और पर आस पर the preference of their wife, उन्होंने partition करवाया, क्योंकि इसकी wife को garden पसंद है, और उसकी wife को balcony, इसलिए हो है C, और सेम काम करता है, इन दोनों को भगा देता है, खेता बटा अब न रहेगी बालका नहीं, न रहेगा garden, दोनों निकलो इदर से, और अपनी wives को भी ले जाओ, जिनकी preference को तुमने floor select करे थे, ये घर हो जाता है, dispossess कर देता है, C, इनको भगा देता है इदर से, अब ए इनके पास अपना-पना cause of action है A और B, A जा सकता है, B के अगेंस suit file कर सकता है, sorry C के अगेंस B जा सकता है, C के अगेंस suit file कर सकता है, अपने portion के लिए कर सकते है, yes or no, लेकिन इस property में interested दोनों है, और अभी ये कैसे connected है, ये jointly नहीं है, ये severally connected है, ये चो टर्म लिखाना, रूल रहे C के अगेंस, उसमें B का होना जरूरी नहीं है, because he is not the joint owner of the complete property now, उसका होना जरूरी बिल्कुल नहीं है, ऐसे अगर B, C के अगेंस suit file करता है, तो B का होना भी जरूरी नहीं है, लेकिन क्योंकि same property है, और partition है, अगर दोनों को join कर लिया जाएगा, तो suit जादा अच्छे स through इनको भगाया गया है, तो ऐसे में जादा अच्छे से ये suit determine हो सकता है, that's what we call proper party, और इसको basically क्या आप कहते हैं, इसको कहते हैं, आप severally, जो यह rule 1 में लिखा है, तो they can be joint as a plaintiff in a suit, अब इधर पे भी क्या, अलग-अलग जाने की बज़ए, जब joint थे तब तो single ही करना था, इधर पे भी आप single join हो सकते, a और भी दोनों join हो सकते हैं as plaintiff, और c के अगें suit file कर सकते हैं, because they are interested in the subject matter severally, they are connected severally, not jointly here, क्योंकि दोनों का अपना portion है, उनको पास अपना independent right है जाने का, against the person c, I hope you are getting the difference, yes or no, अब समझिये ज़र, तो tenant के case में, tenant के case में भी बताता हूं शालीनी में अभी और कुशान का है, तो decision will be conclusively, severally, बिल्कुल, लेकिन conclusively determine, कुशान बिना उसके भी हो सकता था, अपने portion के लिए, अगर भी अकेला suit file करें, seek against, तो B का जो portion है, उसके context में, तो conclusively determine होगा न, but इधर नहीं हो सकता था, because they were the joint owners, because यहाँ पे वो अलग अलग होँन कर रहे है, severally होँन कर रहे है, तो यह अपने context में conclusively करा सकता है, उसको यह को joint करने जरूत नहीं है, अपने favor में conclusively determine, वो करवा सकता है, इसको एक चीज़ और से समझ लिजे, फिर में alternative पे आऊंगा, इस necessary party और proper party के regarding cases हैं काफी, और tenancy में यह बहुत use होता है, एक चीज़ और समझ लिजे, इसमें, जैसे मान लिजिए, एक है आपका landlord, L, इस landlord ने क्या किया, अपनी property दी, इस tenant को, that is T, एक फिर जिसको इसने rent पे दिया, T को, lawfully create हुए थी यह tenancy, landlord ने बढ़ी agreement करके इस tenant को दिया, अब इस tenant में क्या किया, एक रख लिया, sub tenant, tenant में क्या किया, sub tenant का मतलब आप समझते हैं न, tenant में अपना tenant रख लिया उसी promise में, अब यहाँ दो चीज़े हो सकती है, या तो वो lawfully created subtenancy होगी, या तो unlawfully, अगर मान लिजिए, ये lawfully created, अगर मान लिजिए, ये lawfully created subtenancy है, lawfully मतलब lawfully कब होता है, जब इसक इससे permission लेके, इसके notice में लाक है, वो tenancy create करी गई है, ऐसे case में, इस subtenant का अपना right तो इस tenant के against है, लेकिन एक legal right इसके context में भी होता है, इस landlord के, क्योंकि इसको confidence में लेके, इसको बज़ा कि वो subtenancy create करी गई है, ऐसे case में अगर ये landlord, इस tenant के against, eviction का suit file करेगा, ऐसे case में है ये, in that case, the subtenant will be considered as necessary party, this has been held in a case, कि ये जो subtenant, जो lawfully created है, it will be, it may be considered as a necessary party, क्योंकि जब ये इससे eviction करा रहा है, तो इसका भी right impact होरा बाद में, ये भी आएगा, क्योंकि इसका भी connection landlord से है, because lawfully create हुई थी, इसको बता के create हुई थी, लेकिन अगर ये subtenant, अगर unlawfully है, ब party नहीं होगा, जहाँ unlawfully created है, लेकिन जब ये landlord इस property के eviction के लिए suit file करेगा, तो possession में तो दो लोग है, tenant भी है, और subtenant भी है, तो ये इस party के against भी अगर आ जाये तो बहतर है, नहीं भी आएगा, तो भी ये lawfully created तो नहीं है, नहीं भी आएगा, इसके favor में तो खाली करवा द इसका होना जरूरी नहीं है, लेकिन अगर इसको रख लेंगे, तो ज्यादा बेतर तरीके से एक बार में matter decide हो जाएगा, कि position पूरी खाली होनी है, कि नहीं, इस पर defend करेगा whether it is a necessary party और a proper party, so I hope you got this idea about necessary party and proper party, yes or no, ऐसी party जिसका होना जरूरी है, जिसके बिना decree execute हो ही नहीं प और ऐसा वेक्ति, जिसके नहीं होने से बेट एक एक्सेक्यूट करा ही जा सकेगी, लेकिन अगर उसको भी add कर लेंगे तो जादा बेतर है, that is proper party, और वो jointly और severally भी आपने समझ लिया, अब आते हैं एक और term इदर पे लिखा है alternatively, jointly, severally और एक है आपका alternatively, अब इस alternatively को सम person F, इसकी death हो जाती है, अब इस व्यक्ति का, जो भाई है, B, B is his brother, वो इसकी पूरी property पर कभजा कर लेता है, वो उसको पूरा हतिया लेता है, इसका भाई, और साथ में इस person की, एक wife है W, और एक As है adopted son, कन कन है, एक wife है और एक है adopted son, अब क्योंकि पूरी property उसने हतिया ली है, इन दोनों का भी अपने personal law में ये legally else है, इसके वो property claim करने जाते हैं, और दोनों का interest है, साथ में ये गए as a plaintiff, ये दोनों जाते हैं साथ में जॉइन करने, किसकी against, B के against, इसकी against ये suit file करने जा रहे हैं, अब B का contention इस suit में ये है, क किसाब ये जो विक्ति है न, ये जो adopted son बता रहा न, अपने आपको, ये legally adopted son नहीं है, B का contention है, कि ये जो अपने आपको adopted son बता रहा है, हमारे भाई का, ये adopted son नहीं है, ऐसे cases में ये दोनों कैसे connected हो सकते हैं, alternatively, ये court के सामने relief मांग सकते हैं, किसाब अगर suit में ये decide हो जा कि ये lawfully adopted son है, तो ये तो ही न, wife पे तो कोई allegation ही न, वो तो है न, lawfully embedded wife, वो तो video ही न, तो इसको दे देना, तो इस तरीके से भी जो लोग क्लेम कर सकते हैं, अपने relief को, alternatively, they can also be joined as a plaintiff, I hope that is clear, I hope that is clear, yes or no, ये alternatively claim कर सकते हैं, तीनों वर्ड लिखे हैं, jointly, severally, alternatively, मैंने आपको तीनों बता दिये, jointly, severally भी अपन ने देख लिया, हमाँ अलग-अलग भी कर सकते थे claim, तो भी join हो सकते हैं as a plaintiff, जहां alternatively claim कर सकते हैं, उनको भी साथ में join किया जा सकता है, as a plaintiff, I hope that is clear, yes or no, देखो भाई, मैंने पहली बताया था, थोड़ा समझ के पढ़ेंगे, सिर्फ रकवाना पर्पस नहीं है मेरा, याद तो करेंगे, क्योंकि प्रीमे सवाल तो यही कूछ जाएंगे, लेकिन समझ लिया है, तो याद करने में आसानी होगी, चलिए, तो ये होगे, अब आगे से मिलना था, इस कारण से भी प्रोब्लम होती है, बट, प्रिलिम्स के लिए जितनी जानकारी चाहिए, उसमें मैं पूरी कोशिश करूँगा, कि ऐसी कोई चीज ना है, जो आपको वहाँ नहीं आती है, तो यहाँ समझने में कठीनाई हो, मैं आपको जहाँ जितनी बेसिक एक अंडरस्टांडिंग की जरूरत है, उतनी देते चलूँगा, इस तरीके से, अब आपको मेरे क्या एक बेसिक अंडरस्टांडिंग हो गई, नेसेसरी पार्टी की, प्रॉपर पार्टी की, प्रोफार्मा डिफेंडेंट की भी, क्योंकि वो सब अभी आगे, इधर यू एसे लोग भी जॉइन हो सकते हैं, यही सब लोग हैं, इनी में ओवरलापिंग है, इसलिए रूल वन में comprehensively लिख दिया है, कि इन सब, यह जो जुटे भी लोग हैं, जिनके अपनने बात करी, यह सब जॉइन हो सकते हैं, as a plaintiff, in a suit, चाहे वो necessary party हो, चाहे वो proper party, या किसी औ और तरीके से भी connected, alternatively claim कर रहे हों, तो भी वो join हो सकते हैं, as a plaintiff, यह बताता है, rule 1, rule number याद रखियेगा, बहुत important question है, pre के लिए, किस order के, किस rule में दिया है, कि plaintiff join हो सकते है, यह सवाल आता है, rule 1, याद रखियेगा, rule 2 भी important, the power of court to order separate trial, simple सी बात, rule 2 में यह है, कि जब बह है, कि वो separate trial order कर देगा, वो बोलेगा, नहीं भईया, तुम साथ में मताओ, क्योंकि मैंने क्या कहा, court का समय सबसे important है, उनके पास time नहीं है, बिल्कुल, तो वो क्या करेंगे, अगर court को लगता है, कि this joiner की वैसे दिक्कत हो रही है, क्योंकि 2-3 लोग एखटे join हो गए, उस be joined as defendant, कौन लोग as defendant join हो सकते हैं, पूरी language exactly rule 1 की है, the only difference is, वहाँ था कि जो लोग relief claim करने जा रहे हैं, उनमें कौन-कौन join हो सकता है, rule 3 में सिर्फ एक difference देखेंगे, यहां लिखा है, exist against such person, जिनके against relief claim किया जा रहा है, वो join हो सकते हैं, बाकी पूरी कहानी same है, अगर वो jointly connected ह हैं, अगर वो severally connected हैं, अगर वो alternatively connected हैं, जिनके against relief claim किया जा रहा है, अगर ऐसे 4-5 लोग हैं, तो वो भी join हो सकते हैं as a defendant, उन्हें भी join किया जा सकता, as a defendant बाकी कहानी same है, rule 1 के आप वो terminology समझ गया, तो कोई समझ्या है नहीं, that is the only difference, rule 3 भी धियान रखिएगा, बहुत important है इसके बाद आजाईए 3A पर, अब जैसे 1 के बाद 2 था, कि अगर join करने की वज़े से समझ्या हो रही तो separate order कर देंगे, ऐसे 3A में दिया है, power to order separate trials, where joiner of defendants may embarrass or delay trial, अब अगर कुछ लोगों को as a defendant join करने की वज़े से जो trial है, वो embarrass or delay हो सकती है, in that case also separate trial order कर देगा, तो 3A भी ध्यान रखिएगा, इसके बाद सीधे आजाईए 8 पर, rule 8 देखिए इसके बाद, one person may see all different on behalf of all in same interest, यह है representative suit की बाद, अब देखिए हमने पहले पढ़ा कि जितने लोग interested से सब साथ में आके plaintiff बन सकते हैं, हम कहारा बहुत ही जादा जनता है, अब सब को क्यों plaintiff बनाना, अ वो जो लोग है जिनकी वज़े से वाल उडरा, जिनकी अगें suit filer हो, वो सब अगर सब जॉइन नहीं होना चाते है as a party, तो उनमें से कोई एक बंदा सब को represent करने के लिए आ सकता है, यह दिया है आपका rule 8 में, ज़रा basic सी बात समझ लीजे, where there are numerous persons having the same interest in one suit, one or more of such persons may with the permission of the court, see you or be sued or may different such suit on behalf of or for the benefit of all persons who are interested, तो जहां बहुत सारे लोग का या तो interest affect हो रहा है या वो दूसरे के interest affect कर रहा है, उनमें से कोई भी एक विक्ति, विक्ति permission of the court, एक representative suit लेके, आ सकता है, इसके बाद भी देखिए, the court में direct, that one or more of such persons may see you or be sued, court भी यह direct कर सकता है, कि भया सारी य जा जाओ, एक representative suit लेके, सब के भी हाफ के आप आ जाएगे, चीक, तो ये भी हो सकता है, PIL अलग है कुशान, PIL concept अलग है बेटवो सिर्फ हाई court, Supreme Court के लिए, रिड jurisdiction जहां बहुत सारे लोगों का right wallet हो रहा है, बहुत सारे लोगों का right wallet हो रहा है, वो एक अलग concept है, जिसका right wallet ने हो रहा है, ये majorly वो parties है, जिनका या तो right wallet हो रहा है, जिनका right wallet के रहा है, उनमें से एक विक्ति को as representative लाया जा रहा है, चीक, आप इसकी दो-तीन बात ने, ये तो आप समझ गया कि होता क्या है, rule number याद रखिएगा, इधर से question आता है, दो-तीन बात ने इसकी समझ ल होगा, जो बहुत सारे लोगों के बिहाफ पे किया जा रहा है, तो जितने लोगों के बिहाफ पे किया जा रहा है, सब को notice जाएगा, उन सब को जानकारी होनी चाहिए, कि हमारे बिहाफ पे चला गया, क्योंकि जो decree आईगी न, उससे ये सब के सब bound होंगे, जिनके बिहाफ पर सूट फाइल किया जा रहा, इसलिए उनको notice भेजा जाएगा, अगर withdrawal होना है या compromise होना है, in that case also सब को notice भेजा जाएगा, बता चला वो जो representative है उसने पैसे वे से खाली है defendant से और जबर जस्ती withdraw कर लिया, बिना लोगों को बता है बाकी को, ये ना हूँ, इसलिए उनको notice भे rule shall be binding on all persons on whose behalf or for whose benefit the suit is instituted or defended as the case में भी, तो जितने लोगों के बहाफ पर ये suit फाइल हुआ था, सबके सब bound होंगे उस decree से, this is very very important, चीक, इसके बाद आजाए ये सीधे 9 पर, rule 9 बहुत important of prelims के लिए, misjoinder and non-joinder, no suit shall be defeated by reason of the misjoinder or non-joinder of parties, अब देखें, misjoinder or non-joinder क्या होता है, ह हमने rule 3 में देखा कि काई सारे लोग as defendant join हो सकते है, misjoinder तब कहते हैं, जब किसी ऐसे वक्ति को join कर लिया जाए, join करा दिया जाए suit में, जो entitled नहीं है join होने के लिए, अब entitled है या या कैसे determine होगा, rule 1 से और rule 3 से, अगर वो उस तरीके से connected है, तो वो add हो सकता है, नहीं तो नही सकती थी, इस suit में, क्योंकि 1 में और 3 दोनों में लिखा है, बहुत सारे लोगों के बारे में, कि उन्हें किया जा सकता है, add as a party, तो अगर किसी party को add किया जा सकता था, वो छूड गया, that is called non-joinder, कोई ऐसा party, कोई इसी party add हो गई, जिसे नहीं किया जाना था, वो हो गया, misjoinder इसका impact क्या होगा, अगर मनलीच ये proceeding हो गई है, तो non-joinder और misjoinder का impact क्या होगा, तो rule 9 उस case में कहता है, no suit shall be defeated by reason of the misjoinder or non-joinder of parties and the court may in every suit deal with the matter and controversy so far as regards the right and interest of the parties actually before it, तो misjoinder, non-joinder का ऐसा कोई substantive effect generally नहीं हो था, court proceed कर लेगा, उसमें कोई problem नहीं है, defeat नहीं होगा सिर्फ इस current से, क्योंकि कोई ऐसा वक्ती join हो गया था उसमें, या फिर join नहीं हो पाया, इसका लेकिन जो proviso है, यह बहुत important है, provided that nothing in this rule shall apply to non-joinder of a necessary party, लेकिन यह किस पे applicable नहीं है non-joinder of necessary party पे यह applicable नहीं है, इसलिए उसको necessary party कहते है, क्योंकि उसका join होना जरूरी है, और clearly proviso में लिखाया, अगर necessary party को add नहीं किया गया है, तो यह rule applicable नहीं है, इसका मतलब अगर necessary party को add नहीं किया गया है, in that case, जो suit है, वो defeat हो सकता इस ground पे, suit इस ground पे defect हो सकता है, कि necessary party को add नहीं किया गया, इसलिए यह बहुत important है, rule याद रखिएगा 9, इसी के साथ एक section पढ़ लीजिए, जो थोड़ा connected है, इस concept से, सीधर आजाईए section 99 पे जरा, section 99 पे आजाईए, so भाई order 1 अपन पढ़ रहे हैं, इसका हमने देखा rule 9, इसके साथ अपन क्या पढ़ रहे है, section 99, क्यों पढ़ गए हैं, आप पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा, आजाईए जरा section ते, section 99, section 99 आप देखेंगे किस चेप्टर के तहट आ रहा है, appeal, किस पार्ट के अंडर आ रहा है, appeal के अंडर आ रहा है, appeals are related, so trial court में already decide हो गया, 99 कहता है, no decree to be reversed or modified for error or irregularity not affecting merits of jurisdiction, यह बता र reverse कर देगा इस ग्राउंड पे, 99 में बताया, कब reverse करेगा, कब नहीं करेगा, तो इसमें misjoinder और non-joinder की भी बात है, कि अगर parties गलत add हो गए थी, तो कि इस ग्राउंड पे appellate court पूरा suit nullify कर देगा, कि decree set aside कर देगा, उसके लिए पढ़िए जरा, no decree shall be reversed or substantially varied, nor shall any case be remanded in appeal on account of any on account of any misjoinder और non-joinder of parties, इस ground पे reverse नहीं होगी, या substantially vary नहीं करेंगे, just this ground पे, कि misjoinder या non-joinder हो गया है, of parties, और cause of action और any error, defect or irregularity in any proceedings in the suit, not affecting the merits of the case or the jurisdiction of the court, दूसरे जो error है उनके बारे में है, कि जब तक jurisdiction effect नहीं हो रहा है, merit effect नहीं होई है, कब तक set aside नहीं करी जाएगी decree, पे भी देखिया, provided that nothing in this section shall apply to non-joinder of a necessary party, non-joinder of necessary party पे यह अपलाए, नहीं होगा, यह clear नहीं लिखाए, इसका मिकला, अगर necessary party को एड नहीं किया था, trial court ने और decree दे दिया, तो इस ground पे वो reverse भी कर सकता है, इस ground पे reverse भी लागा, यह एक substantial mistake है, so that is about order 1 rule 9 और section 97, चीक, इसके बा order के साथ साथ ये भी 7 में लिखते जाता हूं कि क्या कि आपन किस order में पढ़ रहे हैं, तो अगर आपन पढ़ रहे हैं, order 1, इसमें हमने कौन-कौन से rule पढ़े हैं, तो हमने पहले पढ़ा rule 1, फिर हमने पढ़ा rule 2, फिर हमने पढ़ा rule 3, फिर हमने पढ़ा rule 3A, ठीक है, इस में क्या है यह याद रखते जाएगा सांथ सांथ 10 पह यह suit in name of wrong plaintiff इसको जरा समझना इसका जो rule 10 का जो sub rule 1 है यह कहता है where a suit has been instituted in the name of the wrong person as plaintiff or where it is doubtful whether it has been instituted in the name of the right plaintiff यह जो rule 10 है इसका जो sub rule 1 है यह बात करता है कि आपने describe नहीं किया party को जो नाम plaintiff का आना चाहिए था as a plaintiff वो proper नाम यह misjoinder या non-joinder of party की बात नहीं कर रहा है यह misjoinder of party की बात basically नहीं कर रहा है कि किसी दूसरे विक्ति को आपने add कर दिया है यह जो rule 10 है जरा ध्यान से मेरी बात सुनियागा देखे भाई आपके पास मैं बता दूं CPC में बहुत सारी ऐसी चीज़े होंगी जो आप पूछना चाहेंगा वो पहले मेरा आप से आग रह दीजे उसके बाद जो रह जाएगा वो अपन देख लेंगे तो यह बैसिकली रॉंग नेम से रिलेटेड रोल 10 सब रूल वन जो है यह रॉंग नेम या रॉंग डिस्क्रिप्शन से रिलेटेड है नाम गलत लिखा गया सही डिस्क्रिप्शन नहीं लिखाया जैसे जब ग कराया जा सकता है किसी भी स्टेज पर यह लिखाया है सब रूल वन में इसके बाद जो सब रूल टू है वो बात करता है मिस्जोंडर ऑफ पार्टी की कोई गलत व्रक्ति एड हो गया है तो इसका जो सब रूल टू है वो कहता है स्ट्राइक आउट कर सकते लिए कि कोट में लेकिन तो sub rule 1 था वो सिरफ description की बात कर रहा था, that is the difference between the two, अब इसका एक sub rule 4 भी important है, where defendant added, plaint to be amended, ये बात ध्यान रखिएगा, pre का important question है, जब भी कोई नया व्यक्ति, as a plaintiff, add होता है suit में, तो plaint में amendment करना necessary है, अब याप order 6 rule 17 में देखेंगे, amendment of pleadings, तो वो amendment के through ही defendant add होगा, ये prelims का important question है, is rule 10 से, इसके बाद जो आखरी rule यहाँ important है, इस order के अंदर, वो है आपका rule 13, rule 13, this is very very important, तो इतने rule आपको ध्यान रखने, sequence भी बनाते जाहिए, pre के लिए, कहां क्या दिया है, objections as to non-joinder or mis-joinder, अगर objection करना है, तो कब करना है, वो बताया है, all objections on the ground of non-joinder or mis-joinder of parties, shall be taken at the earliest possible opportunity, जितना जल्दी समझ में आ जाए, उतनी जल्दी आपको objection फाइल करना है, party से related अगर है, तो, and in all cases where issues are settled, at or before such settlement, unless the ground of objection है, subsequently, और जहां issues settle हो रहे है, suit में, issues settle होने के समय, या उसके पहले, आपको ये objection raise कर देना है, बाद में आप नहीं करेंगे, बाद में कब करेंगे, exceptionally दिया है, अगर, वो ground ही, उस party को add करने का ground ही, बाद में arise हुआ, settlement of issue के बाद, in that case, आप बाद में add कर पाएंगे, otherwise, generally, आपको add करने का मौका नहीं दिया जाएगा, after settlement of issue, अब इसलिए कल की जो class मैंने लीती, उसमें मैंने आपको वो process समझाया था, अब आपको मुझे बताने की जरूरत नहीं है, कि settlement of issue कहां आता है, या क्या होता है, वो हमने कल की कहानी में properly समझ लिया था, ठीक, तो उसके पहले या order 2 में क्या-क्या पढ़ना है, सबसे पहले देगी, order 2 का purpose वरपस सबकल बताया था, frame of suit है order 2, कहानी में आया था, court का purpose क्या है, ऐसी framing of suit की, इतना comprehensively design हो, कि जो कुछ आ सकता है, उस matter से related सब यह ही decide हो जाए, ताकि फिर बाद में कोई और ना लाए, और इसलिए ये, कि भईय लेकिन अभी आपने insufficient claim के साथ, अगर suit file किया, पचास हजार का, तो court बोलेगा, बेटा, properly frame करता हो, फिर तुमाँ होगे, या मानलेजे, कोई relief, एक relief आप मान सकते थे, तीन relief आप मान सकते थे, मेरे against, लेकिन आपने claim किया सिर्फ एक relief, वो भी properly framed suit नहीं है, उसके लिए order कहत है, फिर आप बाद में आओगे ना तो entertain नहीं करेंगे, बार हो जाएगा आपका suit, जैसे समझी इस बात को, मानलेजे, मैंने एक contract का breach किया है, आपके against, अब आपके पास दो-तीन relief हैं, जो आप मुझसे मांग सकते हैं, आप specific performance भी मांग सकते हैं, आप damages भी मांग सकते हैं, कहीं पर आप किसी से possession मांग रहे हैं, तो आप possession भी मांग सकते हैं, उस से related कुछ कमाई हुई है, उस property is related वो भी मांग सकते हैं, दो-तीन तरीके के relief आप क्लेम कर सकते हैं, लेकिन आपने एक ही किया, तो अब अगर आप subsequent suit लेके आएंगे, दूसरे relief के लिए से cause of action पे, तो court further litigation concerning them, suit जो कि जो framing होगी, कैसी होगी, कि जो judgment आए, वो final आजाए, और कोई further litigation ना हो, इसके बाद कुछ और proceeding के लिए रहना जाए, इस तरीके किसे suit frame करना है, क्यों कर रहे हैं यह, same बात, court के पास समय नहीं है, इसके बाद देखिए rule 2, suit to include the whole claim, जितना claim आप मांग सकते हैं suit में पूरा ले लिजे, क्योंकि अगर आपने वो नहीं किया आना, तो बाद में आपको दुबारा आने नहीं दिया जाएगा, देखिए, every suit shall include the whole of the claim which the plaintiff is entitled to make in respect of the cause of action, but a plaintiff, me, relinquish any portion of his choice in order to bring the suit within the jurisdiction of any court, उसको claim पूरा करना है, जितना claim वो ले सकता है, पूरा claim करना है, ल एक होता है territorial jurisdiction, एक होता है subject matter jurisdiction, अगर pecuniary jurisdiction की बात करें, तो अलग-अलग decided है, कि कौन सा particular civil court किते तक के matter सुनेगा, अगर मालनी जी कोई particular civil court है, जो 2,00,000 तक के matter सुन सकता है, अब आपके पास जो cause of action है, उसमें आप 5,00,000 रुपे claim कर सकते थे, लेकिन क्योंकि, या मालनी ज court में ही अपना मामला फाइल करना था और उसके jurisdiction में लाना था, इसलिए आपने सिर्फ 2,00,000 का claim किया, या आप कर सकते हैं, प्रोब्लम नहीं है, लेकिन फिर दोबारा मताना 50,000 का लेकि, ये आगे लिखा हुआ है, तो देखिए इसका subrule 2, relinquishment of part of claim, where a plaintiff omits to sue in respect of or intentionally relinquishes any portion of his claim, underline कर लेजे, he shall not afterwards sue in respect of the portion so omitted or relinquish, आप छोड़ तो सकता है claim का part, आप भले कम claim करिये, ताकि आपका case एक particular court के jurisdiction में है, लेकिन बाद में मता आना वो मांगने, अगर आप 2,00,000 मांग सकते थे, लेकिन आपने 2,00,000 भी ही मांगा, तो 50,000 के लिए दोबारा आप सूट ले पाकी के जो relief है उसके लिए अब आप दुबारा नहीं आ पाएंगे, दुबारा suit file आप नहीं कर पाएंगे, वो bard होगा, इसमें भी last line में लेखा, he shall not afterwards sue for any relief so omitted, अगर आपने पहले वो relief नहीं मांगे, तो बाद में मताईएगा, explanation बताता है कि obligation और collateral security, same cause of action माना जाएगा, obligation और collateral security का मतलब क्या है, जिसे मान लीजिए, आपने मुझ से loan लिया 50,000 रुपे, और एक property security, collateral security भी आपने कुछ रखी है, अब अगर मैं claim करना चाह रहा हूँ, वो debt 50,000 का, तो मेरे पास एक collateral security वाला भी option है, जो आपने आपने अज़ा security रखा है, मैं दोनो claim करना हूँ, य जो आपने पैसे देने में breach किया है, ये same cause of action माना जाएगा, दोनों चीज के respect में, उस obligation के respect में भी और collateral security के respect में भी, मुझे अगर suit file करना है, तो दोनों साथ में मांग लेना चाहिए, मुझे, collateral security भी जो मुझे मिल सकती है, वो भी मैं मांग लूँ, और पैसा भी मांग दूसरी चीज के लिए, ठीक, तो ये basic SAR क्या है, इसका frame of suit का, कि जितने चीज़े hard हो सकती है, वो सब होना, rule 2 बहुत important है, rule 2 बहुत important है, याद रखिएगा इसका, तो हमने क्या क्या पढ़ा इसमे, rule 1 बढ़ा, जो की frame of suit बता रहा है, और frame simple है, ऐसा frame होना चाहिए, कि सारा matter decide हो जाए, rule 2 बार की बात करता है, कि अगर मान लिजिए, अगर आपने पूरा claim नहीं किया, सारे release नहीं माँगे, तो बाद में आप दुबारा claim करने नहीं आएंगे, rule 3 भी बहुत important है इसका, प्री में सीधे सीधे question पो पूछा जाता है, joiner of cause of action किदर दिया है CPC में, joiner of cause of action, जैसे आपने पिछले order में देखा, joiner of parties, इधर पे बात करेंगे, joiner of cause of action की, जैसे मान लिजिए, आप हैं और मैं हूँ, दो parties हैं, मुझे आपसे 50,000 रुपे लेने हैं, क्योंकि आपने मुझसे उधार लिये थे 50,000, प्लस, आपने मेरे साथ एक contract किया था, आपने institute मे admission लिया था और आपने काता सर, fees बाद में देदेंगे, आपने ना मेरे वो 50,000 लोटाए जो उधार लिये थे, और ना आपने यहां पढ़ने की fees पे करी, दो अलग-अलग cause of action मेरे पास आपके against हैं, इनको भी मैं club कर सकता हूँ, एक suit में, same party के against में, जितने चाहूँ, उतन इस topic को पढ़ाया जाता है, तो मुझे कम से कम दिड़ से 2 गंटे लगते हैं सिर्फ यह समझाने में कि यह joiner of cause of action क्या है, लेकिन अपने pre के लिए relevant नहीं, हर चीज की detail में अपन नहीं जा पाएंगे, थोड़ा सो समय का constraint है, जहां जितना जरूरी था, जो लिखा हुआ, ऐ इसी चीज आ जाती है, जिसको समझना जरूरी है, जिसे वो jointly और severally और alternatively अब वो bear it में है, और वो समझ नहीं आएगा, तो problem है, चीज? तो यहां simple आप rule 3 में यह समझ यह, joiner of cause of action, कि अलग-अलग cause of action है, एक party के पास दूसरी गेंज, तो सब को join करके एक suit file किया जा सकता है that is rule 3, बहुत important है, प्री में सीदे यह question आता है, कि joiner of cause of action कि दर दिला है, इसके बाद 4 देखिए, 4 भी बहुत important है, only certain claims to be joint for recovery of immovable property, अगर आपने एक suit file किया है, immovable property की recovery के लिए, कोई भी immovable property, कोई land है, कोई building है, उसको recover करने का अगर आपने suit file किया है, ध्यान से समझना, तो कौन-कौन सी ऐसी चीजे है, दूसरे कौन-कौन से cause of action है, जो आप join करा सकते हैं, इसके बारे में है, तो यहां लिखा है, no cause of action shall, unless with the leave of the code be joined with a suit for recovery of immovable property, except, सिर्फ इन चीजों को join कर सकते हो, जब भी आप suit file करोगे for recovery of immovable property, सिर्फ ये चीजें आप add कर पाएंगे, ज जो ABC में लिखी है, तो देखिए क्या-क्या add कर सकते हैं, ए है claims for mean profit और area of rent, mean profit क्या होता है, adverse possession से कमाया हुआ पैसा, जैसे जबर जस्ती आपके घर पे किसी ने कबजा कर लिया है, और कबजा करके उसको rent पे दे दिया किसी को, तो वो जो rent कमाया, उस लिखती ने adverse party से उसको कहते हैं mean profit, और areas of rent तो आप समझते हैं कि जो भी rent का बकाया है, तो जब भी आप immovable property की possession का suit file करेंगे, यह आप add कर सकते हैं, mean profit और areas of rent, इसके बाद भी लिखा है claim for damages for breach of any contract, अगर किसी contract का breach हुआ है, immovable property से related, जिसमें आप immovable property तो claim करी रहे हैं, साथ में आपको damage भी claim कर करना है, तो ऐसे damage को भी आप add कर सकते हैं, while suing for recovery of immovable property, C कहता है, कोई और same cause of action से जो चीज़ आइस हो रहे हैं, कोई भी ऐसा relief, जो same cause of action से arise हो रहा है, दूसरा, along with recovery of immovable property, तो उसको भी आप add कर सकते हैं, तीनों चीज़ें धान रिखिएगा, mean profit, rent, और damages for breach of contract, या फिर same cause of action से arise होने वाला कोई दूसरा relief, यह सारी चीज़ें add हो सकती है, इसका जो proviso है, that is also important, provided that nothing in this rule shall be deemed to prevent any party in suit for foreclosure or redemption from asking to be put into possession of the mortgage property, अब देखिए, हमने क्योंकि यह यहाँ पे पढ़ा है, इस particular rule में, कि सिरफ यह चीज़ें add होंगी, जब आप immovable property की possession लेंगे, proviso आपको यह है, कि in case of foreclosure and redemption, अगर redemption का suit file किया गया है, या foreclosure का suit file किया गया है, तो इसके साथ आप possession मांग सकते हैं, इसको proclude नहीं करता यह section, यह section उसको बार नहीं करता, कि अगर आपने foreclosure का suit file किया है, या redemption का suit file किया है, तो आप possession भी मांग सकते हैं property की, यह कहता है आपका proviso, उसक और foreclosure क्या होता है तो brief में मैं आपको बता दूँ mortgage अगर आप जानते हैं देखिए CPC अपन पढ़ रहा है ये किसका procedure है civil laws का procedure है और procedure के लिए substantive पर थोड़ी जानकारी होना बहुत जरूरी है and I hope TPA में आपने ये पढ़ रखा है redemption और foreclosure एक बार brief में आपको recall खरा दूँ अगर जो लोग नए हैं जिन्होंने वो classes नहीं करी है तो foreclosure basically होता है एक होता है आपका mortgage अपना घर B के पास गिरवी रखा है और लोन लिया B से लोन लिया है 50 लाक रुपे का और घर गिरवी रखा है तो A is the mortgage है जिसकी property है जिसके पास रखी है वो mortgage अब होगा क्या अगर A नहीं जो 50 लाक का लोन लिया है वो successfully वापस कर देगा अगर A ये लोन properly वापस कर देगा तो A के पास ये अधिकार है कि वो अपना घर जो उसमें गिरवी रखा घर है वो वापस लेने का अधिकार है ये के पास अगर लोन का रिप्यमेंट टाइम पर कर देगा Yes or No इसको कहते है राइट आफ रिडंशन मौडगेजर के पास अधिकार होता है कि वो अपनी प्रॉपर्टी वापस ले ले मौडगेजी से इसको कहते है राइट आफ रिडंशन और similarly B का एक अधिकार है कि अगर टाइम पर पैसा नहीं मिल पाए जो भी बात हुई थी पैसा नहीं मिल पाए इसी रिखती इन फ्यूचर कभी अपनी प्रॉपर्टी रिडीम नहीं कर पाएगा इस अधिकार को कितने हैं फ्यूचर यह किसका है वी का भी यह काम करवाएगा अब इन फ्यूचर आप कभी इसको क्लेम करने मत देना चीक यह होता है रिडंशन फॉर्क्लोजर तो चाहे रिड पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट है अलॉंग विद दी प्रोवाईजो इसके बाद सीधे माग करिए 6 रूल 6 आता है प्री में रूल 6 है पावर ओफ कोट तो और सेपरेट ट्राइल जैसे प्लेंटिफ को जॉइन करने के बाद अगर को लगा कि डिले हो रहा है तो रूल 2 में सेपरेट ट्राइल हो सकती है वैसे इसके लिए है तीन में और छे में यह रूल्स भी याद रखिएगा जितने रूल में आपको माग करा रहा हूं बता रहा हूं यह सब प्रीकले इंपॉर्टेंट है और यह खतम होगया आपका ओडर 2 यह आपका ओडर 2 भी खतम होगय ओडर 3 पे आईए तो ओडर 3 में कोई रूल पढ़ना नहीं है कुछ ज़्यादा पढ़ना नहीं है ब्रीफ में मैं आपको कल भी बताया था ओडर 3 है अब यह जो पार्टी इस है ना प्लिंटे फोर डिफेंडेंट ओडर 3 बस यह बता रहा है कि यह लोग खुद भी परसनल इसके बारे में है जनरली चांसे अंदर से क्वेश्चन आने के नहीं होते और जैसा आप जानते हैं यह जो हम कर रहे हैं क्राश कोर्स इसलिए सीपीसी आप जानते हैं बहुत बढ़ा है लेकिन हमें करना इसको छेसे साथ क्लास में खतम इसलिए मैं आपको वो चीज़ें बता रहा हूं जो बहुत इंपॉर्टन है जिनसे क्वेश्चन आने की ज़्यादा संभाव नाए हैं सो ओडर 3 आप स्किप कर सकते हैं सिर्फ नाम याद रखिएगा कि ओडर 3 में आता क्या है इसके बाद आईए ओडर 4 और जैसा कि आप जानते हैं कल भी बताया था सेक्श में सेक्शन चबबिस क्याता है बेरिट में सेक्शन चबबिस निकाल लीजे तुरांग एवरी सूट शाल बी इंसेट्यूटेट बाइधी प्रेजेशन ऑफ प्लेंट और इन सच अधर मैनर एज में प्रसक्राइब सूट कैसे इंसेट्यूट होगा कल भी बताया था प्ले इसे डिटेई प्रोविजन आपको भी इफरेंस बताया था कि सेक्शन और में क्या डिफरेंस है और फॉर इंसेटिशन ऑफ सूट रूल वन सूट तो भी कमेंस बाइप लेंट से वही बात इधर बताई है एवरी सूट शाल बाइप प्रेजेंटिट इंडर लीजे कियेगा प्लेंट जो फाइल होगी डुपलिकेट में होगी और सच ऑफिसर अपॉइंट इस बेहाफ तो वह अपने तरीके साब बागी कोछ पढ़ने की जरूरत नहीं है सीधे इसके बाद रूल टू भी देखिए रजिस्टर फॉर सूट बहुत इंपॉर्ट नहीं है इसके बाद निक्स्ट ओडर पर आईए ओडर 5 इशू एंड सर्विस ऑफ समन अब वह कहानी ध्यान रखना प्लेंट फाइल हो गई है उसके बाद क्या होगा भईया डिफेंडेंट को बुलाया जाएगा फ्रेम औफ सूट बगेरा सब सब्सक्राइब कि देखेंगे कि सू कौन से की बात हमने कल करी है डिफेंडेंट को अगर समन भेजना है कल मैंने यह सारी चीज़ें आपको बताई है चीक है करेक्ट करेक्ट कुशान आज आईए जरह सेक्शन वाले पोर्शन पे सेक्शन 27 इसक्शन 27 समन्स टूदेंट उपर एडिंगे समन्स इंडिस्कवरी स पड़ा है उसका सब रूल 3 देख लीजेगा तो आपके समझ में आजाएगा कि कब सूट को डूली इंसिटूटेड मान लिया जाता है जब सारे कंप्लाइंस हो जाए तम चीक तो उसके बाद अगर वेरा सूट है डूली इंसिटूटेट अपेर इन आंसर्दी क्लेम एंड इसको आना है रिटन स्टेक्मेंट लेकर यह बताया गया अभी आगे ओडर में भी है सवाल वहां से जन्रवली पूछा जाता है इधर से बस सेक्शन नंबर याद रखिएगा कि सेक्शन 27 में समन टू अब आ जाईए ओडर पे और 5 इशू एं सर्विस आफ समन कैसे अब व वो आपको orders बताएंगे तो अब यह समन कैसे भेजी जाएगी कैसे served मानी जाएगी क्या process होगा वो सब आपको इस order में मिलेगा order 5 में इसलिए इनको साथ में पढ़ा जाता है order 5 देखिए issue and service of summon first part issue of summon rule 1 summons बहुत important है यह rule 1 number का सवाल भी पूछा जाता है इसके content से भी question आते किस form बें देता है defendant अपना statement कल बताया था return statement फाइल करेगा आगे लिखा है and to file the return statement of his defense अपने defense का वो क्या करेगा return statement फाइल करेगा if any within 30 days underline कर लीजे 30 दिन के अंदर होना है यह 30 दिन के अंदर होना है this is very important question return statement फाइल होगा within 30 days from the date of service of summon on the defendant जिस दिन समन सर्व हो गई आप प defendant के उपर उस दिन से 30 दिन के अंदर उसको अपना return statement फाइल करना होता है that is an important question इसका second proviso भी important है second proviso कहता है कि अगर 30 दिन में नहीं हो पाया है तो फिर maximum आप 90 दिन तक कह सकते हैं को चाहे तो इस time को बढ़ा सकता है कितने दिन हो सकता है primarily it should be done in 30 days अगर 30 दिन में नहीं हो प commission से आप later on भी कर सकते हैं but not later than 90 days नभ्य दिन से जाधा नहीं date of service of summons से नभ्य दिन से जाधा नहीं commercial dispute अगर है एक amendment भी है इसमें 2000 रसूला का जो effect में आया था 2015 से वो कहता है commercial dispute के case में यह जो extended time है यह 120 दिन हो सकता है यह अभी note down कर लिजे या mark कर लिजे जनरली नभ्य commercial dispute में 120 यह दो तीन सवाल इदर rule 1 से important है summons से related इसके बाद rule 2 देखिए copy of plant annex to summons उत्तर प्रदेश के 2015 UP 2015 में सवाल आया है order 5 rule 2 बहुत important है copy of plant annex to summons every summons shall be accompanied by a copy of the plant जब समन भेजी जाएगी defendant को तो उसमें एक copy plant की भी होगी इसलिए पहले plant मंगवाई इसलिए मैं आपको वह important rules बता रहा हूँ सिरफ और समझा रहा हूँ जिन पर question बनते है इसके बाद four पहले important था थोड़ा अब बिल्कुल नहीं है क्योंकि जो उसका भी पार्ट है आप देखेंगे अब वो relevant ही नहीं रहा गया इसलिए four आप चाहें तो पढ़ लीजेगा बहुत important नहीं है छोड़ सकते हैं सीदे आजाईए nine पे अब ये जो बात है कि भाई समन भेजना है हमें और जो डिफेंडेंट है उसे service of समन के तीस दिन के अंदर return statement फाई करना है अब ये समन कैसे भेजी जाएंगी delivery कैसे होगी तो second part का service of समन जिसमें सबसे पहला rule है rule nine तो इसके बाद अब सीदे ये जो order five पे पन आए है जरा हमें इसके भी लिख दूँ order four के तो अपन ने सब कुछ ही पढ़ लिया है order five के important rules भी मैं आपको बताते जाता हूँ तो order five में सबसे पहले हमने पढ़ा rule one बहुत important है rule one तो उसके बाद सीदे आ जाईए rule nine कि भाया समन सर्व होना है कैसे होगी delivery कैसे होगी तो simply समझ लेजिए delivery of summon by court करवाता है summons की delivery उसके लिए procedure laid down होता है court का या तो कोई officer जाता है या फिर registered post के through भी कराया जा सकता है या जो भी procedure laid down हो उसके through जनलरी registered post के through भी समन इधर पर सर्व होती है criminal समन की अलग कहा नहीं है जो CRPC में अपन ने पढ़ी थी अब यह अपन civil की बाद कर रहा है और nine आप पढ़ेंगे तो you will conclude nine का sub rule one जो है वो कहता है कि इन में से किसी भ हो गई है अपनने CRPC में भी देखा था कि समन सर्व हुई है इसका प्रूफ भी चाहिए तो यहां प्रूफ क्या होगा कि समन सर्व हो गई है registered post के through भेज रहे है registered post में हमेशा acknowledgement आता है वह acknowledgement इस बात का प्रमाण होगा कि समन सर्व हो गई है यह सब rule three में दिया है इस से जाद आपको पढ़ने की जरुवत नहीं है इसके बाद सीधे आ जाईए rule nine a this is very very important for prelims rule nine a nine a कहता है summons given to the plaintiff for service अब देखिए समन को सर्व करने के अलग अलग कई तरीके हैं इदर एक general बात 9 में बता दी कि court summons serve कराएगा कैसे कराएगा वो भी बता दिया general की भाई by post बेज दी ज सब होगा nine a में अलग से एक चीज़ बताई गई है और यह in addition to nine nine में जैसे court serve करा रहा है वो कराएगा उसके साथ-साथ यह भी किया जा सकता है एक बार जारा sub rule one इसका पढ़िए the court main addition to the service of someone under rule nine rule nine के होने दीजिए in addition आप यह भी कर सकते हैं कि plaintiff को देदे समन कि भाईया तो इसको कहते हैं दस्ती समन कहां दिया हुआ है तो ध्यान रखिएगा order five के rule nine a में दिया है दस्ती समन यह क्या होता है कि nine के हिसाब से तो सार्व होई रहा है प्लेंटिफ खुद ले लेता पर्सनली लाओ साब वो तो हम पोचा कि आंगे defendant के पास जीवन में सबरी नहीं है इसके बाद eleven भी आप मार्ग कर सकते हैं service on several defendant जितने भी defendant है भया सब पे सर्व होना है समन यह रूल 11 में लिखा है इसको भी ध्यान लखिएगा इसको भी ध्यान लखिएगा आप लोग को लग रहा हो मैं कई बार यह चीज मतलब थोड़ा सा कई बार होता है मैं बहुत पेशन्ट रखती हूं लेकिन कई बार मुझे भी इंटेशन होने लगती है बार बार वो देख यह कितिनी क्लास है क्या है अरे भाई पड़ो भी तो थोड़ा है ना क्या होता है ना कि यूट्यूब पे आप चांकी देखते हैं और पेड़ कोर्स में पैसा देते हैं और हो क्योंकि आब आप जुडीश्री के पेपर का लेवल देख रहा है और बहुत बार में मैं इस सवाल को देख देखके हो जाता हूं कि कितनी कब तब भाई मैं बता चुका हूं मेरी रिस्पॉंसिबिलिटी है उत्तरप्रदेश की प्रिलम्स की तयारी आपकी निश्चन्थ ह यूपी का तो 2018 के बाद से पेपर नहीं हुआ प्रिलम्स जो कंसिस्टेंट स्टेट है वो मध्यप्रदेश है अगर आप जानते हूं 2019 फेस वन 2019 फेस टू और 2020 हूं के इंटर्व्यू चल वह हैं अभी चालू हो गया इंटर्व्यू मंड़े से और आगर आपको जानना है कि यह क्राश कोर्स यूट्यूब पे जो मैं दे रहा हूं और जिस हिसाब से मैं पढ़ा रहा हूं तो मैं आपको यह बता दूं कि MPCJ जो रिसंट एक्जाम हुआ है क्योंकि UP 2018 के बाद हुआ नहीं है ऐसे लिए मैं आपको बता दूं MPCJ प्रिलम्स एक्जामिनेशन में अग पढ़ने वाले तो छोड़ो पढ़ाने वालों को पसीना आ गया था कि यह क्या पूछ डाला है ऐसा पेपर था और उस पेपर में मैं बता दूं MPCJ जो रिजल्ट था पचास से पचपन बच्चों का एक बैच होता है फांडेशन का इसमें से अप्रॉक्सिमेटली 30 स्टू और वो चेंजवें जोस में बहुत सारे बवाल भी हुए थे अंसर्स को लेके होके लगभग 100 थैक्तिस हुआ था चेंभाय पांडेशन का इसके अब आप बात करें 2020 की जहां वापस थोड़ा पुराने डर्रे पेपर आया थोड़ा डारेट जादा आया 2020 प्रेलिम्स और ज जो 37 नंबर का मतलब समझते हैं अब 300 में से क्या होता है मजाक नहीं है और इस बार डारेक्ट पेपर था एंद सेम परसन वो गट 137 है सोमेश पिछला जो कॉंसेप्चुल था 2019 फेस्टू वह भी निकालके आया था 125 नंबर के सार्थ तो जब कॉंसेप्चुल आया था 125 इस बार उसको यूट्यूब कराया जा रहा है इसलिए विनम्र निवेदन है कि यह क्लासिस व्लासिस का चक्कर छोड़ी है जो पढ़ा रहा हूं वो पढ़ लीजी बहुत खामकी बात पढ़ा रहा हूं आपको तीस तारिक तक आपने सब कुछ कराया है इसलिए जी पूरा कराया है जीरिस पूरा कराया है पी आईल भी पूरा कराया है सब पढ़ाएंगे पूरे नौ लॉके भी और बाकी बाकी के जो जी एसके अडिशनल हां टैट हूए है उन में से मजॉरिटी अलरी यूट्यूब पे है आपको एमसी क्यू भी दे दिये हैं आप पे तो इसके बाद करके यह ना पहा है पूरा मोटिवेशन ही घताम हो जाता है मेरा कसम से खेर वह बहुत कम संख्या है जादा संख्या उन लोगों की है दोस वार गिविंग वाल्यू तो दिस पोर वही कुछ बेनेफिट उठा सकता है इसको वैल्यू है इसी चीज़ की तो चलिए प्याद रखने की बहुत जरूरत नहीं है रूल 12 कहता है service to be on defendant person when practicable और on his agent इसको भी थोड़ा प्याद रखेजेगा कि in person होती है 12 कहता है कि समन की जो service है वो in person हो जहां तर संभा वो person हो नहीं है तो अगर कोई agent authorize कर रखा उस वक्ति ने समन लेने के लिए कोई agent authorize कर रख वक्ति का उस defendant का गामकास समालता हो उसके business को समालता हो ऐसे वक्ति के ओपर भी आप समन सर्व कर सकते है यह से बहुत ज्यादा important नहीं है लेकिन 12 ध्यान रखियेगा इसके बाद आजाए सीधे 15 इससे प्रिलिम्स में question आ चुका है पहले rule 15 is very very important rule 15 पर आजाएए where service may be on an adult member of defendants family इस तरीके की बात CRPC में भी पढ़ी थी कि जहां personally करपाना संभव ना हो विक्ति मिली नीरा है तो उसके घर के किसी भी adult male member को दे सकते है यह लिखाता CRPC में इधर लिखा है किसी भी adult member को दे सकते है male या female तो rule 15 बहुत ज्यादा important है अगर summons personally serve नहीं हो पाई है तो उसके साथ जो रहता है घर में कोई भी adult member उसको दे सकते है male या female last line में लिखा है underline कर लीजे service may be made on any adult member of the family whether male or female who is residing with him कोई भी male female दोनों पर कर सकते है रूल बहुत important है चीक है यह correct है विशाल क्यूंकि YouTube पे है इसलिए यह पूछ रहे हैं कि कब तर चले रहा अभी इसके पैसे ले लिए जाते तो शायद यह सवाल नहीं आता ख्या related भी मैंने कहा है जिसको पढ़ना है वो पढ़ रहा है चल यह 17 पर आई इसके बाद सब्सक् लब यह बिल्कुल यह वाला appreciation मुझे please कोही ना दे कि मैं बहुत बहला कर रहा हूं सब आपन बहुत selfish रखती है और clearly बोलके करता हूं मैं कोई दुनिया में कोई चीज फ्री नहीं है यह बात आप जानते भी है बहुत अच्छे से आपको भी पता है बट उस तीसको express करने मे हमारा social order खराब हो जाता है बट मैं कर देता हूं कोई कोई भी चीज फ्री नहीं है और मैं तो कता ही नहीं करता हूं क्यों करूं फ्री मैंने भी पढ़ाई करी एक अच्छे college से law graduation किया है बिये चुगा law graduate हूं में मेरी भी जिन्दगिया पैसे कमाने के इक्छा है जैसे अगर इसमें आपका भी भाला है तो बहुत बढ़िया बाते हो सकता है एक्चुली वह black and white समस्या हमने सोच लिया है कि अगर हम कोई चीज अपने फायदे के लिए भी कर रहा है तो किसी दूसरे का फायदा नहीं कर सकते या जब हम दूसरे का फायदा करने जाएंगे तो हम चीज बेंगे फिर 17 कहता है कि ये भी नहीं हो पा रहा 17 कहता है प्रोसीजर वें डिफेंडेंट रिफूजज तो एक्सेप सर्विस और के नौट भी फाउंड वो समन लेने से मना कर रहा है डिफेंडेंट या फिर मिली नहीं रहा कहा है पता ही नहीं वाई साब घर पे पर चिपका देंगे ले जाके सामन यह हो सकता है 17 में इसके बाद आईए आप 20 पे सीधे आ जाईए इसके बाद 20 रूल 20 पे आ जाईए सीधे तो 17 है कि उसके घर पे चिपका दीजिए पहले तो कोशिच करिए परसनली हो जाए परसनली नहीं हो पा रहा तो कोई भी adult member of the family adult member भी नहीं मिल पा रहा तो घर पे चिपका दीजिए घर पे भी ना हो पाए तो सब्सिट्यूटेट सर्वेस की बात करता है रूल 20 किसकी बात करता है सब्सिट्यूटेट सर्वेस की बात करता है सब्सिट्यूटेट सर्वेस क्या होता है कि यह सब करेकरम फेल इससे नहीं ह इसको भी valid service मान लिया जाएगा और did decide कर दी जाएगी defendant के appearance की ये सारी बातें आपको मिल जाएगी rule 20 के अलग-अलग sub rule में rule 20 बहुत important है prelims के लिए दो ये means का भी topic है जब means के लिए पढ़ते हैं तो detail में पढ़ना पढ़ता है इसे अब अभी आप इत्ता ध्यान रखिए 20 में substituted service है चेन बनाने के लिए मैं आपको कहानी पूरी बता दी service की क्या-क्या हो रहा ताकि ये rule आप इस chain में बिठा पाएं इसके बाद देखिए आजाए 21 पे service of someone where defendant resides within jurisdiction of another court अगर मालनेजे जो defendant है वो किसी दूसरे court के jurisdiction में तो simple सी बात है जिस court के jurisdiction में है उसको दे दिया रूल 21 रूल 21 क्या है कि जिस व्यक्ति के लिए जो defendant है अगर वो दूसरे court के jurisdiction में है तो इस court को दे दिया जाएगा सर्फ कराने के लिए इसके बाद 24 बहुत ज्यादा important प्री में कई बार पूछा गया सवाल रूल 24 पूछा जाता है अगर prelims के लिए आप देखिया ना तो इसमें दो एक बहुत important है एक आपका यह जिससे rule number पूछा जाएगा आपसे rule number service on defendant in prison यह कई बार आपको मिल जाएगा प्रसन में अगर defendant तो कहा जाएगी सर्फ किसको address होगी तो ध्यान रखियेगा last line में लिखा है to the officer in charge of prison prison का जो officer in charge है उसको दी जाएगी समन rule 24 में यह बात दी हुई है यह बहुत important सवाल है इसके बाद rule 25 भी कई जगे पूछा गया है service where defendant resides out of India and has no agent अगर भारत के बाहर रहता है तो उसके लिए जो हाई कोट ने courier services वगेरा decide कर रखी है सीधे उस विक्ती पे भेज दिया जाता है rule 25 ध्यान रखिएगा defendant अगर भारत के बाहर रहता है in that case applicable है जो भी decided services है उस सीधे विदेश में जहां वो रह रहा उस पे बेज दे जाएगा rule number ध्यान रखिएगा important तो यह होता है पांगलादेश और पाकिस्तान के लिए proviso लिखा हुआ है कि उस case में वहां के जो भी concerned court है उनको भी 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 जा सकता है क्योंकि similar type का procedure उधर भी होता है इसलिए बाकि कहीं भी भी वेजना है तो जो आई-court में रूल बनाया है वैसे सिर्फ आप rule number ध्यान रखिएगा 24 में प्रिजन 25 में वारत के बाहर इसके बाद एक और rule mark कर लीजिए rule 30 इसके बाद एक और mark कर लीजिए rule 30 तो स्वार सहा का doubt था कि प्रिलिम्स पॉइंट के इतना sufficient है clear हो जाएगा बेटो देखो exam clear कराने की guarantee तो इस दुनिया में कोई नहीं ले सकता यह मैं हमेशा कहता है और जो मैंने आपको अभी examples के score जो मैंने आपको बताए MPCJ 2019 phase 2 or 20 इसका इसमें से सिर्फ 25 से 30 का निकला था 20 का वहाँ भी निकला था end of the day it's your effort आप क्या करते हैं कोई भी mentor या institute आपकी success में सिर्फ 25 परसेंट का भागीदार हो सकता है ऐसा मेरा मानना है इससे ज़्यादा कोई नहीं यह जो बड़े-बड़े banner लाया के गोंते हैं ना rank one हर एक्जा जो अपनी महनत कर रहा है वो ही निकलेगा यह जो मैंने आपको एक्जाम्पल दिया इसका मतलब यह नहीं कि आपके वी एक सुस्यातिसा जाएंगे अगर आप उस लेवल की महनत इसको पढ़ने के बाद इस पर करेंगे इस पर काम करेंगे तो आपके नंबर आएंगे यह लगा एक परपस और इसक्राश कोर्स का यह है कि आप लोग के यह समझ में है कि लौपढ़ा कैसे जाता है यह सबसे मेजर परपस है मेरा यहां के पढ़ाने का कि लौपढ़ा कैसे जाता है इसके बाद देखिए 30 substitution of letter for summon brief में समझ लीजए कई बार प्रिलिम्स में पूचे जाने की संभावना है इस rule की 30 क्या कैता है कोई ऐसे लोग है जिनका की rank ऐसी है जिसको summon भेजना सही नहीं है तो उनको court summon की जगे क्या भेजेगा एक letter भेजेगा जज जो है court के वो अपने नाम से letter भेज देंगे इ आई बार की बुलाया गया आदिट कोई ऐसा बड़ा office hold कर रहा है कोई व्यक्ति उसके लिए क्या कर सकते है letter भी जा जा सकता है instead of someone that is given under rule 30 I hope that is clear इसके बाद आजाए यह order 6 पे यह हो गया आपका 5 complete अब आजाए यह बटा 6 पे order 6 order 6 है pleading generally कल भी मैंना आपको बताया था plaint और return statement plaintiff लेके आएगा plaint डिफिंटिंट लेके आएगा written statement दोनों को collective ली कह देते है pleading insulated to general rule है जो दोनों पे applicable है plaint और return statement पे वो इस order में मिलेंगे जनरली पे और बाकी specific जो rule है plane से related वो order 7 में मिलेंगे जो specific rule है return statement से related वो आपको मिलेंगे order 8 में that's how it is framed so order 6 is pleading generally pleadings के बारे में general बातने सारी इतर पे बताई गई है तो आईए जारा rule 1 बहुत important इसका रूल 2 बहुत ही ज़्यादा important है इससे बहुत question पूछा जाते हैं कि यह जो pleading हैं इसमें सिर्फ material fact बताए जाएंगे evidences नहीं दिये जाएंगे evidences proceedings के दोर्नाब देते जाएंगे प्लेंट जो होगी या written statement जो होगा जो pleading है इनमें सिर्फ fact बताए जाएंगे material fact evidences नहीं होंगे यह दिया हुआ है rule 2 में this is very important pleadings to state material facts and not evidence इसमें सिर्फ material facts state करना है evidence नहीं देना है बस इतना ध्यान रखिएगा rule 2 इसके बारे में बात करता है इसके बाद एक और mark कर लीजे रूल 7 रूल 7 is a little important that's correct तन्वीर fact प्रविंदा that's important that's correct इसके बाद 7 departure no pleading shall except by way of amendment raise any new ground of claim or contain any allegation of that inconsistent with the previous pleading of the party pleading the same अगर कोई नई चीज़ आड करने कोई नया claim आपको देना है which is in contravention to the original one तो आपको amendment के थू ही देना है basically कोई change अगर आप करना चाते है अपने claim में या जो plead करना है तो वो amendment के थू होगा departure मतलब जो original दिया था जो आपने claim में दिया है उससे हट के आप कुछ करना चारे है तो वो amendment के थूँ आपको करना पड़ेगा amendment करना पड़ेगा उस pleading में उसके बारे में आगे provision है इसलिए इसकी शुरुआत rule 7 से होती इसलिए बस इसको याद रख लिजे इसके बाद आप सीधे आ जाईए 14 14 से भी क्याश्य अच्छा 13 भी मार्क कर लिजे 13 और 14 rule 13 rule 14 दोने rule 13 ब्रीफ में समझ लिजे presumptions of law की बात करता है ऐसी चीज़ें जो already presume करेगा court आपके favor में बहुत सारे laws में ये चीज़ें दी हुई है evidence में बहुत सारी चीज़ें दी हुई है कि क्या-क्या presumption court already करेगा उनको proof करने की जरूरत नहीं है तो ऐसी बातों को आपको यहाँ state करने की जरूरत नहीं है जिन चीज़ों को law already presume करेगा आपके favor में वो आपको यहाँ state करने की जरूरत नहीं है इसमें example भी लिखा हुआ है rule के बाद जैसे कोई bill of exchange आप देते हैं तो consideration के लिए इसे जितने भी presumption of law है वो स्क्रिक करने जरूरत नहीं पड़ेगी 13 में रूल याद रखिएगा rule 14 बहुत important है pleading to be signed दोनों चीज़े important है rule का number भी पूछा दा सकता है कौन sign करेगा pleadings यह भी important question है यहां लिखा है every pleading shall be signed by the party and his pleader if any अगर pleader है तो pleader के भी sign होंगे और party के भी ध्यान रखिएगा प्री में दोनों question पूछे जाते हैं कौन sign करेगा तो party भी sign करेगी और pleader भी sign करेगा बस इतना important है रूल 15 में दिया है यह important है इसके बाद आ जाई है rule 15 इस इंपॉर्टेंट rule 15 है verification of pleadings this is again an important question for prelims save as otherwise provided by any law for the timing in force every pleading shall be verified at the foot कौन verify करता है pleadings यह बहुत important question है और कौन verification of pleadings sign करता है दोनों question देखिए verify कौन करेगा verify का मतलब कि जो लिखा है सही लिखा है कि नहीं या तो party करेगी या कोई ऐसा विक्ति करेगा जो fact के बारे में जानकारी रखता हो it is simple तो इस विक्ति ने verify कि या है pleading को वही उस पे sign करता है ध्यान रखिएगा rule number भी important है बट ज्यादा important सवाल इदर से prelims का यह है कि verification पे sign कौन करता है सो यहां लिखा है save as otherwise provided by any law for the timing infos every pleading shall be verified at the foot by the party or by one of the parties pleading or by some other person proved to the satisfaction of the court to be acquainted with the facts of the case कौन कर सकता है या तो party verify करेगी pleading को या कोई ऐसा विक्ति करेगा जो fact से acquaintance रखता हो जो fact के बारे में जानकारी रखता हो ऐसा विक्ति करेगा इसके बाद आजाएए इसके सब रूल 3 पर सब रूल 3 बहुत जादा important है the verification shall be signed by the person making it sign कौन करेगा जिसने verification किया confuse करने के लिए option में दे दिया जाता है कि verification पे sign party करेगी option में आपको मिलेगा जिस person ने verify किया है वो the correct answer is जिसने pleading को verify किया है वो sign करेगा वो party भी हो सकती है या कोई दूसरा वक्ति भी हो सकता है जो facts की ज मजलीजिए इसके बाद इसका sub rule 4 भी है the person verifying the pleading shall also furnish an effort in support of his pleading वो effort भी देगा जो इसको verify कर रहा है वो effort पे verify करेगा कि हां मैं जानता हूं सब के बार में जो भी information है वो सही है ये effort पे आप देंगे क्योंकि court का समय important है परजी बातें चाहिए नहीं court को अपने पास ठीक तो rule 16 is important striking out pleadings the court met any stage of the proceedings order to be struck out or amend any matter in any pleading court चाहे तो pleading मैं से चीज़ें struck out करा देगा जो unnecessary लगेगा वो हटा देगा important क्या है court का समय पालतू की बातें करने है court के पास time नहीं है इसलिए अगर उसको यह से लगा कि pleading में कुछ बखवास है जिसका कोई मतलब नहीं है हटाते जाओ strike out तो 16 किसके बारे हम बात करता है strike out strike out कौन करेगा court खुद अगर court को लगता है कि यह चीज़ इस फट आएगा underline कर लिजे विच में भी unnecessary scandalous frivolous और vexatious इन मेंसे अगर कुछ भी है vexatious है frivolous है unnecessary है scandalous है इनको हटा सकते है और B विच में tend to prejudice embarrass और delay की fair trial जो trial को prejudice कर सकता है embrace कर सकता है delay कर सकता है ऐसा कुछ करता है तो struck out party को chance दिया जाता है उसके लिए amendment 17 में आप देखिए rule 17 देखिए इसके बाद 16 में क्या difference है 16 है struck out 17 है amendment of pleadings the court may at any stage of the proceedings allow either party to alter 16 में आपने क्या देखा court फिर struck out कर देगा जो उसको unnecessary लगेगा यह court allow करेगा अगर party कहती है कि साब यह हटाना है यह हमें amend करना है party कहत कि आपको अगर कोई दोसरी चीज़ क्लेम करनी है तो उसके लिए आपको amend करना पड़ेगा प्लीटिंग यह वह amendment of pleading party application देगी amend करने की court allow करेगा तो अप्लीट करिए that's how it is done so amendment of pleading देखिए the court made at any stage of the proceedings allow either party to alter or amend his pleading in such manner and in such term as may be just and all such amendment shall be made as may be necessary क्यो करने देतने है amendment यह बहु अगर आपकी pleading में clear नहीं हो तो आप comment करने दिया जाएगा क्योंकि basic purpose यह है कि जो trial है वो साही direction में चाले पालतों की बाते ना आए इसमें जो काम का है वो चले इसलिए pleading amend करने दी जाएगी proper question क्या है controversy में वो determine करने के लिए इसके बाद देखिए एक important है 18 rule 18 is also very important rule 18 is also important failure to amend after order अब मान लीजिए आपने application दी amend करने के लिए और court ने allow भी कर दिया कि हाँ टी के amend कर लीजिए अगर court ने कोई समय निर्धारित किया है तो उस समय में कर लीजिए अगर court ने कोई समय निर्धारित नहीं किया है तो 18 में लिखा है उसको underline कर लीजिए if a party who has obtained an order for leave to amend does not amend accordingly with the time limited for that purpose by the order or if no time is thereby limited underline करिये then within 14 days from the date of the order अगर court में कोई स्पेसिफिक समय दिया है तो उसमें आपको amend कर लेना ही नहीं दिया है तो 14 दिन के अंदर कर लेना है उसके बाद नहीं कर पाऊँगा that is very important question rule तो उत्ता important नहीं है यहां से यह 14 दिन important है जो प्रिलम्स में पूछा जाता है यह होगे आपका प्लेंडिंग्स जेंडर ली जिसमें तुम हो जाएंगे प्लेंट और रिटर्न स्टेटमेंट उसके बाद आते हैं आज के आखरी order की तरफ that is order 7 अब order 7 specifically बात करता है भाई साब प्लेंट की कि जो प्लेंट है जिससे institute होना है उसमें क्या-क्या चीज़ें होंगी कैसे क्या होगा प्री के सारे question इससे related अपन डिसकस करेंगे तो देखिए सबसे पहले तो order number भी ध्यान रखिएगा यह सारे और उसके लिए तो कल की मैंने story सुनाई थे उसके बीच में आपको put करना है सारी चीज़ें और इन सारे orders को और इसलिए मैं order को उसी sequence में पढ़ा रहा हूं जिसमें तक यह याद हो पाए आपको प्रलम्स मैं मैं बता रहा हूं अगर 15 question आते हैं CPC के दो से तीन question सिर्फ बात पर बन जाते हैं कि आपको structuring clear है इस subject rule 1 देखिए particulars to be contained in plant तो rule 1 क्या बताता है important है rule 1 particulars बताता है क्या-क्या होगा plant में एक निगा इस पर भी डाल लेजएगा जरूर करिएगा कई बार exceptionally यह भी पूचा जा सकता है कि इन में से क्या plant का content है या नहीं है बाकी rule important है इसके बाद 2 भी mark कर यह rule 2 भी important है थोड़ा बहुत ज्यादा नहीं but rule 2 भी थोड़ा important है in money suit where the plaintiff seeks the recovery of money the plaintiff shall state the precise amount claimed अगर money की recovery पैसे की recovery का suit है तो कितना amount वो भी आपको mention करना है the precise amount claimed आपको mention करना है अपनी plant में बस इतना mark कर लीजे that's sufficient अगर recovery of money का suit है तो कितना amount है वो आप लिखी है plant में यह rule 2 में दिया है that is another important question इसके बाद सीधे आजाईए 9 पे जो बहुत important है rule 9 इदर से जादा important है 7 8 simple सी बातें कर रहे हैं relief to be specifically stated जो भी relief आप मांगना चाह रहे हैं अगर अलग-अलग relief है तो अलग-अलग state करिए सब को relief founded on separate ground 8 कैता है अलग-अलग ground पे आप relief मांगना है तो उनको भी separately state करना है लेकिन इतना बहुत ज्यादा important है जहां से ज्यादा question बनते है या जो story के लिए जरूरी है वो मैं आपको मांग करा रहा हूं procedure on admitting plaint अब मालीजे plaint admit हो गई है तो आगे क्या होगा तो आगे आप proceed करेंगे where the court orders that the summons be served on the defendant in the manner provided in rule 9 of order 5 it will direct the underline कर लीजे it will direct the plaintiff to present as many copies of the plaint on plain paper as there are defendant within 7 days तो कितनी copy देनी है plaint की ये सब question बनते है इदर rule 9 से plaint admit हो गई है तो फिर आप क्या होगा summon serve करना है तो जितने defendant है उतनी copy 7 दिन के अंदर from the date of such order along with requisite fee for service of summon on the defendant साथ दिन के अंदर plaintiff को उतनी copy जितने defendant है जमा करानी है और fees जमा करानी है service of summon की क्योंकि जो summon serve करी जाएगी defendant पे उसके पैसे जस्ता थोड़ी देंगे है उसके पैसे plaintiff से लिए जाएंगे तो वो जो fees है वो भी submit कराईए और साथ में उतनी copy submit कराईए plaintiff की जितने defendant है this is very important question इसके बाद देखिये 10 rule 10 भी important है बहुत जादा important है prelims के लिए return of plaint basically return में होता क्या है कि अगर आप गलट court में plaint लेके चले गए है तो आपको बोल दिया जाएगा सही court की तरफ direct करके कि भई आप उदर लेके जाए है that's return of plaint subject to the provisions of rule 10 है the plaint shall at any stage of the suit be returned to be presented to the court in which the suit should have been instituted proper court में अगर आप नहीं आए है तो आपकी plaint लेके आपको बोल दिया जाएगा भया उदर जाएगे वो है proper court that is called return of plaint order 10 में दिया है important है बहुत important है 11 11 बहुत जादा important है return of plaint sorry rejection of plaint 10 is return तो कि आपको proper court में बेज़ दिया जाएगा 11 is rejection आपकी plaint reject हो जाएगी दोनों चीज़े important है rule number भी याद रखना है किस order के किस rule में दिया है rejection of plaint और rejection of plaint के ground क्या है सबसे पहले देखिए the plaint shall be rejected in the following cases a where it does not disclose a cause of action cause of action नहीं हो रहा कर ली बताया था cause of action क्या होता है existence of legal right और उसका violation अब आपने वही नहीं बताया कि किस legal right का violation और वही properly express नहीं हो रहा आपकी plaint में तो plaint reject हो सकती इस ground भी देखिए where the relief claim is undervalued and the plaintiff on being required by the court to correct the valuation within a time to be fixed by the court fails to do so आपने correct valuation नहीं किया है sorry claim relief claim जो है वो undervalued है क्योंकि हमने क्या पड़ा frame of suit में जितना claim ले सकते हो सब इदर ही लेना है court को अपना समय प्यारा है हर जगे चेक रहेगा इस बात पे इसलिए अगर आपने अपने claim को undervalued कर रखा है तो भी reject हो जाएगा आपको मौका दिया जाएगा कि भईया सही कर के लिए उसके बाद भी नहीं लाए तो reject हो जाएगी advance reject नहीं होती plaint ज्यां दखिएगा अगर यह सब reason है तो advance reject में होगी बस भाग दिया अब आपने claim की value तो प्रपर लिखी है लेकिन stamp sufficient नहीं है कम पैसे का stamp जो को पैसा मिलता है जो stamp लगाना होता है वो आपने कम लगा दिया इसलिए इन सब की जानकारी आपको होने सही है तो stamp जो वो है वो insufficiently stamped है अगर तो इस ground पे भी rejection of plaint होगा यहां पे भी आप देखिए advance नहीं होगा पहले आपको मौका दिया जाएगा इसके बाद देखिए d where the suit appears from the statement in the plaint to be barred by any law underline कर लीजए to be barred by any law अगर किसी law से barred है वो suit तो भी आपकी प्लेंट reject हो जाएगी अब बहुत सारे बार दिये हो है बहुत सारे अलग-अलग special laws है जो civil suit का jurisdiction ही बार कर वेते हैं कि उनको यह court यह case deal बार्ड है तो आपकी प्लेंट reject हो जाएगी यह देखिए where it is not filed in duplicate अगर आपने duplicate में file नहीं किया जो कि अभी पढ़ा था plant कैसे file होगी duplicates में अगर आपने duplicate में file नहीं किया तो भी reject हो जाएगी if देखिए where the plaintiff fails to comply with the provisions of rule 9 rule 9 का compliance नहीं किया अभी जो आपने पहले rule 9 पढ़ा है कि जितने defendant उतनी copy देनी है और sufficient fees जमा करानी है यह rule 9 अगर आपने compliance नहीं किया that is very important 13 is important तेरा कैता है कि अगर 11 में दिये हुए rule 11 में दिये हुए किसी भी ground पे आपकी plant reject होती है तो mere rejection of plant आपको fresh suit file करने से बार नहीं करता फिर इस करण क्योंकि आपकी plant reject हो गई है rule 11 में आप दूसरा fresh suit file नहीं कर सकते same cause of action पे ऐसा नहीं होगा आपको preclude नहीं किया जाता the rejection of the plant on any of the grounds there and before mentioned shall not of its own force preclude the plaintiff from presenting fresh plant in respect of the same cause of action तो rejection of plant का automatic effect यह नहीं होगा कि आप fresh suit file नहीं कर सकते इसके बाद 14 भी important है rule 14 भी mark करिये 14 is also important production of document on which plaintiffs use or rely तो भाई देखिए जितने भी document है जिस पे plaintiff rely कर रहा है उसकी list भी आपको देनी है plant के साथ आपको और क्या देना है जिस पे भी आपका suit है भाई आपको चीजें प्रूफ करनी है court में जाके अपने suit को अपने favor में लाने के लिए तो जिन चीजों पे जिन documents पे आप rely कर रहे हैं वो आपको furnish करने है plaint के साथ ये rule 14 में दिया है ये rule का number पूछा जाता है में कि किस rule में दिया है कि documents furnish करने है plaint के साथ ये दिया है rule 14 में इसका sub rule 3 ये भी कहता है कि यहां अगर आपने furnish नहीं किये तो हो सकता है बाद में court आपको allow ना करें फिर बिना court की permission के आप लानी पाएंगे sub rule 3 देखिए a document which ought to be produced in court by the plaintiff when the plaintiff is presented ought to be entered in the list to be added or annexed to the plaintiff but is not produced or entered accordingly shall not without the leave of the court be received in any evidence on his behalf at the airing of the suit अगर यहां आपने list में उसका नाम नहीं डाला है उस document को furnish नहीं किया है तो later on trial के दौरान बिना court की permission के आप उसको use नहीं कर पाएंगे बस इतने ही rules आपको पढ़ने है plaint से order 7 से जिनके आने की संभावनाएं ज्यादा है rule 6 के यह है 7 के यह है इनको अच्छे से मेरे थाल आपने देख लिया है मार्क कर लिया 1 2 3 अपने ज्यादा पढ़ा नहीं पढ़ना ही नहीं है order ध्यान रखना है 4 दो है दोनों ही आपको याद हो जाएंगे 5 में यह है important और उसके बाद 6 7 में यह है इसके बाद अब order 8 से अपन बात करेंगे कल से अब रिटन स्टेट्मेंट कुछान के डवट है विल्टीस दॉक्यूमेंट्स विल्टीस दे रहे हो उसी की लिस्ट आप दे रहे हो यहां से हुआ है कि प्लेंट में सिरुफ फाक्ट स्टीट करना है एविदेंस नहीं इसके लिए थोड़ा सा एविदेंस की जानकारी भी चाहिए पढ़ेंगे वहां पे इन चीजों का जिक्राएगा जब आप दो तीन आक्ट पढ़ लेतने थोड़े सब्सक्राइब फिर प्रसीजर तो वह बैट पाई गी और जैसा मैंने कहा इस सीरीज को कंड़र्ट करने क एक परपस मेरा ये भी है कि आप ये समझ पाएं कि लोग को चाहिए पढ़ने का सही तरीका क्या है या किस हिसाब से आपको तयारी करनी है अगर आप इस हिसाब से नहीं कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप तहारी अच्छे से नहीं कर रहे हैं इसकी गारंटी ये तो नहीं है तास अदार बच्चे उससे वे उपर बच्चे अपियर होते हैं, exam में seat होती है 200-300, तो मेरा ये मानना है कि कम से कम, जतनी seat है, उसके 10 गुना बच्चे तो सब कुछ करते हैं, उस exam को निकालने के लिए जो करना चाहिए, अगर 300 seat है तो 3000 बच्चे तो ऐसे होंगे, जिन्होंन करनी है, ये बहुत important है, अच्छे से law पढ़ना सीख जाहिए इसमें, वो भी जिन्दगी में बहुत आपके काम आने वाला है, thank you so much. कैसे क्या होना है, defendant को जो समन जानी है, उसके बारे में हमने देख लिया, ग्रेटिंस के बारे में generally order 6 है, वो हमने देख लिया, ये सब revise करते रहे हैं साथ साथ, उसके बाद हमने 7 में देखा, plant, तो plant में हमने सारे essentials देख लिया, specifically उसके, और उसके बाद अब हमारे है order 8 की तरफ, order 8 जिसमें दिया है return statement, अब मैं क्योंकि यहां important rules जो है, जो ध्यान रखने है वो लिखते जाओंगा, ठीक, लवी का कहना है, क्यों भल whiteboard ऐसा, इसमें कुछ problem हो रही है, क्या विजिबल नहीं है क्या यह, मुझे लगता है black जादा proper, उस पे content जादा proper visible होता है, ज चली, order 8, rule 1, return statement, the defendant शाल, यह बात हम पहले भी पढ़ चुके है, the defendant शाल, within 30 days, from the date of service of summons, on him, present the return statement of his defense, provided that, where the defendant fails to file the return statement, तो वो 90 दिन में कर सकता है, यह बात हम पहले भी पढ़ चुके है, वह यहां लिखा है, rule 1 बस यह बताता है, rule 1 इंपोर्टन है, तो rule 1 सिरफ यह बताता है, कि defendant जो है, वो अपना return statement फाइल करेगा, within 30 days, 30 दिन में नहीं कर पाया, तो 90 दिन तक extend करा जा सकता है, और हमने यह भी पढ़ा था, कि commercial disputes के case में, 120, इसके बाद आईए, rule 1A, this is again important, 1A, duty of defendant to produce documents upon which relief is claimed or relied upon by him, अब देखिए, जो defendant है, वो वो document की list और वो document भी फाइल करेगा जिन पे वो rely कर रहा है, जिनके through उसे अपने case को defend करना है, वो documents भी वो यहाँ पे file करेगा, same हमने plant में पढ़ा था, जरा rule बता दीजे, order 7 का वो rule बता दीजे जल्दी से, जिसमें plaintiff जिन documents पे rely कर रहा है, वो file करता है, rule number क्या था, मैंने कहा था, important है, वो भी और हमने routing ये कहता है, और 8 में, order, sorry, rule 1A ये कहता है, so, rule 1A ये कहता है, चीक, की document submit करेगा, बस बाई चीजे, जादा कोई technicalities में नहीं है, इसके बाद rule 2 पे आईए, इसके, new facts must be specially pleaded, this is important, rule याद रखिएगा, rule 2, new facts must be specially pleaded, इसमें basically लिखा क्या है, देखे, क्या होगा, कि जब plaintiff ने allegations लगाएगा, defendant के ऊपर, plaintiff कुछ बाते रखिएगा, court के सामने, कि साब ये ये समस्या है मुझे, मेरे ये claim है, मेरे ये allegations है, इस व्यक्ति के against, जिसने मेरे right का violation किया, ये काम कौन करेगा, ये काम plaintiff करेगा, और plaintiff के जितने भी allegations होंगे, उससे related अपना reply file कर रहा है, defendant, defendant on allegations को deny करेगा, या हो सकता कुछ को admit भी कर ले, तो defendant जब ये काम करेगा, जब वो written statement अपना file करेगा, तो वो चीज़े तो देगा, जो plaintiff ने allegiance करी है, जो allegation लगाए, उसके अलावा कुछ दूसरे नए facts भी वो देगा, ये facts कैसे हो सकते हैं, जैसे माल लीजिए, अगर उसे कोई objection ऐसा raise करना है, जो उस allegation से related नहीं है, इस rule में example भी दिये है, जैसे माल लीजिए, limitation से related objection raise करना है, कि साब ये जो plaintiff suit लेके आया है, इस suit को file करनी की एक limit होती है, समय सीमा होती है, एक time की limit होती है, कि आज goes of action arise हुआ, तो उसके कुछ समय में ही आपको suit file करना है, otherwise आपका, आपकी जो वो remedy है, वो आपको फिर महीं मिलेगी, इसके लिए law of limitation हमारे पास already है, तो ये defense अगर लेना है defendant को तो वो यहीं ले ले, या फ आप चाहते है, आप ये कहना चाहते है, court के सामने being the defendant के साथ, जिस contract की ये बात कर रहे है, जिसके basis पर ये हमसे claim कर रहे है, वो तो contract ही void है, उसकी कोई legal existence ही नहीं है, तो उसकी legality को challenge करना है, या कोई इस तरीके का law का issue आपको raise करना है, तो वो आपको specifically करना है, उस नए fact को आप specially plead करो, ये किसके लिए instruction है, defendant के, आप सिरफ उन allegations का answer नहीं करेंगे, जो plaintiff ने लगाए है, उसके अलावा आपके पास ये सब grounds हैं, अगर ये सब points हैं, अगर तो उनको भी आप raise करिये, जी court के jurisdiction से related है, तो वो भी करिये, तो ये जो additional चीज़े हैं ही सारी आपको raise करनी ह ये rule 2 कहता है, इसके बाद rule 3 देखिये, denial to be specific, this is also important, rule 3, denial to be specific, which shall not be sufficient for a defendant in his written statement to deny generally the grounds alleged by the plaintiff, but the defendant must deal specifically with each allegation of fact of which he does not admit the truth except damages, तो देखिये, जितने भी allegation, माल लीजे, plaintiff ने अलग-अलग 6 allegations लगाई defendant के ऊपर, कि साब इनने contract किया था, उसका breach किया है, उसके साथ ये किया है, वो क इस तरीके के 6 अलग-अलग allegation अगर plaintiff defendant के ऊपर लगा रहा है, तो defendant की responsibility है, कि वो अपने written statement में, 6 के 6 allegation deny करे, सबके बारे में expressly बताए, कि साब पहला allegation ये है plaintiff का, उसके regarding मेरा reply ये है, दूसरा ये है, उसके regarding मेरा reply ये है, इस तरीके से आपको specifically deny करना है allegation, ऐसा नहीं कि generally आपने कर दिया, कि plaintiff ने 6 allegation लगाए, आपने generally एक बात लिख दी कि साब इसमें से कुछ सही नहीं है, या इसकी कोई बात सही नहीं है, ऐसा नहीं होगा, आपको हर एक allegation को, हर एक point को plaintiff के specifically deny करना है, ये कहता है 3, 4 है evasive denial, कि आपको आपका जो denial है, वो evasive नहीं होना चाह ये, now what do you understand by the word evasive, evasive denial का मतलब ये होता है, evasive का मतलब ये है कि कोई भी चीज़ आप expressly नहीं कर रहें, बहुत clearly नहीं कर रहें, आप avoid कर रहें, तो defendant को avoid नहीं करना है किसी allegation को, उसको बहुत clearly बताना है सारी चीज़, जैसे इस rule में ही एक example भी दिया गया है, कि कोई amount अगर claim किया गया है, अगर ये कहा जा रहा है, मान लिजे, आपने मेरे against एक suit file किया, और आपने उसमें ये elige किया कि इनने हमसे 50,000 रुपे लिए, इन्होंने बोला था पढ़ाएंगे judiciary के लिए, और इन्होंने हमसे 50,000 रुपे लिए है, अब अगर मुझे इस बात को deny करना है कि मैंने 50,000 रुपे लिए, तो वो टालने वाला नहीं होना चाहिए, avoid करने वाला नहीं होना चाहिए, बहुत properly मुझे बताना है, और इसी के सांथ four में लिखा है कि अगर मान लीजे, उसमें से मैंने सिर्फ 10,000 रुपे लिए हैं, आप करें कि मैंने आपसे 50,000 रुपे लिए मैं आपको बता दू, मैंने सिर्फ 30 लिए हैं, 20 बखाया हैं, मुझे ये clearly बताना पड़ेगा, मैं उसको इस तरीके से avoid करने के उसमें reply नहीं कर सकता, कि नहीं मैंने 50 नहीं लिए, मुझे categorically clearly ये बताना पड़ेगा, अगर कुछ advance लिया है, तो वो बताना पड़ेगा और evasive denial मत करें, evasive मतलब है, होता है, avoid करने हो, कि tendency के साथ, तो वैसा आपका denial नहीं होना चाहिए, बहुत categorical clear होना चाहिए आपका denial, ये कहता है rule 4, I hope you got this, इसके बाद देखिए 5th, इसके बाद है rule 5, so rule 5 कहता है, every allegations of fact in the plane, ये बहुत important है, rule 5 बहुत ज्यादा important है, क्योंकि हमने उपर भी पढ़ा, कि आपको specifically deny करना है, जो allegations लगे हैं, उनको आपको specific denial करना है, generally नहीं करना है, तो अगर आपने specific denial नहीं किया, तो उसका consequence क्या होगा, देखिए जरा, every allegation of fact in the plane, if not denied specifically, or by necessary implication, or stated to be not admitted in the pleading of the defendant, underline कर लीजे, shall be taken to be admitted, this is very important, this portion को underline कर लीजे, shall be taken to be admitted, अगर आपने एक एक चीज़ expressly deny नहीं करी, तो मान लिया जाएगा, कि आपने वो admit कर लिया है, जैसे मैंने आपको बताया है, कि plaintiff ने अगर आपके उपर 6 allegations लगाए है, आपने सिर्फ 4 के regarding reply किया, 2 के regarding आपने reply ही नहीं किया अपने return statement में, तो ये quote मान लेगा, कि वो जो 2 allegations है plaintiff के, वो आपने admit कर लिया है, आपने accept कर लिया है, कि हाँ ऐसा है, और अगर आपने admit कर लिया है, तो उस admission के basis पे judgment हो सकता है quote का, इसलिए कहा जा रहा है, कि एक एक चीज़ आपको specifically deny करनी है, clearly deny करनी है, अगर आपने deny नहीं किया, या आपने सिर्फ ये भी later question ये भी कहत allegation, otherwise court ये presume कर लेगा, कि ये admission है, इसको कहते है, deemed admission, इसको क्या कहते है, rule 5 is related to deemed admission, कि आपने अगर किसी particular allegation को expressly ये specifically deny नहीं किया plaintiff के, तो मान लिया जाएगा कि आपने उसे admit कर लिया है, इसलिए से deemed admission कहते है, rule 5 बहुत important है, इसके बाद आईए 6, अब यहाँ से concept चालू होत है, जरा आईए चीज क्या है, तो rule 6 is important, it is very important, तो ये क्या है, कैसे होता है, थोड़ा उसको समझे है, अब आईए जरा set-off पहले समझ लीजे होता क्या, basic बात समझे है set-off के बारे में, और जैसा आप जानते होंगे, कि set-off जो है, pre में ये भी सवाल बनते हैं, कि set-off जो है, अब legal set-off तो यहां दिया है, order 8 के rule 6 में, equitable set-off कहां दिया है, या कहां से, उसका derivation होता है, या आपको खोजना है CPC में, equitable set-off, correct, correct, तन्वीर क्या बात है, बहुत बढ़ी आविशाल, good, order 20, rule 19, sub rule 3, क्योंकि वो बात करता है, set-off, given under this, order 8, rule 6, or any other kind of set-off, उसने लिग दिया, और any other, तो इसका मतलब वहाँ एक, इस बात को बताया गया है, कि दूसरे तरीके का भी set-off हो सकता है, जबकि CPC में आप देखोगे, तो order 8, rule 6 के अलावा, expressly कोई set-off दिया नहीं है, तो वहाँ, यह आप बाद में पढ़ लीजेगा, बाकी लोग जिनको यह चीज नहीं पत होगा, अब क्योंकि common law में यह होता था equitable set-off, तो हमने उसी को consider कर लिया, यह दूसरे तरीके का set-off, legal जो है, यह तो express नहीं यहाँ लिखा है, इसके essential अपना भी पढ़ते है, equitable borrow किया है, common law का principle था, equitable set-off वहाँ से उठा लिया है, दोनों में क्या difference है, अभी मैं legal पढ़ता हू रूल 6 आपको एक-एक essential समझाता हूँ, उसके साथ इसका मैं आपको difference बता हूँगा, चीक, तो पहले ज़रा मैं इन पर आपको rule 6 के essential बता दूँ, फिर अपने इस difference के आएंगे, कि इस legal और equitable में क्या है, ज़रा आई यह rule 6 पे एक-एक करके essential mark करते जाएगा, legal set-off कर देगा एक बात समझें कि set-off है क्या, जैसे मान लीजे, being the plaintiff, मैं आपके against कोई claim कर रहा हूँ, मैं आपके against suit file कर रहा हूँ किसी claim को लेके, अब अगर आपके पास भी मेरे regarding कुछ है, कोई ऐसी चीज जो आप मुझसे claim कर सकते हैं, तो आप उसी suit में, मैंने क्या बताया था, पहली against suit file कर रहा हूँ, और आप से 50,000 claim कर रहा हूँ, आपके पास भी एक opportunity है कि उसी suit में, आप जब अपना written statement file करेंगे, being the defendant, आप उसी suit में अपना claim भी attach कर लो, तो दोनो party आई गही है, court दोनो, आप बात हो नहीं है, तो पूरी हो जाएगी, comprehensive हो जाएगा, और decision हो जाएगा, आपके पास अलग से suit file करने का भी अजिकार है, लेकिन court को तो अपना समय बचाना है, इसलिए ये सब दे दिया है, counter claim भी इसी तरीके के चीज़ है, set off भी इसी तरीके के थोड़े basic differences है, उन differences को मैं अगले 5-7 मिनट में आपको समझा दूँगा कि difference है क्या, लेकिन basic बात होने चाहिए, जरा पढ़िए, where is a suit for the recovery of money, the defendant claims to set off against the plaintiff's demand, सबसे पहला essential क्या हो गया, अगर आपको order 8 rule 6 के अंदर set off file करना है, तो वो suit कैसा होना चाहिए, recovery of money का, तो set off के essential आप चाहें तो लिख भी सकते है, इसलिए मैंने कहा है, pen copy भी लेके बैठिये बेरेक के साथ, recovery of money का suit होना चाहिए, जिस suit में claim किया जाना है set off, वो suit किस बात का होना चाहिए, recovery of money का, मतलब मैं भी इंगा plaintiff जब suit का ही कर रहा हूं, मेरा suit किस nature का होना चाहिए, recovery of money का होना चाहिए, plaintiff की तरफ से भी, क्योंकि clearly लिखा है, where in a suit for the recovery of money, the defendant claims to set off against the plaintiff, तो मैंने भी इंग recovery का suit होना चाहिए, इसके अलाबा किसी और का है, तो काम नहीं चले ला, अब एक बात समझे है, यह जो मैंने suit file किया है, money का claim है, वो money ascertained और unassertained दोनों हो सकती है, मैं आपके against damages का suit भी file कर सकता हूं, जिसमें amount ascertained नहीं होता कि कितना पैसा लेना है, मैं बस यह जाके suit file कर आपको relevant समझ में आएगा, उस ascertained और unassertained sum का, तो जो original suit है, जो plaintiff ने file किया है, वो money की recovery का होना चाहिए, इसमें दोनों तरीके का आजाएगा, ascertained sum, unassertained, दोनों में से कोई भी हो सकता है, आगे देखिए, where in a suit for the recovery of money, the defendant claims to set off against the plaintiff, demand underline कर लीजे, plaintiff's demand, फिर underline करिए, any asc ascertained sum of money legally recoverable, क्या लिखा है, any ascertained sum of money legally recoverable by him from the plaintiff, not exceeding the pecuniary limits of the jurisdiction of the court, and both parties fill the same character, देखिए, plaintiff ने, essential समझना जरा इस set of कहां claim होगा, plaintiff ने एक recovery of money का suit file कर रहा हो, पहली चीज, बदले में defendant जो claim कर रहा है, वो क्या होना चाहिए, एक ascertained sum of money, ये किसके context में मैंने लिखा है, सूट के, कि सूट कैसा होना चाहिए, recovery of money का सूट होना चाहिए, दूसरा essential जो set of के लिए जरूरी है, इस पे conceptual question आता है, इसे ये इसके थोड़ा detail में अपन जा रहे हैं, ज्यान रखिएगा, तो recovery of money का सूट होना चाहिए, defendant जो claim कर रहा है, defendant क्या claim करे, ascertained, ascertained मतलब एक निश्चित sum, ascertained sum of money, एक निश्चित amount होना चाहिए, अगर defendant को set of कराना है, कोई amount, तो वो ascertained होना चाहिए, वो यह नहीं बोल सकता है, कि साहब इनने मेरे contract का breach किया है, तो उसको भी आप as a set of इसमें add कर लो, और आप determine कर लेना, otherwise, वो किसी दूसरे तरीके से claim कर सकते है, set of वो नहीं होगा, set of अगर आपको claim करना है being the defendant, तो आप एक ascertained sum claim करिए, एक fixed amount होना चाहिए, अगर वो amount fixed नहीं हो जा सकता, या उसको set of की तरह add नहीं किया जा सकता, अगर वो fixed amount नहीं है, तो तीसरा क्या है, legally recoverable होना चाहिए, मतलब किसी legal right के violation से वो आया हो, तो legally recoverable की court जो दिलाए, ऐसा होना चाहिए, legally recoverable होना चाहिए, इसके बाद आगे लिखा है, not exceeding the pecuniary limit of jurisdiction, तो ये भी एक essential है, not exceeding the pecuniary limit, pecuniary limit exceed नहीं होनी चाहिए court की, pecuniary jurisdiction पहली बता चुका हूँ, पैसे से related, हर court का specific, अब उससे ज़्यादा का amount है, तो आप नहीं कर पाएंगे, set of में किया, इसके बाद पाचवा और बहुत important point है, that both parties fill the same character, our last essential है, वो ये है, कि both parties, both parties किसमे हो, same character में हो, अगर character बदल गया, तो आप set of में नहीं मांग पाए अब ज़रा इसको समझ लीजे कि same character क्या है, बाकी सारी चीज़ों आपको समझ में आ गए, जो original suit है, वो recovery of money का होना चाहिए, set of के लिए, अगर कोई interview देने जा रहा है, मध्यप्रदेश का, या किसी और state का, Delhi के भी चल रहे हैं, तो सबसे बहुती prominent question है, बहुती important सवाल है, set of or counter claim का difference, तो आप भी इस चीज़ को समझ सकते हैं, तो recovery of money का suit होना चाहिए, जो defendant ने claim किया है, वो एक fixed amount होना चाहिए, a certain sum of money, और कैसा होना चाहिए, legally recoverable होना चाहिए, और pecuniary limit से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इसके बाद जो ये last point लिखा है न, that both the parties should fill the same character, इसको ज समझ जाएंगे कि जहां character same नहीं है, वहां set of claim नहीं हो सकता, और ये काफी important है, illustration A जो मैं पढ़ने जा रहा हूं, this is really important, A bequets rupees 2000 to B, and appoints C his executor, and respiratory legatee, B dies, and D takes out administration to B's effects, C pays rupees 1000 as surety for D, then D's use C for the legacy, C cannot set off the debt of rupees 1000 against the legacy, for neither C nor D fills the same character with respect to the legacy, as they fill with respect to the payment of rupees 1000, तो जरा समझेगा इस particular illustration को जरा आप समझेगा, कि ये चल क्या रहा है, देखिए, मैं आपको हिंदी में इस illustration को जरा समझा दूँ, यहां पे चार लोग हैं, एक A है, एक B है, और उसके लावा C और D, चार लोग हैं, मान लीजिए, C और D, ये जो दो लोग है ये दोस्त हैं, जानने वाले हैं, एक दूसरे की जान पैचान के ये लोग है, C और D, ये एक दूसरी की जान पैचान वाले हैं, अब एक दूसरी कहां नींतर के चल रही है, A और B, मैं लीजिए, A ने, यहां illustration में लिखा है, A ने एक will दी है, B के favor में, और उस will के through, B को मिल कितने 2000 रूपीज, फिल के थूए ने बी के नाम करे हैं, और ए ने अपना एक लिगसी अपोइंट कर दिया है, कि किसको अपोइंट कर दिया है, कि वो उसका लिगसी होगा, जो यहां इलस्ट्रेशन में दिया है, and appoint C his executor और residue legatee executor appoint कर दिया कि A के मरने के बाद जो भी execution है उसकी will का या बाकी चीज़ों का जो भी property का settlement है वो किसको करना है C को तो C को अपना executor appoint कर दिया है किसने A ने चीक अब होता यह है कि A की death हो गई है यह presumption है इस illustration को आप पढ़ेंगे तो यह presumption है कि A की death हो चुकी है पहले ही अब इसके बाद B को claim करना है 2000 रुपे क्योंकि will में मिले थे A ने दिये थे B को B ने अपना administrator appoint कर दिया B ने किसको administrator appoint कर वाल दिया D को और यह किसने किया court ने D को किसने appoint किया court ने B के मरने के बाद B की मरत्यू के बाद D को appoint कर दिया गया उसका administrator लेकि यह illustration में यह चीज़ लिखे होई है B dies and D takes out administration to B's effects C pays Rs.1,000 as surety for D यह क्या है अब यह D के लिए C ने क्या पे क्या 1000 रुपे उसको समझेगा कि A ने will के थूँ 2000 रुपे दिया है B को जो B को लेना है will में तो लिख दिया A ने अब B claim कर सकता है A के अगिंस वो 2000 रुपे A ने अपना executor appoint किया था C को तो A की भी death हो चुकी है पहले और B की भी death हो गई जब B की death हुई है at that point of time B was appointed as the administrator of B B का administrator appoint किया जाना था D को लेकिन court ने जब इसको administrator appoint किया जाना था तो court ने D से security मांगी 1000 रुपे की court ने क्या बोला तो उमको administrator appoint करेंगे 1000 रुपे security देना पड़ेगा 1000 रुपे की security मांगी और D के पास वो 1000 रुपे नहीं थे तो उसने किस से लिए यह 1000 रुपे अपने दोस से C से ले लिए उसने 1000 रुपे administrator बनने के लिए B का उसने 1000 रुपे किस से ले लिए C से ले लिए as his friend I hope that is clear अब जब यह कारिकरम हो गया A को represent कर रहा है C यहाँ पे B को represent कर रहा है यहाँ पे D तो जो original है जो विल के थूँ 2000 रुपे दिये गए उसमें क्या हो रहा है जरा समझिएगा अब B जो है B के बिहाफ पे D आ गया क्योंकि B की मौत हो गई है अब समझिए कि D का इस पूरे illustration में है क्या D का एक claim है against C जिसका amount है कितना 2000 रुपे और ये claim कैसे है D क्यों claim कर रहा है against C D खुद के लिए claim नहीं कर रहा है D जो claim कर रहा है C से 2000 रुपे वो खुद के लिए नहीं वो on behalf of B कर रहा है क्योंकि वो उसका administrator बन चुका है और A से क्यों लेना है sorry C से क्यों लिया जाना है ये because A का representative है C तो D जो है वो amount claim कर रहा है arrow मैं सभी कर देता हूं ज़रा इसका ये है C C will be given D amount कितना amount 2000 रुपे देना है C को देना है 2000 रुपे लेकिन क्या ये C का अपना पैसा देना है उसको नहीं being the executor of A देना है देना है 2000 रुपे और दूसरा claim क्या है जो D वापस करेगा C के पैसे दूसरा claim है D का claim जो ये वापस करेगा किसको वापस करेगा C को वापस करेगा इसका amount कितना है 1000 क्यों वापस करेगा DC को क्योंकि D को जब administrator बनना था अभी का तो पे किस ने किया था C ने पे किया था तो यह एक claim है जो C को लेना है D से D को पे करना है C को 1000 रुपे लेकिन यह किस character में है यहाँ पे जो दोनों parties है किस character में है अपने original D ने being his friend उसको पैसा दे दिया था 1000 रुपे और यहाँ जो claim है यह जो उपर 2000 रुपे वाला claim है यह कैसे है C को जो पे करना है D को वो क्यों करना है because he is acting as the executor of A and D is acting as the administrator of B लेकिन जो दूसरा वाला transaction है 1000 रुपे वाला उसमें उनका character वो नहीं है यहाँ पे character बदल गया यहाँ वो personal यह जो करा है यह personal capacity में है और यह जो किया है यह उन्होंने दूसरे legal character में किया है D यहाँ पे administrator है B का और C यहाँ पी A का executor है इस legal capacity में यह 2000 रुपे वाला claim है और यह 1000 रुपे वाला claim personal capacity में है इसलिए यह set off नहीं हो सकता जब D मालेगा sort file करके C से 2000 रुपे तो वहाँ C यह 1000 रुपे set off नहीं करा पाएगा because they are not filling the same character here यह लिखा हुआ है इस पूरे illustration में I hope you got this इसलिए last line में देखिया यह लिखा है कि the same character जो last line में लिखा है कि यह नहीं कर सकते C cannot set off the debt of rupees thousand against the legacy for neither C nor D fills the same character with respect to the legacy as they fill with respect to the payment of thousand वो same character fill नहीं करना है बस that is the only thing which you need to understand बाकी के illustration है बहुत simple simple सी बाते हैं किसी में recovery of money का suit नहीं है किसी में some ascertained नहीं है main problem is character को समझने में आती है तो यह जो illustration इसलिए वो मैंने आपको clearly समझा दिया है and I hope you all got this yes or no एक बार comment में लिखके बता दो भाई समझ में आया की नहीं तो आगे बढ़ते हैं अपने इसके बादे एसेंशल्स आप समझी गए yes all right चलिए इसके सब रूल तू को देख लीजे effect of set off set off का effect क्या होगा simple सी बात इदर लिखिए the return statement shall have the same effect as a plant in a cross suit set off जो आप कर रहे हैं वो plant की तरह होगा किसमें file हो रहा है return statement के साथ हो रहा है क्योंकि defendant कर रहा है इसलिए हो return statement के साथ हो रहा है लेकिन उसका effect क्या होगा plant माना जाएगा set off को एक separate plant की तरह ही treat किया जाएगा क्योंकि उसमें defendant जो है वो कुछ claim करता है इसके बाद आईए 6A counter claim अब जरा समझें की counter claim का सो different है लेकिन before we move on to counter claim एक difference समझ लेजिए उस legal और equitable set off के बीच भी तो legal set off में आपने देख रहा कि recovery of money का suit होना चाहिए और sum ascertained होना चाहिए fix amount होना चाहिए और same character होना चाहिए इसके contrary जो equitable set off है उसके essentials क्या है आप चाहें तो no down कर लीजिए recovery of money का suit इधर भी होना चाहिए लेकिन equitable set off में दोनों allowed है ascertained sum या unascertained sum दोनों amount fixed नहीं भी है तो भी defendant claim कर सकता है under equitable set off लेकिन equitable set off की एक limitation है वो ये है कि जो claim है वो arise होना चाहिए out of same transaction कैसे arise होना चाहिए equitable set off out of same transaction जो की legal में ज़रूरी नहीं है या character same होना चाहिए और वहाँ लिखा है transaction same होना चाहिए transaction same होने का मतलद मान लीजे मैंने आपसे एक mobile order किया contract किया आपने और मैंने और मैंने एक mobile order किया है आपने वो mobile deliver करा दिया delivery charges भी आपको ही देने थे माल लिजे वो 5000 का mobile phone है और 200 रुपे उसके delivery charges है जो सारे आपकी price वो 200 रुपे included थे price में जो आपने 5000 रुपे मुझसे price claim करी है 200 रुपे भी उसमें included थे अलग से मुझे pay नहीं करना था लेकिन जब आपने mobile phone भेजा तो आपने courier service को वो charges पे नहीं करें इसलिए कि पहले वो सुरक्षित मेरे पास पहुच जाए तो इसलिए आपने वहां से mobile phone तो send कर दिया मेरे पास लेकिन delivery charges आपने पे नहीं किये वो मैंने करें इदर पे 200 रुपे अब मैं आपको 5000 रुपे नहीं देता हूं तो आप मेरे अगें suit file करते है 5000 की recovery का अब मैं जो मुझे जो 200 रुपे आपसे claim करने है delivery charges मैं वहां पे set off करा सकता हूं यह equitable set off के लिए जरूरी है कि transaction same होना चाहिए हमारा जो transaction है यह same होना चाहिए यह जरूरी है equitable set off में और यह basic difference है legal और equitable के some assertion है तो भी चल जाएगा equitable में बस transaction same होना चाहिए I hope that is clear इसके बाद आए counter claim अब अपन difference देखते है set off और counter claim का तो counter claim पड़िये जरा 6A counter claim by defendant a defendant in a suit में in addition to his right of pleading a set off under rule 6 set up by way of counter claim against the claim of the plaintiff any right or claim यह important है any right or claim in respect of a cause of action accruing to the defendant against the plaintiff either before or after the filing of the suit but before the defendant has delivered his defense or before the time limited for delivering his defense has expired whether such counter claim is in the nature of a claim for damage or not इस बात को समझे अब आप counter claim को अगर अच्छे से देखेंगे ध्यान से पढ़ेंगे तो आपके समझ में आएगा इधर वो सारे essential fulfill करने की जरूरत नहीं है जो set off में है set off में लिखाता recovery of money का suit होना चाहिए set off में लिखाता कि defendant जो claim कर रहा है वो एक ascertained sum of money होना चाहिए यहां कुछ जरूरी नहीं है कहने का मतलब मैंने आपके against कोई भी suit file किया हो से विल किसी भी relief के लिए बदले में आप जब अपना return statement file कर रहे हैं आप counter claim के मध्यम से मुझसे कोई भी relief मांग सकते है जो आपके पास हो मेरी against कोई भी relief इसमें ये भी ज़रूरी नहीं है कि जो suit हो recovery of money का हो जो मैंने फाइल किया इसको कहते हैं अगर आपको कोई भी relief मेरी against claim करना है तो वो set of के मध्यम से आप किस मध्यम से करेंगे वो आप करेंगे counter claim के मध्यम से और उस तरीके से आप मुझसे कोई भी दूसरा relief claim कर सकते हैं बदले में जो मैंने suit file किया है साथ में आप अपना कोई भी claim ला सकते है सेट-off पड़ा original suit अगर खतम होता है तो सेट-off भी खतम हो जाता है बट counter claim नहीं होता क्योंकि counter claim बिल्कुल अलग suit की तरह ही है ना इसमें same transaction की बात है ना same character की बात है कुछ नहीं आप कोई भी claim कर सकते हो जो आपके पास है बेसिक परपस counter claim का बस उत्ता ही है कि आप अलग से court जाते एक suit लेके और मैंने बता है court का सम है सबसे कीमती अपने जसा अफ़री नहीं है तो वो तो चाहते है भाईया जो हो तुम लिए इसलिए counter claim का option दिया हुआ है अलग से इसलिए counter claim 1976 में आया है इसके बाद 6B देखिए इसके impact effect देखिए तो आपको आपको ये बात expressly लिखनी पड़ेगी अपने return statement के साथ आपको expressly ये बात लिखनी पड़ेगी कि मैं ये रिलीज काउंटर क्लेम के मध्यम से मांग रहा हूं ये बात आपको expressly लिखनी पड़ेगी इसके बाद 6C देखिए exclusion of counter claim ये भी एक difference है written of a set of or counter claim के बीच का this is important where a defendant sets up a counter claim and the plaintiff contains that the claim thereby raised ought not to be disposed of by way of counter claim but in an independent suit underline कर लीजे the plaintiff may at any time before issues are settled in relation to the counter claim apply to the court for an order that such counter claim may be excluded अब माल लीजे being a plaintiff मैंने आपके against एक suit file किया बदले मैं आपने उदर से counter claim setup कर दिया मेरे against उसका आपने लिखके दे दिया तो मैं being the plaintiff मेरे पास ये option है कि मैं को एक application लिख दूँ कि साब ये जो defendant है जो ये counter claim लेके आ रहा है इसको बोलिए उसके लिए separate suit file करें क्योंकि इससे ये जो suit है मेरा ये बिगड़ जाएगा या इसमें delay हो जाएगर मेरे पाकोई sufficient ground है code को convince करने के कि इस suit का decision properly नहीं हो पाएगा because of his counter claim अगर मैं ये code को convince कर दूँगा तो शायद मेरी application पर code क्या करे उसको order कर दे defendant को कि भईया तो ये counter claim अलग से ले क्या अलग से suit file कर इतनी भी चल्दी नहीं है कि पता चला काम खराब हो जाए साथ मिलाने के चक्कर में ऐसा ना हो कि काम खराब हो जाए इसलिए इत्ता तो समय आपको देना ही चाहिए इसलिए code कहता है कि अगर उस counter claim की वज़े से बिगड़ रहा काम तो plaintiff के पास option है वो एक application दे दे कि साब थोड़ा दी रहे इत्ता जल्दी भी मत करो कि कामी खराब इसलिए यह option भी है इदर 6C में कि प्लेंटिफिक application दे और court से यह प्लीड कर ले इसको हटाईए इत्ती चल्दी नहीं थोड़ा समझ लेंदे क्योंकि हमें वो नहीं बनना है न महले में वह वाली हिच्चत लेनी है अगर आपको कि इन भाईया का जुड़ी सुरी का प्रिल अगर आप चाहते हैं देना ओड़ा दीजिये प्रोविजन सावे लेकर आप वाकई एक्जाम करा करना चाहते हैं देन यू हाफ टू अंडर्स्टान थेंग्स प्रपर लिग अदर्वाइस समझ का और होता यही सब बस इसके पैसे लगते हैं इसके लगते हैं इसके बाद अगर उरीजनल सूट जो प्लेंटिफ ने ओरीजनल सूट फाइल किया है अगर उस पर इसके लगता है अगर वो इसका कोई इफेक्ट नहीं होगा दा कांटर क्लेम विल इस्टल कंटीनू तो एक्जस्ट वो सूट वो कंटर क्लेम की प्रोसीडिंग चलती रहेंगी बले ही इसके बाद भी कंटर क्लेम की चल सकती है इसके बाद 6E देखिए डिफॉल्ट अगर आपने रिप्लाई नहीं किया तो admitted मान लिया जाएगा यही सारी बात ने इदर लिखी होएं 6E में इदर से जो important है rule वो ध्यान रखिए एक तो यह exclusion वाला बहुत important है c और d बहुत जादा important है तो इसमें आए rule add कर लीजिए एक तो 6E तो है ही इसके अलावा जो बहुत जादा rule आपको याद रखने लायक है व इसको बहुत अच्छे से ध्यान लखिएगा इसके बाद आ जाएए सीधे 8 कई सारे rule important है इदर से यह दो चार order ही है जिन में जादा आपको बता रहा हूं इसके बाद आगे क्या आप देखेंगे तो इसमें बहुत कम order especially 21 के बाद 21 के बाद के तो बहुत ही गिने चुने order है rule 8 क्यता है new grounds of defense any ground of defense which has arisen after the institution of the suit or the presentation of a written statement claiming a sit-off or counteral claim may be raised by the defendant or plaintiff as the case may be in his written statement कोई नए ground आ गए है बाद में तो वो आप state कर सकते हैं जी कोई नए ground आपके पास है डिपेंड करने के तो वो आप state कर सकते हैं by way of written statement और हमने अल्रेडी पड़ा रखा है amendment of pleading जड़ा order के साथ rule बता दीजिए order तो आप जैनते हैं six pleadings generally rule का number बता दीजिए amendment of pleading किसमें दिया है इसके बाद आजाए यह rule 9 पे इसके order 8 का rule 9 बी इंपोर्टेंट है subsequent pleadings subsequent pleadings समझ लेजे कि अगर बाद में जरूरत पड़ती है कुछ add-on करने की आपको written statement में प्लेंट में तो आप अलग से भी ला सकते हैं एक pleading देखिए new pleading subsequent to the written statement of a defendant other than by way of defense to set off or counter claim shall be presented except by the leave of the court तो जब आपने plaint और written statement जब आपकी already file हो चुकी है written statement के file होने के बाद अब कोई और pleading लेके नहीं आना है general rule यह है हाँ written जो आपका set off या counter claim है उसका कोई reply reply देना है तो वो आप कर सकते हैं इसमें भी intricacies और है आप देखेंगे reply का और बहुत सारी चीज़े हैं अपने को एक दम भी भागना है लेकिन इतना स्लो भी नहीं होना है तरवाइस फिर वो मेंस और foundation match की तरह आपन हो जाएंगे तो जैसा मैं आपको अल्रड़ी बता चुका हूं कि यह तो मैं आपको प्री के परपस से और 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 होने context subject का समझ में आ जाए इसके बाद अगर मैं आपको बता हूं तो यह subsequent pleating means का separate question बनता है और यह subsequent pleating पढ़ाने के लिए सिर्स subsequent pleating पढ़ाने में में मेरे को देड़ से दो गंडे की class लगती है foundation matches इसमें इतना कुछ है जानने के लिए अंदर equitable set-off, legal set-off के बीच के differences वो सब बट यहां अपना अलग purpose है थोड़ा limited समय अपना आए है प्री के लिए अपन बैठे है subject का overall context समझने के लिए बैठे है इसलिए मैं उस तरीके से यहां CPC को deal कर रहा हूं लेकिन वो भी important है आप इसको भी समझें वो जो detail है वो भी important है वो revision भी important है जिसकी अभी अपन बात कर रहा है कि वो relevant है या काम का नहीं है बट इसको सिर्फ तब कहिंगा जब यह सब आपको आता हो सिर्फ एक बार आपको कोई उस नजर से वापस घूंबा दे important point वो उस परपस के लिए तो परपस की बात है अलग-अलग you should know the limit आपको अपनी सीमा वो पता होनी चाहिए कि कहां एक बार ऐसे ही सीमा से related नहीं मैं lecture एक क मगर उसके बाद उसको implement तो करो मेरे भाई तो एक बार ऐसे यह कॉलेज में मैं भी सीस पे lecture दे रहा था कि how to prepare for judicial services तो मैंने कहा कि आपको अपनी सीमा बता होनी चाहिए कि कब किस परपस के लिए कितना पढ़ना है तो student करके रहा सर वो सीमा तो दूसरे section में है मैंने का अब क्या करो आप बच्चों को क्या किया जाया है फिर वोई वीडियो दे सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब का जनरल रूल यह है कि एक बार रिटन स्टेट्मेंट फाइल हो गया है जनरल ही आप फिर दूसरी कोई प्लीडिंग फाइल नहीं करेंगे except with the leave of court court की leave से आप बहुत सब्सक्रेशन है चीज़ों को लेकर तो वह थोड़ा सब्सक्रेशन है जरूरा रखिएगा तो यह है सब्सक्रेशन प्लीडिंग जनरल ली कुछ पाइल नहीं होगा रिटन स्ट्मेंट होने के बार फोट की permission से हो सकता है that's rule 9 rule 10 is very very important बहुत ही ज्यादा important है rule 10 procedure when party fails to present written statement called for by court आपने written statement फाइल नहीं करा written statement फाइल नहीं करा तो मान लिया जाएगा देखो हमने rule 5 में पड़ा है कि अगर आपने specifically specifically deny नहीं किया allegation को तो मान लिया जाएगा आपने accept कर लिया है अब जब आपने written statement फाइल नहीं किया इसका मतलब क्या है आपने सारे allegation मान लिये आपके अगें judgment हो सकता है इस बाग पे court judgment भी दे सकता है या कुछ और प्रूसेड भी कर सकता है rule 10 ये कहता है बहुत इंपॉर्टन के rule 10 देखिये procedure when party fails to present written statement called for by the court where any party from whom our written statement is required under rule 1 or rule 9 fails to present the same within the time permitted or fixed by the court as the case may be the court shall pronounce judgment this underline कर लिजे जरा the court shall pronounce judgment against him or make such order in relation to the suit as it thinks fit and on the pronouncement of such judgment a decree shall be drawn तो judgment भी pronounce कर सकता court या कुछ और order भी पास कर सकता है और अगर judgment पास किया है तो उस पे decree भी draw हो सकती है तो अगर आपने written statement defile नहीं किया being the defendant आपके against judgment हो सकता है that's rule 10 and this is very very important यह होगय आपका order 8 order 8 में भाई साब इतने सारे rule पढ़ने हैं आपको conceptual चीजे हमने यहां 2-3 पढ़ी set-off, set-off के भी दो पार्ट legal set-off, equitable set-off, counter-claim and I hope that is clear to everyone उसके बाद general rules पढ़े हमने and that's how we come to an end for order 8 now let's move on to order 9 appearance of parties and consequence of non-appearance अब कहानी धान रखना वो पहले वाली CPC की जो पहले दिन सुनाई थी institution of suit होता है plaint के through, written statement होता है parties का examine फिर क्या होगा? बुलाया जाएगा, समन भेजी जाएगी defendant के लिए जो order 5 में पढ़ चुके हो समन भेजी जाएगी एक date fix होगी कि किस दिन defendant को आना है और उस दिन दोनों party को आना है order 5 में जो अपन समन पढ़ चुके है समन भेजी जाएगी defendant को बुलाने के लिए जो भी date decide होगी defendant को पेश होना है जिस दिन में उस दिन plaintiff defendant दोनों को आना है अब यह जो पूरा order है यह आपको यह बताता है कि उनके appearance के बारे में कि जब वो आएंगे तो क्या होगा चीक तो इसको ज़रा घ्यान से देखिये rule 1 क्याता है parties to appear on day fixed in summons for defendant to appear and answer जो भी date fixed होई है summons में defendant के आने की उस दिन दोनों पार्टी को आना है on the day fixed in the summons for the defendant to appear and answer the party shall be in attendance at the court house in person खुद आएंगी या pleeder को भेजेंगी इसमें खुद भी आप present हो सकते हैं pleeder के थू भी हो सकते हैं लेकिन दोनों पार्टी की तरफ से कोई आना चाहिए क्रिती का डाउट है सर हो सकता है या होगा ही शाल वर्ड has been used नहीं इसमें वो judgment भी कर सकते हैं कुछ दूसरा order भी दे सकते हैं ये भी क्लियरली लिखा है और के बाद पड़ो क्रिती वो भी लिखा है और ज्यादा जानकारी के लिए एक बार foundation course की class में आप हैं अगर तो उसका पूरा इगला concept है इसमें इधर अपन नहीं जाएगी है है ना वह सीमा समझना जाओगी तो भाई order 9 में दिया है कि appear होना है rule 1 केता है दुनों को appear होना है जो did decide हुई है उसके बाद देखिए rule 2 dismissal of suit where summons not served in consequence of plaintiff's failure to pay cost this is also very important rule तो जड़र हम है order 9 के कनपन से rule हम पढ़ रहे है वो इधर आपके लिए लिखते जाता हूँ तो सबसे पहले rule 1 तो है important rule to be important है इधर rule 2 बात कर रहा है where on the day so fix it is found that the summons has not been served upon the defendant summons not served नहीं हो पाई in consequence of the failure of the plaintiff to pay the court fee or postal charge is depending chargeable for such service or failure to present copies of the plaintiff as required by rule 9 of order 7 the court may make an order that the suit be dismissed dismissal order आ सकता है rule 2 में कैसे आएगा dismissal order उसको जरा समझीए भाई साब हमने plaint में पढ़ा है कि अगर plaint accept हो गई है suit duly institute हो गया है plaint accept कर ली गई है तो फिर plaintiff की जिम्मेदारी है कि उतनी copies जितने defendant है उतनी copies submit करे और पैसा दे एक तो court fee तो आपको देनी ही है साथ में समन सर्व कराने का जो खर्चा वो भी पे करना है अगर plaintiff ने यह नहीं किया इस वज़े से समन सर्व नहीं हो पाई है in that case the suit shall be dismissed court कर सकता है में लिखा है court may make the make an order that the suit be dismissed तो इस ground पे क्योंकि plaintiff ने compliance नहीं किया है court के पैसे नहीं दिया है यह समन सर्व करवाने का पैसा नहीं दिया है in that case the court may dismiss the suit इसके बाद देखिए rule 3 इसका मतलब कोई मतलब भी नहीं है ऐसा CRPC में भी पढ़ा है complaint class में अगर complaint नहीं आ रहा तो फिर क्या मतलब इसके बाद देखिए rule 4 this is very important rule 4 effect को बताता है plaintiff may bring fresh suit और court में restore suit to file 4 में बस यह लिखा है कि अगर suit dismiss हुआ order 2 और 3 में किसी में भी अगर suit dismiss हुआ है तो party आके उस dismissal के order को भी set aside करा सकती है और उसी suit को continue कर सकती है या फिर एक fresh suit भी file हो सकता है दोनों option है rule 4 आपको दोनों option देता है कि जो dismissal का order है उसको भी आप set aside करा सकते है या फिर आप क्या कर सकते हैं fresh suit भी file कर सकते हैं देखिए set aside करा लेंगे उसी को continue कर लेंगे तो जो पैसा वैसा भरा हुआ है वो दुबारा नहीं लगेगा लेकिन अगर fresh suit file करने जाएंगे दुबारा पैसा देना पड़ेगा दोनों option है जिसमें आप code को satisfy कर ले जाएं तो rule 4 बहुत important है fresh suit भी आ सकता है और वो dismissal का order set aside होके suit restore भी हो सकता है दोनों चीज़ें हो सकती है अगर suit dismiss हुआ है in either of the rules इसके बाद देखिए five five is again very important rule five dismissal of suit where plenty of after summons return answered fails for seven days to apply for fresh summons this is very important प्रीमे question आते है rule number ना पूछा जा है लेकिन यह साथ दिन का सवाल आता है कि अगर summons return हो गई है देखिए होता क्या है हमने order five के rule nine में पढ़ा था कि court summons serve कराता है अब court जब summons serve कराता है अगर वो unserved वापस आ गई serve नहीं हो पाई और वापस आ गई तो जो भी court का respective officer था जिसकी responsibility थी वो serve कराने की वो इस बात का notice court को देगा कि unserved वापस आ गई है summons serve नहीं हो पाई है और अगर summons serve नहीं हो के वापस आ गई है उसके बाद plaintiff की ये जिम्मेदारी है कि साथ दिन के अंदर उसको वो दुबारा करवाई देखिए where after a summons has been issued to the defendant or to one of several defendants and returned unserved the plaintiff fails for a period of underline कर लीजे for a period of seven days from the rate of the return made to the court by the officer ordinarily certifying to the court returns made by the serving officers to apply for the issue of fresh summons साथ दिन के अंदर plaintiff को fresh summon के लिए apply कर देना है एक बार समन गई serve होने लेकिन serve हो नहीं पाई unserved ही वो वापस आ गई है तो जिस दिन वापस आई इस बात का notice court को मिला है कि वापस आ गई है साथ दिन के अंदर plaintiff की जिम्मेदारी है कि दोबारा fresh summon issue कर वाले वो ठीक लेकिन आगे यह भी लिखा है कि अगर court को plaintiff satisfy कर दे कि साथ हमारी तरफ से तो सथ ठीक था यह बैसे कि अगर वो प्रूफ कर देता कोट में कि साथ हमारी तो कोई गलती नहीं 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 पताया सब बताया उसके अगर साथ दिन में आपने fresh suit के लिए apply नहीं किया तो suit dismiss कर सकता है court लेकिन आगे उसके exceptions लिके हैं unless the plaintiff has within the set period satisfied the court that he has failed after using his best endeavor to discover the resident कि उसने पूरी कोशिशकरी plaintiff ने फिर भी घर का पता बता नहीं मिल पाया है defendant का कहने का मतला plaintiff की गलती नहीं है अगर court को लगा कि समन unserved इसले वापिस आई थी कि plaintiff की गलती थी और उसने साथ दिन के अंदर fresh समन इशू नहीं कराई है उस गलती को सुधार के अगर आपने साथ दिन के अंदर fresh समन इशू करने का application नहीं दी तो सूट डिसमस हो सकता है plaintiff के against that is rule 5 which is important इसके बाद आईए ज़रा rule 6 अब देखिए rule 6 किसकी बात कर रहे है कि भाया समन सर्व हो गई है defendant पे डेट फिक्स हो गई है defendant आ गया है जिसने suit file किया है sorry sorry plaintiff आया है defendant नहीं आया समन सर्व होई नहीं होई यह सारी बाते अभी 6 में आएंगी 6 में सीधे सीधे लिखा है कि जो date decide हुई है summons में जिस दिन court की hearing होना है जिस दिन defendant को पेश होना है उस दिन plaintiff तो आ गया है but the defendant but the defendant is absent defendant आया नहीं ऐसे cases में क्या किया जाएगा तो इधर पर देखिए ABC तीन चीज़ें लिखी है वो depend करेगा कि summon का हुआ क्या उस पर depend करेगा कि आगे का action क्या होगा अगर समन डियूली सर्व हो गई है service of summon हो गया है court के पास कि यह समन सर्व हो चुकी है successfully फिर भी defendant नहीं आया obviously बाते उस case में क्या करेंगे एक्सपार्टे प्रोसीड कर देंगे अगर यह पता चलता है कि साब समन सर्व ही नहीं हुई इस करेंट डियूली सर्व हुई है तो थोड़ा additional time दे देंगे देंगे देखिए ABC में यही बाते लिखी है अगर समन डियूली सर्व हो गई थी फिर भी plaintiff नहीं आया तो expert day hearing चालू हो जाएगी A में लिखा है B में लिखा है when summons not डियूली सर्व अगर नहीं हुई है तो second summons रव कराई जाएगी B में लिखा है अगर पहली बार में डियूली सर्व नहीं हुई है समन तो second summons रव कराई जाएगी C कहता है when summons served but not in due time sufficient time नहीं मिला date decide हुई थी defendant के आने की उसके एक दिन पहले आपकी समन सर्व हुई है इमेडियेट नोटिस पे वो नहीं आ सकता ऐसे में court जो date decide हुई थी उस date पे एक एजन्मन कर देगा आगे एक date decide कर देगा और sufficient time देगा defendant को पिया होने का क्योंकि समय पे नहीं मिल पाई है समय तो defendant जब नहीं आया है रूल 6 जसकी बात कर रहा है कि plaintiff आगे है बड़ defendant नहीं आया यह देखा जाएगा कि किस कारण से नहीं आया और accordingly action इस चीज़ पे लिया जाएगा इसके बाद आए रूल 7 इस अगें very important rule 7 is also very important procedure where defendant appears on day of adjourned hearing and assigns good cause for previous non-appearance अब मान लीजिये पहले किसी दिन defendant को बुलाया गया था rate of hearing decide हो थी उस दिन उसको आना था लेकिन वो नहीं आया बाद में आया किसी litter rate पे और जब वो litter rate पे defendant आता है court के सामने court को satisfy कर देता है किसी sufficient cause को देखे वो कि एक sufficient कारण बता देता है ना आपाने का जो जिससे court satisfy हो जाता है तो फिर अब वो अपना defense बता सकता है court को और ये माना जाएगा जैसे defendant उसी दिन आया हो जिस दिन उसको आना था ये माना जाएगा important है काफी ज़्यादा ज़रा पढ़िए इसको where the court has adjour on the hearing of the suit ex-party ex-party adjourn कर दी है and the defendant at or before such hearing appears and assigns good cause बाद में वो appear होता है sufficient cause देता है for his previous non-appearance he may upon such terms as the court directs as to cost or otherwise be heard in answer to the suit underline कर लिजे answer to the suit as if he had appeared on the day 5th for his appearance तो आगे जिस भी दिन adjourn होंके date मिली है अगली उस दिन भी अगर defendant आता है और court को satisfy कर देता है कि क्यों वो पिछली date पे नहीं आ पाया था और जिस भी date पे वो आ जाए और अपना defense यहां पे answer कर दे ये माना जाएगा as if the defendant word had appeared on the previous day इसके सामने लिख लीजिए setting the clock back एक term use हो पूछा जाता है prelims में कि यह जो setting the clock back का principle है यह कहा reflect होता है order 9 के किस rule में reflect होता है तो भाई साथ ध्यान रखिएगा यह reflect होता है rule 7 में setting the clock back क्योंकि वो future date पे आ रहा है अपन presume कर रहा है कि just then date decide होती उसी दिन आया इसलिए इसको यह कहा जाता है that is an important question for the prelims चलिए एट पे आये procedure where defendant only appears अब भाया summons में जो date decide हुई थी appearance की उस दिन defendant तो आ गया plaintiff ही आया वह जिसने suit file करा वो नहीं आया सिर्फ defendant आया है तो अव्वेसी बात है क्या होगा suit dismiss हो जाएगा लेकिन ये भी संभावना है कि defendant कुछ claim admit कर ले जैसे plaintiffs ने 6 claim करे है defendant के against defendant सिर्फ अपियर हुआ plaintiff नहीं हुआ तो defendant अगर उसमें से 2 claim admit कर लेता है तो उन 2 के context में judgment हो जाएगा और बाकी के context में suit जो है वो dismiss हो जाएगा क्योंकि plaintiff कुदी नहीं आया बहुत ही suit dismiss हुआ है rule 8 के अंदर rule 8 क्या है तो rule 8 है कि defendant आ गया plaintiff नहीं आया और plaintiff नहीं आया तो suit dismiss हो जाएगा 9 उसका effect बताता है कि अगर order 8 के अंदर suit dismiss हुआ है because of absent of plaintiff plaintiff के non appearance के कारण अगर suit dismiss हुआ है order 8 में sorry rule 8 में तो rule 9 कहता है कि fresh suit अब नहीं ला पाएगा plaintiff same cause of action पे वो fresh suit नहीं ला पाएगा लेकिन इस dismissal के order को वो set aside करा सकता है देखिए where a suit is wholly or partly dismissed under rule 8 the plaintiff shall be precluded from bringing a fresh suit in respect of the same cause of action आप fresh suit नहीं ला पाएगे लेकिन आगे लिखा है but he may apply for in order to set the dismissal aside जो dismissal का order हुआ है rule 8 में वो dismissal set aside करा सकता है और उसी को continue करा सकता है एक fresh नया suit लेके नहीं आएगा on same cause of action that's rule 9 which is important इसके बाद सीधे आ जाईए rule 13 is very very important बहुत ज्यादा important है याद रखिएगा प्री में expressly पूछ लिया जाता है setting aside decree एक्स पार्टी अगेंस डिफेंडेंट डिफेंडेंट के अगेंस एगर एक्स पार्टी डिफेंडेंट के उपर फिर भी डिफेंडेंट नहीं आता है तो तो court क्या करेगा exp arter hearing चालू कर देगा और हो सकता है degree भी pass हो जाए exp hàng anytime के लिफेंडेंट को समझियेगा एक immens रूव 13 तो тут application की बात कर रहा है savings कोड के बास application लेंके चले जाई लिए आप ex party degree को set aside करने की एक option और भी है अपील भी रहेगा आपके पास अपील तो रहेगी है ना वही ट्राइल कोट का अगर जजमेंट है उसकी डिक्री है तो अपील तो आपके पास anyways है बत यह एक एडिशनल चीज है जो रूर तेरा में दिया है कि आप same court के पास चले जा अपास पास वाज़ के पास नौन अपर ना पाने का को जूसरा सुपीशन कारण था वन दूसरा सुपीशन कारण था विन दूसरा सुट वस कॉलन धूर तो ऑन वर शाल make an order setting aside the decree as against him upon such term as to cost women into court or otherwise as it thinks but and shall appoint a day for proceeding with the suit. So set aside कर देंगे X party decree, cost वस्ट लगाना है तो लगाएंगे. अल अगर लगता है कि भी है sufficient ground दे लेगें plenty of का तो नुकसान हो गया न, तो cost दिलवा देंगे, cost का मैंने पहली class में इसलिए, अब इसका explanation पढ़िए, this is very very important. Explanation केता है, where there has been an appeal against a decree passed X party, आपने appeal भी करी है under this rule and the appeal has been disposed off on any ground other than the ground that the appellant has withdrawn the appeal, no application shall lie under this rule for setting aside the X party decree. बहुत important है थोड़ा ध्यान से समझना, थोड़ा दा फ्रेमिंग उसकी ऐसी है कि कई बार मिसिंटर्पेट कर यह जाता explanation. तो explanation basically यह कह रहा है, अगर आपने appeal भी file करी हुई है, अगर आपने already appeal file करी इस X party decree के against जो trial court ने दी और वो appeal अगर dismiss हो गई है, वो appeal अगर dismiss हो गई है, तो अब आप यह वाला रास्ता नहीं अपना सकते, भाई देखिए, trial court ने आपके against X party decree दे दी, क्योंकि आप आए नहीं, अब आप appellate court के पास गए appeal में, और appellate court ने आपकी appeal dismiss कर दी है, इसका मतलब court को sufficient नहीं लगा higher court को, तो obvious सी बात है कि जब higher court ने appeal dismiss कर दी है, तो same court में आप यह application लेके जाएंगे क्या दुबार आना, बस यहीं बात explanation में लिखिए, कि आप 13 का जो power है, उस court में application देने का, वो खतम हो जाता है, अगर आप appeal में गए हैं, और appeal dismiss हो गई है, बस एक ground ऐसा है dismissal का, जिसके case में आप 13 की application दे सकते हैं, वो है कि वो जो appeal dismiss हुई है, withdrawal से हुई है, कि आपने appeal करी तो थी, लेकिन आपने withdraw कर ली, अगर आपने वो appeal withdraw कर ली है, तो आप section 13 में उस court के पास application लेके जा सकते हैं, decree set aside कराने के लिए, ये बात कहां से आ रही है, जरा एक बार फिर से language देखिए, where there has been an appeal against a decree passed, ex party under this rule, and the appeal has been disposed off on any ground, other than the ground, other than the ground that the appellate has withdrawn the application, अगर उसमें withdraw कर ली थी वहां से, तो फिर वो 13 का power exercise कर सकता है, लेकिन अगर वहां किसी और current से dismiss हुई है, appellate court में, अगर किसी और current से appeal dismiss हुई है, तो फिर आप ये तेरा वाला benefit exercise नहीं कर पाएंगे, that's what the explanation says, and I hope that is clear, ये हो गया आपका order 9 complete, अब आजाईए जड़ा 10 पे, इसके बाद आजाईए order 10, examination of part 3, कहानी याद है आए होप आप सबको, जो कहानी मैंने बताई थी इन सब से related, examination, अब मान लेजे आ गई है party, हमने 9 में तो पढ़ लिया, appearance or consequence of non appearance, अब मान लेजे, appear हो गई है तो उनका examination कर लेगा court, ठीक तो order भी याद रखिएगा, कुछ rule important है, वो देखिए, rule 1 देखिए, ascertainment, whether allegations and pleadings are admitted or denied, अब जब party आ गई है, तो उनको examine करके, मामला और समझ लेते हैं, क्या है दोनों के बीच में dispute, है कि नहीं, जब party दोनों आ गई है अगर court के सामने, तो court ज़रा समझ लेगा, कि भाई क्या है dispute, उसके लिए सबल जबाब भी करेगा, सबसे पहले क्या करेगा court, सबसे पहले ये देखेगा, कि कौन सी ऐसी चीज़ें है, जो deny कर रही है party, और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, जो admit कर रही है, इसकी कहानी भी मैंने पहली class में बता दीती, क्योंकि वो बाते हैं, जो दूसरी party already admit कर रही है, मैंने कोई चीज़ रेस करी है, और defendant ने admit कर लिया है, तो उस पर ज़्यादा बात करनी की जरूरत नहीं है, उस पर issues framing नहीं होगी, इसे लिए पहले court यह देखेगा कि क्या admit हो रहा है, क्या deny, यहां लिखाया है rule 1 में, at the first sharing of the suit, the court shall assert in from each party or his plea to whether he admits or denies such allegations, of facts as are made in the plaint or written statement of the opposite party and as are not expressly or by the necessary implication admitted or denied by the party against whom they are made, the court shall record such admissions and denial, admissions or denials दोनों record करेंगे, कौन-कौन सी बात एक तूसरे की मान रहे हैं और किस-किस पर एक डिनाय कर रहे हैं, क्या actually conflict है, basic purpose यही है court का, कि पहले उसको court को समझेना है, कि वाकरी कुछ है इनके बीज या नहीं, इसलिए वो देख रहा है, दूनों party से पूछ रहा है, देखिए रूल बाने, direction of the court to opt for any one mode of alternative dispute resolution, और इसमें amendment है 1999 का, जो effect में आया है 2002 में, बहुत important है, यहां mandatory कर दिया गया है, ADR की तरफ रुक करना, court की सिम्मेदारी है कि हो, parties को एक बार यह opt करने का option दे, कि आप ऐसा करो court के बाहर सेटल कर लो, मैंना आपको इसलिए पहले दे नहीं बताया था, पूरा जो CPC का main focus है, वो यह है कि भाया, यहां पे समय बचना चाहिए court का, इसलिए alternative dispute resolution की जो methods है, conciliation, mediation, इसमें चले जाओ आपको, यह प्रयास करना है court को, तो इसमें लिखा है, after recording the admissions and denials, the court shall direct the parties, mandatory एक एक बार direct जरूर करेगा, करना नहीं करना, उप्ट उनका option है, बट आप direct करिये, the court shall direct the parties to the suit to act, either mode of the settlement outside the court, as specified in subsection 1 of section 89, on the option of the parties, the court shall fix the date of appearance before such forum, or authority as may be opted by the parties, तो court उनको जरूर एक option देगा, shall इसलिए लिखा है, कि court के लिए mandatory है, भी पढ़ लेतने इसी के साथ, यहां से question आता है, कि कौन कौनसी methods available है, ठीक, तो यह rule number भी याद रखिएगा, और 89 में कौन कौनसी वो methods है, तो 89 पे आ जाहिए जरा, section निकाल लीजए, where it में 89, settlement of disputes outside the court, where it appears to the court, that there exist elements of a settlement, which may be acceptable to the parties, the court shall formulate the terms of settlement, सबसे पहला याद रखिएगा, arbitration, conciliation, judicial settlement, including the settlement through local adalat, और mediation, तो arbitration, conciliation, judicial settlement, which includes local adalat, and mediation, यह चार modes है, इन पे भी question बनता है, इसलिए इसको ध्यान रखिएगा, opt करना आपके उपर है, आप करते हैं या नहीं, और वहाँ जब date fix करके आप जाते हैं, तो वहाँ जो officer है, जो यह ADR कर रहा है, वो भी यह देखता है, अगर उसे लगता है, कि आर इन पे कोई असर नहीं होगा, कोई मतलब नहीं है, तो वो यहाँ लिखके देगा, जैसे 1C आप पढ़ेंगे, तो आपको समझ आएगा, बाद में ही सब पढ़ लेना, स्टोरी जानने के लिए, मैं तो आपको काम की बातें बता रहा हूँ, तो 1C में लिखा है, appearance before the court, consequent to the failure of efforts of conciliation, अगर वो नहीं हो पा रहा है, तो officer लिखके भेज़ देगा बापस की साब, उसके बाद पढ़िएगा अभी detail में, कि इसका पूरा क्या process होता है, कौन सा bending क्या नहीं है, वो सब बाद में पढ़िएगा, इसके बाद आजाएगे, रूल 2 पे, रूल 2 है, oral examination of parties, और companion of parties, this is very very important, अब जो court है, वो orally examine करेगा parties को, क्योंकि उसको जानना है, actually कि matter क्या है, हमने CRPC में भी पढ़ा है, कि court जो है, वो accused से सवाल जवाब करता है, एक mandatory, एक discretionary, दोनों पढ़ा है, तो section कोई बता दे, तो मज़ आ जाए, CRPC का section बता सकते हैं, जिसमें court accused का examination करता है, जानने के लिए कि उसकी क्या राय है, जो prosecution ने उसकी against allegations लगाए है, उसको जानने के लिए क्या राय है, accused की क्या राय है उसके, कुन से section है भाई, correct, correct, 3-1, all right, तो mandatory है, prosecution के evidence होने के बाद, और एक में लिखाए, कभी भी कर सकते, ऐसे कोची दब लिखाए, देखिए similar, जो क्या होता है जब आप ये CPC बढ़ रहा है, तो जो similar provision है, उनको recall करते रो, तो वहाँ का भी आपका थोड़ा सा revision हो जाता है, at the first hearing of the suit, the court, ये में लिखाए shall, शाल with a view, पहली hearing तर करना है, शाल with a view to, इसका सवाल ये भी आता है प्री में, कि ये जो examination है party का, इसका purpose क्या है, तो देखिए, शाल with a view to elucidating matters in controversy, उसे जानना है कि controversy क्या है इंदोनों के बीच, इस purpose के लिए ये mandatory examination है party इसका, so with a view to elucidating matters in controversy in the suit, examine orally such of the parties to the suit appearing in person, or present in court as a deemed fit, इसलिए party का examination करता है जानने के लिए, elucidate the matter in controversy, क्या है controversy जानने के लिए, b में लिखा है, may orally examine any person able to answer any material question relating to the suit, और किसी वक्ती को भी examine कर सकता है, अगर कोई accompany कर रहा है party को, party के साथ आया है, तो उसे भी orally examine import कर सकता है, ज्यादा जानकारी के लिए, रूल 4 important है इदर, consequence of refusal or inability of pleader to answer, अब मालने जाए first sharing के दिए इन दिन party खुद नहीं आई है, pleader को भेजा है, और court कोई ऐसी चीज जानना चाता है party, जो कि court को ऐसा लगता है, कोई ऐसा सवाल है, जो party answer कर सकती है, लेकिन pleader is unable to answer, जो pleader आया है party के बिहांफ पे, वो जबाब satisfactory दे नहीं पा रहा है, सस्ता वकी कर लिया आप में, वो बात ही नहीं समझा पा रहा court को, court के समझ में court को लगता है कि, यह तो सवाल है, यह जरूरी है, और आपका वकील तो ढंग से नहीं बता पा रहा है, वकील को नहीं पता है, वो बता नहीं पा रहा है, इसलिए party को बिलाया जाएगा, तो देखिए, where the pleader of any party who appears, by a pleader or any such person accompanying a pleader, as is referred to in rule 2, refuses or is unable to answer any material question relating to the suit, which the court is of opinion, that the party whom he represents ought to answer, court को लगता है कि भी इसका जवाब जरूरी है, लेकिन यह दे नहीं पा रहा है, and is likely to be able to answer if interrogated in person, और court को लगता है कि अगर उस विक्ति को बिला के personally interrogate किया रहा है, तो वो इसका जवाब दे सकता है, लेकिन इनका pleader inefficient है उस बात को देने में, जान हो सकता है, पता ही नहीं हो उसके बारे में, तो ऐसे केस में, पार्टी को बुलाया जाएगा, आगे लिखा है important question prelims का, the court may postpone the hearing of the suit to a day, underline कर लीजिये, to a day, not later than seven days from the date of first hearing, साथ दिन के अंदर पार्टी को बलाना है, अगर pleader sufficiently नहीं बता पा रहा है, तो date fix करेगा, hearing postpone करेगा, लेकिन वो साथ दिन से जादा नहीं होगा, यह question prelims में, पुछा जाता है, ठीक, इसका sub rule 2 कहता है, if such party fails without lawful excuse to appear in person on the day, so appointed, the court may pronounce judgment against him, और जो date fix होई है, उस दिन पर गर party नहीं आती है, तो court के बास option है, judgment pronounce करने का, ठीक, इसके बाद आजाईए, order 11, और 11, आगे बढ़ते हैं, तो आजाईए, order 11 की तरफ, discovery and inspection, and before we read order 11, पहले जबाद इससे related section पढ़ लेते हैं, 11, 12, sub से related, section 30 पर आईए, जब आईए, जब आईए, पहले substantial portion पढ़ेंगे, मैंने आपको section order का difference इसलिए, पहले class में समझा दिया था, क्या purpose है दोनों का, क्या difference है दोनों में, कैसे पढ़ना है, इस अब बते हम कर चुके हैं, तो section 30 देखिए, जब पाबर to order, discovery and the like, subject to such conditions and limitations as may be prescribed, the court may at any time, either of its own motion or on the application of party, क्या लिखा है, the court may at any time, कभी भी ये काम करा सकते हैं, discovery और interrogatories वाला, होता क्या है, मैं बताता हूँ, आपको एक बर दर भीट लिएजे, फिर मैं आपको बताता हूँ, ये होता क्या है, so subject to such conditions and limitations as may be prescribed, the court may at any time, either of its own motion or on the application of any party, make such order as may be necessary or reasonable in all matters relating to the underline कर लिजे, delivery and answering of interrogatories, interrogatories की delivery और उनके interrogatories पहली बता चुका हूँ, सवाल लिखके दे दे थी, एक party अपने सवाल लिखके दे दे थी, कि साब यही यह चानना है हमें दूसरी party से, यह आप पूछिए, the admissions of documents and facts, या फिर admission करा सकती है, जैसे मैं आपके अगे इन suit file कर रहा हूँ, being the plaintiff, तो ऐसी कुछ बाते हो सकती है, जो मैं लिखके दूँ, कि साब आप इसको बोलिए, यह या तो admit करें इन चीज़ों को, या वो deny करेगा, तो मुझे लगता है, क्यार यह बातने तो admit करेगा, तो मैं ऐसी चीज़ें लिखके दे सकता हूँ, for admission, कि साब यह यह तो हुआ था, हमारे बीच में contract तो हुआ था, यह तो आप admit करते हो ना, तो इस चीज़ को मैं लिखके दे दूँगा, किसी document के admission की बात की साब, हमारे बीच में agreement है, written agreement हुआ था हम दोनों की बीच में, जो contract था, वो written था, दोनों ने execute किया था, तो वो document है, उस document का admission में करा सकता हूँ आपसे, किसी fact का admission में आपसे करा सकता हूँ, कि हमारे बीच में contract था हुआ था, यह तो एक fact है न, कोई भी और fact, कि हम दोनों partner थे for a time period, तो document का भी admission करा रहा सकता है, fact का भी, यह काम court किसी भी stage पर कर सकता है, पर्टी की application पर या खुद के own motion पर, आप इसको कैसे किया जाएगा, यहां तो लिख दिया, section में तो लिख दिया, section 30 में कि किसी भी stage पर करा रहा सकता है, कैसे करा रहा जाएगा, उसके लिए अपन पढ़ेंगे order 11, चीक, आगे देखिए इसमें और, साथ में, production कैसे होगा documents का, कोई documents से कर produce करने तो कैसे produce होंगे, उनकी impounding कर सकता है, क्या quote, यह सारी बातें भी हैं इसमें, कि impounding भी हो सकती है, production होगा, discovery, inspection होगा, यह सारे order quote कर सकता है, अब यहां तो लिख दिया section में कि quote यह सारे order दे सकता है, इसका procedure क्या होगा, वो अभी अपने order में मिलेगा, order 11 में मिलेगा, 12 में मिलेगा, 13 में production, और impounding मिल जाएगा, आगे देखिए, और, admission की भी बात है, A में admission की भी बात है, इसके बात B लिखा है, issue summons to persons whose attendance is required, either to give evidence, or to present document or such other object, as of course, सांत में लोगों को summons भी कर सकता है, और किसी से document, document produce करवाना है, तो, C में लिखा है, order any fact to be proved by FATFAT, यह भी बुल सकता है, कि यह particular fact, FATFAT का prompt करो, FATFAT आप जानते ही है, पहली बताया है, पहली class में, authenticity बढ़ा देता है, बस, साब आई यह order 11 पे, discovery and inspection, rule 1 केता है, discovery by interrogatories, interrogatories के थो, discovery होगी, facts जानना है, discovery मात बताब facts के, जानना है, और जानना है matter के बारे में, interrogatories से क्या हो, सवाल जवाब देंगे, तो party जब जवाब देगी, तो जानकारी मिलेगी, उससे जादा, यही है purpose, in any suit the plaintiff or defendant, by the leave of the court, may deliver interrogatories in writing, for the examination of the opposite parties, और anyone or more of such parties, and such interrogatories when delivered, shall have a note at the foot, thereof stating which of such interrogatories, each of such person is required to answer, तो भाईया, यह जो parties है, चाहे plaintiff हो, चाहे defendant, दोनों अपनी interrogatories, court के पास दे सकते हैं, दूसरी party के examination के लिए, उससे पूछे जाने सवालों, वाले सवाल, interrogatories के form में, court में दे सकते हैं, अब आपने दे तो दिये, उस पर court चेक करेगा, कि वो काम का है की नहीं, भलतों की बातें तो नहीं पूछ रहे, scandalous तो कुछ नहीं है, अगर ऐसा कुछ होगा, तो उसको strike out कर दिया जाएगा, वो सब process आगे है, rule 2 देखिए, particular interrogatories to be submitted, वन ने सिर्फ ये बता दिया, कि ऐसा हो सकता है, जो वही section ने बताया थे, कि parties, प्लेंटे वो चाहे defendant, डिलेवर कर सकते हैं, अपनी interrogatories, court की permission से, अब 2 देखिए, on an application for leave to deliver interrogatories, the particular interrogatories proposed to be delivered, shall be submitted to the court, जिसको देंगे आप पेले, court के पास देंगे वो interrogatories, and the court shall decide, underline कर लीजे, the court shall decide within 7 days, from the day of filing of the said application, जिस दिन भी आपने application दी है, और interrogatories file करी है, court decide करेगा 7 दिन के अंदर, कि वो साही है या नहीं, उसमें कुछ अगर कम ज्यादा करना है, तो आगे लिखा हुआ है वो से, लेकिन 7 दिन के अंदर, इस पे decision लेना है, court को, court को decide करना है, within 7 days, इसलिए order 11 के, दोनों rule आपको पढ़ने चाहिए, rule 1, rule 2, याद रखने के लिए, अगर rule number याद रखना है, तो 2 याद रखिए, और ये 7 दिन याद रखिए, कि इसमें decide करना है, court को, अब आगे पूरा वो दिया हुआ है, कि क्या-क्या होगा, 6 भी आप बस देख लेजे, बहुत important नहीं है, objections to interrogatories by answer, कि अगर कोई objection है, इसमें ये बात भी कर सकते हैं, बाकि 7 important है, 7 पूछा जाता है, rule 7 important है, setting aside and striking out interrogatories, जो मैंने बता है, जो फालतू के सवाल आपने देदी हैं, उस interrogatory में, उसको अटा दिया जाएगा, ये 7 कहता है, any interrogatories may be set aside on the ground, that they have been exhibited unreasonably, or vexatiously, or struck out on the ground, that they are prolix, oppressive, unnecessary, or scandalous, and any application for this purpose may be made, underline कर लीजे, application may be made within 7 days, after service of the interrogatories, interrogatories के साथ वने के साथ दिन के अंदर, इस वाट की application दी जा सकती है, कि साथ इसमें आदी बात फाल दू, किसी मतलब की नहीं है, और 8 बहुत जादा important है, prelims के लिए, रूल एट और इदर से दिन का question आ सकता है, जैसे यहाँ यह साथ दिन है, 8 में 10 देज है, which is very important, majority of time prelims examination में यह पूछा गया है, देखिए ज़रा, interrogatories shall be answered by FIDFIT to be filed, underline कर लीजे, within 10 days, आप interrogatories के answer देंगे, FIDFIT के थो, 10 दिन के अंदर, और within such other time as the code में allow, या तो गोट कुछ all time allow करतेगा, generally, it is to be answered on FIDFIT, within 10 days, यह important question है, rule 8 से, 10 दिन के अंदर, interrogatories के answer होने हैं, this is very very important, बाकि रूल तो इसमें और भी बहुत सारे हैं, कभी फुरसत से बैठेंगे, तो CPC पढ़ेंगे, तो process जानने के लिए पढ़िएगा, free के लिए इतने important हैं, 1, 2, 7, 8, परस, इसके बाद आ जाईए, अगले order की तरफ, that is, order, now this is important, admissions, अब हमने देखा, कि section 30 भी कहता है, कि court किसी की stage के admission करा सकता है, interrogatories का का काम करा सकता, कैसे होंगे admission, उसके बारे में, admissions कैसे कराए जाएंगे, admission आप समझते हैं, कोई भी party, fact को admit कर रहे हैं, यह मान रही है, कित्ते दिन का notice होगा, कैसे होगा, बस यह rules हैं, और इधर से important questions आते हैं, free में, बहुत important है, सबसे पहले देखिए, rule 2, notice to admit document, document अगर कोई admit कराना है, आपको party से, जो मैंने भी आपको brief किया, कि अगर मुझे आप से कोई document admit कराना है, तो कित्ते दिन का notice देना है, कैसे होगा, वो दिया है rule 2 में, rule 2 का number याद रखिएगा, बहुत important है, order 12 का rule 2, बहुत important है, document के admission की, बात करता है, either party may call upon the other, to admit, underline कर लीजे, within 7 days, from the date of service of the notice, any document, saving all just exceptions, 7 दिन के अंदर, admit करना है, 7 दिन का notice देना है, either party may call upon the other party, to admit within 7 days, from the date of service of the notice, जिस दिन notice सर्व होगा, उसके 7 दिन के अंदर, admit कर वाना है, 7 दिन का notice देना है, के लिए कितने दिन का notice है, और किस रूल में दिया है, दोनों बातें बहुत important है, इसके बाद 2A के बारे में, मैं आपको अल्रेडी थोड़ी बात ने बता चुका हूं, documents to be deemed to be admitted, if not denied after service, of notice to admit, अगर आपने admit करने का notice आया, आपने deny ने किया है, तो मान भी आ जाएगा, deemed admission की बात वही, चीक, तो ये भी थोड़ा साथ, ध्यान रखिएगा, या पुछरर ये यश, in rule 7, the code set set aside, और on an application, किस वाले rule 7 की बात कर रहे हूं, अचा, वो set aside करने हूं, ये code का है बटा, 7 is code, 6 में objection के लिए लिखाए, कि अगर आपको objection है, तो 6 में objection raise करिए, दोनों तरीक्य से, 6 में objection के बारे में दिया है, कि आप objection raise कर सकते हैं, और तूकि 2 में code भी examine कर रहा है, तो दोनों cases में struck out हो सकता है, दोनों cases में struck out हो सकता है, चीक, इसके बाद आईए नेक्स फोर माग करिये इसमें प्री के लिए जो बहुत इंपोर्टेंट है वो फोर है इसके बाद अच्छा एक चीज़ और स्वारी 3A और माग कर लिए जो के बाद 3A भी माग करिये यह कोट का पावर है एडमेट कराने का 3A माग करिये इस बाद को वो रिकार्ट करेगा कि इस वक्ती ने ने डॉक्त किया है और डिना किया है तो कोट का पावर के दार है 3A रूल धाल रखियेगा this is also important इसके बाद आईए 4 4 is important next 4 4 is also important 4 है notice to admit fact जैसे हमने rule 2 में document admit कराया है rule 4 facts के admission की बात करता है कि अगर आपको कोई fact admit कराना है दूसरी party से तो कैसे होगा उसके इनकी कहानी जरा समझ भी लीजेगा और याद भी रखियेगा रूल 4 देखे एनी party में बाई notice in writing at any time underline कर लीजे at any time not later than 9 days before the day fixed for the hearing जो date decide हुई है hearing की उससे 9 दिन पहले notice देना है आपको call on any other party to admit for the purposes of the suit only on specific facts or facts mentioned in such notice and in case of refusal or neglect to admit the same within 6 days after service of such notice notice सर वोने के 6 दिन के अंदर admission होना है fact का अगर वो नहीं हुआ है तो admitted माना जाएगा आगे देखिये उसको proof करने के लिए फिर पैसा लिया जाएगा basically अगर आपने उस time पर admit नहीं किया उसके बारे में कुछ reply नहीं किया तो proceeding जब होगी मानली से date of hearing decide हुई है 15 जनवरी तो क्या कहा जा रहा है notice कितने दिन पहले देना है not later than 9 days before the date fixed not later than 9 days before 9 days before मतलब इसके नौ दिन पहले तक आपको notice दे दे देना है तो 15 तारिक Sutra decide हुई है data of hearing तो 9 दिन पहले क्या होगा लगभग 6 तारिक लगभग 6 तारिक तो 6 तारिक तक आपको वो दे देना है notice facts को admit कराने का और जिस दिन notice दिया जाएगा party को admit कि इतने दिन में करना है उसके 6 दिन के अंदर क्याने का मतलब जो data of hearing होगी उससे तीन दिन पहले सब का रिकरम हो जाएगा या तो admit हो जाएंगे facts या तो नहीं होगे तो कि notice आपको कब देना है not within 9 days before the date of hearing तो 9 दिन पहले देना है date of hearing के और जिस दिन notice दे दिया गया facts को admit करने का 6 दिन के अंदर सामने वाली party को admit कर लेना है 6 दिन के अंदर admit कर लेना है और अगर आपने admit नहीं किया तो बाद में उनको प्रूफ करने का जो खर्चा होगा वो आप से लिया जाएगा ये लिखा है 4 में इसके बाद देखिये 6 is very very important rule 6 से तो question आता ही आता है बहुत important है कि admissions के basis पे जो admission हो गया है जो facts admit हो गया है उनके बादिस पे judgment हो सकता है this is really very important where admissions of fact have been made either in the pleading or otherwise whether orally or in writing the court may at any stage of the suit either on the application of any party or of its own motion and without waiting for the determination of any other question between the parties make such order underline कर लीजे make such order or give such judgment as it may think fit having regard to such admission जो चीज़े admit हो गई है उसके बारे में तो आप अपना judgment दे सकते हैं बाकी question decide होते रही है जब होने लेकिन जो चीज़े admit कर ली गई है party द्वारा उसके basis पे तो आप judgment या कोई दूसरा order पास कर सकते हैं यह किसमें दिया है कि admissions के basis का अपजिजमेंट कर सकते हैं जो चीज़े admit हो गई है rule 6, this is very important for clients, यह rule 6 important है, rule 2 बहुत important है, rule 4, 3, 8, यह 4 rules परना है आपको इस order के अंदर, 6 इसमें से सबसे जादा important है, इसके बाद आजाईए, order 13 देखिये, production, imparting and return of document, अंदर के rules परने की ज़र इसके बाद सीधे पढ़ना है हमें order 14 जिसको हम पढ़ेंगे कल से कल हम 14 से लेके 19 तक पढ़ लेंगे decree और judgment के जस्ट पहले तक और उसके बाद एक दिन में मैं आपको decree judgment और उसका execution पूरा पढ़ाऊँगा क्योंकि decree में आपको यह सब भी जानना है preliminary decree क्या है final decree क्या है पार्टली preliminary पार्टली final के एक concept होगा उस दिन में तो वह चीज़ अपन पढ़ेंगे उसकी next class में तो कल मिलिये जरा तो कल अपन start करेंगे 14 से तब तक यह जितने order हमने पढ़ लिए है यू शूड रिमेंबर दी order number as well तो जरा revise करके आईए और इस sequence को बना लिए यह rule की sequence आपके दिमाग में बननी चाहिए जो important है हर particular order की और बाकी जैसा मैंने कहा जो subjects आपके हो चुके हैं उनके test दे लिजिए app पे जाके और बाकी अपन कल इसको continue करते हैं जैसा मैंने आपको ज्यादा time नहीं लगता जिसे CPC थोड़ा lengthy है CRPC भी ठीक ठाकता बट CPC थोड़ा ज्यादा lengthy है इसलिए थोड़ा हो सकता एकाथ classes में CRPC के comparison में ज्यादा लगे बट evidence में classes कम लगती है तो प्री के हिसाब से evidence जल्दी हो जाता है इसलिए evidence में ज्यादा classes नहीं लगेंगे और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और इसको शेयर भी करते रही है क्योंकि आपने कहा है कि मेंस का भी पढ़ा देना है मेंस भी पढ़ना है आपको लोकल लो तो वो डिपेंड करेगा कि मेरे चैनल की growth पर डिपेंड करेगा हो है कि आपन बिना मतलब के कु अब अगे बढ़ते हैं ओडर 14 की तरफ आते हैं जो आज हमें स्टार्ट करना है कल 13 तक हमने कम्प्लीट किया था तो order 14 निकाल लीजिए बेरट आपके पास होना चाहिए CPC का इन सारी classes को attend करते समय तभी आप बहतर तरीके से चीजों को समझ पाएंगे सो आजाईए order 14 settlement of issues and determination of suit on issues of law or on issues agreed upon अब देखिए इसको थोड़ा समझिएगा इस order की कहनी को कि ये क्या है देखिए कोर्ट ने क्या किया सोट इंसिट्यूट करा लिया प्लेंट के बैसिस पर प्लेंट में सब कुछ साही था तो इसके बाद defendant को आपने समंट भेच के date decide कर भी party को किस दिन appear होना है जो itt हुई है defendant के अपीर होने के उस दिन दुनों party को appear होना है party appear हुई दुनों को examine कर लिया आप छीक आपने क्या किया दोनों party इसको examine कर लिया इसके बाद discovery औं inspection जो अपने पड़ा उसमें में क्या क्या किया उसमें आपने interrogatories का exchange करवा लिया और कुछ writing में सवाल जवाब एक party ने दूसरी से पूछ लिया दूसरी ने उसका जवाब दे दिया admissions हमने देख लिया एक order जिसमें parties ने कुछ fact admit कर लिये दो parties ने dispute में एक तरफ आप एक तरफ मैं हूँ मैंने कोई चीज़ें release करी आपने उसमें से बहुत सारी चीज़ें admit कर लिया आपने कोछ release किया मैंने उसको admit कर लिया ये थे admissions तो बहुत सारी चीज़ें admit भी हो गई है अब देखिए court ने क्या किया सोट insecure करने के बास parties को examine कर लिया है कि क्या चीज़ें एक party admit कर रही है क्या deny कर रही है इस सब देखता है जब अब इतना सब कार्यकरम करने के बाद ये समझ में आ गया court को कि वो कौन सी चीज़ें है जो parties admit कर रही है खुद से मान रही है एक party कर रही है दूसरी उसको accept कर ले रही है बहुत सारी ऐसी बाते होंगी बहुत सारी ऐसी points और issues होंगे जो एक party phenomenon करेचे और दूसरी उसको deny करेगी दूसरी party उसको मानेगी नी वो बले गैले ऐसा नहीं है तो यह चितनी बाते होंगी जिसे एक party немного और दूसरी deny करती है इनी से निकल के आते हैं इने से बनते हैं हमारे issues जिस पर आगे की proceeding चलनी है मैंने आपको CPC की पहली class में भी ये बात बताई थी कि framing of issues या settlement of issues क्यों जरूरी है क्योंकि भाई साब court का समय limited है वो फालतू की बातने सुनने के लिए free नहीं है court उसे point to point बात चाहिए जिसमें कोई substance हो और जो उस proceeding के आया यह सारी चीज़े प्लेंट आही रिटन स्टेटमेंट आया साथ में हमने देखा प्लेंट के साथ list of documents आएगी कुछ documents भी submit करेगा plaint जिन पर वो rely कर रहा है ऐसे ही return statement आएगा defendant की तरफ से उस return statement के साथ वो अपने वो documents भी भेज़ेगा जिन पर वो rely कर रहा है इसके अला को लेके कौन से ऐसे points हैं जिनको लेके यह दोनों agree नहीं करते हैं और उस पे हमें decision देना है आगे इसलिए यह पूरा जो order है यह basically decide करेगा आगे की proceeding का direction और इसलिए यह बहुत important है चलिए अब issue framing को लेके देखते हैं क्या provisions दिए हैं सबसे पहले rule 1 तो order भी मैं आपके लिए यहां लिखते जाता हूँ क्योंकि हम यह भी देख रहे हैं कि किस order में हमें क्या पढ़ना है तो order 14 में सबसे पहले आपको देखना है rule 1 framing of issues ठीक basic purpose पूरा मैंने आपको समझा दिया कैसी होता है क्या purpose है और किन चीजों से issues frame होंगे वो भी मैंने आपको बता दिया so rule 1 में द propositions को affirm करती है एक party और दूसरी उसको deny कर देती है यहीं बनेंगे issues अगर दूसरी party ने admit कर लिया तो वो तो issue बनेगा नी क्योंकि वो dispute का matter नहीं है दोनों के बीच तो court उस पर अपना समय नहीं करेगा court सिरफ उस पर emphasize करेगा जिस पर यह दोनों वेक्ति agree नहीं करते इसलिए लिखा है denied by the other अब देखिए यह material proposition क्या होंगी जो यहां लिखा है material proposition of fact and law so आगे sub rule 2 वो भी बताते है material propositions are those propositions of law or fact which a plaintiff must elige in order to show a right to sue or a defendant must elige in order to constitute his defense material proposition of fact and law वो चीज़े होंगी जो assert करना necessary है for the plaintiff अपने claim को proof करने के लिए अगर plaintiff कोई claim कर रहा है तो material proposition हर वो चीज़ है जो उसे सामने रखनी है जो उसे proof करना पड़ेगा अपने उस remedy को लेने के लिए तो जैसे मान लेजिए breach of contract पे आप अगर suit file कर रहे हैं तो आपको court में अगर यह बात admit नहीं हुई है कि दोनों के बीच में contract exist करता है तो यह material proposition होगी कि whether there is a contract between the two parties or not and it is a material proposition of fact यह एक fact है कि दोनों के बीच में contract है या नहीं तो ऐसी चीज़े जो plaintiff के लिए necessary है अपने relief को claim करने के लिए वो material propositions and similarly defendant के लिए हर वो चीज़ जो ज़रूरी है उसे अपना claim defend करने के लिए वो material proposition होगी यह fact और law दोनों की होती है अब देखिए जो issues frame होते है वो fact के भी होते हैं और law के भी fact का जैसे मैंने आपको बताया कि whether there is a contract between the two parties or not whether the person has received some money or not यह सब fact है law के issues बनते हैं जैसे एगर आप preliminary issues की बात करेंगे whether the court has jurisdiction or not जहां question किस चीज़ का हो law का या कोई interpretation of law required है कहीं पर interpretation को लेके विवाद है किसी particular law के यह सब होते हैं issues of law एक particular court का jurisdiction है या नहीं उसका jurisdiction क्या है या फिर क्या यह suit wired है by limitation यह सब law के issues generally consider किये जाते हैं though there is a mixture of both as well law or fact के mixed issues भी होते हैं बट उस detail में आपको नहीं जाना है for the purpose of prelims चीक तो देखिए इसके बाद subsection sorry sub rule 3 देखिए इसका each material proposition affirmed by one party and denied by the other shall form the subject of a distinct issue हर वो एक allegation जो plaintiff ने लगाया है और defendant ने उसे deny किया है हर वो चीज जो एक party ने elige करी है और दूसरी ने deny किया वो एक separate issue form करेगा इसके बाद four बहुत important है sub rule 4 यहां से prelims में question पूछे गए है issues are of two kinds जो मैंने आपको बताया क्या दो तरीके के issues होते हैं किन दो तरीके के issues होते हैं तो issue of fact and issue of law दो तरीके के issue होते है issue of fact issue of law दोनों के बारे मैंने आपको जानकारी देदी कि law के issues कॉन से है और fact के issues कॉन से है इसके बाद sab rule 5 देखिए at the first hearing of the suit the court shall after reading the plaint and the written statement if any and after examination under rule 2 of order 10 and after hearing the parties or their leaders ascertain upon what material proposition of fact or law the parties are at variance and shall thereupon proceed to frame and record the issues on which the right decision of the case appears to be depend अब देखिए sub rule 5 में वही सारी कहानी लिखी है जो मैंने आपको अभी बताई कि भाई court ये देखेगा सबसे पहले parties का examination जो किया उसमें क्या बात निकल के आई आई आपने जो plaint or written statement submit किया इन सारी चीजों को analyze करके court वो चीज़ां ढूंडेगा जिस पे parties are at variance जिस पे party agree नही करती है तो एक prelims का important question ये भी होता है कि वो कौन सी चीजें हैं जिस पे issue frame होते हैं तो we have a specific rule for that that is rule 3 of this particular order तो सबसे पहले हमने कौन सा rule पड़ा इस order में सबसे पहले हमने पड़ा rule 1 इसके बात देखिए सरा rule 2 code to pronounce judgment on all issues this is very very important for prelims ये बहुत ज्यादा important है by rule 2 जितने issue frame हुए है सबके judgment प्रनाउंस करना है कूट को this is given under rule 2 लेकि notwithstanding that a case may be disposed of on a preliminary issue the court shall subject to the provisions of subrule 2 pronounce judgment on all issues बले जजमें हो सकता हो preliminary issue पे लेकिन जितने भी issues frame होंगे सबके judgment प्रनाउंस करना है कूट को जितने issue frame होंगे सबके judgment प्रनाउंस होगा ये mandatory है by the virtue of rule 2 subrule 2 कहता है इसका where issues both of law and of fact arise in the same suit and the court is of opinion that the case or any part thereof may be disposed of on an issue of law only it may try that issue first if that issue relates to a the jurisdiction of the court or b a bar to the suit created by any law for the time being enforced ये वही बात है subrule 2 में जो मैंने अभी आपको बताई देखिए अगर मान लीजे कोई case ऐसा है जिसमें दोनों तरीके के issues है fact के भी issues है और law के भी issues है और इनको कहते है preliminary issues preliminary issues क्या है jurisdiction है कि नहीं court का कहीं ये जो suit है ये limitation से बार्ड तो नहीं है पता चला जो plaintiff suit लेके आया हुए law of limitation से बार्ड है अब उसके पास ये right ही नहीं है कि वो suit institute कर दे क्योंकि limitation period घदम हो चुका है तो ये suit तो यहीं dismiss हो जाएगा आगे के चीजों पर जरुरत नहीं पड़ेगी इसलिए court क्या करेगा जहां ऐसे cases है जहां ऐसे suits हैं उसके पास जहां fact और law दोनों के issues है और court को लगता है कि इसके जो preliminary issues है इसी पे case dispose of हो सकता है यह यह क्या करेगा पहले कौन से issues को deal करेगा इन law के issues को पहले deal कर सकता है court यह बाते तर लिखिए अगर वो issue कैसा है jurisdiction को लेके है court के या फिर limitation को लेके है कि यह suit allowed है भी या नहीं इसका institution यहीं dispose of कर देगा तो पहले इन issues को frame करके उनको deal करेगा court इसके बाद देखिए rule 3 पे materials from which issues may be framed वो कौन से material है जिनकी मदद लेता है court issues frame करने के मैंने आपको अल्रेडी बता दिया plain written statement जो allegations लगाए parties ने जो fact admit हुए जो discovery हुए interrogatories के basis पर यह सब देखिए rule 3 में लेका है the court में frame the issues from all or any of the following materials a allegations made on oath by the parties or by any person present on their behalf और made by the pleaders of such party जो भी allegations on oath लगाए गये है एक दूसरे parties ने plain written statement में किया क्या है allegations लगाए तो जितने भी allegations on oath लगाए गये है उन सब की मदद लेगा court issues को frame करने में second देखिए allegations made in the pleadings pleadings by plain written statement allegations made in the pleadings or in answers to interrogatories delivered in the suit या फिर वो जो interrogatories दी गई थी पार्टी ने एक दूसरे से सवाल किये थे उनके जो जवाब आए है वहाँ जो allegations लगे और जो जवाब दिये गए उनके basis पर भी issues frame होंगे पहले बाला parties के examination को लेकर है कि oath पे जो allegation लगा है क्योंकि party को examine भी करता है order 10 के अंदर court तो orally examination हो रहा है उस पे भी जो चीज़े एक party ने और दूसरे ने deny करी वो भी court देखेगा प्लस pleadings में आपने जो लिखके दिया प्लीडिंस बोले तो plaint और written statement इसमें जो चीज़े आपने रेस करी है जो allegations लगाए उनको भी consider करेगा प्लस जो interrogatories है उनको consider करेगा और तीसरा C देखिए the contents of document produced by either party और भाई प्लेंट और written statement के साथ आपने दूसरे document भी submit करें तो उनके वैसिस पे जो allocations लगे हैं उनको भी court consider करेगा उन document के content को भी court देखेगा for the purpose of framing of issues तो ये सारे material use किये जाते हैं for the purpose of framing of issues ये important question है prelims का चीख ये जरूर आप ध्यान दीजिए कि ये ये बहुत important है ये rule 3 इसके examine witnesses और documents before framing issues अब ये additional help है court की कि आप पहले examine कर लीजिए witness को भी examine कर सकते हैं या document भी बुलवा सकते हैं दूसरे अगर court को कठिनाई हो रही है issues frame करने में उसे exactly matter controversy में क्या है ये समझ नहीं आ रहा तो वो witnesses को भी बुलाके examine कर सकते हैं before framing of issues rule 4 देखिए where the court is of opinion that the issues cannot be correctly framed without the examination of some persons not before the court or without the inspection of some document not produced in the suit may adjourn the framing of issues to a day not little than seven days and may subject to any law for the timing and force compel the attendance of any person or the production of any document by the person in whose possession or power it is by summons or other process rule 4 power दे रहा है court को कि इन सब को देखने के बाद भी आपने pleatings देख ली आपने admissions पे जो बात हुई वो देख ली आपने दूसरी जो interrogatories है या फिर उसके अलावा जो document produce हुए ये सब देखके parties का oral examination करके अभी भी correct की समझ नहीं आ रहा कि issue क्या है in that case आप क्या कर सकते है अग hearing को postpone करे और उन लोगों को बुलाए जिसे वो examine करना चाता है या उन documents को produce करा सकता है court जो उसे जरूरी लगते है for the purpose of framing of issues rule 4 ध्यान रखिएगा number B बहुत important है यह important है rule 4 इसको जरूर आप ध्यान रखिएगा इसके बाद देखिए rule 5 B mark करिए power to amend and strike out issues the court may at any time before passing a decree बहुत important है कि court issues को strike out जैसे देखो भाई CRPC से थोड़ा correlate करते हुए चलना CRPC में हमने पढ़ा था framing of charges पढ़ा था या नहीं framing of charges वहां हमने देखा था कि court charge frame करता है accused के against और उन्हें properly explain करता है charges का basic purpose क्या होता है ताकि accused को समझ में तो IQs की गलती क्या है क्योंकि भाईसाब दो court है वो wife नहीं है कि husband के समझ में नहीं आ रहा है कि मैंने किया क्या है और wife सबर जस्ती इगनोर मार रहे है उससे court है वो properly समझाएगा कि समस्या क्या है इसलिए framing of issues framing of charges करी जाती है आपकी उसको explain किया जाता है कि तुम्हें क्यों लाया गया है और उसी के basis पे आगे की पूरी trial based होती है उसे direction में आपकी trial चलती है similarly यहां पेबन issues frame करना है और issues frame करने क the purpose क्या है to give a direction to the proceedings उसके basis पे और वहां हमने पढ़ाता framing of charges में clearly कि judgment के पहले कभी भी court charges alter कर सकता है कर सकता है या नहीं charges जरा section और बता देंगे तो मज़ा आ जाएगा अच्छा पहले ही बता दिया जनता भाई है पहले ही बता दिया आपने गुड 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 तो यहां प पहले additional issues frame कर सकता है या check out भी कर सकता है देखिए roll 5 में लेखा है the code made anytime before passing a decree amend the issues or frame additional issues on such terms as it thinks but and all such amendments or additional issues as may be necessary for determining the matters and controversy between the parties shall be so made or frame दोना issues भी frame कर सकते है या उन्हें alter भी किया जा सकता है दोनों बातें इधर पे लिखी हुई है regarding this बहुत ज्यादा important नहीं है बट फिर भी एक comprehensive study के लिए जरूरी है rule 5 को आप अपनी list में include करें चीक इसके बाद rule 6 कई बार पूछा गया बहुत ज्यादा important नहीं है बट limited importance है इसका बहुत ज्यादा important नहीं है इसलिए बस एक basic बात इसकी समझ लेजे questions of fact or law may by agreement be stated in form of issues agreement के थुरू भी fact or law के जो issues है उनकी framing हो सकती है by agreement बहुत ज्यादा important नहीं है क्योंकि elaborated rule है बट आता नहीं है ज्यादा पूछा नहीं जाता है थोड़ा से इसके बारे में अपन पढ़ लेता है where the parties to a suit are agreed as to the question of fact or of law to be decided between them they may state the same in the form of an issue and enter into an agreement in writing that upon the finding of the court in the affirmation of such issue उसका होगा क्या क्योंकि बहुत ज्यादा पूछा नहीं जाता इसके बाद आजाईए सीधे आप order 15 की तरफ disposal of the suit at the first hearing this is important यहां से भी लेकिन important क्या है सिर्फ और सिर्फ order number generally अंदर की details बहुत ज्यादा important नहीं है बहुत ज्यादा important नहीं है इसलिए मैं उसको लिख नहीं रहा हूँ order 15 देखिए disposal of the suit at the first hearing यह मैं आपको बताया था कि पहली hearing पे अगर court को लगता है कि दोनों के बीच में कोई dispute कोई matter of controversy है ही नहीं तो हम क्यों अपना समय बर्माद करें court वहां क्यों फिजूल में अपना time fact the court may at once pronounce judgment अगर लगता है कि कोई issue ही नहीं है तो judgment pronounce कर देंगे dismiss कर दिया जाएगा suit को इसके अलावा जो बाकी के rules हैं वो important नहीं है rule 3 आप देखेंगे parties are issue अगर issue है तो थोड़ा बहुत उसके बारे में करके आगे dispose of कर दिया जाएगा जादा रून पढ़ने की जरूरत नह 16 में detail में rules के अंदर के days पूछे जाते है रूल का number पूछा जाता है order 16 थोड़ा ज्याधा important है in comparison to 15 जैसे हमने order 5 में पढ़ा था कि defendant को समन बेजा जाता है date decide की जाती है for the appearance of the parties अब आगे क्या हो रहा है witnesses को बुलाना है क्योंकि चीज़ें आप proof कैसे करेंगे with the help of witnesses और list of witness आप फाइल करते हैं उसके बाद witnesses को बुलाने के लिए summons वेजी जाती है और witness आते हैं फिर उनका examination होता है पहले तो summon and attendance उसके बाद उनका examination और hearing होती है suit की order 16 देखिए rule 1 list of witnesses and summons to witness यह बहुत important है rule 1 यहां से अंदर से भी questions पूछे जाते हैं on or before such date as the court में appoint underline कर लीजे and not later than 15 days after the date on which the issues are settled the party shall present in court a list of witnesses यह बहुत important question है प्रिलिम का rule 1 का so rule 1 यहां से question क्या बनता है यह 15 दिन का question बनता है कि जैसे ही issues settle हो गए है 15 दिन के अंदर application देनी है on or before such date as the court में appoint and not later than 15 days जो भी date court देगा और यह date 15 दिन से जादा की नहीं होगी 15 दिन कब से not later than 15 days after the date on which the issues are settled जिस जिस दिन issue settle हो गए है framing of issues हो गई है उसके बाद within 15 days एक date दी जाएगी उस क्या करना है the party shall present in court a list of witness उस 15 दिन के अंदर जो भी date fix होई है उस date पे आपको list of witnesses file करनी है क्योंकि उन witnesses को समन बेजा जाएगा तब तो वो court में appear होंगे उसके बाद तो उनका examination होगा और इस तरीके से suit की hearing होगी तो यह बात आप जान रखियेगा पंदरा दिन important question है इदर list of witnesses file करनी है कितने दिन के अंदर 15 दिन इसके बाद आगे देखिए sub rule 2 कहता इसका a party desires of obtaining any summons for the attendance of any person shall file in court and application stating there in the purpose for which the witness is proposed to be summoned आपको उसका purpose भी बताना है किसी उसको बुलाया जारा बहुत important नहीं है लेकिन sub rule 3 इसका important है कि आपको किसी witness को बुलाना था आपने list में नाम नहीं दिया तो क्या बिना उस जो आप list file करेंगे at the beginning of the hearing कि हमें इन witness को बुलाना है अगर किसी वक्ति का नाम किसी witness का नाम अपने उस list में नहीं दिया है तो कि लेटर स्टेज में court allow करेगा ऐसा witness उसके लिए sub rule 3 देखिए the court may for reasons to be recorded permit a party permit a party to call whether by summoning through court or otherwise any witness other than those whose names appear in the list referred to in sub rule 1 if such party shows sufficient cause for the omission to mention the name of such witness in the side list अगर कोई person छूड गया है कोई ऐसा person जिसको आपको ऐसा witness बुलाना था आपने जो list file करी उसमें नाम तो नहीं लिखा लेकिन लेटर स्टेज पर आप उसको बुलाना चाते है तो court may permit, court permit कर सकता है अगर आप court को sufficient cause देदे कि क्यों आपसे वो नाम छूड गया था list देते समय इस बात को अगर आप court के सामने justify कर देंगे तो court में allow इसके बाद sub rule 4 देखिए this is again very very important यहां से यह 5 दिन का question बनता है subject to the provisions of sub rule 2, summonses referred to in this rule may be obtained by the parties on an application to the court पहले आप list of witness file करेंगे, settlement of issue के 15 दिन के अंदर list of witness file होगी उसके बाद आपको summons obtain करना है, summons obtain करने के लिए application देनी है जिसके regarding रिखा है may be obtained by the parties on an application to the court or to such officer as may be appointed by the court in this behalf underline कर लीजे, within 5 days of presenting the list of witnesses, within 5 days of presenting the list of witnesses under sub rule 1 ये दोनों सवाल पूछे जाते हैं, settlement of issues के बाद कितने दिन के अंदर आपको list of witness file करनी है, 15 दिन के अंदर जिस दिन वो list आपने file करी है, witnesses की list file करी है, उसके पाच दिन के अंदर अंदर आपको summons obtain करने की application code को दे देनी है ठीक, ये दोनो time period आप ठान रखिएगा, इसके बाद इस order में आप सीधे आजाईए 10 पे, बहुत जादा important नहीं है बीच में कुछ, सीधे आजाईए order 10 पे, तो सबसे पहले हमने पढ़ा इसका rule 1, उसके बाद हम आगए, rule 10, एक superficial reading आप मार सकते है, 1A की भी, एक बार उसको mark कर लिजाए अगर आपको लगे कि आप वो भी याद रख सकते हैं, तो उसको एक बार देख लिए जगा, बहुत जादा important नहीं है, बट वन ही आप mark कर सकते हैं, इसके बाद सीधे आईए rule 10 पे, procedure where witness fails to comply with summons, summons को अगर comply नह attendance की बात करी है, तो इससे related section भी हमारे पास है, जरा एक बार उस section पर आईए, तो बेरेट में निकाल लेजिए, आप section 31, बेरेट में देखिए section 31 और 32 जो इसके साथ आपको पढ़ना है, इस order के साथ, section 31 में है summons to witness, witness को summons बेजे जाएंगा, और 31 में बस यह लिखा है, कि ज 17, 28, 29 में procedure है, summons का, summons related जो बाते लेकी है, वो इसके भी अपले के बाले, वो किसके लिए थी, defendant के लिए, section 27 में summons किसको बेजे जारी थी, defendant, जैसे order 5, section 27 और order 5, यह किसको summons की बात करता है, defendant को, ऐसे ही section 31 और order 16, यह किसकी बात करता है, summons to witnesses, जो 31 में यह लिखा है, इसके 32 is regarding important है, section 32 में देखिए, the court may compel the attendance of any person to whom a summons has been issued under section 30, and for that purpose में compel कर सकता है attendance, किसी भी वक्ती की summons issue करके, और अगर मानलीजे, इसके बाद भी वक्ती नहीं आता है, issue, summons issue कर दी, लेकिन नहीं आ रहा है, तो कैसे गंपल करेंगे, उसकी attendance, देखिए, जैसे similar provision हमने CRPCM पढ़ पहले summons घजा जाएगा, summons से नहीं आए, तो warrant होगा, warrant से नहीं आए, तो proclamation होगा, attachment होगा आपकी property का, यह सब हमने CRPC में पढ़ा था, कि criminal proceedings में अगर किसी वक्ती की attendance secure करा नहीं है, तो क्या-क्या methods है, उसी की तरह civil proceeding के लिए दिया हुआ है, कि आपने summons तो बेज दिया, लेकर उसका compliance नहीं हो रहा है, अगर, तो फिर आप क्या करिए, compel कैसे करेंगे, तो A, देखिए, issue, a warrant of his arrest, यहाँ पे भी arrest warrant issue करे जाएंगे, B, देखिए, attach and sale has property, property attach करके बेज दिजे, इसके बाद C, impose a fine upon him, not exceeding 5,000 rupees, 5,000 रुपे तक का fine लगा जा सकता, इस को underline कर लिजे इसके बाद D, order him to furnish security for his appearance and in default commit him to the civil prison, अगर कोई गती नहीं आया है, तो उसके बाद security भी furnish कराई जाएगी, कि आगे तो मैसा नहीं करोगे, और अगर किया, तो in case of default, अगर आप security भी furnish नहीं करोगे, तो आपको civil prison में भी भेजा जा सकता है, तो यह सारे actions हैं, जो court ले सकत है, in case of default, समन के थो आपको बुलाया, आप नहीं आए, वो तो भाई substantive portion हो गया आपका, कि क्या करना है, वो लिखा है 32 में, अब यह execute कैसे होगा, कैसे किया जाएगा, उसके लिए ही अपनी orders पढ़ रहे हैं और इनके अंदर के rule, तो सिधा आईए rule 10 पे, procedure where witness fails to comply with summon, क्या procedure अ आया जाएगा, अगर witness compliance नहीं करता है summons का, तो देखिये, where a person to whom a summons has been issued, either to attend to give evidence, or to produce a document, fails to attend, or to produce the document in compliance with such summons, तो आगे यह यह action उसके against लिये जाएंगे, इसमें जो important है, वो दिया है sub rule 2 में, so rule 10 का sub rule 2 देखिये, यहां पे भी आपको majorly जो याद रखना है, वो rule 10 का sub rule 2, this is very important, where the court sees reason to believe that such evidence or production is material and that such parcel has, without lawful excuse, failed to attend, or to produce the document in compliance with such summons, or has intentionally avoided service, underline कर लिजे, it may issue a proclamation, proclamation issue कर सक्ते, requiring him to attend to give evidence, or to produce the document at a time and place to be named therein, and a copy of such proclamation shall be effigged on the outer door to the, to other conspicuous part of the house in which he ordinarily resides. अब ने किया, जैसे CRPC में क्या था कि पूरा वो procedure आपको बताया क्या था उस chapter में, यहां पर हमने क्या देखा कि section बस बता देता है कि करना क्या है, अगर default किया witness में आने में तो करना क्या है, section 32 ने बता दिया, उसका execution कैसे होगा, उसके लिए procedure क्या होगा, वो सब आपको इ sub rule 3 देखिए, sub rule 3 is also important, sub rule 3 is important, in lieu of or at the time of issuing such proclamation, proclamation के साथ ही आप क्या कर सकने है, और at any time afterwards, proclamation के साथ भी या उसके बाद भी, the court में in its discussion underline करिए, issue a warrant, warrant भी issue करा जा सकता है, either with or without bail for the arrest of such person, arrest करने के लिए warrant, अब criminal में पन ने क्या देखा, पहले arrest warrant, फिर proclamation और attachment, इधर पापन क्या देख रहे है, आप नहीं आए summons के लिए तो पहले proclamation, उसके बाद अगर लगता है, उसके साथ ही, साथ में भी कराया जा सकता है, proclamation के या उसके बाद arrest warrant निकाल दिया जाएगा, गत्ती का, and we make an order for the attachment of his property, और इसके साथ ही property भी attach करा जा सकती है, method सारे वह इसके बाद देखिए, 12 mark कर लीजी, rule 12, rule 12 में लिखा है, अगर आप, procedure of witness fails to appear, इसके बाद भी अगर आप appear नहीं होते हैं, तो आप पर fine लगाया जाएगा, and fine वह वाला आप देखिए, जो 5000 लिखा हुआ था, आपके section में, section 32 में, that is important, तो rule 12 भी उसी तरीकी की बात करता है, fine की बात, बढ़ वहाँ amendment हो गया है, 99 में, that's why it is, that's why it is 5000, and that is important, rule 12 भी छोड़ भी सकते है, बस मैं आपका रहता कि वह sequence खराब नहीं हो, इसलिए वह कुछ-कुछ आपको बताते जा रहा हूँ, rule, इसके बाद जो exam point of view से important rule है, that is 14, court may of its own accord, summon hours witness, strangers to suit, this is important, which may be hours in exam, rule 14, अप issue settle होने के, 15 दिन के अंदर, list of witness file करी, और summons obtain करी, witness बुलाने के लिए, किसने किया, party ने, party को जो लग रहा है, कि इसको witness बुलाना चाहिए, वो, court अपने से भी बुला सकता है, किसी को भी, court जिसको चाहे, उसको बुला सकता है, अपने से, ऐसे provision आपने CRPC में भी पढ़े है करेक्ट तन्वीर, 311 CRPC, किसी को भी बुला के, एग्जामिन कर सकता, court, 14 में देखिये, subject to the provision of this court, as to attendance and appearance, and to any law for the time being enforced, where the court at any time, thinks it necessary to examine any person, including a party to the suit, and not called as a witness by a party to the suit, the court may, of its own motion, जिसको party ने नहीं बुलाया, लेकिन court को लगता है कि नहीं, इस वक्ति को हमें एग्जामिन करना, court may, of its own motion, cause such person to be summoned as a witness, to give evidence, or to produce any document in his possession on a day, to be appointed, and may examine him as a witness, or require him to produce this document, court, अपने से भी, on its own motion, किसी को बुला सकता है, as a witness, यह document प्रदूस करा सकता है, यह court खुद भी कर सकता है, इसलिए यह पाबर दिया है, rule 14 में, बहुत important है, इसको mark कर दिये, इसके बाद rule 20, इसके बाद mark कर यह आप rule 20, rule 20 is important here, consequence of refusal of party to give evidence when called on by court, evidence देने के लिए बुलाया, और आप refuse कर देते हैं, ऐसे में क्या होगा, where any party to a suit present in court refuses, without lawful excuse when required by the court to give evidence or to produce any document, then and there in his possession or power, the court may pronounce judgment against him or make such order in relation to the suit as it thinks fit. तो अगर आप वहां मौजूद हैं और आप से कोई evidence मांगा गया है, कोई document मांगा गया है, अगर आप वो नहीं देते हैं, तो आपके against judgment प्रणूद किया जा सकता है, simple it is. आप अगर court की presence में मौजूद हैं, आप से कोई document मांगा गया है, कोई evidence मांगा गया, आप नहीं दे रहा हैं, जो आप दे सकते हैं, तो ऐसे case में आपके against judgment प्रणूद हो जाएगा, rule 10 रखिएगा, 20 में ये बात दी हुई है. इसके बाद आईए, order 16A, this is also important, यहां से भी सवाल आए हैं, prelims में, important है, rule 16A is also important, माल लीजिए, जिसको आपको बुलाना है, जिस व्यक्ति को as a witness, वो prison में है, jail में है, तब क्या करेंगे? attendance of witnesses confined or detained in prison, order number ध्यान रखिएगा पहले, और जो विक्ति prison में है, उसको बुलाने के लिए, अगर summons भेजना है, तो कहां भेजेंगे? एक तो ये सवाल, दूसरा ये सवाल की prison का meaning क्या है? ये सवाल उत्तर प्रदेश के 2015, 2015 में उत्तर प्रदेश में पूछा गया है, कि यहा particular order के purpose के लिए, और जो इसका B है, this is very important कि prison में क्या-क्या include होगा, so prison includes, first, any place which has been declared by the state government by general or special order to be a subsidiary jail, कोई भी ऐसी जगे, जिसे एक subsidiary jail माना जाता है, state government के द्वारा, कोई भी ऐसी place, जो भले ही officially designated as a jail ना हो, वो subsidiary jail उसे भी prison माना जाएगा, साथ ही, इसका जो second part ये कहता है any reformatory, Boston institution और other institution of a like nature, जैसे जो इना होगे ना होगे ना को रखने के लिए, जो होते हैं institutions, उनको नॉर्मल jail में नी रखा जाता है, safe, home, shelter, home, in some में उनको रखा जाता है, इस तरीके की चीजों में, तो वो उनको भी prison consider किया जाएगा for the purpose of this order, और अगर prison से किसी रखती की attendance require करा नी है आपको as a witness, तो किसको भीजे जाएगी, यह semence तो rule 2 में underline कर लीजे, power to require attendance of prisoners to give evidence, where it appears to a court that the evidence of a person confined or detained in a prison within the state is material in a suit, the court may make an order requiring the underline कर लीजे, requiring the officer in charge of the prison to produce that person before the court to give evidence, किसकी जिम्मेदारी है इस witness को लाने की court तक, in charge of prison की, जो भी officer in charge है उस prison का, उसकी जिम्मेदारी है इस witness को court तक लाने की, this is very important, तो इसमें आप rule पढ़ लीजे दोनो, rule 1 और rule 2, दोनो important है, और question यहां से बनते हैं, चीक, इसके बाद आजाएए next order की तरफ, इतना ही important है इसमें, बाकी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, परी के question ब that is order 17 adjournments, ज्यादा कुछ आता नहीं है, order का number जान रखिएगा, adjournment कि इस order में है, और कितनी बार generally adjournment होना है, तीन बार लिखा हुआ है, एक इक करके मैं आपको बता देता हूँ, जो जो important points हैं, उसके अपन emphasize करेंगे, तो अपन आ जाते हैं, order 17 की तरफ, order 17, इसमें देखि है, court में, grant time and adjourn hearing, ये भी सवाल पूछा गया है, कुछ prelims examination में, कि, जो court adjourn करता हूँ, कितने time के लिए, ये बहुत important सवाल है, इसलिए, rule 1 का number नहीं पूछा जाएगा आपसे, कि ये चीज़ rule 1 में दी हुई है, पूछा जाएगा इसका proviso, जो proviso लिखा है, वो बहुत important है, पूरा रूल पढ़ लेता है, the court may, if sufficient cause is shown at any stage of the suit, grant time to the parties or to any of them and may from time to time adjourn the hearing of the suit for reasons to be recorded in writing, तो अगर court को लगता है कि parties को थोड़े समय की जरूरत है अपनी बात रखने के लिए, तो वो समय grant करेगा, postpone कर देगा hearing, adjourn कर देगा, और adjourn करके समय देगा party को, लेकिन इसका जो proviso ह है, सब rule one का, यह बहुत important है, provided that, underline कर लीजे, provided that no such adjournment shall be granted more than three times to a party during wearing of the suits, तीन बार से ज्यादा नहीं मिलेगा, एक पार्टी को तीन बार से ज्यादा adjournment नहीं मिलेगा, generally यह question सबसे ज्यादा important है, यहाँ, तो इसमें तो मैं कहूंगा कि rule one important तो है, but rule one में simple बात यह question बनत है, कितने adjournment, तो भाईया, ध्यान रखिएगा, तीन adjournment दिये जाएंगे, यह general rule रहेगा, बट दिये तो बहुत सारे जाते हैं, आप जाते हैं, civil court के पास अपने inherent powers हैं, इसका सब rule two, cost of adjournment की बात करता है, अगर आप unnecessary adjournment लेना तो आपके cost लगाई जाएगी, बढ़ प् आपने postpone कराया, date fix हुए, उस दिन आप नहीं आए, ऐसे कि इसमें suit dismissed हो सकता है, so देखिए roll two, procedure if parties fail to appear on day fix, where on any date to which the hearing of the suit is adjourned, जिस भी दिन के लिए adjournment करी गाई है, the parties or any of them fail to appear, अगर फिर party नहीं है, तो court क्या कर सकता है, underline कर लीजे, the court में proceed to dispose of the suit in one of the modes directed in that behalf by order 9 or make such other order as it format dispose of कर सकता है suit को, जो भी तरीके order 9 में पनने देखे थे, उनमें से किसी एक तरीके से dispose of यहां करा जा सकता है, तो rule two is important in this context, इसके बाद rule three से भी previously question आए है, rule three देखिए, court में proceed notwithstanding, either party fails to produce evidence etc, अगर मान लिजे कोई party evidence produce नहीं कर पाती है, तो भी court तो proceed करेगा, वो अपनी proceeding ज जारी रखेगा, बस कितनी बात ध्यान रखिएगा, rule three के regarding इस से जाधा पढ़ने की ज़रूरत इसे नहीं है, तो इसके तीनो rule important है, जो सबसे important problem का question at German से बनता है, it is that, इसके बाद अपना आ जाते हैं, अगले order की तरफ हमारे, so order 18, hearing of the suit and examination of witnesses, अब देखिए, case की hearing होगी, suit examination होगा, witnesses का, जिनको समन भेजी गई, जिन witnesses को बुलाया गया, quote अपने से भी भेज़ दखता है, protein में लेका है, आप उनका examination होगा, और suit की hearing होगी, I hope you are getting the approach for prelims की CPC को prelims के लिए कैसे समझना है, I hope you are getting that, क्योंकि मैंने आपको overview पूरा समझा दिया, अब मैं सिरफ वो चीज है कि बहुत-बहुत rule है, बहुत सारे order आप देखिए, जिनमें बहुत-बहुत सारे rule है, हमने सारे नहीं पड़े, जैसे अभी जो हमने recently order पड़ा, आपका order 14, sorry order 16 जो हमने पड़ा, summoning and attendance of witness, इसमें आप देखिए rule तो है, कई सारे भाई, 20 rule है, लेकिन हमने गिंती के 3 पड आपके जुड़ नहीं पाए हूंगे, वो और जुड़ जाए, ताकि आपका एक confidence जो है subject को लेके वो बिल्ड़ा को, उसके लिए कभी फुरसत में बैटके इन बाकी rules को भी एक बार read करिए, एक-एक order को comprehensively पड़ लीजे, ताकि वो इसलिए, इसका मतलब यह नहीं है कि सार content रखिए, यह बात आप समझ गाए है या नहीं, एक बर जरा comment में बता दीजिए, yes or no, लिख के, कि approach क्या है CPC को prelims के लिए पढ़ने की, या memes के लिए पढ़ने की, समझ अपन रहे हैं सारी चीज़ें कि यह चल क्या रहा है, क्योंकि बिना समझ रटने वाला concept में belief मेरा थो रूल बन देखिए, right to begin, the plaintiff has the right to begin, unless the defendant admits the facts, elish by the plaintiff, generally suit begin कौन करता है, plaintiff, यह बात लिखिए, rule 1 में, order rating के rule 1 में लिखा है, कि शुरू करने का दिकार, generally किसका है, आपके plaintiff का है, तो rule 1 important है, रहा, number नहीं पूछा जाता, rule का इदर, जो specifically rule के number पूछे जाते हैं, वो मैंने आ आपको अलग से बता दी हैं हर जगा कि कहां इस rule का number पूछा जाएगा, यहां process पे ध्यान होता है, number अंबर जनरल ही नहीं पूछा जाता, rule 2 देखिए, statement and production of evidence, evidences के production की अब बात हो रही है, क्योंकि आप proceeding चाले हो रही है, अभी हमें witnesses को भी examine करना है, तो आपको सारे evidence produce करन but defendant भी कर सकता है, so and produce his, party having the right to begin, shall state his case and produce his evidence in support of the issues which he is bound to prove, तो जिस पार्टी को अधिकार दिया गया है, suit को begin करने का, वो शुरुआत करेगा, अपने case को state करेगा और अपने evidences लेके आएगा, criminal कि अगर आपको याद हो, trial जो CRPC में हमने पढ़ा था, वहां हमेशा begin करने का allegations हैं, उसके against the accused, और list of witness देता है, that's how they begin, एक प्राइम अफेसी, और उसके बाद वहां आपनने पढ़ा था, discharge होता है, हर तरीकी की trial में, prosecution की प्राइम अफेसी बात सुनने के बाद, discharge का option है, कोट के पास, कि वो discharge कर सकता है, और अगर को लगता है, कि नहीं, discharge नहीं करना, आ करेगा, अपना case state करेगा, और evidences लेके आएगा, बाकी सब आपको पढ़ने की जरूरत फिलहाल नहीं है, और जैसा मैंने का, बाद में पुरसत में बैठके पढ़ते रहना, pre का question इतर जो बनता है, बहुत important, वो है 3A, तो rule 2 भी हमने पढ़ा, basic जानकारी के लिए, rule 3A, यहा करना है, दूसरे witnesses के appear होने के पहले, यह rule का number भी पूछा जाएगा आपसे, अगर a party himself wishes to appear as a witness, he shall so appear before any other witness on his behalf has been examined, अगर उसको खुद भी as a witness appear होना है, party को खुद appear होना है as a witness, तो वो कब होगा, इसके पहले की कोई दूसरा witness examine हो, उसके पहले party को होना है, यह भी सवाल कुछा जाता है, दो prelims के question अधर बनते है, unless the court for reason to be recorded, permits him to appear as his own witness at a later stage, later stage पर भाई, court की permission से तो CPC में कुछ भी हो सकता है, तो वो तो हमेशा as an exception अपन लेके चलेंगे, कि court permit कर देगा, तो अब बाद में भी आ सकते हो as a witness, but general rule would be that, कि अगर party को खुद as a witness आना है, तो पहले, बाकी witnesses के examination के पहले आना है, अब जरा CRPC को correlate करते हो, तुरंट मुझे बता दीजिए, कि CRPC के कि section में लिखा है, कि accused is also a competent witness, और अगर accused को as a witness आना है, तो अपनी written application पर आता है, यह सब पढ़ा है भाई, CRPC में, किदर है, बता दू जरा comment में जल्दी से, All right, there was a slight glitch in the network, थोड़ा सा network issue था, I hope that is resolved, अभी, अभी clear है न, अभी भी glitch हार है, थोड़ा सा network issue था, network थोड़ा काम आरा है, मझे दिख रहा है system में, थोड़ा सा network issue था, I guess, अभी it is fine, yes or more, 315 is correct, that's correct, 315 CRPC connect कर लिजे, तुरंट, all right, all right, all right, चलिए, तो इसी तरीके से आप पढ़िए, दोनों को correlate करते चलिए, साथ-साथ, इधर की process, उधर की process, तो clarity भी जादा हो जाएगी, क्योंकि criminal आप जादा अच्छे से समझते हैं हमेशा, बट CPC भी उतना ही मज़दार है, आपको साथ बता है, जो डीटेल में आप CPC पढ़ेंगे, बैठके एक एक order की detailing, और उस सब का जब बाद में correlation होता है एक दूसरे के साथ, वो जब आप पढ़ेंगे, आपको उतना ही मज़दा CPC पढ़ने में भी आएगा, जितना आपको CRPC में आता है, बस बशर्तित तरी पनीक फीचर्स, और तो सर्व दे सुसाइटी यह सब बगवास से आपको पता मुझे पता, घलेट बसका नहीं था, दी दी लोग आती है उन से पूछो की, यॉव प्ट लो एसा करियर तो बड़ेंगे, तो बड़े फैंसी से आंसर मिलते हैं, तो बड़े फैंसी से आंसर म अपने अपने समझ ही नहीं तब ही तो लो करना है तो और अब बस मेरा इसे लिए यही कहना है कि लोग को भी उस तरीके समख पड़िया जैसे आप बाकी सब्जेट पढ़ गाते इस लिए आप वहां से भागे थे वही काम आप इधर मत करें इसको जरा समझ के पढ़िये मजदार चीज है यह बागे इसलिए समझ के पढ़िये वह अप्रोच इधर मत अड़ाप्ट करिये ना चीक है आजाए रूल फॉर पे सो रूल थ्री है आए होप समझ में आ गया रूल फॉर पे आजाए जाए जरा तुरन्ट रूल फॉर is very important recording of evidence in every case the examination in chief of a witness shall be on effed effect यह सवाल प्रिलम्स में पूचा जा चुका है इसको जरूर आप पढ़िये recording of evidence बहुत important है rule four is order का in every case the examination in chief of a witness shall be on affidavit and copies thereof shall be supplied to the opposite party by the party who calls him for evidence, okay, affidavit पे होगा witness का examination in chief, ठीक है so that is important इसके बाद इसका सब रोल तो भी देख लेजे the evidence cross examination and re-examination of the witness in attendance whose evidence examination in chief by affidavit has been furnished to the court shall be taken either by the court or by the commissioner appointed by it तो वो cross examination जिसका भी आपने उस तरीके से लिया है examination in chief, affidavit पे लिया है तो court या commissioner call भी कर सकता है लेकिन rule 4 याद रखिएगा recording of evidence की बात करता है और examination in chief जो है वो affidavit पे होने की बात करता है witness के बहुत important rule है भाई साथ rule 4 इसके बाद सीधे mark करिए rule 12, अब देखिए इसमें बहुत सारे rule है, इस order को आप देखेंगे तो 19 rule है, सारे नहीं पढ़ना जो बहुत important, जहां से परी का सवाल आ रहा है बस वो पढ़ेंगे अपने तो 4 पढ़ लिया, 4 के बाद आजाईए rule 12, rule 12 पढ़िए this is important the court may record such remarks as it thinks material respecting the demeanor of any witness while under examination यहां लिखा है कि court witness का जब examination होगा उसका demeanor और भी देखेगा, उसके बाद, उसके भी प्रिलिये remarks लिखेगा, demeanor और मतलब उसका कंड़ा, उसकी dirty language, बोलने का तरीका CRPC, correct, याश, good CRPC का section बता दीज़े, बाई, तुरंट याश ने बताई दिया है, 280, demeanor of witness similar provision, CPC में, rule 12 में, order 18, rule 12, CRPC 280 correct, correct, साथ साथ चलाते जाएए दोनो इसके बाद सद्रा माग कर लीजे, 17, 12 के माग माग करिये है rule 17 पढ़ना है, pre के लिए, that is important court में recall and examine witness, जिनका examination हो गया है उनको दुबारा बुला के court examine कर सकते हैं, CRPC में बताईए जरह कहाँ provision था, CRPC में बताईए, जिनका examination हो गया है, उनकी attendance दुबारा require करा सकता, court, दुबारा बुला के examine कर सकता, यह सब CRPC में भी प्रफिक का आपने, 17 देखिए, the court may at any stage of a suit, recall any witness who has been examined and may subject to the law of evidence for the time being enforced, put such questions to him as the court thinks fit, किसी भी stage पे दुबारा बुलाया जा सकता है, correct, 311 में भी आवरे CRPC के, कि दुबारा बुला सकता है, जिसका examination हो गया, उसको दुबारा भी बुलाया सकता है, और multiple provisions CRPC में आपको मिलेंगे, that's correct, so यह हो गया आपका rule 17 और आखरी rule, इस order का, इसके अलावा आपको नहीं पढ़ना, इतने rules पढ़े हमने इस order में और यह सबके सब important है, order rating, इसके बाद आईए order 19, order 19 बहुत ज़्यादा important नहीं है, सिर्फ order का number primarily आपको याद रखना है, order number आपको primarily याद रखना है, यह ज़्यादा important है, so order 19, इसके बात करता है, rule 1 देखिए, power to order any point to be proved by aphidifet, court के पास अधिकार है कि वो यह compel कर सकता है कि कोई भी particular point प्रूफ होना है, court में तो इसके हो, rule 1 में लिका है, any court me at any time for sufficient reason, order that any particular fact or facts may be proved by aphidifet or that the aphidifet of any witness may be read at the hearing on such conditions as the court thinks reasonable, तो court चाहे तो किसी भी point को aphidifet पे किसी भी समय मंगवा सकता है, किसी भी party से, यह ज्यान रखिएगा, rule 3 भी इसका आप मार कर सकता है, matters to which aphidifet shall be confined, तो कुछ specific matters हैं जिन पर aphidifet confined होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा आने के chances नहीं होते, major chances आपको इधर पढ़ना है, जो जो आने की संभावनाएं ज्यादा है, वो आपको देखना है order का number, that is quite important, वो थोड़ा सा बचादा important है, and I hope that is clear to all of you, इसके बाद अगला जो order है, वो है आपका judgment and decree, लेकिन इसको मैं आज skip कर रहा हूं, इस judgment and decree को हम आज नहीं पड़ रहे हैं, इसको हम start करेंगे कल की class में, and before that, we will be studying about class, judgment and decree मैं कल start करूंगा, उदर एक conceptual चीज़ भी है, तो जब कल start करेंगे, सीज़े उस concept से start करेंगे, preliminary decree, judgment and decree के बीच का कवर कल, इसके पहले, और अभी आज का खतम नहीं कर रहा है, cost का पन complete करेंगे, तो ज़रा sections की तरफ आ जाईए, cost पढ़ने के लिए, section 35 पे आ जाईए, cost के बारे में बात करता है, section 35, cost की briefing मैं आपको अल्रेड़ी दे चुका हूँ, इस introduction वाली class में, CPC की जो introduction वाली class थी, उसी में मैंने आपको cost के बारे में brief कर दिया था, क्या purpose होता है cost का, क्यों लगाई जाती है, क्योंकि भाई, party का जवर जस्ती खर्चा हुआ, अब एक party ने, आपने तो being the plaintiff मुझे code बोला लिया, suit file करके, मैं आया भी, लेकिन मेरी कोई गलती नहीं थ फालतू की चीज़ आपने assert कर रही थी, फालतू के allegations आपने लगा रखे तो मेरा तो खर्चा हुआ ना, अपने आपको defend करने में, तो court जो है cost लगा सकता, अब जारूरी नहीं कि वो plaintiff पर ही लगाएगा, defendant पर भी लगा सकता, अगर genuine cost है plaintiff के, तो आपको आपने अगर उसक लगाई जाती है, आपके उपर, हमने बहुत जगे पढ़ा कि facts admit करने हैं, उसका notice दिया गया, अगर आपने facts को admit नहीं किया, तो फिर उनको prove करने की cost उस party से ली जाती है, यह मैंने कल पढ़ाया था, admissions में आपने यह चीज़ देखिए, तो इस सब के हिर्दगिर्द cost से related provision section 35, 35A, 35B, और 20A order जो है उसमें दिया है, तो इस topic को अपनाज करते हैं, 35 देखिए cost, बस इतना ध्यान रखिएगा इधर कि जो cost लगाई जाती है, इसका कोई amount fix नहीं है, ध्यान रखिएगा cost लगाने का कोई amount fix नहीं है, generally cost discretion of the court होती है, यह बात section 35 में दी है, section 35 देखिए subject to such conditions and limitations as may be prescribed, and to the provisions of any law for the timing in force, the cost of an incident to all suits, suit की जो cost है, शाल भी underline कर लीजिए, शाल भी in the discretion of the court, तो suit की जो cost लगाई जानी है, वो क्या होगी हमेशा discretion of the court होगी, यह बात ध्यान रखनी है, बस आपको 35 में, कि suit पे जो cost लगाई जा रही है, suit की जो cost लगाई जा रही है, वो discretion of the report होगी, इसके बाद 35A देखिए, मैं section select से mention कर देता हूँ, cost की अपन बात कर रहे हैं, तो cost के regarding सबसे पहले आपने देखा section 35, फिर अपन देख रहे हैं, section 35A और उसके बाद अपन देखेंगे, section 35B, so 35A में देखिए, यह compensatory cost in respect of false or vexatious claim or defense, अगर आपने vexatious claim या defense किया है, कोई false claim या false defense आपने किया, तो फिर यह compensatory cost लग रही है, यह as a penalty आपके ओपर लगाई जा रही है, इसकी limit क्या होगी, यह भी देखिए, so if in any suit or other proceedings including an execution proceeding, but excluding an appeal or a revision, any party objects to the claim or defense on the ground, that the claim or defense or any part of it is as against the objective, false or vexatious, अगर false या vexatious है, वो फर्जी claim आपने किया है, फर्जी चीज़े आपने defense में डाली है, अगर यह proof कर दिया party ने, तो compensatory cost लगाई जाती है, question जो prelims में बनेगा, वो इस section का बनेगा, कि यह compensatory cost 6 के section में है, और इसकी maximum limit क्या है, वो आपको मिलेगी subsection 2 में, इस section के 35 A.K. subsection 2 पे आईए, जरा, no court shall make any such order for the payment of an amount exceeding, underline कर जीजे, exceeding 3,000 रुपीज, और exceeding the limits of its pecuniary jurisdiction, whichever amount is less, court की जो pecuniary jurisdiction है, या फिर 3,000 रुपे, 3,000 रुपे तक की cost compensatory लगाई जा सकती है, for vexatious claim और vexatious defense, या फिर pecuniary limit अगर इससे कम है court की, तो जितनी pecuniary limit है, उतनी cost वो लगा सकता है, इसके बाद देखिए 35 B, 35 B है cost for causing delay, अगर आपने delay cause किया है, court का समय बहुत important है, court का समय बहुत important है, और अगर आपने वो waste किया, तो cost लगाई जाएगी, जैसे मैं आपको बताया थे cricket में, अगर अब जितना समय है, उससे ज्यादा लगाता है captain, तो उसकी match fee में से पैसा काट लिया जाता है, ऐसा इधर है, court की proceeding, आपने unnecessary delay करी, तो पैसा ले लिया जाएग or any other ground, अगर आप delay कर रहे हैं, जो काम बोला गया है, जिस समय आपसे वो आपने नहीं किया, तो इस delay की वज़े से cost लगाया जाएगा, और यहाँ भी as such बाकी और कुछ important नहीं है, इस section में, बस section number ध्यान रखियेगा, कि 35B जो है, वो किसमें deal करता है, delay cause करने के लिए जो cost लगाई जाती है, वो 35B भी है, false और vexatious claim और defense के लिए जो लगाई जाती है, और general जो suit में लगाई जाती है, that is 35, और उसकी कोई limit नहीं है, वो court का discretion है, suit में जो cost लगाई जाती है, और यह specific purposes के लिए है, जिसमें 35A में limit भी दी हुई है, 3000 रुपे तक की cost लगाई जा सकती इसी के साथ इसका corresponding order जरा देख लिजे, कुछ है नहीं उसमें, सिर्फ order number ध्यान रखिएगा, order 20A, इसके साथ आपको पढ़ना है, order 20A, पस, यह collectively cost से related भूई कहानी आपको मिल जाएगी, order 20A पढ़ना है, बाकि rule इसके पढ़ने की ज़रुरत नहीं है, सिर्फ order का number ध्यान कि 20A में यह चीज दी हुई है, provisions relating to certain items, cost के बारे में और दूसरी बाते हैं, ज्यादा कुछ important नहीं है पढ़ने के लिए, ठीक है, execution और, sorry, judgment और decree और साथ ही साथ, जो execution है, इसके बारे में अपन बात करेंगे कल की class, तो कल हम बात करेंगे, judgment, decree और execution की आज की जो class है, इसमें हम पढ़ने वाले है, judgment और decree, आज का जो basic पोरा discussion है, it is about judgment and decree and its execution as well, ठीक, तो आज जो मैं आपको cover करा हूँगा, इसमें basically यह तीन चीज़े है, judgment, decree and execution, decree का execution, अब यह सब होता क्या है, इसकी कहानी में आपको basic अलरडी बता चुका है, आपने अगर व basic की देखी थी, तो you very well understand कि यह क्या है, judgment क्या होगा, decree क्या होगा और उसका execution, क्यों होगा, क्या होगा, यह सब अपन already discussed कर चुके है, आज इसको थोड़ा सा detail में देखेंगे, और यह जो particular topic है, judgment, decree and execution, इससे सबसे जादा questions आते हैं, किसी भी प्रलिम्स examination में, इस judgment, decree order से आप पूरे CPC में लगबग आप देखेंगे, सबसे बड़ा यही है, और इसमें कई सारे rules हैं, जिनसे कई सारे details से question बनते हैं, तो यह topic में जबली cover करना है, this is one of the most important topics for the problems examination, सबसे जादा weightage जो CPC में होता है, वो इस से होता है, judgment decree और उसके execution से, पहले हम समझेंगे, कि judgment होता क्य है, decree क्या होती है, और इसको differentiate करेंगे with order, कि order में क्या difference है, उस basic understanding को लेंगे and then we'll move on to the respective orders, which deals with these topics, चीक, तो इसको जड़ा समझेगा पहले कि यह decree क्या है, यह order क्या है, इन चीज़ों को थोड़ा समझते हुए चलिएगा, उसके बाद अपन उस execution और उस पूरे particular portion के उपर आ समझने के लिए, और इसके बाद जो पूरा execution है, उसको समझने के लिए, पहले हमें यह देखना पड़ेगा कि यह होता क्या है, judgment क्या होता है, decree क्या होता है, order क्या होता है, उसको सिर्फ हम distinguish करने के लिए समझ रहा है, कि वो कैसे इन दोनों चीज़ों से अलग होगा, बस य बेरिट निकालिए CPC का, उसमें आप निकालिए section 2, section 2 में यह तीनों चीज़ें defined है, आप इसका clause 2 देखेंगे तो decree defined है, clause 10 देखेंगे तो, sorry, clause 9 देखेंगे तो judgment defined है, और 14 देखेंगे, तो order defined है, चीक, तो decree है 2 में, judgment है 9 में, और order है 14 में, चीक, इसको ज़रा देखते है, before we move on to decree, पहले ज़रा judgment और order की definition देख लिजिए, order exclusion में बताया गया है decree से की कैसे वो अलग है और होता क्या है, तो पहले देखिए सबसे पहले, where it में section 2 का clause 9 देखिए, जो define करता है judgment को, judgment means the statement given by the judge on the grounds of a decree or order, decree or order के जो grounds होते हैं, वो judgment है, basically decree क्या है, वो final adjudication, उसके जो grounds है, वो judgment है, judgment में आपको पहले भी बताया था, एक court ने दो parties के matter को सुना और अपना एक decision दिया, अब वो जो भी court जिस भी decision पे पहुचा है, उसके पीछे बहुत सारे grounds होंगे, बहुत सारे reasons होंगे, वो पूरे grounds और reasons, वो सब मिला के constitute होता है आपका judgment, और जिस भी decision पे आप पह पहुचे है, उसका जो formal expression है, जिस भी decision पे आप पहुचे है, मान लीजे, recovery of immovable property का suit था, कि वो property recover करनी थी, end में plaintiff जो है, वो recover कर पाएगा या नी, उसको possession देनी है या नहीं देनी है, that will be the decision, that will be the adjudication, इसे उसका right determine होगा party का, कि उसे उस property की possession दिलाई जाएगी या नहीं, ये बात लिखी जाएगे decree में, बस ये party का right determine करने के लिए, लेकिन अगर court इस conclusion तक पहुचा है, कि जिस plaintiff ने suit file किया था, immovable property की recovery के लिए, अगर court इस conclusion पहुचा है, कि उस plaintiff को वो property दी जानी है, तो इसके पीछे reasons होंगे, grounds होंगे, वो पूरा collectively कहलाता है आपका judgment, और उ जैसे ही definition पर पन जाएंगे, थोड़ा सा और इसको detail में देखेंगे, order देखिए ज़रा जो clause 14 में दिया, इसकी definition exclusion में दी हुई है, कि जो decree नहीं है, वो order है, इस तरीके से बताया है, ज़रा 14 देखिए, order means the formal expression of any decision of a civil court which is not a decree, so भाई, order को कैसा define किया, कोई भी formal expression of decision, court ने formal expression जो decree नहीं है, तो जितने formal expression है decision के, जो decree नहीं है, वो सब order होंगे, और बाकि decree होगा क्या, ये आपको clause 2 में बता दिया है, तो ज़रा section 2 के, ये सारी चीज़ें आप देखते जाईए, section 2 का clause 2, clause 9 and 14, ये तीनों आपको देखना है, अब ज़रा आईए clause 2 पे, तो समझ में आईए कि decree क्या है, तो जो decree हो गया, वो सब order नहीं होंगा, clear, ज़रा decree पे आईए, जो clause 2 में है, decree means the formal expression of an adjudication, which so far as regards the court expressing it, conclusively determines the rights of the parties with regard to all or any of the matters in controversy in the suit, अब ये जो आप definition देख रहे हैं, जो यहाँ clause 2 में दी हुई है decree की, इसके essentials निकालने की अपन कोशिश करेंगे, कि decree के क बहुत important है, उससे आप समझ पलेंगे कि ये decree है क्या, और order क्या है, दुनों के बीच का basic difference क्या है, एक जो बहुत important बात इस decree के बारे में है, जो इसको अलग बनाती है order से वो ये, कि यहाँ conclusively determine होते है party के right, order में party के right determine as such नहीं होते हैं, जो decree में होते हैं, जैसे अभीन आप को एक एक करके essential भी बताऊंगा, उसके पहले brief difference जो सबसे major difference है, order और decree का उसको समझ लीजिए, देखिए, order proceeding के दौरान दिये जा सकते हैं, जब civil proceeding चल रही है, उस दौरान order pass किये जा सकते हैं, बाद में भी pass किये जा सकते हैं, लेकिन decree जो है, वो decision होता है, finally end में ही decree आती है कई बार preliminary decree भी आती है, जो की बीच में आती है, basic difference order और decree का ये है, कि decree वो pronouncement है, जिसके थो किसी party का right determine किया जाता है, वो है decree, order में as such right का determination नहीं होता, for example, जैसे मान लिजे, court ने order दिया attachment का, अगर आपने पहली class CPC की attend करी है, तो आप जानते हैं, मैंने वहाँ बात करी थी, कि court during proceeding भी attachment और arrest के order दे सकता है, अगर court को लगता है कि जिस property से related dispose चल रहा है, defendant उस property को ही dispose of कर सकता है, जब तक suit खतम होगा, तब तक property खतम हो जाएगी, अगर इस तरीकी की संभाव ना है, तो in between attachment court करा सकता है, तो attachment जो करा रहा है court, it's an order, कि भाई साब इस property को attach किया जाना आप जरा बताईए मुझे, क्या इसमें किसी party के right को determine किया गया है, क्या इसमें किसी party के right को determine किया गया है, the answer is no, जिसको जिसका भी right end में determine होगा, कि ये property, right determine मतलब किसका अधिकार है उस property पे, ये तो अभी बाद में decide करेंगे ना अपल, अभी थोड़ीना determine कर रहा है right हम कि लेकिन फिर भी कोट का ये decision है, जिसमें कुछ किया जा रहा है, property को attach किया जा रहा है, that will be an order only, that cannot be a decree, that is just an order, लेकिन decree क्या करती है, parties का right determine करती है, conclusively ये बात जाहिए, अगर ये decision दे रहा है, कि तीन partners थे, जिनके बीच में बाद में dispute हो गया या उनकी form dissolve हो रही है, अगर को तीनों partner है, ये equal share के लिए entitled है, जितने भी asset है, उनकी partnership firm के, वो equal share के लिए entitled है, 33, 33, 33, मैं बाटा जाना चाहिए, ये अगर decision quote ने के लिया है, तो बताइए, ये decree होगा या नहीं, yes or no, अगर quote ये कह रहा है, कि तीनों partner, equal share के लिए entitled है, उस partnership firm में, ये right का determination है, या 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 य अपना right मांग रहे है, ancestral property में, वो अपना अधिकार मांग रहे है, court ने decide कर दिया, कि तीनों को equal share मिलेगा, तीनों lawfully entitled है, succession के अंदर, और तीनों को equal share मिलेगा property का, ये जो determination, ये जो decision है, court का whether it is decree or not, so the answer is yes, क्योंकि यहाँ पे conclusively right determined हो रहा है, इसको अपन कहेंगे decree, जिन decisions म right determined नहीं होता, generally वो होते हैं, orders, that is the basic difference between decree and order, अब जरा वापस अपने clause 2 पे आईए, और decree के essentials को एक एक करके देखिये, तो आप और बहतर इस बात को समझ पाएंगे, और judgment क्या है, court कैसे एक decision तक कहुंच रहा है, वो पूरा judgment है, अब वो decision order का भी हो सकता है, चाहे, decree का हो सकत है, कि भाई यह हमने decide किया है, final क्या decide हुगा, वो या तो order होगा, या तो decree होगा, order or decree को कैसे differentiate करेंगे, I hope you got this, एक बार जरा yes लिख के बता देजिए, अगर यह बात convey हो गई है, तो, because this is important, general clarity के लिए CPC में यह जरूरी है कि आपको यह difference पता हो, decree, order or judgment का, शायद आप से directly कभी यह सवाल नहीं पूछा जाएगा, कि यह order है कि decree है, but this should be clear in your mind, बहुत important है, अपने आपको अच्छा law graduate अगर आप कहना चाते हैं, तो, ची, all right, yes, चलिए, अब ज़रा decree की definition पे आईए, तो इधार अपन समझेंगे कि preliminary decree क्या होती है, final decree क्या होती है, और partly preliminary और partly final decree क्या होती है, यह सब with example अपन समझेंगे, अब ज़रा clause 2 पे आईए, decree means the formal expression of an adjudication, किस चीज़ का final expression है, यह formal expression है, adjudication का, Now, what do you understand by the word adjudication? Adjudication का मतलब होता है, किसी legal matter को decide करना, judge या court जब कोई matter decide करता है, उसको कहा जाता है, adjudication, see, decision किसी का भी हो सकता, आपका भी हो सकता, मेरा भी हो सकता, लेकिन जब ए court या कोई judge कोई decision देता है, किसी matter में, उसको कहते है, adjudication, तो adjudication का एक formal expression है, decree, आगे pressing it, कंग, यह बहुत important essential decree का सकुंडराइन कर लीजे, conclusively determines the right of the parties with regard to all or any of the matters in controversy in the suit, conclusively determine करता है, party के right को, जो adjudication party के right को conclusively determine करता है, उसका formal expression कहलाता है, decree, आगे देखिए, and may, अब आगे बता है, deemed decree के बारे में, कुछ इस तरीके के adjudication CPC में है, जिसमें से कुछ अपन पड़ भी चोके हैं, उनको decree माना जाता है, इसे कहते हैं deemed decree, आगे देखिए, and may be either preliminary or final, decree कैसी हो सकती है, decree preliminary भी हो सकती है, decree final भी हो सकती है, it shall be deemed to include, this is very important for prelims, it shall be deemed to include the rejection of a plaint, underline कर लीजिए, decree में क्या include होगा, rejection of a plaint, so rejection of a plaint को भी decree माना जाता है, जरा order और rule बता दीजिए, कहां पड़ा है, आप पड़ चुके हैं, इसी सीरीज में हम पहले ये cover कर चुके हैं, rejection of a plaint, तो जरा order और rule बता दीजिए, comment में, correct करती, order 7, rule 11, और वहां देखा आपन ने कि act 1 सी इसे rejection नहीं होता है, पहले chance दिया जाता है, correction का, फिर भी अगर आप नहीं कर पा रहे हैं, फिर भी चीज़े समझ में नहीं आ रही है, court को, in that case rejection होता है, and that rejection is considered as a decree, so we deem to include the rejection of a plaint, and इसके बाद देखिए, second क्या चीज़ है, एक तो होगे rejection of a plaint, second क्या है, and the determination of any question within section 144, 144 में ज brief में मैंने आपको उस दिन भी बताया था, जिस दिन अपन ने पहली class करी थी CPC की, दो अभी जब हम sections की sequence पे आएंगे, sequence में सारे section cover करेंगे, वहां में आपको थोड़ा detail में बताऊँगा, अभी फिर से एक बार brief में आप सुन लीजे कि restitution क्या होता है, जैसे मान लीजे, decree मैंने आपके अगें suit file किया था, मेरे favor में court ने decree दे दी, अब मेरे favor में जब court ने decree दी तो हो सकता है कुछ ऐसा decision हो court का decree में कुछ ऐसी चीज़ा है, जो मुझे आप से लेनी है, पैसा लेना है, recovery of money है, मान लीजे 50 अदार है, कोई property मुझे आप से लेनी है, by that decree, अब मान ली decree को reverse कर दिया जाए, अगर reverse कर दिया, तो मैंने तो अपना benefit ले लिया, out of that decree, जो मुझे आप से लेना था, ऐसे मैं court क्या करेगा, अगर appeal में वो reverse हो गया, तो जो भी benefit मैंने obtain किया, उसको वापिस मुझे आपको करना पड़ेगा, इसको कहते है, restitution, to give back the property, जो मेरे को मिल ग include, क्या include नहीं होगा decree में, ये भी बहुत important है, इस clause 2 से ही 3 से 5 सवाल बन जाते हैं, ये बात ध्यान रखिए, अभी preliminary, partly preliminary, ये सब भी बहुत important है, तो इधर से ही आपको 3 से 5 question बढ़े आराम से मिल जाएंगे, इसके बाद, क्या include नहीं होता है, any adjudication from which an appeal lies as an appeal from an order, ऐसे adjudication ज भी interpret कर ली है, इसके बाद भी देखिए, और any order of dismissal for default, default के case में जो dismissal का order pass करता है, it is not considered as a decree, तो ये 3-4 question दर से बहुत important है, किस clause में decree defined है, decree के essentials क्या है, और for your conceptual clarity, मैंने आपको वो difference भी बता दिया कि judgment, decree और order के बीच में क्या difference है, question जो बनते हैं प्रदिम्स में, वो major lease clause 2 से बनेंगे कि decree के क्या-क्या essentials होते हैं, and I hope you understood the difference between order and decree as well, अब explanation पर आईए, बहुत important explanation, explanation कहता है, decree is preliminary when further proceedings have to be taken before the suit, can be completely dispose of, preliminary decree क्या होती है, जहां भी further proceedings होना है, completely dispose of, नहीं हुआ है suit, right का adjudication तो हो गया, भाई देखिए, decree कब होगी, जब right का determination होगा, through an adjudication of the code, तो right determine तो हो गया, लेकिन अभी completely dispose of नहीं हुआ है suit, ऐसे adjudication को, या ऐसी decree को कहा जाता है, preliminary decree, और वो decree जिससे finally suit खतम हो जाता है, उसको कितने final decree, आगे देखिए, it is final when such adjudication completely disposes of the suit, adjudication जब completely dispose of कर देता है suit को, उसको कहा जाता है, final decree, और इसके आगे लिखा है, it may be partly preliminary and partly final, decree जो है, वो partly preliminary और partly final भी हो सकती है, अब जब आजाएए इन तीनो terminologies पे, preliminary decree कैसे आएगी, final decree क्या होगी, और partly preliminary और partly final क्या होगी, तीनों के मैं आपको example बता देता हूँ, जैसे मान लीजे, partitioned a suit file हुआ, तीन भाईयों ने अपनी जो ancestral property है, उसके लिए एक suit file किया, उनमें स property है, जिसमें तीन बंगले हैं, दो plots हैं, और इसके अलावा दो-चार moveable property है, बहुत सारा bank balance है, कुछ dates है, इस तरीके की पूरी एक family की property है, अब एक बंदे ने उसमें से partition का suit file किया, कि साब हमारा ये property के partition कर दीजिए, अब जब ये suit file हुआ, तो A, B और C, A, B और C, तीन ये भाई हैं, इन तीनों के बीच में ये partition होना है property का, अब quote ने ये decide कर दिया, proceeding की किसी भी stage पे, जहां quote ने ये decide कर दिया, कि these three are entitled for one third share each, one third इसको मिलेगा total property का, one third इसको, one third इसको, तीनों person, one third share के लिए entitled है, quote ने ये कह दिया, ये हो गई आपकी preliminary decree, quote ने क्या कह दिया, कि तीनों भाई, one third share के लिए entitled है, this is a preliminary decree, अभी ये final क्यों नहीं है, क्योंकि अभी suit dispose of नहीं हुआ, आपने ये तो बता दिया, कि A को one third मिलेगी, B को one third मिलेगी, और C को one third property मिलेगी, लेकिन उस property का कौन सा share किसको मिलेगा, अभी ये determine नहीं हुआ, इसलिए final नहीं है, ये suit को completely dispose of नहीं कर रही है, अभी हमने सिर्फ ये समझा है, गोट ने सिर्फ इतना determine किया है, कि तीनों को एक तिहाई भाग दिया जाएगा, जब final ये होने के बाद, गोट जब ये decide कर देगा, कि भाई साथ, दो बंगले तुमारे, एक piece of land तुमारा, इतना तुम्हें मिलेगा, इस भाई को दे दिया, दो piece of land दे दिया, और एक घर दे दिया, और कुछ cash दे दिया, इसको भी similarly, एक particular portion of property as one third दे दिया, ये हुआ final disposal of the suit, so ये जो है, this is final decree, कि किसको कौन सा portion मिलेगा, will be a final decree, और ये जब कोट ने decide किया, कि तीनों one third के लिए entitled है, that is preliminary decree, and I hope that is clear, clear है बाई, preliminary कब होगी, final कब होगी जब suit, completely dispose of होगा, and I hope that is clear, इसके अलावा, मान लिजे, partnership business था, एक तीन लोगों का, तीन पार्टनर्स थे, एक firm में, तीनों, मान लिजे, firm dissolve हो रही है, और तीनों अपने अपने share के लिए quote जाते है, अब यहाँ quote is determined करता है, कि एक partner जो है, उसको 40% share मिलना चाहिए, एक partner जो दूसरा है, उसको 30% मिलना चाहिए, और तीसरे को 30% मिलना चाहिए, तो एक quote ने जहाँ यह decide कर दिया, कि एक partner को 40% मिलेगा, दूसरे को 30, और तीसरे को 30, यह हो गए आपकी preliminary decree, इस suit में final decree कब आईगे, जब quote यह भी बता देगा, कि 40% में कौन से asset जाने है उसके पास, 30% मे second partner के पास कौन से asset जाने, और तीसरे partner के पास 30% में कौन से asset जाने, जब यह determine होगा, this will be the complete disposition of the suit, और उसको बुलते हैं, अपन final decree, तो यह है आपका preliminary, और यह है आपका final, अब कई बार आपसे यह भी सवाल पूछ लिया जाता है, कि किन suit में preliminary decree आईगी, तो अगर आपने concept सम पढ़ने या समझने जाएंगे, तो आपको मुश्किल नहीं होगी, आपको one list हर जगे मिल जाएगी, कि किन में preliminary decree pass हो सकती है, partition के suit में हो सकती है, partnership firm के उसमें हो सकती है, इन सब चीजों में generally होती है, उसको याद रखने के लिए concept अगर clear है, तो जादा अराम से आप उन ची definition ये भी कह रहा है, कि it can be partly preliminary and partly final, देखिए ये कैसे होगा, माल लेजे एक suit file किया गया, एक घर की possession का, ये एक घर है, इसकी possession का suit file किया गया, और उसमें mean profit भी claim किया गया, किस किस का suit है भाई साब, possession का, और mean profit का, अब ये mean profit क्या होता है, तो जरा इसकी भी definition देख लीजे, दो मैं आपको पहले ये चीज़ बता चुपा हूँ, clause 12 देख लीजे, आप section 2 खोल के बैटे हैं, clause 2 जरा देख लीजे, mean profits of property means those profits which the person in wrongful possession, which the person in wrongful possession of such property actually received or might with ordinary diligence have received there from together either with interest on such profits but shall not include profit due to improvement made by the person in wrongful possession, wrongful possession में अगर कोई व्यक्ति किसी property के है, उस wrongful possession में रहते हुए जो profit उसने कमाया, उसको कहते है mean profit, जब अब इस suit में decree partly preliminary, partly final भी आ सकती है, जैसे मान लीजे, और एक final decree और एक final decree और एक आपकी आ सकती है इसमें preliminary decree, तो मान लीजे अगर कोट ने ये decide कर लिया, मान लीजे B इस पे कबजा करे हुए है, इस land पे और यहां से उसने कुछ main profit भी कमाया, अब मान लीजे A जब B के again suit file करता है कोट में, तो decree आती है किसके favor में, A के favor में, इसके favor में आ गई, कोट ने possession, इस property की, और कोट ने ये भी decide कर लिया, कि इसको mean profit भी दिया जाएगा, decide कर लिया, finally adjudication हो गया, कि भाई सहाब, आपको possession भी दिलाई जाएगी, because you are entitled for this home, and जो mean profit is, पूरे adverse possession के duration में, B ने इस घर से कमाया है, वो भी आपको मिलेगा, अब आप एक बाद समझेगा, यहां, in respect of possession, the decree is final, yes or no, बता दिये ना कोट ने इस घर की possession आपको मिलेगी, जिस पर B ने कबजा कर रुख है, so in respect of possession, the decree is final, but in respect of mean profit, in respect of mean profit, the decree is preliminary, इसके respect में क्या है, preliminary है, क्योंकि बता दिया mean profit मिलेगा, अभी उसका calculation नहीं हुआ, कितना मिलेगा, कितने दिन से adverse possession था, क्या क्या उ इस पर clause 12, clause 12 also says कि mean profit के साथ interest भी दिया जागा, वो सब calculation आभी बाकी है, लेकिन आपने right बता दिया, right determined हो गया, कि आपको possession भी मिलना है, और mean profit, to mean profit के respect में decree final है, sorry, possession के respect में decree final है, और mean profit के respect में it is preliminary, so that's where we call it, partly preliminary, partly final, चेक, तो ये होता है आपका, जो explanation में last लिखा है, it may be partly preliminary and partly final, I hope that is conveyed to you, कि किस तरीके से ये चीज़ें होती है, क्यों होती है, और मैंने आपको ये भी बताया है, कि जो ये जो आप चीज़ें पढ़ रहे हैं, इसके लिए थोड़ा आपको, जो substantive laws हैं, उनकी भी जानकारी होनी चाहिए, बहुत सारे ऐसे provision भी आएंगे, जिसमें थो थोड़ा सा भी conceptual चीज़ आती है, वहाँ थोड़ा सा हम detailed discussion में चले जाते हैं, क्योंकि आप ये बाते हैं, अगर आपको याद करनी है, decree से related, तो you should also understand these things, कि ये चल क्या रहा है, और इसके लिए substantive laws से अपने को चीज़ें उठानी पढ़ती है, कि या partition का suit है, या profit के distribution का suit है, and I hope that is conveyed to you, yes or no, clear हो गया है, या decree की कहानी, judgment decree order, तो अब अपन प्रोफरली उस procedure पर आ जाएंगे, जो CPC में पढ़ना है, अब अपन section देखेंगे, judgment decree के कहां दिये हुए है, और फिर उसका execution अभी हमें पूरा देखना है, कैसे कैसे execution होगा, and this is one of the most important topics of CPC, जिसमेंसे किसी State का Judiciary का आप exam देने चले जाएए, सबसे जादा सवाल आपको इस particular topic से मिलेंगे परीके, judgment, decree और decree का execution, right, all right, चलिए, हो गया भाई, clear, convey to everyone, चलिए, कुछ basic जानकारी आपको देदू, before we move on to the provisions related to decree and judgment, जैसा आप जानते हैं, 36 गड़ का exam है, 26 फरवरी को, उसके लिए we have a mock test series जिसमें आपको मिलेंगे 10 mock test exactly on the pattern of 36 गड़ तो अगर आप उसको भी target कर रहे हैं, you can go for this test series जिसमें आपको 10 mock test मिलेंगे exactly on the pattern of 36 गड़ जिसमें answer के explanations भी आपको मिलेंगे और आपको add कर दिया जाएगा, doubt discussion group में भी, अगर उन questions में कहीं आपको कोई doubt है, तो you can ask that doubt as well and the faculties will revert on that, तो यह सारी facility आपको इस test में मिलते हैं, इसके साथ आपको ranking मिल जाएगी आपके कि where you stand, ठीक तो this is not exactly on the pattern, यह आपको elect for judiciary के mobile application पे मिल जाएगा, इसके बाद similar pattern पे उत्तरफरदेश की भी mock test series है, जिसमें law और GK दोनों के mock test है, law के separate है 10 और GK के separate है 10, यह भी आपको course व एक scholarship test conduct होने वाला है 22nd January को, that is Sunday को, सुबह 9 बज़े से रात के 11 बज़े तक आप कभी भी इसको attempt कर सकते है scholarship test को, अगर आप foundation course में admission लेना चाहते हैं, तो you can avail up to 50% of scholarship, और exactly जो fees आप अभी अगर आप पहले के आपके जाएंगे और जो भी fees आप वहाँ देख रहे हैं, after discount, उ आपको up to 50%, 50% topper के लिए है और फिर slab है आगे के rank folders के लिए, so that is a scholarship test where you can appear, चल ये, इसके बाद अब आपन आ जाते हैं, उन exactly, उन provisions की तरफ, जो हमें इस से related पढ़ने हैं, इस judgment और decree से related जो provisions पढ़ने हैं, सबसे पहले नकालिये, section, section में पहले देख लीजे, judgment decree से related, तो section 33 में नकालिये, section 33, 33 talks about judgment and decree, section 33 क्यता है, the court after the case has been heard, shall pronounce judgment and on such judgment a decree shall follow, तो भाई, court क्या करेगा, case सुनने के बाद, judgment प्रनाउंस करेगा, और उस judgment के basis पे decree ड्रॉ करेगा, रेखिए, judgment के basis पे decree होगी, क्योंकि judgment तो पूरा decision है उसका, जो भी उसने case में हेरिंग करी, दोनों ने लिखी जाएंगी, अभी जब आप order पे पहुंचेंगे, तो आप देखेंगे कि judgment कितनी सारी चीज़ें उसमें होती है, point of determination, किन बातों पे decide होना, issues है, हर issue के लिए reason देना पड़ता है, कि इस issue पे अगर आपने ये conclude किया, तो क्यों किया, ये सारी बाते महा लिकी जाए और जैसा मैंने आपको बताया, कि जो parties है suit में, वो आपकी तरह जल्दी में है, उन्हें कोई मतलब नहीं है concept पढ़ने से, उन्हें बस इस से मतलब है कि कोई ये से बेरेट लेको उन्हें बस ये बता दे कि याद कर लो, ये कर लो, ये कर लो, ये आएगा परी में, तो parties में जो suit file करती है, और आप में किया similarity है, कि आपको detail से मतलब भी नहीं है, आपको concept concept से, कोई मतलब नहीं है, ऐसा suit में जो parties है, उन्हें कोई मतलब नहीं है इस बात से, judgment से, कि भाईसा आप क्या court ने, क्या source के, किस business में, इस conclusion पर पहुँचा, वो कहरे नहीं हमें नहीं judgment judgment की copy न चीट, तो ये बिल्कुल वो ही कहानी है, judgment और decree के, कि judgment is the detail thing, decree उसका, formal expression किस चीज़ का, उस determination of right का, तो पहले judgment हो का, उसके basis पे decree आपकी draw करी जाएगी, अब आजाएए इस से related order की तरफ, ये हो गया आपका section वाला portion, अब इसके corresponding order पे आजाएए जरा, तो निकालिए आप order 20 order 20 देखिए judgment and decree, यहां हो और आपके वो चीज़ समझ में आएगी कि judgment में क्योंकि बहुत सारी चीज़ें है, चीक, तो क्रती कह रहे हैं कि concept से ही मतलब है, इसलिए बस class लेते हैं, आपको चलिए बहुत बहुत धन्यवाद इस बात के लिए, कि आपने ये इस बात को acknowledge किया, कि concept भी पढ़ना है हमें, इस बात को सुनके मुझे मीन आई भी अच्छे, कि अभी भी ऐसे बच्चे इस दुनिया में exist करते हैं, जो चीज़ों को conceptual भी जानना चाहते हैं, सिर्फ objectivity से नहीं पढ़ना है, बहुत ही हर्शो इल्लास का विशय है, ये मेरे लिए, तो ये judgment when pronounced, कब judgment pronounce होगा, तो जैसे ही कोट की hearing complete होगी case की at once judgment pronounce करना है, यहां लिखा है at once, अगर आप sub rule when करेंगे, तो उसमें लिखा है कि jc hearing complete होगी, आपको judgment pronounce करना है at once, लेकिन फिर proviso important है, जहां से सवाल आएगा, question किदर से आएगा, प्रीका, proviso से आएगा, कित्ते दिन के अंदर होना है, इस बात को समझे, तो प्रवाइजों में लिखा है, provided that where the judgment is not pronounced at once, अगर at once प्रणांस नहीं हुआ, तो क्या होगा, every endeavor shall be made by the court to pronounce the judgment, underline कर लीजे, to pronounce the judgment within 30 days, from the date on which the hearing of the case was concluded, कित्ते दिन के अंदर करना है प्रणांस, 30 days के अंदर, this is an important question, for prelims, 30 दिन के अंदर, अब फिर आगे ये भी लिखा है, अगर ये practically संभव ना हो, तो थोड़ा और समया आप बढ़ा सकते हैं, वो कितना होगा, आगे देखिये, it is not practical, practicable, so to do on the ground of the exceptional and extraordinary circumstances of the case, the court shall fix a future day for the pronouncement of the judgment, and such day, underline कर लीजे, shall not ordinarily be a day beyond 60 days from the date on which the hearing of the case was concluded, अगर तीस दिन में practicable नहीं है, नहीं हो पारा किसी extra ordinary circumstance के कारण, तो थोड़ा और postpone कर सकते हैं, but it should be, should not be, generally it should not be beyond 60 days, तो अगर सवाल आता है, प्रलिम्स में कि जज्मेंट कितने दिन में प्रनाउंस होना है, सबसे पहले भाया, advance कर दीजे, advance नहीं हो पारा, तीस दिन के के अंदर करनी हो पारा, तो फिर extraordinary circumstances होनी चाहिए, in that case, the day may be extended up to 60 days, यह दोनों सवाल important है, तीस दिन और साथ दिन, और इसके बाद आभी decree का भी important है, कि judgment की कितने दिन में decree ड्राउं होनी है, सो दा answer is 15 days, किसी ने comment में वो लिख भी दिया, चलिए, इसके बाद rule 3 पे आईए, 1 के बाद आईए, यह दो, 2 question important है, rule 1 में से जो आने है आपको, तो यहां में order भी लिखते जाता हूं, for your convenience, जैसा हम बाकी orders में भी कर रहे थे, so this is order 20 that we are studying, और इसमें हमने सबसे पहले देखा हमारा rule 1, rule 1 में से क्या important है, days का question बनता है, कितने दिन में judgment प्रनांस होना है, rule 3 देखे, rule 3 is important, judgment to be signed, the judgment shall be dated and signed by the judge in open court at the time of pronouncing it, and when one signed, shall not afterward be altered or added to, save as provided by section 154, or on review, so judgment पे साइन होना है, और एक बार साइन हो गया, तो फिर कोई alteration नहीं होंगे, except provision 152 में जो दिये है, उसके हसाब से वाई clerical arithmetic, या फिर review में चेंज हो सकता है, यह है, review, हमने CRPC में भी ऐसा पढ arithmetic error correct हो सकते हैं, लेकिन वहां review का power नहीं है, यहां क्योंकि review का भी power है, तो code जब review करेगा, तो फिर उसको, देख सकता है, change कर सकता है, तो rule 3 देख लिए, this is important, मिताली का doubt है, sir, which is the best book for studying, IPC, आप किस purpose के लिए मिताली पढ़ना चाहरा है, it all depends on that, अगर आप detailed में पढ़ना च सकते हैं, वो एकदम ही conceptual है, बढ़ topic-wise है, हर section का explanation नहीं मिलेगा, ऐसे ही रतनलाल है section wise है, बढ़ explanation थोड़ा कम है, तो हम केड़ी गौर की तरफ जा सकते हैं, अगर आपको धंग से IPC पढ़ना है, in that case, बाकि अगर आपको किताबों पर ज्यान चाहिए, तो थोड़ा ज़र सब दिया, और UP के लिए अगर किताब की तैयारी करनी है, किताब चाननी है, तो कुशान ने suggest कर दिया है, bootcamp बाला एक अलग video बनाया है, उसके भी थोड़े views बड़ा हो भाई, उदर जाईए, और वहाँ देखिए, सब कुछ बताया है, किस subject से किस year में, कितने सवाल आए है उत्तर प्रदेश में, वो सब बता है, कैसे पढ़ना है, रोज क्लास लेते हैं, कभी बीच में काज दिन ब्रेक ले लेते हैं, subject complete होने के बाद, यह कुछ substantive portion होने के बाद, बाकी नॉर्मली रोज लेते हैं, चलिए, इसके बाद आईए, judgment sign होगा, rule 3, इसके बाद rule 4 पे है, यह judgment of small cause court, देखें, small cause court जो होते हैं, इन में procedure बहुत ही short adopt किया जाता है, इधर पे सिरफ point determination और उनका decision, उन points पे क्या लिया गया, बस इतना लिखा जाता है, कई बाद, बहुत जादा chance नहीं है, order 4 के आने के, but, prelims में कई बाद यह पूछ लिया जाता है, कि small causes court के judgment में क्या क्या होता है, तो point of determination और उसका decision, that's it, इसके बाद, इसका sub rule 2 है, judgment of other courts, तो दूसरे courts के judgment में देखो क्या होगा, this is important, judgments of other courts shall contain a concise statement of the case, case का concise statement होगा, साथ में the point for determination and the decision there on, concise statement पूरे case का, फिर point for determination की कैसे क्यों, आप उस decision तक पहुँचे, और उसके साथ, आखरी में decision, इसलिए judgment क्या होता है, बड़ा होता है, लेंदी होता है, जनता हो क्या चाहिए कि हमारा right का determine होगा, वो बता दीजे, इसलिए decree का concept रेदा है, judgment के बाट, decree इसलिए दे जाती है, आप चाहें तो content of decree पढ़ सकते हैं, इसके बाद rule 6 में दिया है, but exam point of view से बहुत important नहीं है, समझने के ल करनी है, and in any case, underline कर लीजिए, within 15 days from the date on which the judgment is pronounced, जस दिन judgment प्रनांस हुआ है, 15 दिन के अंदर decree draw हो जानी चाहिए, कोशिश तो ये होनी चाहिए कि जितना जल्दी हो जाए, लेकिन maximum 15 दिन के अंदर decree draw होनी चाहिए, that is an important question है, ये prelims में पूछा जाने वाला सवाल है, इसके ब नहीं है, तो decree पे जो date दलेगी, तो rule 7 केता है, the decree shall bear date, the day on which the judgment was pronounced, underline कर लीजिए, the day on which the judgment was pronounced, decree पे date दलेगी, जिस दिन judgment प्रनांस हुआ है, decree वाले किसे दूसरे दिन draw होई है, जिस दिन judgment प्रनांस हुआ है, suit का वो date दलेगी, that is an important question for prelims, इसके बाद rule 11 का sub rule 2 important है, rule 11 का sub rule 2, rule 11 basically कहता है, कि installment में भी payment हो सकता है, decree में, जिसे माल लीजे, decree आई, अब आप जानते है, decree holder और judgment data, यह मैं आपको पहले CPC की जो पहली introductory class थी, उसमें बता चुका हूँ, decree holder जिसके favor में decree आई है, जिसके against decree आई है, उसको कहते है, judgment data, अब माल लीजे, मेरे favor में decree आई है, इंस्टाल्मेंट में दे देना, so 11 का sub rule 2 ये बात बताता है, कि order after decree for payment by installment, installment में पर कराया रहा सकता है, लेकिन कैसे होगा, third line में लिखा है, with the consent of the decree holder, decree holder के consent से ये काल किया जाता है, चीक, तो इसको आप pre के लिए ध्यान रखियेगा, बस इतना ही पढ़ना है, इस पूरे order मे order में से specific ये ही questions आपके लिए, prelims में important है, इनी में से आने की संभाबना है, इसके बाद आ जाईए order 21 पर, 20A मैंने cost से related कल बता दिया था, cost हमने कल ख़वर कर लिया था, cost में हमने क्या क्या पढ़ा था, section 35 पढ़ा था, 35A पढ़ा था, 35B पढ़ा था, order 20A पढ़ा था, अब हमने वो section पढ़े, जो सिर्फ judgment decree के बारे में बता रहे थे, decree के execution से related section अभी हमने नहीं पढ़े है, तो पहले हम वो section पढ़ेंगे, जो है 36 से 74, मैंने intro class में आपको पूरा समझाया था, यह पूरी direct की structuring मैंने आपको समझाया थी, तो 36 से 74, section निकाल लीजे जारा 36, part 2 है execution, judgment आ चुका है, decree भी आ चुकी है, यह execution है, क्या क्यों हो रहा है, वो भी मैं आपको अरड़ी बता चुका हूँ, जिसके against judgment आया है, जिसके against decree आया है, वो खुद से सारी चीज़ें कर देगा, जो जो उसकी obligation है, वो कर दे, लेकिन इतने अच्छे लोग तो है नहीं अपने यहा प्लेंट लेके गया था, execution proceeding के लिए वो क्या लेके जाएगा, एक application लेके जाएगा, अब किस quote में जाना है, सबसे पहले हम देखेंगे इस part में, execution जो part है, जिसमें 36 से 74 तक के section है, इसमें सबसे पहले यह देखिए कि execution के लिए किस quote के पास जाना है हमें, यह application लेके, इसके section 38 देखिए जड़ा, इस part में section देखिए 38, तो मैं जड़ा इदा इस order के बाद लिख दूँ यह चीज़े, यह हो गया judgment, और इसमें हमने section कौन सा पढ़ा, तो section 33 प्लस यह order पढ़ा, हमने judgment के लिखेंगे, अब हम आ गए है, sections की तरफ, तो अगर मैं section यहां लिख दूँ उ सारे, जो की execution से related हैं, तो इसमें हमें पढ़ना है, 36, 37, 38, और अभी आगे क्या मैं बताऊंगा, पहले पढ़िए जड़ा 38 सबसे पहले, सबसे पहले 38 और उसके उपर heading देखिए, quotes by which decrease में भी executed, decree execute करेगा, कौन उसको इदर बताया है, तो सबसे पहले देखिए 38, quote by which decree may be executed, a decree may be executed, इदर by the quote which passed it, कौन करेगा, decree को execute, जिसने पास करा है, वो ही, जिस quote ने decree पास करी है, वो ही execute भी कराएगा, आगे लिखा है, और by the quote to which it is sent for execution, या फिर, जिस quote ने decree पास करी है, वो अगर execution के लिए किसी दोसरे quote के पास भेज़ देता है, तो जिस quote के पास उसने के लिए वो court execute करेगा decree को execute करवाने के लिए orders pass करेगा I hope that is clear simple सी बात है जिसने पास करी वो या फिर उसने जिसे transfer करती है execution के लिए transfer कब की जाती है कौन करता कैसे करता उसके लिए 39 section 39 is important problems में सवाल पूछे गए हैं इससे transfer of decree से तो देखिए the court which passed the decree may on the application of the decree holder send it for execution to another court of competent jurisdiction किसी दूसरे court के पास भी भेज सकता है जिसके पास competent jurisdiction हो decree को execute करने का और normally यह होता है कि जिस court ने decree pass करी है उसी के बराबर jurisdiction होना चाहिए दूसरे का territorial अलग होगा but power wise जो subject matter और pecuniary जो jurisdiction होना चाहिए वो same होना चाहिए competent होना चाहिए execute करने वाला court भी territorial अलग होगा क्यों भेज रहे हैं दूसरे के पास एक बात यह समझेए सबसे पहले 38 ने कहा कि जिस court ने decree pass करी है वो execute करा देगा लेकिन हम 39 में देख रहे हैं कि या फिर 38 में जिसको उसने भेज दी execution के लिए वो कराएगा execute क्यों मेजेगा हो सकता है execution ऐसा है जो उसके territory में होई नहीं सकता जैसे मान लीजे मैं आपको 39 summarize कर दे रहा हूँ आपको बस याद रखना है transfer of decree यहां दिया हुआ है किन circumstances में transfer होता है 39 में लिखा है मान लीजिए decree जिस वेक्ति के वो जिại है गहना सकता है उसके ढसके के पार्परटी है आप अब उसकी प्रापर्टी है नहीं होषत कर precisely decree ऐसे court के पर जिसके jurisdiction में उसकी property हो तो I hope you got the idea कि कैसे और किन circumstances में यह transfer generally होता है 39 को एक बार read करेंगे we'll understand the same thing is given here इसके बाद आईए आप आते हैं 36 और 37 पे तो पहले हमने 38 देख लिया कि कौन करेगा execute जिसने pass करी वो करेगा या फिर वो जैसे transfer कर देगा execution के लिए वो करेगा 36 देख लिए application to orders यह बताता है कि यह जो पूरा part हम पढ़ने जा रहे हैं यह जो execution से related decree के execution से related जितने provision हम पढ़ रहे हैं यह सब order के execution पे भी applicable होंगे तो कि orders को भी execute कराना पढ़ेगा तो जैसे मान लीजा to apply to the execution of order order के execution पे भी applicable होंगे बस यह बताता है 36 इस स्यादा importance नहीं है लेकिन section number important है section 36 is important इसके बाद देखिए 37 definition of court which passed the decree इससे भी सवाल prelims में पूछे जाते हैं तो कि 38 में तो कह दिया कि execute किसको करना है जिसने decree पास करी तो यह जो वर्ड यूज किया गया है court which passed the decree इस term का मतलब क्या हो दो कि जन्रली तो यह होगा जिसने पास करी अगर मान लीजिए decree अगर appeal में पास हुई है मान लीजिए decree appeal में पास हुई है ऐसे case में कौन execute कराएगा appellate court नहीं कराएगा first instance court of first instance जहां trial सुरू हुई थी वो executing court होगा यह बात यहां लिखिये 37 देखिये जरा the expression court which passed a decree और words to that effect चाल in relation to the execution of decrees unless there is anything repugnant in the subject or context we deem to include A देखिये where the decree to be executed has been passed in the exercise of appellate jurisdiction ऐसे case में किसको माना जाएगा decree किसने पास करी है माना जाएगा the court of first instance first instance मतलब जहां suit institute हुआ था उसको माना जाएगा court which passed the decree भले ही वो appeal में हुई है appellate jurisdiction exercise करके क्या लेकिन माना क्या जाएगा court of first instance किस purpose के लिए execution के लिए क्योंकि execution तो उस court of first instance कोई कराना है appellate court नहीं कराएगा यह बात यहां लेकिए हुई है इसका जो भी आप देखेंगे तो भी में यह लिखा है कि मानली जी एक court था dry court है और उस court के jurisdiction में वो particular matter आ रहा था उन्होंने decide करा इसके बाद मानली जी वो court वहां से हट जाता है उसकी जगे कोई दूसरा court आ जाता है with same competent jurisdiction या वो matter था वो किसी दूसरे court के jurisdiction में अब आने लगा पहले एक court के jurisdiction में आता था अब दूसरे के में आने लगा तो decree जब आ चुकी है decree जब pass हो चुकी है execution के लिए आपको किस के पास जाना है अब जिस court का jurisdiction है उस matter पे आज अगर वो suit institute होता तो किस court में होता उस court के पास execution के लिए जाना है एक diagram से इस बात को समझ लीजिए जैसे मान लेजिए there is court 1 and this is court 2 ये दो अलग-अलग court है अब मान लेजिए जो मैं territorial से आपको समझा दे रहा हूँ it may not be in that context but just to understand this concept कि भी क्या कह रहा है उसको समझने के लिए बस इत्ता जान रखिएगा जैसे मान लीजिए जो disputed property थी जिससे related matter था वो exist करती थी इधर कहीं पर इसे लिए इसके jurisdiction में आके suit file हो गया इधर पर इंजिस्टे रहे थी और suit decide हो गया decree आ गई decree आने के बाद मान लीजिए administrative changes हुए और इस court का court 2 का jurisdiction है इसको कर दिया गया extend जैसे इसको थोड़ा सा लग तरीके 7 बना लिए को है you will understand this जैसे यह है court 1 का jurisdiction और यह था आपके court 2 का jurisdiction अभी धर तक आ गया है court 2 का jurisdiction अभी धर तक आ गया है जब decide होगे उसके बाद तो अब execution के लिए अगर जाना है तो किसके पास जाना है जबकि decide तो इसने किया है लेकिन आप उसकी जगह पर कौन सा court है court 2 है तो आज अगर यह suit institute होता तो किदर होता इस तरह कि court 2 में तो court 2 के पास जाना है आपको इसने किया है लेकिन जाना किसके पास है court 2 के पास यह बात लिखी है इसलिए 37 ने यह सारी बाते बताई क्योंकि 38 में तो जनरली बता दिया था कि जिस court ने decide करा है decree जिसने पास करी है लेकिन 7 वो बता रहा है कि किन केसिज में वो चेंज हो सकता और किसको माना जाएगा court which passed the decree यह है इसका concept and I hope that is क्या 39 तक अपन ने पढ़ लिया इतना important है इसके बाद सीधे आईए आप section 46 बहुत ही limited यहां पे चीजे मैं आपको mark करा रहा हूं और पढ़ा रहा हूं इस particular part मे और जब order पे भी जाएंगे execution के क्योंकि है बहुत कुछ मैं आपको flow chart पूरा समझा दूँगा मैं story बता दूँगा कि क्या है execution के but provision हम वो ही पढ़ेंगे और mark करेंगे जिनसे सीधे problems में सवाल बनते हैं तो 46 देखिए इसके बाद सीधे जो सवाल पूछा जाता है section का वो प पूरा सबकुछ उदर ही है तो तो 39 का power exercise करके वो decree भी transfer कर सकता है या अगर उसे लगता है कि नहीं है decree transfer करने की जरूरत नहीं उदर से attachment अपन करा सकते हैं वो actually preset कि एक court दूसरे court को बोलता है उसके jurisdiction की property attach करने के लिए एक court एक दूसरे court से request करता है कि भाई तुमारे jurisdiction में य उसको attach कर लेजिए that's basically preset क्या duration होती है attachment कितने दिन तक होता यह सवाल आता है तो देखिए 46 जो लिफा हुआ है upon the application of the decree holder decree holder की application पर यह होगा upon the application of the decree holder the court which passed the decree जिसने decree पास करी है may whenever it thinks fit issue a preset to any other court which would be competent to execute such decree किसी यासे दूसरे court को precept issue कर सकता है जो से execute करने का अधिकार रखता है तो आभी transfer नहीं कर रहे है पहले precept से देख ले रहे है अगर attachment हो जागा तो well in good execute such decree underline करिये to attach any property belonging to the judgment data and specified in the precept दोसरे court को बोल सकता है कि आप judgment data की जो property है वो attach कर लेजे basically attachment का order होता है precept इसके बाद इसका subsection 2 देखिए the court to which a precept is sent shall proceed to attach the property in the manner prescribed in regard to the attachment of property in execution जैसे execution of decree में process दिया उस process को adopt करके वो दूसरा court attach करेगा प्रवाइशो बहुत important है this is very important provided that no attachment under a precept shall continue for more than two months इसको underline कर लीजे it shall not continue for more than two months दो मैंने बस अगर दो मैंने से ज्यादा बढ़ाना है तो फिर आसा करो transfer कर दिया फिर आप decree ही transfer कर दीजे for execution फिर वो कितने भी लंबे समय तक कर सकता है इसलिए आगे लिखा है unless the period of attachment is extended by an order of the court which passed the decree या तो जिसने decree pass करी है वो extend कर सकता है इस precept की duration को या फिर और unless before the determination of such attachment the decree has been transferred to the court by which the attachment has been made या फिर दो तरीके है जिसने decree pass करी है या तो वो extend कर सकता है precept की duration को या फिर वो क्या कर सकता है उस decree को ही दूसरे court को दे सकता है जिसके jurisdiction में जर्मेंट डिटर की property वहां transfer कर सकत तो हम इत्ते लफ़दे में नीपड़ पाई है, that's what it is, so, दो सवाल important है, section number याद करना है precepts के लिए 46, होता क्या है precept, attachment of property order to another court, कितने दिन वैलेट रहता है, दो महीने, और कब उसको extend कराया जा सकता, यह सारी बाते हैं, इससे important है, और बहुत ही जादा important section है, और जैसा मैंन part देखिए 46 के बाद, जो subheading लिखी है, that is important, questions to be determined by court executing decree, अब आपने देख लिया कि कौन से court decree execute कर सकता है, जो court decree execute कर रहा है, वो कौन-कौन से सवाल का जवाद देगा, वो क्या-क्या question determine करेगा, that is also important, यह दिया है 47 में, पहले तो आप section number ही याद कर लीजी, this is important, कि जो executing court है, उसको कौन-कौन से question determine करने का अधिकार है, that is important, section number और किस-किस चीज से related question determine करता है, तीन चीज़े धान रखनी है, आपको execution, discharge और satisfaction, यह याद कर लीजे, execution, discharge और satisfaction, decree का execution, discharge और satisfaction से related, जितने सवाल है, वो decide करेगा, court, देख यह इसमें लिखा हुआ है, all questions arising between the parties to the suit in which the decree was passed, और their representatives and relating to the, underline कर लीजे, relating to the execution, discharge और satisfaction of the decree shall be determined by the court executing the decree and not by a separate suit, यह किसी separate suit के थूर determine नहीं होंगे, इस तीनों, इन तीनों, execution, discharge और satisfaction से related, जितने भी question होंगे, decree का satisfaction, decree का discharge, decree का execution, उससे related, जितने सवाल है, executing court determine करेगा, एक और question जो इधर से बनता है, वो बनता है, इसके subsection 3 से, that is very very important, कि legal representative कौन है, एक पार्टी का legal representative कौन है, यह person उस पार्टी का legal representative है या नहीं, यह भी executing court determine कर सकता है, देखिए, subsection 3 में लिखा है, where a question arises as to, whether any person is or is not the representative of a party, such questions shall for the purposes of this section be determined by the court, executing court determine कर सकता है कि यह व्यक्ति, पार्टी का representative है या नहीं, ठीक, अब देखिए, यह होता क्यों है, जारा थोड़ा सा legal representative की कहानी समझनी थे, क्योंकि आगे वो आने वाला है, हमने कहा है, legal representative कौन होगा, कौन नहीं होगा, यह court decide करेगा, legal representative क्यों आ रहा है, माल लीजे है, जिसके favor में decree पा ही जाएगी, तो legal representative होता कौन है, यह भी समझना है, section 2 में भी definition दिये, वो भी देखना है, और इधर profession भी देखना है, section भी देखना है, अब एक concept ज़रा समझ लीजे, तो इधर section में ज्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा, जब हम कह रहे हैं, कि एक decree हम execute कर लेंगे legal representative क against भी, उस गरीब ने कोई कुछ नहीं किया था, माल लीजे, मेरे और एक वेक्ति के बीच में contract हुआ, उस वेक्ति ने contract का breach किया, मैंने उसके against suit file किया, और वो तो निपट गया, अब उसके निपटने के बाद decree तो मेरे favor में है, मुझे execute करा नहीं है वो decree, लेकिन वो वेक्त representative, जितनी property, जितना पैसा उसने उस deceased person से acquire किया है, succession में या किसी और तरीके से being the legal representative, उतने के लिए ही वो liable होगा, वो अपनी personal कमाई से degree execute करता नहीं बैठेगा, deceased person की, इस बात को समझना, वो किस से decree execute करेगा, या किस हद तक उसके against execute हो सकती है, जितना उसने acquire किया है, deceased की property स तो कि अगर आप acquire कर रहे है, deceased की property से, asset आपने ले लिया, तो पेटा liability भी लेनी पड़ेगी है, and decree can be considered as a liability, liability ही तो है कि उसमें देना है आपको, तो अगर आपने acquire करी है deceased की property, तो आपको decree satisfy भी करना पड़ेगा, ठीक, यह concept अगर आपके समझ में आ गया, तो आगे एक दो section ह उनको माग कर लीजे, 50 देखिये, legal representative, 50 is very important, इससे prelims में question आए है, इसके बाद सीधे देखिरा है अपने को, 50, 47 के बाद, 50, legal representative, where a judgment data dies, before the decree has been fully satisfied, decree fully satisfied नहीं हुई है, judgment data मर जाता है, the holder of the decree में apply to the court, which passed it to execute the same, against the legal representatives of the deceased, तो decree holder किसके against execute कराने की application दे सकता है, legal representative के against दे सकता है, यह बाद सुफ्ती में लेकी है, अब इसका subsection 2 देखिये, where the decree is executed against legal representative, he shall be liable, क्या लेका है, he shall be liable only to the extent of the property of the deceased which has come to his hands and has not been duly disposed of, जो property deceased वक्ती से इसने गेन करी है, जो इसको मिली है, और उसका कोई वो dispose of अभी नहीं हुई है, किसी और liability के लिए deceased वक्ती की, बची हुई जो property है, उससे ही decree satisfy कराई जाएगी, यह अपनी personal property से decree satisfy नहीं कराएगा, I hope that is clear, so that is section 50, इसके बाद आजाएए procedure and execution 51, बहुत important है, powers of court to enforce execution, देखिये, एक बात ध्यान देखना, हम क्या पढ़ रहे हैं, अभी section पढ़ रहे section क्या बताता है, कि क्या करना है, करना क्या है, यह section बताएगा, कैसे करना है, यह order बताएगा, तो decree execute करने के लिए क्या करना है, यह section बता रहा है, उसको कैसे किया जाएगा, वो order में detail में देखेंगे, तो इधर देखिए 51, powers of court to enforce execution, कैसे execution को enforce कर सकता है court, क्या power है court के पास, इसमें लिखा है subject to such conditions and limitations as may be prescribed, the court may in the application of the decree holder, order execution of the decree, decree holder की application पे execution order कर सकता है, क्या क्या कर सकता है उस order में देखिए, underline कर लीजा है by delivery of any property, specifically decree, कोई specific property है तो उसकी delivery करा सकता है, generally mobile property तो उसकी delivery करा जा सकती है, भी देखिए by attachment and sale, और by the sale without attachment of any property, कोई दूसरी property attach or sale करके decree satisfy करा जा सक जा सकती है, वैसे वैसे की decree है, तो कोई भी दूसरी property attach करके, sale करके satisfy करा जा सकती है, सी रखिए, by arrest and detention in present, for such period not exceeding the period specified in section 58, where arrest and detention is permissible under that section, arrest or detention से भी decree satisfy करा सकते है, अभी हम क्या पढ़ रहे है, क्या क्या कराया जा सकता है execution of decree के लिए, कैसे कराया जाएगा, इसकी detail आगे इसके बाद, in such other manner as the nature of the relief granted may require, कोई किसी दूसरे manner में भी करा, जो relief दिया है, उससे related कैसे execute होना चाहिए, एकोट result कर सकता है, ये general चीज़े लिखी है, कि इन तरीकों से कराया जा सकता है, ये बहुत important question है, prelims का, तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहले delivery of property है, उसके बाद attachment and sale ह arrest and detention of the person, judgment editor का arrest detention करा है जा सकता है, या फिर receiver appoint करके, या फिर किसी और तरीके से, जो भी suitable हो उस particular relief को दिलाने में, उस तरीके से किया जा सकता है, अब इसके बाद आगे जो proviso है, बताता है कि कब arrest और detention नहीं करना है, कि इन cases में security भरवा के भी काम चल सकता है, वो एक बाद र attach कर ली जाएगी, जो उसने deceased से acquire करी है, वो ही similar provision है, बहुत जादा याद रखने की जरूरत नहीं है, 54 से directly question पूछे गए हैं इसके बाद, section 54 से directly सवाल पूछे गए है, enforcement of decree against legal, sorry, partition of estate or separation of share, जब भी decree के execution के लिए separation होना है, property का या partition होना है, और वो property अगर ऐसी है, जिससे state government क revenue पे होता है, तो यह partition कराएगा कौन, यह सवाल आता है, and the answer is collector, आप last की third line देखेंगे, तो वहाँ collector मेंचन है, या फिर collector के बहाफ में कोई subordinate, तो बस यह ध्यान रखियेगा, section 54 में दिया है, उन properties के बारे में, which phase revenue to the government, और उनका अगर partition कराया जाना है, separation होना है, तो वो इसके बाद आजाएगा, इसके बाद आजाएगा, इसके बाद आजाएगा, this is very very important, 56 बहुत सारे state के exams में पूछा गया है, section 56 is very important, prohibition of arrest or detention of women and execution of decree for money, money decree के execution में किसी woman का arrested detention नहीं किया जाएगा, अगर money decree है, तो उसके execution के लिए किसी woman का arrested detention नहीं किया जाएगा, ये बात लिखिये 56 में and that is very very important, इसके बाद 57 बात करता है, subsistence allowance की, ये भी पूछा गया सवाल है, section 57 is also important, ये भी पूछा गया है, subsistence allowance, होता क्या है, ब्रीफ में समझे लिजे, state government बराएगी subsistence allowance, देखिये, judgment data कहा है, जो सकता है, decree execute कराने में उस गरीब के सब कुछ चला जा है, judgment data के पास कुछ ना बचे, तो decree holder जो है, जिसने decree ली है, उसके पालन portion के लिए थोड़ा पै दिया हुआ है, subsistence allowance 57 में, ये बहुत important सवाल है, section number important है, इसके बाद 58 पर ये detention and release, very important, section number उतना important नहीं है, जितनी इसके अंदर की detail है, बट section भी आपको याद रखना है, 58 में दिया है, अगर किसी वक्ती का detention किया गया है, for the execution of decree, तो कितने दिन तक maximum वो detention continue होगा, अगर पैसे कि decree है, तो तो ये बात ध्यान रखिएगा, ये scale बहुत important है, आपको वो पूरी बात पढ़ने की जरूरत नहीं है, जो 58 में लिखी है, मैं आपको brief में summarize कर देता हूँ, उस पूरी कहानी को जो वहां लिखा हुआ है, अगर decree है, अगर decree है, अगर decree है, तो no imprisonment, 2000 तक की decree execute करान के लिए no imprisonment, नहीं भेजा जाएगा, कोई detention नहीं होगा, विखती का, अपटो 2000 रुपीज, लेकिन अगर मान लिजे decree 2000 से 5000 के बीच है, this is very important, 2000 से 5000 रुपे तक की decree है, in that case, जो maximum duration है, प्रिजन की, वो होगी अपटो 6 weeks, maximum किता दन, अपटो 6 weeks, ये ध्यान रखिएगा, months नहीं है, अपटो 6 weeks है, this is very important, और अगर 5000 से उपर की decree है, अबफ 5000 अगर decree है, उसको execute कराने के लिए, अपटो 3 months, इसके लिए क्या है, 3 months है, 2 से 5000 रुपे के लिए 6 हफते, 2000 तक कुछ नहीं, 2 से 5 के लिए 6 हफते, और 5 से उपर में, 3 महीने तक, retention में रखा जा सकता है, यहाँ provisor में यह भी दिया है कि कब detain नहीं किया जाएगा, अगर वो तुरंट सारी चीज़ें देने को तैयार है, पैसा वैसा देने को, तो detain नहीं किया जाएगा, या छोड़ दिया जाएगा, अगर decree holder subsistence allowance नहीं दे रहा है, तो भी छोड़ दी दिया, बस इसको ध्यान रखना है, सवाल आपका बन जाएगा, जो इदर से आता है, 59 पूछा गया है, 59 section उत्तर प्रदेश UPPCSJ 2015 में यह सवाल पूछा गया था, कि illness के ground पे, अगर किसी वेक्ती को execution of decree में detain किया गया है, तो illness, serious illness अगर है, seriously बिमार है, तो इस ground पे छोड़ जब फुरसत में बैठे हैं, बाद में कभी, तो read कर लेजेगा, अभी बस ध्यान रखिए, 59 में है, release on ground of illness, serious illness अगर है, उस वक्ती को छोड़ा जा सकता है, इसके बाद आईए, attachment, अगली सभेडिंग देखिए, attachment section 60, this is very very important, बहुत ही जादा important है, section 60 आपका, property liable to attachment and sale and execution of decree, क और वीज़ेगे बाद है, कौंशी property attach हो सकती, या बता है, कौंशी property attach हो सकती, सवाल ज्यादा किस के पूचा जाता है, सवाल पूचा जाता है, कौंशी property है, जो attach नहीं हो सकती, decree के execution में, या बाद ती हुई, ये section 60 में, इसका आप नीचे प्रवाइशो देखेंगे this is the most important part from this section क्या चीज अटाच नहीं होगी यह question आने के ज़्यादा चांस होते हैं तो इसको देखिए provided that the following property shall not be liable to such attachment or sale यह जो लिस्ट दी है property की यह attachment के लिए liable नहीं है इस property का attachment नहीं किया रह सकता मैं बहुत brief हर point का मैं brief बताऊंगा बस पूरा पर नहीं देखेंगे आप बाद में एक बार रीड करिएगा तो आपके दिमाद में बैट जाएगा यह में दिया है तो necessary wearing apparels cooking vessels beds बगएरा जो कपड़े पहनने के जो कपड़े हैं सोने का विस्तर है यूटेंसल से खाना बनाने के cooking के basically जितनी नेसेसिटी का समाल है essential वह अटाच नहीं होगा भी देखेंगे tools of artisans के बारे में दिया है जो artisans है उनके tools मान लीजिए कोई ले बार बार है उनके tools है कोई artisans है जिससे उसके जीवेका चलती है जिससे उसके जीवेका चलती है उसके tools अटाच नहीं किये जाएंगे जिससे वह अपना livelihood चलाता है वह चीज़ें आप अटाच नहीं किये जाएंगे तो tools जो है वह अटाच आपके नहीं किये जाएंगे C है houses and other buildings किनकी last line देखिए C में an agriculturist और laborer और a domestic servant इनको exempt किया गया है कि इनके घर वर जहां वो रहते हैं वो अटाच नहीं करेंगे किसके लेबर के अगरिकल्चरिस्ट के और domestic servant के ये जिन buildings में अपना रहते हैं survival करते ह नहीं किया जाएगा इसके बाद इसमें और इसमें थोड़ा connection आपको मिल जाएगा इसके बाद F देखिए any right of personal service, personal service का कोई right या तो अटाच नहीं होगा जी है stipend और gratitude जो central government जो government करमचारियों को gratuities और stipends दिये जाते हैं जो gratuity मिलती है retirement के बाद या जो stipends दिये जाते हैं वो अटाच नहीं होंगे एच में दिया है wages of laborers और domestic servant उनको जो wages दिये जाते हैं जो उनकी मजदूरी है या जो भी remuneration है वो अटाच नहीं होगा तो कि बहुत common sense की बात है कि अगर यह हो जाएगा तो फिर उनको बचे गाने जीवन में आई देखिया अब यह तो हो गया कि इनका लेबर्स और इनका आपको जो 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 मेंस्टिक सर्वेंट है यह जो इनके वेजिस सेलेरे की अगर आपन बात करें तो सेलेरे कितनी अटेच होड़ सकती है आई में दिया है बहुत important है ध्यान से समझना इसमें दो काटेगराइजेशन है सेलेरे कितनी exempt करी जाएगी उसके लिए दो काटेगराइजेशन है एक अगर maintenance के decree है तो अलग rule है maintenance के अलावा कोई और decree है उसमें रूल अलग है तो आपके against अगर maintenance के पास होई है तो याद रखना ज्यादा प्रपर्टी अटाच हो सकती है और maintenance के अलावा कोई दूसरी टिक्री पास होई है तो थोड़ा ज्यादा portion आपके पास बचेगा salary का इसे लिए यह सिर्फ exam point of view से नहीं जीवन के लिए भी बहुत ज़रूरी है देखिए जरा आई में लिखा है salary to the extent of the first 1000 rupees यह अपन क्या पढ़ रहे है क्या attach नहीं होगा यह जो तो थर्ड portion आटाच नहीं होगा तो थर्ड of the remainder in execution of any decree other than a decree for maintenance maintenance के अलावा तो जारा समझ लीजे maintenance के अलावा अगर डिक्री एग्जेक्यूट करी जा रही है maintenance के लावा कोई दूसरी डिक्री अगर एक वक्ती की salary है 10,000 रुपे तो इस में से कितना portion आटाच नहीं होगा सबस अटाच कितना हुआ सिर्फ और सिर्फ वन थर्ड वो भी हजार रुपे निकालने के बाद तो 9,000 का टू थर्ड आप निकालेंगे तो आएगा 6,000 तो 9,000 में से 6,000 अटाच नहीं होगा अटाच होगा कितना अगर किसी वक्ती की 10,000 salary है तो other than maintenance अगर attachment होना है तो सिर्फ 3,000 अटाच होंगे फिर्फ 3,000 अटाच होंगे 10,000 salary में से कब जब decree maintenance के अलावा कोई और decree है लेकिन जहां maintenance के decree आईगी यहां यह कारेकरम चेंज हो जाएगा इसलिए 1A में इसको देखिए 1 third of the salary in execution of any decree for maintenance maintenance में exempt अपन क्या पढ़ने है यह ध्यान रखिएगा हम पढ़ने कौन स के Decree है तो आपकी जो भी total salary है उसका सिर्फ 1 third attach नहीं होगा बाकि पूरा हो जाएगा तो अगर आपकी salary 10,000 रुपे है और maintenance के करी के तो one third attach नहीं होगा 3,3305 रुपे attachments नहीं होगे बाकि सब to attach हो जाएगा Edular 10,000 में से one third attach नहीं होगा बाकि पूरा जो two third portion है आपकी salary की Stretch आज हो सकता है, for the purpose of maintenance, 3,333, that's correct, 3,000, कृती ने calculate भी करके बता दिया, देखिए, 3,333 रुपे बचेंगे, अगर maintenance की डिगरी है, तो, अब भारत में, जो ये एक शादी का कारेकरम आप देखते हैं, अभी मेरे ख्याल से शादी है, शायद वेडिंग्स वापस चाले हो गई ह इन वेडिंग्स में अपन देखते हैं, बड़ा ही भयानत समारों होता है भारत में शादी, तो मैं देखता हूँ, बहुत सारे जो दूगले होते हैं, बहतरीन आलीशान सी बरात निकल रही है, बगगी है, और वो भाई बहतरीन शेरवानी पहन के तलवार अलवार लेके ब थोड़ा-बहुत यह और थोड़ा-बहुत दोमिस्टिक वाईलेंस, कसम से उतर के नीचे आजाएगा के कसन नहीं कलनी, रहन दो, ऐसा ही ठीक है अपन, उसको कोई उस बगगी पर चाड़के अगर बता दे ना, कि बैटा, अगर मेंटनेंस हो, अगर मान लो, खुदा ना क अगर साधी नहीं चली, और अगर सामने वाली पार्टी ने मेंटनेंस लेना चलू गारा ना, तो जो तना कमार हो ना, सल्तनत है, तो वैसा ही नहीं है, तो तुम राजा बने यहां बैटे हो, जो धोड़ा-बहुत कमार हो, उसका भी टू-थर्ड तो वो ले जाएगी, वन समार हो, तुम चाहते हो इस शादी में, है ना, तो यह ध्यान रखियेगा, कि मेंटनेंस, की जो नोटों की माला पहन के बाई साथ, घजा भी, उसकी वाला, प्री वेडिंग लोग्लास होनी चाहिए, मुझे ऐसा लगते है, इसका भी कोर्स लांच करेंगे, आपन मैं सोच कितना पोर्शन छोड़ा जाएगा और कितना अटाच हो सकता है, that is really very important, इसके बाद, J में सिंपल सी बात है, Air Force, Arms Act और Navy Act के तहद जो लोग आते हैं, उन पर ही applicable नहीं है, K में Provident Fund की बात है, जो Provident Fund का पैसा है, वो अटाचेबल नहीं है, इसके अलाबा आगे आप देखें किस में अटाच होगा, किस में नहीं होगा, यह ध्यान रखियेगा, इसके बाद आजाएए, इसके सब सेक्शन 1A पर, यह जो सारी लिस्ट खतम हो रही है, इसके बाद लिखा है 1A, notwithstanding anything contained in any other law for the time being in force, अगरान कर लेज़े, an agreement by which a person agrees, an agreement by which a person agrees to waive the benefit of any exemption under this section shall be void, अगर कोई यह agreement कर लेता है, यह जो exemptions दिये हैं, कि इतना portion attached नहीं होगा आपका, execution में, अगर मानली जीए, कोई ऐसा contract या agreement करता है, जिसमें अपने इस exemption को waive off कर लेता है, मानली जीए, मैं आपके साथ contract कर रहा हूँ, तो उसमें मैं यह भी एक clause जलवा दूँ, और contract में, कि भईया, ज mutual consent के through इन चीज़ों को नहीं छोड़ सकते हैं, क्योंकि हरी basic necessities हैं, इसलिए parties mutual agreement से भी वो नहीं छोड़ सकते हैं, ऐसे exemption को waive off करने का, अगर कोई agreement है, तो it shall be void, इसके बाद एक और mark कर लीजे, 61, 60 के बाद 61 भी mark कर लीजे, थोड़ा important है, समझ लीजे क्या है, partial exemption of agriculture produced, state government अ उसका कुछ specific portion exempt कर सकती है, state government, कितना portion, जितना उस family के survival के लिए, अगले season तक, तब तक उनके खाने पीने के लिए, जितना चाहिए, उतना, प्लस अगली बार production करने के लिए, फसल बोने के लिए, जितना produce जरूरी है, इतने को exempt करा सकती है, ये state government कर सकती है, रूल बना के, ये power यहां दिया है, 61 में, इसके बाद 64 भी देख लीजे, 64, क्योंकि आप देखेंगे, decree के execution से related, पहले बहुत limited question आते थे, बट अब थोड़ा सा na, embed बढ़ गया है, exams का, थोड़ी जादा चीज़ें execution से पोशने लगें, because this is one of the most important thing, इसलिए थोड़ा सा, मैं आपको कुछ traditional sections भी बता रहा हूं इदर, जो आपको जहन में रखने चाहिए, क्योंकि हमें exam crack करना है, ठीक, so 64 देखिए, private alienation of property after attachment to be void, किसी property का attachment अगर हो गया है, बस ब्रीट में समझ लेजे, 64, किसी property का अगर attachment हो गया है, तो attachment होने के बाद, उस property का alienation नहीं होगा, private, जो होगा, court के concern स होगा, कोई भी party जो जिसकी वो property है, वो किसी दूसरे को transfer नहीं कर सकता, basically, attach होने के बाद, ऐसे जितने भी transfers या जिस भी तरीके का alienation होगा, वो alienation valid नहीं होगा, वो valid नहीं होगा, अगर attachment के बाद हुआ है, तो, इसके बाद 65 भी आपको पढ़ना चाहिए, ये section number important नहीं है, number तो इदर 60 और 61 ही important है, सबस्या तो 60 important है इदर, बट इसकी बात समझ लीजे, purchaser's title, ये किस subhead के अंदर आ रहा है, sale के अंदर, अब देगे, समझेगा, जब executions of decree के लिए, कोई property sale करी जाती है, decree को execute करने के लिए, जब कोई property sale करी जाती है, तो उसका पूरा एक procedure है, लंबा पर्चेजर का title किस दिन से माना जाएगा उस property पे, क्योंकि मैंने क्या कहा, वो purchase money deposit, purchase एक दिन होगा, और जो sale होगी, वो absolute कभी और जाके होगी, उसकी कहानी अभी पढ़ेंगे, detail में जाएंगे, अभी ये समझेए, कि जो date of purchase, या जो title drive होगा, वो होगा purchase की date से, उस दिन स भले sale absolute बाद में हुई हो, ये बात अभी आप आगे समझेंगे, आगे के प्रोविज़, जब हम order पे जाएंगे, वहाँ आप ये बात समझेंगे, खीक, तो 65 is also to be understood, इसके बाद 73 है, rule उत्ता important नहीं है, बट ब्रीफ में ये बात समझ लीजिए, कि जो भी proceeds आएगा, अब अपने property sale कर दी for the purpose of execution, अब जो net proceed आया, जो पैसा आया property sale करने के बाद, उसका distribution कैसे होगा, तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं, सबसे पहले court अपने expenses लगाएगा, निकालेगा, तो कि भाईया, auction करके, विक्वाल जा रही है, property sale करी जा रही है, तो court का जो खर्चा पान सब होता है, distribute करने का, कि जिसका जितना share, जो जितने के लिए entitled, उसको उतना दे दिया जाएगा, लेकिन उसमें से पहले court निकल लेगा, तो इतने expenses निकल लेगा, उस net proceeds है, फिर जो बचेगा, जो भी decree holder है, अगर multiple है, तो जिस भी, जो भी उनका share बनता है, उस share बनको दे द इसके बाद 74 एक मार्क कर लेज़े, 74 is also important, section 74, resistance to execution, और यह किस चीज से है, immovable property, अगर immovable property से related कोई decree है, किसी विक्ति को immovable property की possession दी गई है, उसके execution को अगर कोई resist करता है, उसके execution को अगर कोई रोकता है, तो उसके against court के पास power है, action लिने का, civil prison में भेज सकते हैं 30 दिन के लिए, देखिए, यहां 74 में लेका है, where the court is satisfied that the holder of a decree for the possession of immovable property, or that the purchaser of immovable property sold and execution of a decree has been resisted or obstructed in obtaining possession of the property by the judgment data, judgment data, judgment data, या कोई दूसरा वेक्ति उसको obstruct कर रहा है, रोक रहा है, रोक रहा है, रोक रहा है, प्रोपर्टी की possession लेने से, ऐसे किस में क्या होगा, in that case, by the judgment data or some other, some person on his behalf and that resistance or obstruction has, was without any just cause, the court may, at the instance of the decree holder or purchaser, order the judgment data or such other person to be detained in civil prison, 30 दिन के लिए, civil prison में भेजा जा सकता है, 30 दिन के लिए, इसे वक्ति बाट, जो immovable property से related, डेकरे को execute होने से रोक रहा है, किसी वक्ति को immovable property की possession लेने से रोक रहा है, उसे 30 दिन के civil prison में भेजा जा सकता है, अब यह हम आप arrest and detention करा सकते हैं, आप property attach करके sale कर सकते हैं, और आप possession ले सकते हैं उस property की या delivery करा सकते है, movable property है तो उसको deliver करा सकते हैं, या फिर property attach करके sale कर सकते हैं, वक्ति का arrest and detention आप करा सकते हैं, या फिर receiver appoint कर सकते हैं, या कोई और तरीके से कर सकते हैं, तो अभी हमने section वाले portion में पढ़ा कि क्या क्या आप कर सकते हैं for the purpose of execution of degree अब आजाईए इसके corresponding order की तरफ, so let's move to order 21, अब देखिए जारा 21 is very important लेकिन बहुत बड़ा order है, but मैं आपको सिरफ वो particular rules बताऊँगा जो important है, जिनसे सवाल बनेगा prelims का, बस मैं आपको वो बताऊँगा, कहानी अपन पूरी सम क्या रहा है, लेकिन पढ़ेंगे हम सिर्फ वो rule जो exam में आने की संभावना ज्यादा है, तो ये हमने पढ़े sections, execution से related, अब मैं आपको बता देता हूँ, execution से related rules, कौन-कौन से rules आपको ध्यान रखनी है, सबसे पहले rule 1 से, yes, सवाल आता है, इस section को मैं अलब कह दे रहा हूँ यहां देखिए rule 1, सिर्फ यह पूछा जा सकता है कि mode of paying money, अगर decree में पैसा पे करना है, decree किस चीज़ के है, payment of money की, मैं decree holder हूँ, मेरे favor में decree आईए कि मुझे आप से 50,000 रुपे लेना है, तो इस 50,000 का payment किसे होगा, court में तो लिख दिया कि money का payment करवा दे, section में तो लिख दि मैं आपको brief कर दे रहा हूँ, सबसे पहला है, कि सीधे जाके court में जमा करवा दू, जो भी judgment data है, वो court में जमा करा सकता है, वो amount, court में नहीं जमा कराना है, तो फिर किसी दूसरे payment mode से कर दीजे, B में लिखा है, किसी भी दूसरे, ऐसे mode of payment से आप भी कर सकते है, पैसा, decree holder को, जिसमें acknowledgement मिले आपको, जहां आपके पास proof हो कि यहां सब पैसा दे दिया, bank account में जमा कर दा दीजे, अब तो multiple mode आगा है, phone पे कर दीजे, PTM कर दीजे, Google पे, जहां भी acknowledgement हो इस बात का कि यहां सब payment हो गया, उस किसी भी mode से आप कर सकते हैं, या फिर इसके लावा court जैसे direct करे वैसे कर सकते हैं, इसके लावा C में लिखा है, जैसे court direct करें, वैसे payment हो सकता है, तो यह mode of payment है, कि पैसे का payment अगर होना है, तो या तो court में दे दीजे, direct उसको दे दीजे, या court जो direct करें, वैसे कर दीजे, यह है rule 1 में, इसके बाद rule 2, this is also important, payment out of court to decree holder, यह तो सब court के confidence में हो decree holder को कुछ pay किया है, तो ऐसे case में rule 2 कहता है, इसकी 4th line में आप देखेंगे, decree holder shall certify such payment, तो अगर मान लीजे, out of court पैसा दिया है, judgment ditter ने, तो decree holder इस बात का certificate submit करेगा, certificate देगा court में, कि साब मैंने receive कर लिया पैसा, judgment ditter के against जो decree थी, जितने पैसे का payment उसे करना था, वो मैंने receive कर लिए, ये बाद certify कौन करेगा, decree holder, इसके बाद, next rule आपको पढ़ना है, that is 22, सीदे आजाए ये 22, बीच का सब शोड़ दीजे, rule 22 पे आईए, rule 22 कहता है, notice to show cause against execution in certain cases, अब देखिये, यहाँ कुछ specific cases दिये है, जहाँ decree execute करने के पहले, court notice देगा उस व्यक्ति को, जिसके against decree execute होनी है, जिस व्यक्ति के against decree execute होनी है, court उसको notice देता है, कि आप आईए और show cause करिए कि आपके against, क्यों ये decree हम execute ना करें, एक मौका देता है उस व्यक्ति को, जिसके against decree execute होने वाली है, लेकिन ये कुछ specific circumstance में होता है, आप circumstance, देखेंगे तो आप समझ जाएंगे, ऐसा क्यो हो रहा है, और मैं आपको बता दूँ है, इसा क्यों हो रहा है, पहले आप वो circumstances देखेंगे जिनमें ये किया जाएगा, notice दिया जाएगा, यहां लिखाए, when an application for execution is made, more than two years after the date of the decree, application execution की कम आई है, decree pass होने के दो साल के बाद, अब भाई साब decree holder दो साल बाद अगर जागा है judgment तो अब judgment data को इस दिया जाना चाहिए, उसको एक notice दिया जाएगा, कि भाई यह तुमारे against देखेंगे जाए, क्योंकि समय बहुत हो गया, दो साल हो गए है, और यह तो दो साल हो गए हूँ, जब decree किसके against execute होनी है, judgment data के against जब execute होनी है, तो दो साल बीत चुके हो तब, या फिर आप आगे जो लिखा है B और C में, वो दो सेरे वेक्ति हैं, वो actually judgment data ही नहीं, किसी और के against execute हो रहे है, वो देखिए, तो और में लिखा है B, against the legal representative of a party to the decree, अगर आप decree किसके against execute करा रहे हैं, judgment data के legal representative के against, यह समय सीमा से बांद नहीं है कि दो साल हो गए, आप कभी भी कर representative के against अगर जा रहे हैं, judgment data के, judgment data के legal representative के against अगर आप decree execute कराने जा रहे हैं, उसको notice मिल दिया जाएगा, और उससे पूछा जाएगा, कि आप बताईए, कि क्यों आपके against execute ना करा जाए, क्योंकि वहाँ यह देखना है, कि उसने कुछ acquire भी किया, disease वेक्ति से या नहीं, अपन उसके against आप execute करा रहे हैं, directly judgment data के against नहीं, उसके बहाफ पर किसी दूसरे के against करा रहे हैं, तो यह notice जाएगा, judgment data के against करा रहे हैं, तो जब दो साल बीच चुके हैं, decree इखाने के, उसके बाद अगर आप जा रहे हैं, in that case आप, notice देंगा, आगे लिखा क्या है, the court executing the decree shall issue a notice to the person against whom execution is applied for requiring him to so cause, on a date to be fixed, why the decree should not be executed against him, एक date fix करके उसको बलाया जागा, उससे पुछा जाएगा, कि उसके against ये decree execute क्यों ना करी जाए, यह का डाउट है, कि 1B और 2 में क्या difference है, 1B और 2 में ये difference है, कि जो 1B है, वो court के consent से हो रहा है, सब कुछ, court ने बोला, payment of method, ऐसे करिये, जि इसे ही execute कर लेना है, खुछ सही, वो है 2, तो वहाँ पर certify करके देगा decree holder कि यहाँ सब पैसे मिल गए, क्योंकि उसको भी satisfy होना है, court को, ठीक, पूरा पढ़ोगे तो एक बार, you'll understand, all right, सबजा गया, चलिए, इसके बाद आईए सीधे 31 पे, अब हम आपने देखेंगे कि movable property कुछ specific decrease, किस तरीके से, क्या-क्या mode उसके हो सकते है, execute करने के, कुछ specific decrease के, जहां से सवाल पूछे जाते है, 31, 32, 32 तो बहुत ही जादा important है, DJS, VJS में भी आपको question मिलेंगे, prelims में 32 से, तो देखेंगे, पहले 31 देखेंगे, decree for specific movable property, अगर decree में कोई specific movable property की delivery होना है, तो for any share in a specific movable, it may be executed, underline कर लीजे, it may be executed by the seizure, उस property को seize करके execute कराया जा सकता है, अगर कोई movable property है, specific movable property की delivery करना है, तो उस movable property को seize करके कराया जा सकता है, आगे लिखा है, इस practicable, अगर practicable है, तो अगर वो practicable नहीं है, तो फिर क्या करेंगे, आगे देखिए, of the movable or shares and by the delivery thereof, to the party to whom it has been adjudged, or to such person as he appoints to receive delivery on his behalf, और दूसरा तरीका, एक तो क्या करेंगे, seize करके उस वक्ति को दिला देंगे, जो entitled है, जो भी decree holder है, उसको वो movable property दिला देंगे, यह अगर practicable नहीं है, तो क्या करेंगे, उसके लिखा है, underline कर लीजे, or by the detention in the civil prison of the judgmentator, or by the attachment of his property, or by both, अगर वो mov movable property, seize करके, decree holder को दिलाना संभव नहीं है, in that case, detention से कराई जा सकती है, execute decree, उस वक्ति को detain किया जा सकता है, civil prison में, या फिर उस वक्ति के कोई दूसरी property attach करके, sale करा दी जाएगी, और attach, तोनों के थूरू भी करा सकते है, उस वक्ति को detention में डालके, या property attach कराके, इन किसी भी माध्यम से decree execute करा सकते है, अगर, देखो, हो क्या रहा है, इसका purpose समझना, इस attachment का, और इस detention का purpose क्या है, कि जो judgment data है, वो court की बात मान ले, और court ने उसको जो direct किया है, उसको जो भी obligation दिया है, कि तुझे ये करना है, in favor of decree holder, वो वो कर दे, जैसे हमने CRPC में पढ़ा था, attachment and sale, म अगर वो property, cease करना possible नहीं है, आपने destroy, destroy कर दी, तो आपकी किसी दूसरी property को attach करके execute करा लेंगे हम, आपसे निकलवाना है, basically हमें वो property, that's it, उसके लिए है modes execution के, इसका sub rule 2 भी देख लिजे, where any attachment under sub rule 1 has remained in force for 3 months, 3 मैंने अगर attachment राय तो उसके बाद उसके खतम कर दिया जाएग वो दो बहुत जादा important की सवाल नहीं है, सिर्फ ये ध्यान रखिएगा कि specific movable property का attachment किस rule में दिया है और किन-किन method से कराया जा सकता है, तो एक है Caesar, दूसरा है detention in prison या फिर attachment of property और both, ये modes है, इसके बाद आईए आप 32 पे, इसके बाद आईए rule 32, this is very very important, ये किन decrease के execution की बात क 32, जहां contract का specific performance कराना हो, या conjugal rights restitution की degree हो, restitution of conjugal rights है बसने spouse के, एक married couple में, जो दोनों spouse है, एक दूसरे के प्रती जो उनके obligations है, domestic obligations, उनको fulfill कराने की decree को केते है, restitution of conjugal right, वो decree कैसे execute कराया जाएगी, या specific performance of contract की decree कैसे execute कराया जाएगी, या फिर injunction से related decree है, तो वो order है, तो वो क से execute कराया जाएगा, इसके बारे में लिखा है, और बहुत important है ये rule, where the party against whom a decree for the specific performance of a contract, or for restitution of conjugal right, or for an injunction has been passed, has had an opportunity of obeying the decree, and has willfully failed to obey it, underline करिये, the decree may be enforced, ये पूरा portion underline कर लीजे, the decree may be enforced in the case of a decree for restitution of conjugal right, पहले किसका enforcement बताया है, decree for restitution of conjugal right, इसको कैसे कराया जाएगा, तो underline करिये, by the attachment of his property, property attach करके, or in the case, तो by restitution कैसे कराया जाएगी, restitution की decree, attachment of property, ध्यान रखियेगा, सवाल ये पूचा जाता है, कि क्या in the execution of a decree of restitution of conjugal right, क्या arrest and detention हो सकता है, so the answer is no, इसको कैसे कराया जाएगा, attachment of property से ही कराया जा सकता है, or in the case of a decree for specific performance, or for injunction, specific performance, और injunction की decree को क अगे लिखा है, by his detention in the civil prison, or by the attachment of his property, और बोथ, तो भाया, specific performance और injunction को, मैं attachment के थ्रू भी कराया जा सकता है, civil prison में भेज के भी कराया जा सकता है, लेकिन restitution of conjugal right की decree को execute कराने के लिए, सिर्फ attachment of property अवेलेबल है, civil prison में detention अवेलेबल नहीं है, ये बहुत important सवाल है, ध्यान र अंदर की detail पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, immovable property की decree को कैसे execute कराया जाएगा, वो लिखा है, decree for immovable property, तो वो चिपका दिया जाएगा, उस immovable property के भाया की, पहले proclamation होगा, सीधे attachment नहीं करेंगे, proclamation होगा, उसके बाद attach करके sale well, या फिर position version दिलानी है, वो सब होता रहेगा तो बस ध्यान रखिएगा, rule 35 में, decree for immovable property, आप चाहने तो पड़ भी सकते हैं, बाद में से, इसके बाद सीधे आ जाईए, 46A, this is very important, rule 46A, जो की बात करता है, notice to garnish, 46A और 46B, दोनों हमारे लिए important है, 46A और B, दोनों important है, notice to garnish, देख ये garnish होता क्या है, एक व्यक्ति है आपक मैं जब आपको यह चीज समझा दूँ, एक व्यक्ति है आपका decree holder और एक व्यक्ति है आपका judgment data, decree किसके favor में आई है, decree holder के, किसके against आई है, judgment data के against, अब decree execute करने के लिए इसका पैसा, इस decree holder को दिया जाना है, आगर decree holder कहता है कि पास कोई debt है, debt मतलब इसको किसी से पैसा लेन है, तो court क्या करेगा? Court सीधे इसको notice बेज सकता है, judgment data अगर चाहेगा, तो data के benefit के बेज लिए court सीधे कि acá सब्सक्राइब इस गारिशी को पहलें है जो भी पैसा है जज्मन डिटर से उसने लिया वो लाके चौ्ट में जमा करा दे अगर यह काम नहीं करता है तो चोट के पास पावर है उस decree को इसके against execute करने का as if the decree was passed against this person. तो जितने भी methods अभी अपन ने decree के execution के लिए पढ़े वो सब इसके against भी हो सकते हैं. अगर ये judgment ditter का पैसा देता नहीं है for the execution of decree ये आप पढ़ेंगे 46A में और B में यही सारी बातें 2-3 चीजें लिखे हुई है that's garnishing और ये जो number है rule का. ये बहुत important है भाईया. 46A में notice है और 46B में order against garnishing. वही मैंने बताया कि अगर वो पैसा जमान ही कराएगा तो हर वो चीज अपना ही जा सकती है. माल लिया जाएगा कि इसके against decree पास हुई हो और इसे execute करा ही जाएगी उस garnishing के against ये decree. So that is about 46A and B. इसके बाद mark करी है rule 57. Rule 57 mark करी है that is determination of attachment. Attachment माल लिजिए court ने कर दिया. Determination मतलब कब वो attachment खतम होगा? अगर माल लिजिए 57 में कहा नहीं क्या है तो 57 में कहा नहीं है कि माल लिजिए for the purpose of execution किसी court ने property को attach कर लिया है. समझने ध्यान से for the purpose of execution court ने किसी property को attach कर लिया है. लेकिन बाद में court इस execution की जो application इसको dismiss कर देता है अगर किसी current से. अगर किसी current वर्ष ये court इस execution की application को ही dismiss कर देता है तो इस attachment का क्या होगा? जो आपने for the purpose of execution कराया था उसके लिए लिखा है 57 में. जब court ये dismissal का order पास करेगा, इस application को जब dismiss करेगा, तो साथ में बता देगा कि भाईया वो जो property हमने attach करी थी, वो attachment continue होगा या नहीं होगा? अगर court बोलेगा कि continue नहीं होगा तो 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 रहन खतम attachment, अगर court बोलेगा कि continue होगा, तो court ये भी बताएगा कि कितने समय तक continue होगा? ये लिखा है 57 में. 57 में ये भी लिखा है कि अगर court ने isolated कोई order नहीं दिया, सिर्फ उन्होंने dismiss कर दी execution की application और attachment के regarding कुछ नहीं बोला, तो मान लिया जाएगा that the attachment has come to an end attachment will cease. तो इसके बाद आप सीधे आजाईए 82 पे, 82 के उपर आप एक subheading देख पा रहे होंगे, sale of immovable property, rule 82 के उपर आप sale of, अब हमने पढ़तो लिया कि decree के execution में property attach हो सकती है या property sale हो सकती है, उस sale का procedure क्या होगा? इसलिए जो section में मैंने आपको बताया था purchaser's title, वो इसलिए बताया था, कि जब property sale करी जाती है auction में, तो purchaser purchase तो करता है, लेकिन वो sale को absolute होने में समय लगता है थोड़ा, और इसलिए वो section हमने पढ़ा कि purchaser का title उसी दिन से होगा, जिस दिन उसने property purchase कर लिए, भले ही sale को absolute होने में टाइम लगा, क्यों लगता है वो समय, आईए वो कहानी देखते हैं, वो इधर दी होई है, सबसे पहले, rule 82 देखिए, what courts may order sale, कौन सा court sale order कर सकता है immovable property का, तो इसमें लिखा है, sales of immovable property and execution of decree may be ordered by any court, other than a court of small court, small court के अलावा कोई भी court, immovable property की sale कर सकता है, ये भी एक प्रीखा question है, कि कौन से वो court है, जो immovable property की sale नहीं कर सकते, for the purpose of execution, इसके बाद आजाए 84, 82 के बाद पढ़ना है, 84, this is important, deposit by purchaser and resale on default, जिस दिन भी purchase करेगा, purchaser, देखिए option के थुरू होता है, जिस दिन भी purchaser purchase करेगा, जो amount decide हुआ है, उसका एक portion उसे तुरंत देना है, तो देखिए 84 में लिखा है, on every sale of immovable property, the person declared to be the purchaser, shall pay immediately, after such declaration, a deposit of underline कर लीजे, 25% on the amount of his purchase money, जित्ते में भी उसने property खरीदी है, immovable, उसका 25% उसे तुरंत जमा कराना है, immediately जमा कराना है purchase करने पर, इसके बाद आगे लिखा है, on the amount of his purchase money, to the officer or other person conducting the sale, and in default of such deposit, the property shall forthwith be resold, और अगर वो आपने auction में जाके, hero बनके खरीद तो ली पैसे हैं नहीं लेगेना आपके पास, 25% आप जमा करना नहीं पा रहा है, और वहाँ जाके आपने खरीद ली property, तो ऐसे केस में, वो sale cancel करके, दोबारा resell करती जाएगी property, अगर आप immediately 25% जमा नहीं करा पाएंगे, तो इसके बाद 85 देखिए, ये भी important है, 85 में बताया है, बाकी का amount कब कराना है, जो अभी immediately तो 25% कराया, तो 75% कब होना है, और कितने दिन में और नहीं हुआ तो क्या, 85 देखिए, the full amount of purchase money payable, shall be paid by the purchaser into court, before the court closes, on the underline कर लीजे, on the 15th day, from the sale of the property, जिस दिन sale होई थी, 15 दिन के अंदर, बाकी का amount करा दीजे, immediately जब आपने property purchase करी है, 25% और अगले 15 दिन के अंदर, remaining amount, that is the 75% आपको जमा कराना है, 86 में लिखा है, इसके बाद, 86 में लिखा है, कि अगर आपने 15 दिन के अंदर, ये remaining amount, जमा नहीं कराया, तो बहुत भेटरीन खेलता कोट इधर, वो जो 25% जमा किया था, वो भी forfeit हो जाएगा, कहने का मतलब ये, क्या कोट को पसंद नहीं है, कोट का समय बेस्मत करी है, आप जीवन में खाली है, तो आप पहुँच गाए कि चलो देखें, पैसे आपके पास है नहीं, पहले दन आपने 25% इम्मीडिटली करवा भी दिया, पर्चेस करने के बाद, लेकिन 15 दिन में अगर आप बाखी कामाउंट पे नहीं कर पाए, तो बेटा, वो 25% भी कोट रख लेगा, कोट अपना खर्चा निकालेगा, उसमें से जो सेल करने को बाखी स्टेट गर्मेंट को देदेगा, कि जब टैश करो, और आपका पैसा 4 feet हो जाएगा, यह दार दखिएगा, यह 86 में, इसके बाद देखिए, सीधर आईए 89, इसके बाद आईए रूल, 89, so 89 में देखिए, यह application to set aside sale on deposit, अब इस sale को set aside कराया जा सकता है, तो जब बात बताईए, कौन होगा जो इस sale को set aside करायेगा, भाई साब execution of decree में, immobile property sale हो रही है, एक वक्ति है जिसने यह purchase कर ली है, amount amount deposit करा दिया, लेकर एक वक्ति आ रहा है, जो इस sale को set aside कराना चाता है, similar चीज़ अपनने, CRPC के section 84 में पढ़ी थी, अगर आपको याद हो, claims and objections against attachment, यहाँ sale में के बाद, वक्ति objection raise करने आ रहा है, यह वक्ति कौन है, कोई भी ऐसा वक्ति हो सकता है, जो उस property में interested हो, कोई भी ऐसा वक्ति, जो अपना interest claim कर रहा हो, immovable property में, वो आके set aside कराएगा, देखिए यह दर लिखा है, where immovable property has been sold and execution of decree, any person claiming an interest in the property sold at the time of the sale, or at the time of making the application or acting, for or on the interest of such person, may apply to have the sale set aside on his depositing in the code, तो कोई भी वक्ति जो उस property में interest claim कर रहा हो, आके set aside करा सकता है, लेकिन उसके लिए उसको कुछ deposit करना पड़ेगा, क्या deposit करना पड़ेगा, sales set aside कराने के लिए तो ए देखिए, for payment to the purchase, asalt equal to, underline कर लीजे, 5% of the purchase money, जिस वक्ति ने खरीदी है property, जित्ता उसने purchase money पे करा है, उसका 5% आपको पहले quote में जमा कराना पड़ेगा, तब आपका claim सुना जाएगा, कि आपका interest है उस property में, इसके बाद B, for payment to the decree holder, the amount specified in the proclamation of sale, as for the recovery of which the sale was ordered, कहने का मतलब decree का amount, जित्ता decree holder को लेना है, एक तो पहले तो आप क्या करा है, यह 5% purchase money का जमा कराईए, और इसके साथ साथ, जितने के decree है, जो amount है decree का, वो भी जमा कराईए, तब आपका claim देखा जाएगा, चीक, तो that is important, 89, इसके बाद 90 है, application to set aside sale, on ground of irregularity or fraud, this rule is also important, rule 90 is also important, rule 90 कोई भी आके करा सकता है, decree holder या कोई दूसरा, decree holder या purchaser, दोनों में से कोई भी, जिसने वो property purchase करी है, वो या फिर जो decree holder है, वो आके, इस ground पे इस sale को set aside करा सकते है, कि sale का जो procedure था, वो proper नहीं था, irregular procedure के थूँ ये काम हुआ है, ये कर सकता है decree holder या, या फिर purchaser of the property, दोनों में से कोई भी इस ground पे sale को set aside करा सकता है, कि जो sale का जो procedure था, वो proper नहीं था, ये है 90 में, इसके बाद 91 है application by purchaser to set aside sale, on ground of judgment data having no sellable interest, 91 में judgment data का एक और अधिकार है, जिसके ground पे वो sale को set aside करा सकता है, 91 में कौन करा रहा है, याद रखने है, judgment data करा रहा है, किस ground पे, sorry, purchaser करा रहा है, 91 में purchaser sale को set aside करा रहा है, इस ground पे कि जो judgment data है, जिसकी property बोलके आपने decree के execution में इस property को sale किया है, उस judgment data का तो कोई interest नहीं था इस property में, उसका कोई interest नहीं था, तो फिर आपने कैसे यह property बेज दी, इस ground पे purchaser set aside करा सकता है, that is 91, इसके बाद 92 important है, so rule 92 कि कैसे sale absolute होगी, sale went to become absolute और भी set aside, मैं brief कर देता हूँ 92 आपके लिए, sale absolute कैसे होगी, देखिए, या तो कोई claims आए होंगे, जैसा लिखा है 89, 90, 91 हमने पड़े, sale set aside करने के लिए कोई objection या claim आया, तो जब तक वो objection या claim सेटल नहीं होगा, तब तक ये sale absolute नहीं होगी, और अगर 89, 90 में कोई substance नहीं लगा, court को कोई substance नहीं लगा, कोई substantive नहीं लगा, उन्हें नहीं लगा कि ये sale set aside करनी चाहिए, in that case वो sale को absolute कर देंगे, अगर court को लगता है कि नहीं इसमें substance है, कोई वाक़ी एक व्यक्ति आया, जिसने अपना interest claim किया है उस property में, तो उस sale को set aside भी करा ला जा सकता है, दोनों में से कोई भी order pass हो सकते है 92 में, जमा करा दिया, फिर उसको 15 दिन का समय दिया गया, बाकी के 75% के लिए, फिर हमने समय दिया कि किसी को objection है, तो वो लिया हो, उसको हमने सुना, settle down किया, यह सब करने में समय लगा, इसलिए date of purchase और date of absolute of sale, किस दिन absolute हुई है, दोनों में difference है, लेकिन purchaser का title किस दिन से माना जाएगा, जिस दिन immobile property sale हुई है, उस दिन से purchaser का title माना जाता है, इसके बाद एक आखरी rule और इसमें mark कर लेजिए, that is 97, rule 97 और mark कर लेजिए, resistance और obstruction to possession of immobile property, ऐसा आपन ने section भी पड़ा है, यहाँ भी वो बात लिखी है, कि यहाँ जो पूरा execution में, अगर किसी वक्ती को property धिलाई गई है, immobile property, उसकी possession लेने में, अगर कोई वक्ती obstruction cause कर रहा है, या फिर resistance कर रहा है, उस possession को लेने में किसी वक्ती को, in that case, उसके against court action ले सकता है, यही बात इस rule में लिखी है, so rule 97 is also important, and that's all for this particular order, और इस तरीके से आपका खतम होता है, judgment, decree and execution of decree, सारे section हमने पढ़ लिए, इस से related, judgment and decree से related, उसके execution से related, बहुत सारे section हमने पढ़े, 36 to 74 के बीच में, जितनी important question बन सकते हैं, वो सब मेंने आपको बता दिये, इस particular order, murder 21 से 20 और 21, दोनों से जो pre के question बन सकते हैं, वो हमने देख लिया, और I hope आपको एक comprehensive, आउड़ा भी लग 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 सब चलता है, क्यों judgment आता है, उसके बाद decree अलग आती है, और decree के बाद execution अलग होता है, यह सब क्यों हो रहा है, I hope you have understood that as well, तो यह पूरा concept मेरे खाल आपके जहन में बैड गया है, अगर यह concept आपके जहन में बैड गया है, तो बेटा सबसे पहले तो इस video को कर दीजिए like, क्योंकि यह तो कता ही मतलब मतलबी हो रही है जंता, कि जैसा मैं अपने phone में देख पा रहा हूँ, तो यह बात comment में बता देना, और अगर चैनल सबस्क्राइब नहीं किया, तो वो कर लेना और bell icon प्रेस कर देना, चीक, तो यह जो 11 बज़े तक मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, इससे जो sleep cycle मेरी disturb हो गई है, क्योंकि मैं बहुत सात्रिक वेक्ति हूँ, जल्दी सो के सुबह उठने माला वेक्ति हुआ करता था मैं, आज कल अब यहां से office से घर जाके, सोने का momentum मनाने में समय लगता हूँ, और अगर ऐसी चीजें मुझे अपने वीडियो पर देखने को मिलती है, कि इतने लोग थे और like कितने कम है, और किसी ने comment करके ये भी नहीं बोला कि अच्छा लगा या बुरा लगा कुछ भी, तो फिर नीन दाने में थोड़ा समय और लग जाता है, इसलिए इतना तो आप करी सकते हैं, है ना, अगर आपको helpful लगा है ये तो, तो चलिए, आपका काम आप चालू होगा, इसके बाद इसके comments में बता दीजेगा कैसा लगा है, like कर दीजेगा और share भी कर दीजेगा और लोगों के साथ, if you feel, treat us beneficial, आपके भाई, बंदो, junior, junior, कोई कहीं किसी college में पढ़ रहे हैं, उनके semester में CPC और उनके सिर्पेस अगर CPC जा रहा है, तो इस वीडियो को उनके साथ share कर दीजे, इस पूरी series को उनके साथ share कर दीजे, आपके उन गरीबों का भी थोड़ा college में भला हो पाए, ठीक, चलिए, thank you so much for being here, good night everyone. अब आजाईए सारा order 22 की तरफ, order 22, और जैसा हमने पहले भी discuss एक बार किया है, जब हम लोग पहली class कर रहे थे, CPC की, उसमें मैंने आपको बताया था, कि ये जो chapter है, ये बहुत ही बहतरीन है, जैसा कि आप इसका नाम देख सकते हैं, order 22 का, death, marriage and insolvency of parties, तीन चीजों को एक साथ रखा गया है, इस order में, death, या तो आप मर जाईए, या तो insolvency of party, या तो आप insolven हो जाईए, या फिर आपकी शादी हो जाए, तीनों को बड़े वेतरीन तरीके से, इस CPC में equate किया गया है, इनका purpose कुछ अलग है, इसलिए इन चीजों को यहां साथ में रखा गया है, purpose यह है, इस पूरे order का, वो नहीं है जो आप समझ रहे हैं, वोगाले purpose के लिए ने equate नहीं किया गया है, इसलिए ने साथ में रखा गया है, क्योंकि इसके होने के बाद, अगर एक suit institute होता है और उसके बाद एक party की death हो जाती है तो उसका suit पे क्या impact होगा अगर एक suit institute होने के बाद एक वक्ति especially female की शाधी हो जाती है तो उसका क्या वक्ति अगर insolvent हो जाता है तो उसका impact क्या होगा इसको बताया गया है इसपूरे order में और इसको abitment भी कहा जाता है, abitment of suit, क्या suit end हो जाएगा, क्या एक party, जो कि उस कोई भी वक्ति, जो एक suit में party है, let him be plaintiff और defendant, अगर एक वक्ति party है यहाँ suit में, तो क्या उसकी death के बाद suit abit हो जाएगा, या फिर suit आगे continue होगा, ये सारी बातें इस particular order में हमें दिखनी है, उस यहाँ पर basically बताया गया है, चीक है, तो चलिए, order 22 पर आईए, क्या-क्या पढ़ना है, वो देख लेते हैं, कौन-कौन से rule important है, होता क्या है, meaning is abitment का, ये भी आप ज़रा, देख लेते हैं, so we are coming to order 22, है शिवानी, constitution की भी classes होँगी, constitution contract के बाद start होगा, contract की तल last class है, उसके दो जो GS के acts बचे हुए है, साथ आपके already playlist में है, दो बचे हैं, वो कराए जाएंगे, then contract will be started, I guess 23rd or 24th से contract आपका जो है, वो start हो जाएगा, probably 24th से contract आपका, sorry, constitution, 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 constitution आपका उदर start हो जाएगा, चीक, तो that will be started, there is, there is a change in that, पहले वो जो दो special arts बचे हैं, उनको cover कर रहा है, जो GS के लिए, के में जो नए add हुए है, उसमें से दो subject नहीं हुए है, जो आपको इस playlist में नहीं मिलेंगे, उनको पहले cover कराया जाएगा, then we'll be coming up with constitution after I am, चीक, के चलिए, यह जो अभी हम बात कर रहे हैं, यह commitment of suit की कि अगर एक party की death होती है, तो उसका क्या impact होगा, सबसे पहले देखिए, इस order में rule 1 से लेके, rule 4 तक यह बताया गया है, कि अगर किसी व्यक्ती की death होगी, तो इस case में क्या होगा, so rule 1 से 4 important है यहां, मैं लिखते जाता हूँ और आपको उसकी summary बताते जाता हूँ, rule 1, rule 2, rule 3 and rule 4, यह चारों के चारों important है, अब इस concept को थोड़ा समझना पड़ेगा हमें, जो अगर एक party की death हो जाती है, suit institute होने के बाद, अगर एक party की death हो जाती है, तो क्या suit abate होगा, rule 1 कहता है कि अगर right to sue survive करता है, अगर right to sue अभी भी exist करता है, in that case, suit जो है वो abate नहीं होगा, the death of a plaintiff or defendant shall not cause the suit to abate if the right to sue survives, अगर right to sue survive कर रहा है, तो suit abate नहीं होगा, suit abate नहीं होगा, तो क्या करेंगे, by legal representative को लाके replace करेंगे, बंदे की death होगा, यह party की death होगा, यह होगा, क्या, उसका legal representative replace हो जाएगा, अगर suit ऐसा है, which cannot, where the right to sue doesn't survive, cause of action survive भी नहीं करता, अब देखना, एक बात इदर समझना, इस chapter को अगर आपको अच्छे सा समझना है, बना आपको पहले भी CPC पढ़ाने के लिए कई चीज़े यह बताई है, कि आपको थोड़ा सा substantive laws का भी knowledge होना चाहिए, तब ही कुछ ऐसे concept हैं, जो आप CPC के समझपाएंगे, इसके लिए आपको कुछ substantive laws का knowledge होना चाहिए, substantive laws में यह बात बताई गई है, कि कब एक party की death हो जाएगी, तो right to sue survive होगा या नहीं, CPC से सिर्फ इतना बताता है आपको, कि अगर right to sue survive कर रहा है, तो suit abit नहीं होगा, 1 से लेके 4 तक सब में यही बात बताईए, चाहे plaintiff की बात करिए, अगर उसके death होने के बाद भी right to sue survive करता है, तो the suit will continue, अगर right to sue survive नहीं करता है, the suit will come to an end, किसी defendant की death हो गई है, अगर उस defendant की death होने के बाद भी right to sue survive करता है plaintiff का, अगेंस the remaining defendant, तो suit continue करेगा, और otherwise, अगर वो continue नहीं कर सकता है, तो in that case, उस defendant के legal representative को लाके suit में पार्टी बनाया जाएगा, उसके बाद suit continue होगा, तो देखिए, एक एक करके rule को थोड़ा सा समझ लेते हैं, बहुत ज़्यादा detail में मैं नहीं जापाऊंगा, क्योंकि substantive law से आपको ये बात समझनी पड़ेगी, कि कब right to sue survive करता है, कब नहीं करता, लेकिन एक basic understanding, क्योंकि ये provision हम पढ़ रहे हैं इस order के, उसके लिए basic understanding ज़रूरी है, कि right to sue survive करेगा, कब नहीं करेगा, कुछ basic examples हैं, मैं आपको ये बात समझाँगा, तो सबसे पहले rule 1 में, simply हमने देखा कि, death से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अगर right to sue survive कर रहा है, rule 2 देखिए ज़रा, procedure where one of several plaintiffs or defendants die and right to sue survive, अब rule 2 आपको बता रहा है, जहाँ one of several plaintiffs or defendants die and right to sue survive, वो अलग-अलग 2-3 plaintiff हैं, और rule 2 में बताया है, rule 3 कहता है, procedure in case of death of one of several plaintiffs or of sole plaintiff, multiple plaintiff है, किसी एक plaintiff की अगर death हो गई, तब क्या होगा, बाकी लोगों का किस case में suit continue करेगा, और 4 सिमिलर बात करता है defendant के context में, अलग-अलग multiple defendant है, किसी एक की death हो गई, तो कब suit continue करेगा, कब legal representative को आपको लेखिया आना, यह सा माई लीजिए, जहाँ sole plaintiff and sole defendant है, एक plaintiff है, इसने एक suit file इता है against defendant D, अब अगर मान लीजिए इस suit को file करने के बाद, इस plaintiff की death हो जाती है, आगर यह suit file करने के बाद, plaintiff की death हो जाती है, और death होने के बाद भी right to sue अगर survive कर रहा है plaintiff का, यह भले ही मर गया है, लेकिन right to sue survive कर है in that case suit abit नहीं होगा और इसकी जगे legal representative को ले आएंगे इसकी जगा कौन आ सकता है legal representative आ सकता है suit इस बात से abit नहीं होगा कि ये sole plaintiff था और ये मर गया अगर right to sue survive कर रहा है in that case same होगा defendant के साथ माल लीजे plaintiff जिन्दा है लेकिन defendant की death हो गई है अब इस case में defendant की जगा legal representative को लाया जा सकता है अगर right to sue survive कर रहा है after the death of defendant तो defendant की जगा किसको ले आएंगे legal representative को ले आया जाएगा और इस defendant को substitute कर दिया जाएगा by legal representative अब एक example इसका आप ये समच सकते हैं sole defendant के case में जैसे मान लेजे आप सब जानते हैं suit for specific performance specific performance का suit अगर अगर specific performance किसी ऐसी चीज़ की है जिसमें कोई artistic चीज है या कोई individual personal skill की अगर कोई चीज़ है तो specific performance का जो cause of action है वो सिर्फ उस व्यक्ति की अगेंस होता है किसी और की अगेंस नहीं उसके legal representatives की अगेंस नहीं ये सब बाते कहां से पता चलेंगी आपको मैंने कहा substantive law CPC इसकी बात नहीं करता CPC न तो बस सिर्फ ये लिख दिया है कि अगर आपका right to sue survive कर रहा है तो continue कर ये नहीं कर रहा है तो legal representative को लाना पड़ेगा इस तरीके की बात CPC ने बस इतना बताया वो ये नहीं बताएगा कि कहा right to sue survive करेगा आप एक example ये समझ सकते हैं contract act में भी ये चीज़ मिल जाएगी specific relief act में भी आपको ये चीज़ मिल जाएगी कि मान लीजिए अगर कोई personal skill से related काम है उसका अगर contract था और अगर मान लीजिए इस व्यक्ति की death हो गई है और फिर अगर आप specific performance का अगर suit है तो आप बताईए क्या specific performance legal representative के अगेंस्ट आप claim कर सकते हैं क्या उस case में specific performance claim करने का suit क्या exist करता है after the death क्या वो right to sue exist करता है specific performance का after the death of that person नहीं नहीं करता है ऐसे case में suit abit हो जाएगा लेकिन अगर damages का suit है अगर मान लीजिए damages claim करने का suit है तो बिल्कुल right to sue survive करता है damages आप legal representative से claim कर सकते हैं उस case में एक application देखे LR को ले आएगे अगर आप damages claim करना चाहते हैं वो कर सकते हैं उस case में आप क्या करेंगे legal representative को party बना देंगे बात करते हम प्लिंटिफ की application पे हो ज single plaintiff single defendant की बात सेम चीज़ अप्लाए होती है multiple पे भी अगर मान लीजिए there are multiple plaintiffs and multiple defendants अब देखे एक बात समझना अगर मान लो यहाँ पर multiple plaintiffs है P1 है P2 है P3 है तीन plaintiff है तीनों ने मिलके suit file किया किसके against D के against defendant rule 3 की बात कर रहा है अब जो मैं आपको बताने जारा हूं rule 3 चीज़ को बता रहा है तीन अलग-अलग plaintiff है तीनों ने मिलके suit file किया है D के against अगर मान लीजिए इन में से एक बंदे की death हो जाती है किसकी इस P3 की अगर death हो जाती है अब यह देखा जाएगा कि क्या इन दोनों का P1 और P2 का individually alone क्या इनके पास right-to-sue survive कर रहा है क्या इनके पास अधिकार है कि बिना P3 के यह suit file कर सकते है इसके against यह कहां से पता चलेगा सब्स्रेंट डेवलों से पता चलेगा अगर यह right-to-sue survive करता है इन दोनों में alone अगर सिर्फ इन दोनों में वो right-to-sue survive करता है in that case यह suit continue हो जाएगा और अगर इन दोनों में वो right-to-sue survive नहीं करता है in that case क्या तिया जाएगा इस P3 की जगे लाया जाएगा इसके legal representative को उसको add किया जाएगा तब suit continue होगा क्योंकि इन दोनों के पास अकेले अधिकार नहीं है right-to-sue survive नहीं कर रहा ऐसे case में आपको क्या कर करना पड़ेगा जो just plaintiff की death क्योंकि तीनों साथ में ही suit file कर सकते हैं ऐसे case में हमें क्या करना पड़ेगा इसको लाना पड़ेगा LR को replace करना पड़ेगा उसको आपको party बनाना पड़ेगा तब continue होगा otherwise नहीं होगा I hope that is clear yes or no समझ माया same applies to defendant the same exactly same applies to defendant defendant के case में देखी जरा क्या होगा अगर मानलीजिए एक प्लेंटिफ है पी पी ने मानलीजिए एक suit file करा है पी ने मानलीजिए एक suit file किया है अगेंस्ट D1, D2 and D3 तीन defendant है multiple defendant है इसमें आप मानलीजिए इसके death हो जाती है D3 की अब यह देखा जाएगा कि क्या प्लेंटिफ का जो राइट है राइट उस्यू है वो क्या इन दोनों के अगेंस्ट भी रहता है क्या यह इस के पास अधिकार है कि दोनों को इंडिविज्विजुली यह लिखा है आपका रूल 4 में तो दोनों की यह बात है आप यह कहानी कि कहां राइट उस्यू सर्वाइब करता है कहां नहीं करता जैसा मैंने कहा इसके लिए आपको जाना पड़ेगा कहां सब्सेंटेव लॉज की तरफ एक एक एक्जाम्पल में आपको इसका कॉंट्राक्ट एक का बता दू ना से शायद आप थोड़ा यह कनेक कर पाएं कि कहां राइट उस्यू आपका एक्जिस्ट करता है कहां नहीं आपने पड़ा होगा कॉंट्राक्ट एक्ट में कि कहां राइट उस्यू सर्भाइब करता है कहां नहीं मैं आपको रिकॉल करा देता हूँ उन प्रोविजन में क्या लिखा है जहां पे अब 42 कहता है जहां भाईस आप जॉइंट प्रॉमिसर थे मान लीजिए ए ने बी ने और सी ने तीनों ने मिलके एक प्रॉमिस किया थ किसको डी को कि तेरे को हम 60,000 रुपे देंगे अब Indian contract act ये कहता है section 42 ये कहता है Indian contract act का कि अगर मान लिजिए इसकी death इन में से अब डी का जो अधिकार है वो कैसा दिया है substantive law में कि डी चाहे तो पूरे 60,000 जहां ये joint promisors है डी चाहे तो पूरे 60,000 सिरफ A से ले सकता है सिरफ B से ले सकता है, C से ले सकता है, या तीनों से collectively ले सकता है, वो जिससे चाहे उससे claim कर सकता है, ऐसे किस में अगर मान लिचे, उसने तीनों के against claim किया, और C की अगर death हो गई, तो अब आप बताईए क्या D का, A, B के against right to C survive करेगा, yes, क्योंकि वो तो एकसा भी मान सकता है, ये अ क्या है, आपका right to C survive कर रहा है, इन दोनों के against भी, independently, तो the suit will continue, LR को replace करने की जरुवत नहीं पड़ेगा, I hope that is clear, yes or no, इक बार लिखके बता दीजिए कि सामझ आए कि ने, ये मैं आपको example बताना चाह रहा हूँ, कहा right to C survive करेगा, का नहीं करेगा, and I hope that is clear to everyone, ये आपको मे right proper दे दिया है, कि वो जिस से चाहे मांग लें, लेकर अगर आप उसी में section 44 पढ़ेंगे, dissolution of joint right की बात करते हैं, dissolution of joint liability joint right, दोनों दिये हैं 42 और 45 में, अब अगर मन लीजिए, promise है, मन लीजिए, A में एक promise किया, कि भाई साब मैं 60,000 रुपे दूँगा, किसको, B को, C को और D को, इन तीनों को 60,000 रुपे देने का promise किस ने किया है, A ने किया है, कि तुम तीनों को मैं 60,000 रुपे दूँगा, अब Indian contract act ये कहता है, कि अगर मन लीजिए, यहाँ D की death हो जाती है, तो क्या B और C के पास अधिकार है, A से 60,000 मांग लेने का, क्या B और C, individually या alone क्या अधिकार रखते हैं, सुट फाइल करने का, A के against, as per the substantive law, as per the Indian contract act, बताईए ये सौर मों, क्या B और C के पास ये अधिकार है, कि वो individually मांग सकते हैं, A से ये दोनों collective भी मांग सकते हैं, विदाव दी, तो इसके लिए आपको जवाब मिलेना Indian contract act के section 45 में, और वो कहता नहीं, इनके पास अधिकार नहीं है, जब ये plaintiff बनेंगे, इस case में आप समझना, जब ये तीनों plaintiff बनेंगे, कौन-कौन बनेगा plaintiff आपका, तो B, C और D, जब ये तीनों suit file करेंगे against A, और आप इसमें, अगर मान लीजिए, D की death हो जाती है, तो क्या B और C के पास अधिकार है, कि बिना, D के representative को बोल या इधर पर आपको लाना पड़ेगा LR, आप individually claim नहीं कर सकते, हाँ, जहाँ प्रॉमिसर multiple थे, वहाँ प्रॉमिसी के पास अधिकार है कि कि किसी एक से claim का दे, लेकिन जहाँ multiple प्रॉमिसी है, तीनों को प्रॉमिस किया था, एने कि तुम्हें 60,000 दोंगा, यहाँ ये दोन LR को एड किया जाएगा, बस यही बातें, रूल बन से रूल फूर तक आपको मिलेंगी, और इनके समझ में ना आने का, ना आप आने का जो कारण है में, वो मुझे लगता है substantive laws की कम clarity, जैसे family law में भी आपको बहुत जगे ही सब मिल जाएगा, कहां co-personer है, तो उनके क्या rights हैं, कहां साथ में claim करना है, कहां individually claim कर सकते हैं, वो सारी बातें आपको substantive law में समझाएगे, कहां collectively करना है, कहां individually, just to understand that this topic मेरा आपको एक example बताया, जी, तो I hope that is clear, याद क्या रखना है इदर, suit abate कब नहीं होगा, when right to sue survives, अगर right to sue survive करता है party की death के बाद, तो suit abate नहीं होगा LR को replace कर लिया जाएगा, LR को ले आएंगे as a party और suit abate नहीं होगा, अगर आपका right to sue survive कर रहा है, in that case, so I hope that is clear, all right, और उसके बाद mark करिये जड़ा pre के दूसरे सवाल, यहां से तो देखो, simple rule में से कुछ आप से पूछा जाता है, number general ही नहीं पूछा जाता है, एक से चार का सिर्फ यह पूछा जाता है कि कप suit abate होगा company, और जैसा मैंने आपको कहा था कि CPC अपन सिरफ याद नहीं करेंगे, कि right to sue survive करेगा तो suit will not abate, मैंने आपको कहा था, थोड़ा अपन समझेंगे भी, बस उतना ही मैं आपको समझा रहा हूँ कि मैं बस समय उतना ही, बाकि है य Rule 4 API, this is very important, Rule 4A देख लिए इसके बाद, procedure where there is no legal representative, हम माल लेचे, suit को continue करने के लिए legal representative की जरुरत है, बिना legal representative की suit continue नहीं हो सकता, क्योंकि right to sue survive नहीं कर रहा है, जितने remaining parties है, जो भी remaining plaintiff है, remaining defendant है, उनमें right to sue survive नहीं कर रहा है, LR को लाना जरूरी है, लेकिन जो बैक्ती deceased है, जिसकी मृत्य हुई है, जो मरा है, उसका कोई LR ही नहीं है, ऐसे case में क्या करेंगे, यह दिया है 4A में, यहां से primary question आता ही, बहुत important है, कि जहें LR नहीं है, वहां कौन आएगा, यह एक officer है court का, इसका नाम कई बार problems में पूछा जा चुका है, if in any suit, it shall appear to the court that any party who has died during the dependency of the suit as no legal representative, वोई legal representative नहीं है, उसका जिसकी मृत्य हुई है, the court may on the application of any party to the suit proceed in the absence of a person, absence में भी proceed कर सकती है, representing the state of the deceased person, अगर कोई नहीं है तो absence में भी proceed कर सकती है, और लिखाया आगे, और may, underline कर लीजिए, और may, by order, appoint the administrator general, or an officer of the court, for such other person as it thinks but to represent the skill, या फिर किसी वक्ति को appoint कर देग किसको कर सकती है, administrative general को या किसी दूसरे officer of court को appoint कर सकती है as legal representative of that deceased person, जो उसकी property, क्योंकि मर गया विक्ति property तो होगी न, उसकी उसको manage कर लेगा, उसमें से जो linden होगा, वो हो जाएगा, इसे लिए 4A में ये बताया गया है, this is very important, इसके बाद जो important rule है, जहां से question आता है, वो very important, अगर आप से कोई rule पूछा जा सकता है, इस particular order में तो वो है rule 6, और इसमें ये बात, इसका concept भी पूछा जाता है, rule 6 basically है, क्या no abatement by reason of death after hearing, अगर एक party की death होई है, hearing complete हो गई है, लेकिन अभी judgment pronounced नहीं हुआ है, इस बीच में अगर किसी party की death होई है, तो इसका कोई impact नही है, रूल 6 में, notwithstanding anything content in the foregoing rules, whether the cause of action survives or not, इससे मतलब नहीं है, cause of action survive कर रहा है, नहीं कर रहा, अगर hearing complete हो गई है, उसके बाद किसी की death होई है, तो इस बात का कोई impact नहीं होगा, there shall be no abatement by reason of the death of either party between the conclusion of the hearing, between the conclusion of the hearing and the pronouncement of the judgment, but judgment may in such case be pronounced notwithstanding the death and shall have the same force and effect as if it had been pronounced before the death, judgment वैसे ही प इस बात का कोई impact नहीं होगा, कल भी हमने देखा था कि जैसे hearing complete होगी, या तो at once judgment pronounce हो सकता है, जरा comment box में तुरंद मुझे ये बता दीजिये, कि अगर at once नहीं हुआ है, तो कित्ते दिन के अंदर किया जाना चाहिए judgment pronounce, पहली limit क्या है, court के उपर, क्या कुशिश होनी चाहि है, कित्ते दिन में judgment pronounce होना चाहिए, अगर at once नहीं कर रहे है, hearing complete होने के बाद, बताओ भाई, 30 days, that's correct, 30 दिन में होना चाहिए, अगर 30 दिन में हो पा रहा है, extra ordinary situation है, तो कित्ते दिन, अगर 30 दिन में हो पा रहा है, in that case, कुछ है क्या, अगर मान लेजे, 30 दिन में नहीं हो पा रहा तो, तिर कुछ है क्या, correct, 60, correct, और judgment pronounce होने के कित्ते दिन के अंदर decree रहा होनी है, जरा भो भी बता दू, क्योंकि यही सब question आने है, judgment decree execution से बहुत question है, तो judgment pronounce होने के बाद कित्ते दिन में होगा, decree रहा होनी चाहिए, 15 दिन, that's correct, correct, और जरा यह भी बता दो, कि डिक यह भी बता दीजिए, तो decree पे जो date डाली जाती है, correct, तन्वीर, judgment की date डाली है, जो judgment की डाली है, वो ही होगी decree पे, correct, चलिए, good, revision कर रहा है इसका मतलब आप, और जो subjects complete होते गए हैं, उनके test available है, आप पे, देते जाओ, उनको, उनको देते जाईए, और full-fledged अगर आपक judgment, pronouncement से पहले, तो कोई फरक नहीं पड़ेगा, इसके बाद देखिए, 7, अब आईए, roll 7 पे, क्योंकि हमने इसमें क्या-क्या देखा, इसमें था death, marriage और insolvency, अब marriage का impact देखेंगे, death का देख लिया हमने, death में क्या impact होगा, कब suit abate होगा, जब right to sue survive नहीं करेगा, तम abate हो इसके लाबा, roll 7 में यह भी लिखा है, कि अगर मान लीजिए, female party की शादी हो गई है, अगर by law husband liable है for the debts of the wife, वाइफ ने जो उधार उधार ले रखा है, उसके लिए अगर husband liable है, in that case, जो भी decree आईगी, वो husband के against भी execute हो सकती है, यह लिखा है, यह कैसे पता चलेगा, यह आ होते हैं, वहाँ से पता चलेगा कि husband के against अधिकार होया या नहीं, यह wife के debt है, उस case में husband के against claim किये जा सकते है या नहीं, यह पता चलेगा आपको personal law से, देखिये 7, the marriage of a female plaintiff or defendant shall not cause the suit to abit, शादी होने से suit abit नहीं होगा, but the suit may not standing be proceeded with, to judgment and, judgment किया जाएगा and, where the decree is against a female defendant, अगर defendant female है, उसके against decree आई है, it may be executed against her alone, सबसे पहले general बात ने की है, अगर female के against, वो defendant है और उसके against decree आई है, in that case, उसके अकेले के against ही execute किया जाएगा, लेकिन इसका जो sub rule 2 है, वो कहता है, where the husband is by law libel for the debts of his wife, the decree may with the permission of the court be executed against the husband, लेकिन अगर by law wife के debt के लिए husband libel होता है, तो ऐसे case में यह जो defendant wife के against decree आई है, यह उसके husband के against be execute करी जा सकती है, husband के against be execute करी जा सकती है, तो कल भी मैने आपको एक बात बताई थी, यह जो बहुत सच दच के बक्री मग्री मेट के जो गड़के दूला बनते हैं, उनके लिए course शुरू करने के बारे में मैं विचार कर रहा हूं, प् चला आप liable है wife के डेट के लिए बाद में डिकरी आ रही है, और इतने पैसे चले जा रहा है और उस डिकरी के execution में, जिस वग्यी और बेंड बाजे के सांथ बारात लेके रहे हैं, उनका payment नहीं कर पारा है, बाद में वो अलग मार रहा है पर आके, इसलिए मुझे लगता ह बहुत जरूरी है, ऐसे भावी दूलों के लिए, एक कोर्स चलाना, प्री वेडिंग लॉग क्लास इसके नाम से, और शायद चल दी उस रहे हैं, या उक्तर प्रदेश के पट लें जारा, फिर इन साधी वालों को देखेंगे, इसके बाद आईए, रूल एट पे, तो अगर हस्बेंड, वाइफ के लिए लाइबल होता है, लेकर अगर मानलीचे बाई लॉग हस्बेंड अपनी वाइफ की प्रपरटी के लिए अंटाइट होता है, अगर उसमें उसका अदिकार होता है, तो वो खुद एक्जेक्यूट भी करा सकता है, ये धान दखियेगा, इ plaintiff insolvent हो गया तो क्या suit abit हो जाएगा तो जनरल बात ही है कि जनरल ही नहीं होता उसके लिए conditions है यह जानना बहुत जरूरी है इसको समझ येगा जरा यहां से भी questions आते हैं the insolvency of a plaintiff in any suit which the assignee or receiver might maintain for the benefit of his creditors shall not cause the suit to abit बले plaintiff insolvent हो गया है लेकिन अगर assignee या receiver उसको continue कर सकते हैं in that case suit abit नहीं होगा किस condition में abit होगा जब यह assignee और receiver अपनी duty fulfill नहीं करेंगे वो court में जो cost loss जमा करानी है वो नहीं कराएंगे आगे देखिए unless such यह बहुत important है इधर से question आता है unless such assignee or receiver declines to continue the suit अगर मान लीजिए अब हम किसकी बात कर रहे हैं plaintiff की जिसने suit file किया वह insolvent हो गया तो क्या उसके बहाब पर suit continue किया रहा सकता यस उसके जो भी assignee या receiver है वो continue कर सकते हैं कब suit abit होगा अगर वो खुद मना कर दें सच assignee or receiver declines to continue the suit अगर वो continue करने को मना कर दें या फिर को समझें कही बार क्या होता है जैसे मान लीजिए आप suit file करने गए मैंने पहली बताया court के समय से ज्यादा कुछ important नहीं है आप free हो सकते है जी वन में court नहीं है तो जब आप दिना plaintiff court में suit file करने जा रहे हैं तो हो सकता court को लगे कि भाई आप ऐसे plaintiff हैं जिससे अभी हमें security पता चला आपने defendant के again suit file करा वो defendant आया अपने को defend किया suit decide हुआ और बाद में अगर court को लगता है कि अब plaintiff से cost पे करवानी चाहिए defendant को यह concept अपन पहले ही समझ चुके हैं हो सकता है ऐसा find out करे court end में कि भालतू का suit था defendant को जबरजस्ती सताया गया है तो plaintiff से cost दिलबाई बाद में पता नहीं है भगना जाएगे यह cost दे पाए कि defendant को तो यह सता ले suit file करके लेकिन उसका पता नहीं cost दे पाए लाकिन किसे लिए court पहले ही court plaintiff से पहले ही security मान सकती है for payment of cost कि भाई यह तुम ऐसा पर हो पहली कुछ security रग दो जाए क्योंकि बाद में तुम बग cost नहीं देंगे या ऐसा अंदेशा है कि आप दे नहीं पाएंगे वह पहले security भरवा सकता है अब क्योंकि व्यक्ति plaintiff जो है वह इंसॉल्वेंट हो चुका है plaintiff जो है इंसॉल्वेंट हो चुका है तो court assigne receiver को बोलेगा पहले security रख दो आप कि कल को आपका suit भरजी निकला तो procedure where assignee fails to continue suit or give security अगर मान लिजे वो continue नहीं कर पाता है security security नहीं दोता है in that case suit will come to end where the assignee or receiver neglects or refuses to continue the suit and to give such security within the times to order the defendant may apply the defendant may apply for the dismissal of the suit on the ground of the plaintiff's insolvency and the court may make an order dismissing the suit and after regarding to the defendant the cost which he has incurred in defending the same to be proved as a debt against the plaintiff's state तो मान लिजे अगर ये जो assignee है plaintiff ने suit file किया और suit file करने के बाद वो plaintiff during the dependency of suit वो plaintiff क्या होगा तो जनरल प्रोविजन तो ये कि अपने आप suit अबेट नहीं होगा अगर उसके जो assignee ya receiver है उस insolvent के assignee receiver क्या करते है जो विक्ति insolvent हुआ है उसके पास जो भी property कुछ बचे भाई insolvent का मतलब क्या होता है कि आपकी liabilities आपके assets से ज्यादा हो गई है देना ज्यादा है receive कम करना है लेकिन अगर कुछ receive करने को बचा है तो उसके लिए एक person appoint किया जाता है जो वो receive करेगा और आपके जो creditor है जिनसे आपने ले रखा है जिनको आपको पैसा pay करना है उनको थो तो suit में come to an end suit dismiss हो सकता है और आपको security furnish करनी पड़ेगी for payment of cost अगर यह आपने नहीं किया तो defendant एक application दे देगा court में किसाब यह assigne receiver करना नहीं चाह रहे है continue या फिर इनोने security नहीं दिये for the purpose of cost और इस ground पे court dismiss कर सकता है suit को I hope that is clear to everyone yes or no समझ मैं रहा भीया क्या चल रहा है यह क्यों यह assigne receiver की बाद चल रही है क्या security for cost I hope that is clear see चलिए इसके बाद आजाए यह 9 effect of abitement or dismissal this is also important 9 is very important 9 is very important effect of abitement or dismissal where a suit abits or dismissed under this order underline कर लीजे अगर एक suit abit हुआ है या dismiss किया गया है underline कर लीजे no fresh suit shall be brought on the same cause of action अगर इस order में suit abit हो गया है या dismiss कर दिया गया हो तो fresh suit नहीं लाया जाएगा same cause of action पे this is very very important इसका sub-rule तू कहता है the plaintiff or the person claiming to be the legal representative of our diseased plaintiff और the assignee or the receiver in the case of an insolvent plaintiff में apply for an order to set aside the abitement or dismissal जो भी वक्ति है जो प्लेंटे वया उसके जो assignee है receiver है insolvent के या party जो मर चुकी है उसके legal representative वो चाहें तो इस order को set aside इस abitement के order को या फिर इस dismissal के order को set aside करा सकते हैं माल लीजिए court में आपने समय पे security furnish नहीं करी असाइन या receiver ने और court में क्या करा dismiss कर दिया इस dismissal के order को बाद में अगर वो आतने किसा आप security ले लो उस समय नहीं कर पाए थे आप कर दे रहे हैं तो इस court जो है अगर उसको आप satisfy कर देंगे for sufficient reason तो वो set aside कर सकता है उस dismissal को और suit को continue कर सकता है उस abitement के order को भी अगर बाद में legal representative आता है इसके बाद 11 भी देखिए important है for problems rule 11 बस इतना अधान रखना है कि 11 में है क्या application of order to appeal appeal पर apply होता है या नहीं यह और जो 12 है 12 भी important है इसका rule 12 भी important है execution जो proceedings है उस पर applicable है या नहीं इसके बारे में 11 और 12 कहते है तो 11 देखिए in the application of this order to appeal so far as maybe the word plaintiff shall be held to include an appellant and the word defendant or respondent मतब जो plaintiff लिखा है उसकी जगे अपन appellant मान लेंगे जहाँ appeal की बात चल रहे है और defendant की जगे respondent मान लेंगे उसमें ये दो parties होती है when it comes to appeal appeal पे ये apply होगा ये जो order है ये appeal पे apply होता है ध्यान रखिएगा बट इसका जो rule 12 है वो कहता है कि execution की जो proceedings होती है जिसके बारे में कल हमने पड़ा था execution की जो proceedings है उस पे इस order का rule 3, 4 और 8 rule 3, 4 और 8 applicable नहीं है execution proceedings पर ये ध्यान रखिएगा 11 और 12 important है तो ये होगे आपका order 22 which is abitment और किन-किन cases में ये बताता है कि suit के साथ क्या होगा suit abit होगा या नहीं होगा तो death, marriage or insolvency of a party के बारे में बताता है सबसे पहले हमने death के बारे में देखा फिर female party की शादी होती है उसका क्या impact होगा वो देखा और हमने देखा कि अगर plaintiff insolvent हो जाएगा in that case क्या होगा जी तो यह सारी बते यहां दी हुई है and I hope that is clear थोड़ा बात concept भी आपके समझ में आया है कि यह सब चल क्या रहा है इसके बाद आ जाईए अगले order की तरफ that is order 23 this is also very important withdrawal बहुत important है order 23 देखिए इस order 23 में हमें क्या क्या पढ़ना है order 23 का नाम है withdrawal and adjustment of suit withdrawal and adjustment इसमें basically हम तीन चीज़ें पढ़ेंगे इस order में इसमें हम पढ़ेंगे abandonment abandon मतला छोड़ देना कुछ नहीं क्या आपकी खब suit abandon हो जाएगा दूसरा पढ़ेंगे withdrawal कि जिसने फाइल क्या है वो withdraw कर सकता है तो withdrawal पढ़ेंगे और इसके बाद तीसरे चीज़ जो हमें पढ़ना है compromise कि parties ने किसी lawful agreement से आपस में compromise कर लिया तो court क्या करेगा court दोनों party को बुलाएगा और उस agreement के हिसाब से decree draw करके suit खतम कर देगा तो basically इस order में आपको तीन चीज़ें बताई गई है abandonment withdrawal और compromise यह तीनों इस order में हमें पढ़ना है कौन-कौन से rule important है वो में यहाँ लिखते जाओंगा सबसे पहले इसका rule 1 देखिए यह तो बहुती ज्यादा important है और इदर से कफी question आते है इसमें दो चीज़ें बताई गई है abandonment बताया गया है और withdrawal बताया गया है compromise के लिए separate rule है rule 3 इस rule 1 में क्या क्या मिलेगा आपको abandonment और withdrawal तो देखिए rule 1 withdrawal of suit or abandonment of part of claim at any time after the institution of a suit the plaintiff may as against all or any of the defendants abandon his suit or abandon a part of his claim पूरा suit abandon कर सकता है या कोई पार्ट छूड़ सकता है यह ठीक है नहीं चाहिए जाओ एस करो that is abandonment यह काम कर सकता है लेकिन इक बार आपने abandon कर दिया तो फिर दुबारा fresh suit नहीं लापा होगे provided that where the plaintiff is a minor यह proviso भी important है minor के case में suit का abandonment खुद से नहीं होगा क्योंकि minor खुद suit file नहीं करता वो आप आगे के order में पढ़ेंगे minor के behalf पे suit file किया जाता है by next friend कोई एक दूसरा person जो competent है वो suit file करता है उसको केते है next friend तो अगर next friend ने suit file किया तो वो खुद से abandon नहीं कर सकता बिना permission of court के वो abandon नहीं कर सकता यह proviso लिखा है provided that where the plaintiff is a minor or other person to whom the provisions contained in rules 1 to 14 of order 32 extend neither the suit nor any part of the claim shall be abandoned underline कर लीजे चाल वी abandoned without the leave of the court बिना court की permission से abandon नहीं किया जाएगा check in this case इसके बाद देखिए sub rule 2 अब sub rule 2 बात करता है कि अगर यह आपको application देना है तो effort पर देगा next print बहुत important नहीं है इसका sub rule 2 बहुत important नहीं है sub rule 1 important है क्योंकि यह बात करता है abandonment की और sub rule 3 बहुत important है क्योंकि यह बात करता है withdrawal की sub rule 3 बताएगा withdrawal के बारे में कोई भी for procedural हमने CPC में अभी तक बहुत सारी ऐसी चीज़ें पढ़ी है जो अगर आपने comply नहीं करा तो suit आपका dismiss हो सकता है तो किसी भी ऐसे formal defect की वज़े से अगर court को लगता है कि suit dismiss anyways हो सकता है ऐसे case में court permission दे सकती है plaintiff को कि भाया तू withdraw कर ले तो suit withdraw कर ले देखो एक बात जान रखना अगर आपने abandon किया है suit या कोई part of the claim तो दुबारा claim नहीं कर पाऊगे दुबारा suit file नहीं कर पाऊगे लेकिन अगर आपने with the permission of court withdraw किया है with the permission of court अगर आपने withdraw किया है in that case आप fresh suit ला सकते हैं court का permission देता है in cases में तो A है abundance any suit or sorry that a suit must fail by reason of some formal defect और B है that there are sufficient ground for allowing the plaintiff to institute a fresh suit for the subject matter of a suit or part of a claim अगर court को लगता है कि sufficient reason है कि plaintiff को एक मौका दिया जाना चाहिए fresh suit file करने का in that case also the court make your permission to the plaintiff कि ठीके तुम withdraw कर लो और दुबारा suit ले आना आगे लिखा है it may on such terms as it thinks but grant the plaintiff permission to withdraw from such suit or such part of the claim underline कर लिजे with liberty to institute a fresh suit ये जो withdrawal with the permission of court किया जाएगा इस case में court उसको liberty देगा क्या liberty देगा liberty to institute a fresh suit in respect of the subject matter of such suit और such part of उसी subject matter के respect में आप fresh suit ले आईए ये liberty के साथ withdraw करने की permission court देगा इसके बाद सब rule 4 देखिए where the plaintiff abundance any suit or part of claim under sub rule 1 अगर आपने abandon किया है suit या फिर और भी withdraw from a suit or part of a claim underline करिए without the permission referred to in sub rule 3 बिना court की permission से आपने withdraw किया है या फिर आपने suit को abandon किया है दोनों cases में आप fresh suit नहीं ला पाएंगे fresh suit कब ला पाएंगे जब आपने sub rule 3 के हिसाब से with the permission of court withdraw किया हो तो कि वहाँ court आपको liberty देता है to institute a fresh suit आगे लिखा है sub rule 4 में he shall be liable for such cost as the court में about and shall be underline कर लीजे and shall be precluded from instituting any fresh suit in respect of such subject matter और such part of the claim तो अगर आपने बिना court की permission से withdraw कर लिया है तो भी आप fresh suit नहीं ला पाएंगे या फिर आपने abandon किया है तो भी नहीं ला पाएंगे सिर्फ अगर आपने as per sub rule 3 properly court की permission लेके withdraw किया है in that case आप fresh suit ला सकते हैं otherwise नहीं ला सकते हैं यह बहुत important है rule 1 बहुत important है कई सारे सवाल इदर से बन जाते हैं rule 2 भी important है though rule 2 में तो काफी concept भी है जो आप limitation act के साथ पढ़ते हैं बढ़ यहां उतना important नहीं है basic बात समझिए जो समझने लायक है for the purpose of prelims limitation law not affected by first suit law of limitation affect नहीं होगा first suit के institution से यहां लिखा है any fresh suit instituted on permission granted under the last preceding rule suit had not been instituted law of limitation आप पे वैसे यह applicable होगा जैसे वो पहला suit ना file हुआ हो जिसको आपने withdraw कर लिया है यह माना जाएगा कि वो suit file ही नहीं हुआ और अगर आपका limitation period खतम हो गया है तो फिर उस limitation period को खतम मान लिया जाएगा आप fresh suit उसके बाद नहीं ला पाएंगे अगर आपका cause of action arise होता है law of limitation में limit दी है कि कितने दिन के अंदर आप suit file कर सकते है on the basis of that cause of action मान लेजिए तीन साल की limit है आपने एक suit file किया लेकिन उसको withdraw कर लिया तो माना जाएगा आपने वो suit file किया ही नहीं cause of action से within three years अगर आपने दूसरा suit file नहीं किया तो आपकी जो remedy है वो lapse हो जाएगी as per law of limitation इसको पढ़ा जाता है along with limitation act उसके साथ correlation में but prelims के लिए उतनी technicality फिलहाल required नहीं है basic idea मेरे ख्याल से आपको लग गया कि अगर आपने withdraw किया है तो इस बात का law of limitation पर कोई effect नहीं होगा वो वैसे ही applicable होगा जैसे इसके बात देखिए rule three this is very important सीदे सीदे सवाल आ जाता है कि compromise of suit किस rule में दिया है यह direct question बनेगा और इस से related का के कुछ बाते बताई गई है कि इस compromise वाले सूट को set aside करने के लिए आप एक सूट फाइल नहीं कर सकते यह बात रूल three a में बताई है that is important three is also important रूल three क्या है क्या है यह compromise of suit where it is proved to the satisfaction of the court that a suit has been adjusted wholly or in part by any lawful agreement or compromise underline कर लीजे कैसा होना चाहिए के agreement lawful agreement होना चाहिए by any lawful agreement lawful agreement से दोनों पार्टी के बीच में compromise हो गया है और compromise in writing and signed by the parties writing में होना चाहिए parties के sign होने चाहिए और where the defendant satisfy the plaintiff in respect of the whole or any part of the subject matter of the suit the court shall order underline कर लीजे the court shall order such agreement compromise or satisfaction to be recorded and shall pass a decree in accordance therewith तो वो जो agreement हुआ है वो जो satisfaction हुआ है दोनों पार्टी के बीच court उसको record करेगा और उस agreement के basis पे decree ड्रॉ कर देगा उस agreement decree होगी इसमें ऐसा नहीं कि compromise होगया तो decree नहीं होगी आपने suit institute किया है तो decree होगी लेकिर जो decree होगी वो उस agreement या उस satisfaction जो आपस में समझोता होगया है उसके basis पे decree court drop करेगा इसके बाद इसका explanation भी important है वाई साब explanation important है क्योंकि हमने यहां क्या पड़ा है कि lawful होना चाहिए agreement और explanation कहता है an agreement or compromise which is void or voidable under the Indian contract are shall not be deemed to be lawful within the meaning of this rule और जो agreement हुआ है दोनों parties के बीच अगर वो agreement void or voidable है इस पर Indian contract आया तो वो lawful agreement नहीं माना जाएगा उसके basis पर decree drop नहीं करी जाएगी इसके बाद rule 3a जैसा मैंने बताया is also important that is also very important 3a bar to suit no suit shall lie to set aside a decree on the ground that the compromise on which the decree is based was not lawful अब इस ground पर मान लिजे एक आपका compromise हुआ उस compromise के basis पर court ने decree भी ड्रॉ कर दी अब decree ड्रॉ होने के बात कोई party एक suit file इस लिए उस decree को set aside कराने के लिए कोई suit file नहीं कर सकती in fresh suit file नहीं कर सकते आप इस decree को set aside कराने के लिए इस ground पे ग्राउंड पर जो agreement फैए वह lawful नहीं था इस ग्राउंड पर आप suit file नहीं कर सकते दूसरी जो remedies आप भो कर सकते है, पीन पील करकर सकते फुट Casual नहीं आप कर पाएं लिए, सूट क्या होता है, सिमिलर जुरिस्टिक्षन के कोट में, जो आप टिक्री को सेट असाइड कराने के लिए करते हैं, वो आप नहीं कर पाएं लिए, ये बात ध्यान में अच्छेएगा, चीक, so, that is about 3A, इसके बाद 3B, that is very very important, क्योंकि पूरे, अभी हमने representative suit word पहले भी सुना है CPC पढ़ते समय, लेकिन representative suit के कहीं definition नहीं मिली हमें, कहीं CPC में हमने नहीं देखा, जहां representative suit को define किया गया हो, लेकि इसके लिए एक rule है 3B, जिसमें ये बताया गया है कि representative suit का मतलब क्या होगा for the purpose of this order, the 3B, इसी लिए important है, no agreement or compromise to be entered in a representative suit without leave of the court, अगर representative suit में compromise हुआ है, तो वो बिना court की permission के नहीं होगा, representative suit क्योंकि आप जानते हैं कोई एक वक्ति है, जो बहुत सारे लोगों के interest को represent कर रहा है अकेले, तो भाया उन गरीबों को भी पता होना चाहिए कि तुमारे नाम पे क्या-क्या हो गया है, तो में जो वक्ति रेप्रेजेंट कर रहा है, उसने compromise कर लिया है, यह बिना court की permission के नहीं होगा, इदर लिखा है, no agreement or compromise in a representative suit shall be entered into, underline कर लेजे, without the leave of the court, बिना court की permission के नहीं होगा, और अगर court की permission के बिना हुआ, तो last line में लेखा है, shall be void, entered into, without the leave of the court, so recorded, shall be void, वो void माना जाएगा, क्योंकि आप court की permission लेंगे, किसाब हम, मैं compromise हो गया, वित्थी permission of court ही, वो compromise किया जाएगा, और, क्योंकि जब वित्थी permission of court करेंगे, तो court क्या करेगा, जितनी interested party, अगर उसको लगता है, कि उन्हें ये बात पता होनी चाहिए, तो उसको notice बिजेंगे, बाता चला, उन गरीबों का suit इसने पैसे ऐसा लेकर compromise कर लिया, जो represent कर रहा था, क्योंकि बहुत सारे लोगों के interest को represent कर रहा है, इसलिए अगर court को inform नहीं किया है, तो आपका वहाँ, गलाफ़ाइट कुछ हो सकता है, लेकिन आपने court को inform कर दिया, तो court को अगर लगता है, कि जिन लोगों का interest effect हो रहा है, हुनको एक notice देना चाहिए, तो court ने notice बिज़ देगा, A, a suit under section 91 और 92, अभी पढ़ेंगे, अपन section 91 और 92, पब्लिक मुसं से related है, वो representative suit मानने जाएंगे, B कहता है, a suit under rule 8 of order 1, order 1 का rule 8, वहीं पढ़ा था अपनने representative suit, कि कि किसको plaintiff की तरह join करना है, किसको नहीं करना है, उससे related, वहाँ आपने देखा था कि representative suit हो सकता है, इसके बाद सी देखिया, suit in which the manager of an individual Hindu family shoes, और a suit or representing the other members of the Hindu undivided family अगर है, HUFA, तो उसका जो main percentage और represent कर रहा है, अगर वो कोई suit file कर रहा है, तो उसे on behalf of the other members, उसे representative suit माना जाएगा, इसके अलाबाद D कहता है, कोई भी ऐसा suit, जिस व्यक्ति ने file किया है, और जिनके behalf पे file किया अगर वो लोग libel होंगे उस suit के judgment से, तो ऐसे suit को भी representative suit माना जाएगा, basically explanation ने ये बताया है, कि कौन से suit representative suit माने जाएगे, for the purpose of this rule, ये बात इसके explanation में लिखी हुई है, ये important है, आपके prelims examination के लिए, और इसके बाद जो rule 4 है, वो भी आपको देखना चाहिए, proceedings and execution of degree is not affected, ये जो order है, ये execution पे apply नहीं होता, बस इतना ध्यान रखियेगा, ये जो order है, आपका पूरा suit withdrawal और abandonment, ये execution proceeding पे applicable नहीं है, तो बहुत important नहीं है, बहुत important है, rule 1 सबसे ज़्यादा important है, rule 1, 2 और 3, बहुत important, rule 1 में भी आपने देखा, सब rule में abandonment, सब rule 3 में withdrawal, अगर with the permission of court withdraw किया, तो fresh suit ले आएंगे, नहीं तो नहीं लापा होगे, abandonment में fresh suit नहीं होगा, law of limitation बार पे कोई effect नहीं होगा, और 3 में हमने पढ़ा, compromise of suit, यह सारी चीज़ें देंडर कियेगा, इस particular order के लिए, बहुत important है, इसके बाद अपनाते हैं अब आगे, तो अब देखिए, जैसा मैं आपको बताया, हर order के अंदर की चीज़ें पढ़ना important नहीं है, जहां से question बनते हैं, मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ, कुछ ऐसे order हैं, जिनको मैं सिर्फ यह बता हूँगा, कि इस order का नाम याद रखिएगा, कि किस order में क्या है, सौर ने लिखा है, सौर ने लिखा है, सौर और ग्रेट, का परपस ही था, कि आपको किसी paid course की जरूरत नहीं पड़ेगी, if you are attending these crash course classes, और यह जो common subject हैं, यह किसी वी state के लिए आप पढ़ लीजिए, यहाँ, they are beneficial for you, they are anyways beneficial for you, ठीक, thank you so much for this appreciation, and I would appreciate it more, कि अगर इस live के end के बाद, आप यह बात और लोगों को comment में बता देंगे, क्योंकि अभी live में तो कमी लोग हैं, बट इसके बाद इसे बहुत लोग देखते हैं, तो they may also get an idea about this, जो यह चल रहा है, चलिए, इसके बाद आईए order next pay, that is 24, अब यहाँ कुछ order है, जिनके सिर्फ नाम द्यान रखना है, तो 24 is that order, जिसका सिर्फ नाम याद रखना है, payment into court, basically है, क्या court में defendant को payment करना है या, उसके against, मान लिजे, या किसी और चीज़ के लिए उस पर cost लगाई गई है, तो वो जो payment उसे करना है, कोई debt है, वो कैसे होगा court में, इसके बारे में rules दिये हुए है, order 24 में, order का नाम है, payment into court, 24 का सिर्फ नाम याद रखना है, nothing है, जरूल बूल पढ़ने के जरूरत नहीं है, generally questions नहीं पुछे जाते हैं इस rules से, इस order के rules से, इसके बाद आई ये next order 25, इसका भी सिर्फ नाम ध्यान रखी है, security for cost, वो concept में आपको पहले बता दिया, security for cost का purpose क्या है, अगर court को लगता है, कि ये plaintiff बाद में भाग सकता है, या इससे पैसे देते नहीं बनेंगे, defendant को cost के, तो पहले ही आप से security रखवाई जा सकती है, that is security for cost, commission का order उतना important नहीं है, जितने section important है, order में से भी कुछ rule हमें पढ़ने है, बट पहले आते हैं इसके section वाले portion पे, तो जरा आजाईए section 75, section 75 बात करता है commission की, CRPC में भी हमने commission देखा है, बट CRPC में commission का जो purpose है वो limited है, सिर्फ witness के examination के लिए commission बेजा जाता है, यहाँ जो commission बेजा जाता है, यह कुछ और भी purposes फुल्फिल करने के लिए हो सकता है, सबसे पहले section निकाल लीजिए, जहाँ part 3 आ जाता है incidental proceedings, उसमें फहली sub-heading है commissions, इस commission में 75, 75 से commission चालू हो रहा है, जो की 78 तक दिया है, तो अब मैं आ रहा हूँ अगले topic पे, हमारे that is commission, तो commission में हमें section पढ़ना है, commissions, यह जो commissions है, इसमें हमें पढ़ना है section 75 to 78, और उसके बाद इसका order पढ़ेंगे हैं, तो पहले देखिए section 75, power of court to issue commissions, क्यों court issue करेगा, किस purpose के लिए यह सब बताया हुआ है, subject to such conditions and limitations as may be prescribed, the court में issue a commission, किसके purpose के लिए कर सकता देखिए, सबसे पहला है A, to examine any person, किसी person के examination के लिए, यह हमने CRPC में भी पढ़ा है, किसे भी witness के examination के लिए कर सकता है, B, to make a local investigation, कोई local investigation करने के लिए, अब यह होते क्या है, examination of person क्यों करा जा रहा है, commission के द्वारा court में क्यों नहीं बुला रहे हैं आप उसको, इसके बारे में आगे दिया हुआ है, उसके अभी आएंगे, चेक, तो examination of person के लिए हो सकता है, local investigation, किसी जगे पर जाके investigation करना है तो, और कोई चीज ऐसी जो court में present नहीं हो सकती, उसके पर जाके investigate करना है, उसके लिए commission issue हो सकता है, C है to examine or adjust account, accounts को examine या adjust करने के लिए, माल लीजे, पैसे वैसे का मामला है, partnership में hair pair होई है, company में hair pair होई है, accounts को examine करना है, सकता है, court के सामने नहीं हो सकता, उस case में भी commission issue होगा, F to conduct sale of property, which is subject to speedy and natural decay, कोई ऐसी property जो थोले टाइम में खराब हो जाएगी, उसकी sale के लिए, भी commission दिया जा सकता है, इसके बाद जी है to perform any ministerial act, कोई और ministerial act, ministerial acts वो acts होते हैं, जिसमें further कोई decision making की ज़रूरत नहीं है, आपको जैसा instruct कर दिया आप ऐसा कर दीजिए, चुप चाब बस, उनको कहते हैं ministerial act, तो court खुद नहीं करके किसी भी वक्ति को कर सकता है, एक बात धाना कियेगा, CPC में commission issue किसको होता है, किसी भी वक्ति को, जो competent वक्ति लगता है court को, कि इस काम को वो अच्छे से कर सकता है, उसको commission दे देते हैं, जैसे माल लीजे, local investigation की अपनने, scientific investigation की अपनने बात करी, तो बात करी, तो भाया, scientific, technical investigation वो वक्ति करेगा, जो उसका जानकार होगा, तो जिस court के jurisdiction में वो person है, उसको commission issue कर दिया जाएगा, उसको interrogatories भाई, सवाल दबाब लिखके बोल देंगे, उस court को बोल देंगे, कि आप इसको examine कर दीजे, और गो interrogatories आपने पहुचा दीजे, interrogatory आप समझते हैं, सवाल दबाब, इसके बाद देखिए जड़ा 76, commission to another court, यह कब होगा, examination के लिए, दूसरे court को commission कब बेजेंगे आप, examination के लिए, a commission for the examination of any person, may be issued to any court, not being a high court, situated in a state, other than the state in which the court of issue is situated, जिसने issue किया, वो एक अलग state में है, जिसको आप issue कर रहे हैं, वो किसी दूसरे state में दब, वहाँ के किसी भी आप court को भेज सकते हैं, except high court, high court को नहीं बेज के, बागे किसी दूसरे court को आप भेज दीजे, जिसके भी jurisdiction में वो वक्ति है, जिसे examine किया जाना है, उस court को आप भेज सकते हैं, and having jurisdiction in the place in which, the person to be examined resides, जिस वक्ति का examination होना है, वो जिस भी court के jurisdiction में रहता है, उस court को भेज दिया जाएगा, commission for the purpose of examination of the person, that's it, इसके बाद आजाएए 77 देखिए, letter of request, अगर भारत के किसी दूसरे state में है, तो आप ये भेज देंगे, commission भेज देंगे, 78 commissions issued by foreign court, foreign court ने अगर commission भेजा है, तो जो भी central government के, state government के norms है, उसे साब से execute किया जाएगा, बहुत जादा important नहीं है, correct, या शौर कृती 66, investigation के purposes के लिए उपड़ा था, अपन ने कि भारत के बाहर investigation होना है, तो letter of request भेज देंगे जाता है, correct, तो 77 यह कहता है, और 78 बात करता है, बहार से इधार आने वाले, जो rule ज़्यादा important है इधार, वो आपका 75 ही है basically, कि किन किन purposes के लिए किया जाता है, यह सवाल आएगा कि commission किन किन purposes के लिए शुकिया जा सकता है, किसके लिए नहीं किया जा सकता, यह आपको याद रखना है, this is very very important, इसके बाद आजाईए अपने order पर, order पर आजाईए 26, तो order 26 इसकी बात करता है, sections होगा, इसके साथ हमें क्या पढ़ना है, order, order 26, अब इसके अपन rules देख लेंगे, कौन-कौन से important है, तो देखिए इस order में, rule 1 देख लेजिए सबसे पहले तो, इस order में क्या देख लेजिए, rule 1 देख लेजिए सबसे पहले, cases in which court may issue commissions to examine witness, तो भाई, वो कौन से cases हैं जहाँ court, witness को examine करने के लिए बेच सकता है, commission, any court may in any suit issue a commission for the examination on interrogatories or otherwise of any person, resident within the local limits of its jurisdiction who is exempted under this court, from attending the court, or who is from sickness or infirmity unable, अपने ही jurisdiction में भी commission issue कर सकता है, अपने ही jurisdiction में, किसी विक्ती का examination के लिए, जो बिमारी की वज़े से court नहीं आ सकता, या किसी infirmity की वज़े से court नहीं आ सकता, उस case में commission issue कर देंगे, interrogatories, सवाल जवाब होंगे, कोई भी वक्ती जाएगा, और वो सवाल बोस से करेगा, जवाब लिखके court में submit कर देगा, यह होता है interrogatories, तो यह हो गया rule 1 में, अपने ही jurisdiction, third देखिए, rule 3 देखिए, where witness resides within, court's jurisdiction, a commission for the examination of a person who resides within the local limits of the jurisdiction of the court, issuing the same may be issue to any person, किसको करेंगे, किसी भी वक्ती को किर सकते हैं, rule 3 बताता है, कि जब आप किसी ऐसे वक्ती को examine करने के लिए, commission issue कर रहे हैं, जो आपके ही jurisdiction में है, तो किसी भी वक्ती को, अगर किसी दूसरे court के jurisdiction में है, तो उस court को, यह हमने section में पढ़ दिया, rule 4, rule 4 is important, rule 1 के बाद, ज़्यादा important जो है, वो है rule 4, persons for whose examination commission में issue, किन लोगों के examination के लिए, commission issue किया जाएगा, this is very very important, CRPC में हमने पढ़ा था, कि अगर कोई ऐसा witness है, जो, जिसे लाया नहीं जा सकता court में, without unnecessary delay और expense, उसको examine करने के लिए, commission issue होता है, लेकिन वहाँ जो मैंने आपको example बताया था, कि मान लिजे, Modi ji को बुलाना है court को examine करने, तो जितना खर्चा मोदी जी को as a witness, Bhopal बुलाने में लग जाएगा, इससे अच्छा better है कि commission में इस दिया जाएगा, लेकिन CPC कि अगर बात कर रहे, तो ऐसे लोग already exempted है, इधर पर जो इस तरीके के offices hold कर रहा है, वो already exempted है अपनी presence के लिए, तो जिनको वो immunity दी गई है, उनके लिए commission issue किया जाएगा, ये लिखा है इधर, तो देखिए, any court may in any suit issue a commission for the examination on interrogators or otherwise, A, any person resident beyond the local limit of its jurisdiction, अपनी local limit के, जो court issue कर रहा है commission, उसकी local limit के बाहर, अगर कोई व्यक्ति reside कर रहा है, तो वो उस particular court को commission issue करेगा, क्यों कर रहा है, क्योंकि वो बाहर रहता है, भी देखिए, any person who is about to leave such limits, before the date on which he is required to be examined in court, जिस दिन उसको आना है court में, उस दिन के पहले, वो jurisdiction छोड़के बाहर जाने वाला है, जो date decide हुई उस वक्ति के examination की, आज तो वो है jurisdiction में, लेकिन जो date decide हुई उस वक्ति के examination की, उसके पहले वो jurisdiction से बाहर जाएगा, in that case, आप commission issue कर दीचे, वहां के court को, जहां वो जा रहा है, see देखिए, कोई भी ऐसा सरकारी करमचारी, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो सरकार की सर्विस में है, और उसको बुलाने से, वो जो public duty परफॉर्म कर रहा है, वो hinder हो की, ऐसे case में commission issue कर दिया जाएगा, उसको बुलाने की बजाए, ठीक, तो यह fourth भी आप ध्यान रखिएगा, थोड़ा important है, बाकि यहां क्योंकि rule जादा important नहीं, जैसा मैंने का section 75 जादा important है, इसके बाद एक rule mark कर लेजे, कुछ गिनी चुनी जगे इस सवाल पूछा गया है, rule 9 और rule 10A, rule 9 और rule 10A, कुछ गिने चुने states में कई बार, यह सवाल किये गए है, commission to make local investigation, हमने 75 में पढ़तो लिया, कि local investigation के clear कर सकते हैं, उससे related rule इदर दिया है detail में, कि कहीं पे जाके ही investigate करने की अगर जरूरत है, in that case commission issue कर दिया जाएगा, in any sort in which the court deems a local investigation to be requisite और proper for the purpose of elucidating any matter in dispute, और ascertaining the market value of any property, यह सब काम है कि जो जाके उस जगे पर जाके ही हो सकते हैं, उसके लिए commission issue कर सकते हैं, किसी भी जानकार विक्ती को, आप आगे देखेंगे तो लिखा है, the court may issue a commission to such person, as it thinks for directing him to make such investigation, जो भी appropriate person लगे उसको कर सकते हैं, तो नहीं बात करता है commission for scientific investigation, भी मैंने आपको बताया, कोई experiment scientific investigation कुछ कराद करना है, किसी expert के दोरा जो court में ने करके बताया रा सकता, तो भी commission issue कर दिया जाएगे, भी यह तुम कर लो अपने वहां जाके experiment, और वो जो investigation है, scientific है, technical, और उसकी report बना के court में संबट कर देना, तो यह भी उसके जानकारवश्थी को कर दिया जाएगा, इसके बाद rule 16 आपको ध्यान रखना है, जो थोड़ा जादा important है, in comparison to 9 और 10 A, जादा important क्या है 16, power of commissioner, commissioner के power क्या है, जिनको commission issue करेंगे हैं, वो क्या क्या कर सकते हैं, बस rule का number ध्यान रखिएगा, power तो बड़े ही normal है, जो आप अपने general prudence से भी समझ सकते हैं, यह लखाए, any commissioner appointed into this order में, unless otherwise directed by the order of appointment, A, examine the parties themselves, and any witness parties को भाई, examine करने के लिए, तो commission issue हुआ है, वो commissioner बना है, वो examine कर सकता है, B, मैं लेखा है, call for and examine documents and other thing, document, document मंगा सकता है, अगर examine करना है, तो बुलवा सकता है, चीजे हैं या document अपने पास बुलवा सकता है, see at any reasonable time, enter upon or into any land or building, reasonable समय पे, किसी भी building में, या land पे जा सकता है, जहां जाने के लिए, quote ने उसे बूला है, ये सारे power है commissioner के पास, जो rule 16 में दिये है, होई ज्यादर technicalities नहीं है, लेकिन important हैं ये, that's all for commission, बस इतना ही पढ़ना है, ये section समने पढ़े, जिसमें सबसे important कुछ इतना है, commission से related, कि किन किन purposes के लिए, CPC में commission issue हो सकती है, वो बता दिया, कुछ limited rules हमने पढ़ लिए, जो कभी का बार exam में पूछागा है, concept मेरे खाल से commission का clear है, क्यों होता है, purpose का है, इतना अगर आप समझ गया है, तो आपका काम हो गया, अब इसके बाद, जिन order वेपन जा रहे हैं, वो है आपका order 27, लेकिन जैसा मैंने कहा, order 27 में पढ़ना कुछ नहीं है, हमें पढ़ना section इस से related, देखिए, order 27 क्या है, suits by or against the government or public officers in their official capacity, सरकार के against, या किसी public officer के against suit file कर रहे हैं, और किसलिए जो official capacity में उसने काम करें, उसके नहीं है, तो भाईया सरकारी करमचारी है, अब ऐसी बात है, कुछ immunities उसके पास होनी चाहिए, मैंना आपको CPC की पहली class नहीं बताया था, कि अगर government officials को immunities नहीं दी गई, तो रोज हमके against suitify होंगे, और वो court ये attend करते रहाएंगे, अपना जो public duty है, जो काम करना वो छोड़के, वो court ये attend करते रहाएंगे, इसलिए proper checks और safeguard जिसके दिये हुए हैं, जो यहाँ आपको देखने को मिलेगा, इसके लिए इसको पढ़ने के पहले, order में से तो कुछ पढ़ना नहीं है, section important है, तो जड़ा section 79 निकाल लीजे बेरिट में, तुरंट पहुंचिए section 79 की तरफ, commission खताम हुआ 75 से 78, उसके बाद 79 suits in particular cases, कुछ specific cases के suits हैं, जिसमें पहली सब एडिग है, suits by और against the government और public officers in their official capacity, 79 बहुत जादा important है, 79, 80, 81, 82, ये तीन section अपन पढ़ेंगे, तो भाई किसके against suit की अपन बात कर रहे हैं, government, servant के against, या फिर सरकार के against, इनके against के अपन बात कर रहे हैं, section जो हमें पढ़ना है, वो देख लीजिए, कौन-कौन से section यहां important है, तो section important है, 79, 80 important है, इसके बाद 81 और 82 important है, 81 and 82, बस हैं और भी, बट वो इतने ज़्यादा important नहीं है, और order जो है, वो उसका सिर्फ नमबर याद रखिएगा, आप तो that's it, काम हो जाएगा, उससे ज़्यादा पढ़ने एक जरुरूद आपको नहीं पढ़ेगी, तो ज़रा इन sections में देखिए हमें क्या-क्या पढ़ना है, suits by or against government, in a suit by or against the government, the authority to be named as plaintiff or defendant as the case may be, shall be, जब आप सरकार के against suit file करेंगे, या सरकार किसी के against suit file करेगी, तो plaintiff का नाम क्या लिखा जाएगा, defendant का नाम क्या लिखा जाएगा, तो उसको correct कराया जा सकता है, इस चीज़ के बारे मैंने आप से वहाँ बात करी थी, plaintiff ये defendant गलत अड़ में हुआ है, उसका description proper नहीं दिया गया है, ये किस order के, किस rule में मैंने आपको सी पिसीं पढ़ाया है, जब आपको comment में बता दे, तो ये जो चिला रहा हूं में इतनी देर से और पिछले पाँच दिन से सफल हो जाएगा कसम से, order 1, rule 10, very good, very good, rule 10, sub rule 1, वो description की बात कर रहा था, है न, कि अगर description गलत दे दिया, तो भाईया जो यहाँ लिखा है कि सरकार अगर suit file कर रही है, आप, तो नाम क्या लिखा जाएगा, किसका नाम लिखा जाएगा, तो देखिए ज़रा, in the case of a suit by or against the central government, अगर central government ने suit किया है, central government के against किया है, तो किसका नाम लिखा जाएगा, क्या लिखा जाएगा, the union of India, word के यूज किया जाएगा, the union of india और अगर state के अगेंस्ट है तो state का नाम लिखा जाएगा इसके बाद 80 है notice this is very important यह notice बहुत ज्यादा important है किसी भी सरकारी एफसर के against आपको अगर suit file करना है दो महीने का notice देना के लेगा है save as otherwise provided in subsection 2 no suit shall be instituted against the government including the government or against a public officer in respect of any act providing to be done by such public officer in his official capacity until underline कर लीजे until the expiration of two months next after notice in writing has been delivered to writing में notice देने के दो महीने बाद आप suit institute कर सकते हैं writing में notice देने के दो महीने बाद ही आप suit institute कर सकते हैं सरकार या सरकारी करमचारी के against अगर उसके official capacity में किये जाने वाले act के against आप suit file करना है तो notice किसको दिया जाना है इससे भी question आ चुके हैं prelims में आगे जो A, B और double B और C आप देख रहे हैं इससे भी सवाल पूछे गए हैं कि suit अगर फाइल करना है रेलवे वाला है B कि railway के against अगर suit file करना है तो notice किसको बेजा जाएगा जनरल मैनेजर आप दी रेलवे इसको पूछा जाने वाला जनरल मैनेजर उप दी रेल पे सवाल है इसको दियान लखिएगा इसका सब रूल टू आप देखेंगे तो आपको यह समझ मैंगा कि अगर immediate relief required है सरकार के against तो बिना इस notice के भी suit file करा जा सकता है जनरल रूल यह होगा कि अगर immediate relief required है urgent है तो बिना नोटिस के भी हो सकता है पर यह exception होगा यह exceptional circumstances में होगा बस इसके बाद 81 81 important device action exemption from arrest and personal appearance सिर्फ execution of decree में arrest या attachment of property करा जाएगा during the pendency of the suit क्योंकि अभी एक order अपन यह भी पढ़ने पाले है जहां judgment के पहले ही judgment के पहले ही arrest or detention of property हो सकता है तो सरकार के अगेंस सरकारी करमचारी के अगेंस जब suit file किया है during proceeding यह सारे काम नहीं किया जाएंगे यह T1 में लिखा है in a suit instituted against a public officer public officer के अगेंस अगर suit institute किया गया है in respect of any act purporting to be done by him in his official capacity the defendant underline कर लेजे shall not be liable to arrest nor his property to attachment otherwise than in execution of a decree सिर्फ decree के execution में यह किया जा सकता है उसके अलाबा नहीं है and b where the court is satisfied that the defendant cannot absent himself from his duty without detriment to the public service it shall exempt him from appearing in person साथ में वो यह भी कर सकते हैं कि जिस सब public officer के अगें suit file किया गया है उसकी presence ही exempt करते हैं कि तुम्हें court में आना ही नहीं है क्योंकि भाईया सरकारी करमचारी है उसके पास काम है वो आप की तरह दिनवर वैटके YouTube नहीं देख रहा है और आप क्या देखते हैं YouTube में यह आप बहुत इच्छे से जाने हैं वो सरकारी उ देखे थे उसने पढ़ाई वाले वीडियो देखे थे उसने यह नहीं देखा था कि कैसी होती है जज की दिन चर्या उसने क्या देखा था उसने पढ़ाई देख थे कि CPC में क्या परना सी, RPC में क्या परना इसलिए वो सरकारी करमचारी बन लिया आप आपना भी तो YouTube पर इसका मतलब यह नहीं कि इस चैनल पर आपको इसे वीडियो नहीं मिलेंगे बिल्कुल यह मत समझ ना वाइसा क्योंकि अगर आपको वही देखना है तो वीस तो हमें भी चाहिए लेकिन एक साही हिदायत देना भी मेरा काम है आपको आप यह मत कहना कभी आके कि सार आपके स ना रहे बिल्कुल मिले है अपन तो समाझ की सेवा करने आई ही नहीं बहुत सेलफिज वेप्तियों आपको पहली बता रहे है और इतना सेलफिज जिस दिन आप हो जाएंगे उस दिन बहुत जल्दी जीवन में बढ़िया कर जाएंगे इसलिए एक्जेंट कर दिया गया है सरकारी गरमचारी को क्योंकि परिक्षा कि इस जाल से वह बाहर निकल के नौकरी पहा चुका है इसको काम करना है इसको का स्काल है इसके बाद 82 देखिए इस अगें वेरी इंपॉर्टन एक्जिक्यूशन एक्जिक्यूशन की बात करते इस पास अगेंगे इस पास अगेंगे इस अगेंश्चिंट करी जाएगी उसके लाब एक्जिक्यूशन नहीं होगा और सब्सेक्शन टू क्या कहता है तीन महीने के बाद ही एक्जिक्यूशन होगा इस पास होगा यह सरकार के अगेंश्च तीन महीने तक अगर वो अंसटिस्ट रहती है उसके बाद ही आप एक्जिक्यूशन पोसिटिंग के लिए जाएंगे क्योंकि हो सकता है कि वो खुद से ही एक्जिक्यूट करते हैं सेटिस्फाय करते हैं जो भी लाइबिलिटी आई यह सरकार की उपर वो पे करते ही इन मैंने का समय दिया जाएंगे इस वाइब दिया है शूट्स बाइब और अगेंस और पॉब्लिक ऑफिसर्स इन देर ओपीशल कपासिटी रूट वन शूट्स बाइब और अगेंस अग्ले और द्यान के वाइब देख लिया आपके जो यह order 29 तक हैं इन से बहुत question पूछे जाते हैं 31 तक 27 से 31 order का नाम और नंबर पूछे जाने की संभावना बहुत जादा होती है क्योंकि इन orders से rules generally पूछे नहीं जाते हैं इसलिए सिर्फ order का नाम याद रखना आपने को कि क्या है इसके बाद आजाईए 27 ए सुट्स इंवालविंगा सब्स्टांशल क्वेशन अफ लॉव ए इंटर्पटेशन से रिलेटेड या किसी दूसरे इंस्ट्रूटरी इंस्ट्रूमेंट की वैलेडिटी को लेके है तो उससे रिलेटेड रूल्स इस order में दिये हैं पढ़ना के लिए थोड़े से स्पेशल रूल्स बनाएगा है वो इस order में दिये है और का नंबर ध्यान रखिएगा बस 28 इसके बाद 29 सूट्स बाय और अगेंस कॉर्पोरेशन यहां भी सिर्फ order का नंबर ध्यान रखना है order 30 सूट्स बाय और अगेंस पर्संस कारिंग और बिजनस नेम अधर दियर ओन पाटनर्शिप फर्म है तो उनसे रिल्टेट कुछ रूल्स दिया है इस order में order 30 चे तो सिर्फ नंबर याद रखिए ऐसा ही 31 में भी सिर्फ नंबर याद रखिए order 31 डील करता है suits by or against trustees, executors और administrator से related बाकी अंदर से सवाल पूछे नहीं जाएंगे इसलि that is important इधर से अंदर से question पूचे जाएंगे इसके rules भी बहुत important है और यही मैंने target रखा था आज की class का और आप से कहा था कि यह हम बड़े अराम से कर लेंगे 22 चे पढ़ना चालू किया 32 पे आ गया है तो कि भाई या बीच में जादा चीज़ है important नहीं है किल हमने सिर्फ द means miners and persons of unsound mind minor और person of unsound mind के लिए rules है दुनों पे applicable होते हैं पहले आप एक चीज़ यह देख लीजिए rule 15 सबसे पहले इसमें rule 15 mark कर लीजिए जरा यह कहता है rules 1 to 14 except rule 2 is to apply to person of unsound mind यही जो 14 rule है यह 14 rule किस पे applicable होंगे person of unsound पे भी same apply होंगे इसलिए पहले हमने इसको देख लिए order 32 सबसे पहले rule 1 important है minor to sue by next friend एक minor अगर plaintiff है किसी minor को अगर suit file करना है तो वो खुद नहीं करेगा उसके बिहाफ पे कौन suit file करेगा next friend कहते हैं उसे यही सिदे-सिदे question आते है कि minor को different कौन करेगा तो guardian add victim कहते है उसको वो करेगा और suit file कौन करेगा plaintiff के बिहाफ पे तो sorry minor के बिहाफ पे suit file कौन करेगा next friend ध्यान लखिएगा तो बस इतना ही ध्यान लखना है every suit by a minor shall be instituted in his name by a person who in such suit be called the next friend of the minor minor के बिहाफ पे अगर suit file करना है तो suit file कौन करेगा next friend करेगा यह ध्यान लखिएगा इसके बाद सीधे आ जाईए 3 garden for the suit to be appointed by court for minor defendant अगर minor के अगे suit file किया गया है minor किसे suit में defendant है तो उसके लिए garden पॉइंट किया जाएगा इसको क्या कहते हैं guardian अड लिटम कहते हैं इसे गलेटन टर्म है गारजिन बनाया जाएगा कौन बन सकता है यह सवाल आता है बहुत important है इसका retirement यह सब सवाल बनते है रोल 3 देखिए where the defendant is a minor the court on being satisfied of the fact of his minority shall appoint a proper person to be garden for the suit for such minor किसी भी proper person को बना सकते है अब यह proper person को आण होगा कोई भी रख्ती हो सकते है जो कि competent हो contract करने के लिए उसके जोए और वो सब सबसाइब आगे वो चीज़ आप देखो अगर नहीं है तो नहीं है तो फिर किसी और वर्सन को रूना जाता है इसके बाद देखिए सबरूत्री देखिए सच अप्लिकेशन चाल भी सब्सपोर्ट वाया है अफट एफट वरिफाइं देख्ट दाट प्रपोस्ट गार्डन हाज नहीं होना चाहिए उसका इंट्रेस्ट नहीं होना चाहिए माइनर से माइनर का जो इंट्रेस्ट है सिमिलर हो सकता है लेकिन एड्वर्स इंट्रेस्ट नहीं होना चाहिए अपोसेट इंट्रेस्ट नहीं होना चाहिए simple common sense की बात है, अगर उसका interest adverse है, तो वो धंसे minor के लिए नहीं plate करेगा, वो तो अपना interest protect करेगा, इसी लिए garden किस विक्ति को बनाया जाएगा, जिसका adverse interest ना हूँ, sub rule 5 बहुत important, a person appointed under sub rule 1 to be garden for the suit for a minor shall unless his appointment is terminated by retirement or removal or death, continue as such throughout all proceedings arising out of the suit, including proceedings and any appellate, revisional code and any proceeding and execution, एक बार जिसको गाट इन appointment कर दिया गया है, minor defendant का, वो continue करेगा, जब तक, retire ना हो जाए, terminate ना हो जाए, retire ना हो जाए, remove ना कर दिया जाए, death ना हो जाए, तब तक वो continue करेगा, आगे कि सारी proceeding, appeal वापील में भी वो ही represent करेगा, execution में unless prejudice has been caused to his interest, अगर मान जीजे ये proof होता है, कि जस वेक्ति को appoint किया गया था, उसका interest adverse था, लेकिन जब तक ये proof नहीं होगा, कि उस adverse interest की वज़े से minor का interest affect हुआ है, तब तक set aside नहीं करा जाएगा decree को, अगर minor defendant था, उसके बहाफ पे किसी गाजन को appoint किया गया और decree आ गई है और ये पता चलता है कि interest adverse था उसके तो सिर्फ मेरली इस बात से decree set aside नहीं होगी, ये भी proof करना पड़े का हुआ कि उस adverse interest की वज़े से minor का interest budget is हुआ है, no decree passed against a minor shall be set aside merely on the ground that the next friend or guardian for the suit of the minor had an interest in the subject matter of the suit adverse to that of minor कि minor's adverse interest था सिर्फ इस ground का set aside नहीं होगी, but the fact that by reason of such adverse interest of the next friend or guardian for the suit, prejudice has been caused to the interest of the minor, उस adverse interest की वज़े से minor को prejudice cause हुआ है, minor का interest effect हुआ है, in that case only the degree will be set aside, otherwise not. इसके बाद आईए rule 4, who may act as next friend or be appointed as garden, very important, किसको appoint करा जा सकता है next friend या garden, तो देखिये any person who is sound mind and has attained majority may act as next friend of a minor or as is guardian for the suit, sound mind का होना चाहिए maturity attend कर ली हो और इसका interest adverse नहीं होना चाहिए, यह आगे लिखा है provided that the interest of such person underline कर ली चाहिए, provided that the interest of such person is not adverse to that of the minor minor के interest से adverse interest आपका नहीं होना चाहिए, तो आपको पॉयंट किया, जा सकता है as सब्सक्राइब इसके बाद रूल 6 भी थोड़ा इंपोर्टन्ट है रूल 6 भी थोड़ा इंपोर्टन्ट है इसको भी देखिए इसके पास अपने इंडिविजल राइट नहीं होगे प्रपर्टी लेने के अपने रूट की परमीशन के इसके ज्यादा इंपोर्टन्स नहीं है बहुत इंपोर्टन्ट नहीं है रूल 6 क्योंकि बागी उसके पहले काफी सारे क्वेस्टन्स है जैसे रूल 4 बहुत ही ज्यादा इंपोर्टन्ट है कि किसको बनाया जा सकता है रूल 1 बहुत इंपोर्टन्ट है कि नेक्स्ट फ्रेंड सूट फइल करेगा उन बहाफ आफ आफ माहिना तीन में तो यह वाली कॉंप्रमाइस कर लिया गया है बिना कोट की पर्मेशन के तो बाकि सारी पार्टीज के अगेंस्ट वो वाइडेबल होगा माइनर चाहे तो उसे अवाइड खर सकता है यह ध्यान रखत है एक बहुत ज़्यादा Terazे यहां से diversity question आये हैं पहलेंस के होना चाहता है वो बंतो गया next friend minor का और suit file कर दिया अब वो retire होना चाहता है तो पहले उसे कोई दूसरा fit और suitable person लाना पड़ेगा एक दूसरा next friend लाके देना पड़ेगा fit person तब आप retire हो सकते हैं ठीक 9 देखिए removal of next friend कैसे next friend हटेगा हटाया जाएगा where the interest of the next friend of a minor is adverse to that of minor सबसे पहला माग कर लीजे जहां उसका interest adverse है वहाँ हटाया जा सकता है और where he is so connected with a defendant whose interest is adverse to that of minor as to make it unlikely that the minor's interest will be properly protected by him similar बात है कि defendant के साथ आपका ऐसा connection है जिससे minor का interest effect हो सकता है तो यह ground है कि व्यक्ति का interest जो है next friend जो है उसका interest adverse to minor पहला ground of removal दूसरा है और where he does not do his duty यह सीधे सीधे mark कर लीजे सीधे सवाल आता है which of the following is not a ground of removal of next friend या which of the following is a ground of removal of next friend यह ध्यान लखिएगा सबसे पहले interest adverse है अगर तो दूसरा अगर आप duty दंग से नहीं कर रहे है तो where he does not do his duty or during dependency of the suit underlying कर लीजे ceases to reside within India भारत छोड़के आप बाहर चलेगा है इस ground पे भी remove किया जा सकता है और उसके बाद है और for any other sufficient cause इसके अलावा कोई दूसरा sufficient cause तो यह चार बातने ध्यान रखिएगा अगर interest adverse है तो या फिर आप अपना काम दंग से नहीं कर रहे है तो या भारत छोड़के चले गए हैं या फिर कोई और sufficient cause यह चारों बातने ध्यान रखिएगा इसके बाद rule 10 भी important है number नहीं पूछा जाएगा 10 का लेकिन stay of suit पूछा जाएगा कि अगर मान लीजिए next friend का removal हो गया है या death with हो गई है तो ऐसे case में जब तक दूसरा appointment नहीं हो जाएगा stay हो जाएगी proceedings on the retirement removal or death of the next friend of a minor further proceeding shall be stayed until the appointment of a next friend in his place जब तक दूसरा next friend नहीं होगा proceeding stay कर दी जाएंगी यह भी सवाल पूछा जाता है इसके बाद 12 course to be followed by minor plaintiff or application attainment majority अब दिखें यह कहानी के लिए अब समझ लीजिए 12, 13, 14 important नहीं है अब यह बात हो रही है कि कैसे minor के against और कौन minor के बिहाफ पे suitfy करेगा प्री में ज्यादा कर question महां से आते है 12, 13, 14 बस यह बता र रहा है course to be followed by minor plaintiff और applicant on attaining majority उसने majority attain कर ली है तो उसके पास option है वो चाहे तो suit abandon कर सकता है चोड़ सकता है या फिर हो सकता है continue करे अगर continue करना है तो वो application देगा next friend की जगे next friend को replace कर दिया जाएगा उस minor से क्योंकि अब वो major हो गया है तो अब वो अपने नाम से suit continue करेगा यही basic बात नहीं है क्यों है कोई ज्यादा technicalities में नहीं है 13 देखिए where minor co plaintiff attaining majority desire to repudiate suit co plaintiff है उसके साथ कोई दूसरा plaintiff भी था minor co plaintiff है minor क्योंकि वो co plaintiff minor था इसलिए next friend उसके behalf पे suit में co plaintiff बना अब यह co plaintiff जब major हो गया तो उसको option दिया जाएगा कि भाया तू चाहे तो continue कर तू पर चुके है अगर वो necessary party है तो आप जानते हैं उसका suit में होना party जरूरी है ऐसे में court क्या करेगा उसको defendant बना देगा और ऐसे defendant को क्या कहते हैं आप जानते हैं ऐसे defendant को क्या कहते हैं जहां वो वेक्तितो suit में आना नहीं चाहता as a plaintiff वो तो छूड़ना चाहता है लेकिन क्य उसको defendant की तरह add कर दिया जाएगा इसको कहते हैं pro forma defendant that's correct इसके बाद 14 है unreasonable और improper suit अगर मान लीजे एक minor plaintiff जिसके behalf पे suit file किया गया था major होने के बाद उसे लगता है कि भाई साब ये तो फर्जे suit था फालतों में next friend ने ये suit किया था reasonable नहीं था या improper नहीं है तो वो suit खतम कर सक है ये अधिकार उसके पास है rule 14 ये बताता है that's it लेकिन free में ज्यादा पूछे जाने की संभावना 1 की है 3 की है 6 की है ये थोड़े जादा sorry 6 तो नहीं 8 8 और 9 इनके पूछे जाने की संभावना है थोड़े ज्यादा है order number यही पूछे sorry rule number यही ज्यादा तर पूछे जाते ह यही सारे provision किस पर applicable है person of unsound के भी applicable है इसके अलाबा 16 16 पढ़ने की ज़रूरत नहीं है and that's all for order 32 यह हो गया minor द्वारा सूट या minor के के खिलाफ सूट ठीक दोनों हमने पढ़ लिए and that's all for order 32 इसके बाद जरा देखिए 32 इसका भी सिरफ order number ध्यान रखिएगा नाम याद इसके बाद है order 33 इसके पास पैसा नहीं है बिलकुल वो कैसे सूट फाइल करेगा उसके क्या consequences होंगे यहां से हम स्टार्ट करेंगे कल की हमारी सेपेसे की अगली class और जहां तक संभव है कि कल आपके यह सब reference review revision appeal सारी चीज़े में कल आपकी cover करा दूँ है तो thank you for joining और यह जो appreciation की comments आप इस live chat में कर रहा है आपसे मेरा विनम्र निवेदन है कि भाई साहाग वीडियो एंड होने के बाद ऐसे comments अगर आप कर देंगे तो मज़ा आ जाएगा यह सब देखके नीन अच्छी आजाती है म मैं हूं teacher इसलिए उस तरीके से मैं आपसे यह वाले निवेदन नहीं कर पाता हूं कि मुझे 5000 बच्चे लाइप चाहिए तो ही पड़ा हूं और यह सम्मेंट से होता कि इसलिए आप अपने से भी थोड़ा बहुत कर दिया कर दिए हाँ yes thank you so much कि सबसे पहला comment दुमारा ही हो अब आजाईए जरा आज के ओडर पे दाट इस ओडर 33 सूट बाइट जाए तोड़ा सा ब्रीफ समझ दें इस ओडर का जैसा हमने हर दूसरी ओडर के साथ किया है कि पहले मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोड़क्शन उस ओडर के बारे में उसकी एरदिगर्द की कह पैसे नहीं है सूट करने के भी क्योंकि जब आप सूट करने जाते हैं तो कोट फी लगाई जाती है तो माल लेजे आपके पास इतना पैसा भी नहीं है कि आप कोट फी अभी हम पढ़ेंगे कि इंडिजेंट कौन होता है इस पर्टिकलर और के हिसाब से डीडियल में उसमे पर्मिट करिए कि मैं अगर यह एप्लिकेशन उसकी एकसेट हो गई तो फिर उसको कोट फी नहीं देना पड़ता है लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत प्रसेसिंग पीस वागेरा लगती है कोट फी से आप माफ हो जाएंगे लेकिन कुछ नॉमिनल प्रसेसिंग पीस वागे लेकिन आपकी application अगर reject हो गही तो फैर आप ordinary suit की तरह ला सकते हैं फिर आप पैसे भरके normal suit की तरह ला सकते हैं उससे अगर reject हो गई है तो अगर आपकी application grant करती गई माण लिचे आपको permission दे दी गई तो file a suit as an indigent person उसके बाद भी withdraw करी जा सकती है बाद में आगर court को ऐसे ground है क कौन है और indigent person अगर किसी वक्ती ने as an indigent person suit file किया है, suit का judgment आएगा, उसमें आप जानते है suit से related cost भी दिलाई जाती है, cost के बारे में अपन detailed discussion CPC में already कर चुके हैं, CPC की जो पहली class थी जिसमें मैं आपको CPC पढ़ना सिखाया था कि पढ़ा कैसे जाता है बेरेक्ट से comfortable कराया था, उस class में हमने discuss किया था cost का purpose क्या है, judgment आने के बाद भीया दूसरी party की जो समस्या है, उसको जो expenses हुए इस case को defend करने में, या माली जो plaintiff जीता है तो उसने suit file किया, उसका पैसा खर्चा हुआ तो opposite party से adverse party से cost दिलबाई जाती है, यहाँ important question जिसके पास court fee जमा करने के पैसे नहीं है, वो पहले court से permission मानता है कि application के थ्रू और उसके बाद उसको अगर permission मिलती है, तो वो suit file करता है, as an indigent person नहीं मिलेगी, तो आप ordinary person की तरह normal suit file करेंगे, अब आ जाईए order 33 के rule 1 पे, suits में भी instituted by indigent person, subject to the following provisions, any suit में भी instituted by an indigent person, explanation बता है कि indigent person होता कौन है, a person is an indigent person, बहुत important सवाल है prelims का, कौन है indigent person, यहाँ देखिए, A, if he is not possessed of sufficient means, other than property exempt from attachment and execution of a decree and the subject matter of the suit, underline कर लीजे, to enable him to pay the fee prescribed by law for the plaint in such suit, अगर व्यक्ति जो suit file करने जा रहा है, उसमें plaint के साथ, जो fees pay करनी है आपको, अगर वो fees pay करने में आप सक्षम नहीं है, उतने resources आपके पास नहीं है, आपके पास उतना पैसा नहीं है, court fees pay करने का, तो आप indigent person है, इसमें कुछ चीज़ें exempt करी जाएंगी, जब यह देखा जाएगा कि आपके पास resources है या नहीं, as an indigent person suit file करने के, ऐसी properties जो attach नहीं होती degree में, execution of decree में, जिन properties का attachment नहीं किया जा सकता, उन properties को include नहीं किया जाएगा, यह देखने में कि आप indigent person है या नहीं, अब तुरंत मुझे section का number बता दीजिए, कि कहां वो properties mention है, जिनको attach नहीं किया जा सकता, for the purpose of execution of decree, जरा तुरंत बता दीजिए provision, बढ़ा है भाई हमने, maintenance वाली भी बताई थी मैंने कि maintenance के decree है, तो salary कितनी attach होगी, correct, section 60, that's correct, correct, 60, तो भाया, वह जो properties है, उसको consider नहीं करेंगे, यह देखने में हैं तो उसके लिए लिखाएं, this is very very important, if underline कर लीचे, if he is not entitled to property worth 1000 rupees, अगर उसके पास 1000 रुपे की भी property नहीं है, other than the property exempt from, बाकी सारी चीज़े हैं, जो exempted है, उसको छोड़के दिखा जाएगा, कि इसके पास 1000 रुपे भी है हैं तो आप indigent person माने जाएंगे, उन cases में जहां कोई fees prescribed नहीं है, जहाँ fees prescribed है अगर आपके पास फीज देने का पैसा नहीं है, तो आप indigent माने जाएंगे, तो indigent कौन होता है, जहाँ जब वो suit फाइल कर रहा है, अगर कोई वो देने की हालत में नहीं है, अगर फीस प्रस्क्राइब नहीं है, तो उसके पास 1000 रुबे की प्रपर्टी नहीं है, ऐसा वेक्ति इंडिजेंट है, यही मैंने आपको बताया था अभी, रूल बहुत इंपोर्टन टेस्का एसका एक्स्क्राइशन बहुत जादा इंपोर्टन है, अब देखिए जो कहानी मैंने आपको बताई, कि अगर माल लीजे वो इंडिजेंट है, तो पहले वो एक एक एप्लिकेशन देगा, उस एप्लिकेशन पर होगी, देखा जाएगा कि वाकल वो इतना गरीब है कि नहीं, इसके बाद सीधे आजाएए रूल 5 पे, जरा मैं ओडर इदर लिख देता हूँ आपको, कि क्या हम कर रहे हैं, कौन सा ओडर हम पढ़ रहे हैं, इसमें कौन-कौन से हमें रूल पढ़ना यह जो इंडिजेंट परसन इसको एक एप्लिकेशन देनी है, इसको परमीशन लेनी है, कोट की तू फाइल असूड अज इन इंडिजेंट परसन, कब वो एप्लिकेशन रिजेक्ट हो जाएगी, कब आपको परमीशन नहीं मिलेगी, तू फाइल असूड अज इन इंडिज फॉल फॉल नहीं करें तो इस ग्राउंग पर आपकी अप्लिकेशन रिजेक्ट हो सकती है तो सूट फाइल इस बहुत इंपोर्टन यह सारे ग्राउंड सफ रिजेक्शन आपको याद करने हैं इनको अंडरलाइंग करते जाए बी कहता है वेर्दी अप्लिकेशन इस अगर आ आपको पास उत्ता पैसा है तो आपको पर्मिशन नहीं मिलेगी तो फाइल सूट आज इंडिजेंट परसन और आपकी यह जो एप्लिकेशन है यह रिजेक्ट हो सकती है इस ग्राउंग पर सी रेखिए वेर ही हाज विदिन तो मॉन्स नेक्स बिफोर दी प्रेजेंटेशन अगर उस डेट से इमेडियेटली पिछले दो महने के बीच पिछले तो महने में अगर इसने अपनी कोई प्रेजेंट पर्मिशन नहीं मिलेगी तो फाइल सूट आज इंडिजेंट परसन ऐसा क्यों क्योंकि आपने इंटेंशनली अपने आपको गरीग बनाया है आपके प अगर आपने अपनी प्रपर्पर्टी किसी और को देदी अगर आपने ऐसा कोई फ्रडिलेंट रंजेक्शन पिछले दो मेने में किया है तो इस एप्लिकेशन को रिजेक्ट कर देगा इसके बाद देखिए टी वेरेस ऐलेगेशन आपके पास अगर कॉज आपक्शन नहीं तो अगर इंडिजन परसन नहीं है तो भी सूट फाइल नहीं होंगा यह तो रिजेक्शन प्लेंट में भी हमने पड़ा था जरा ओडर और रूल नंबर लिखती जेए एदर रिजेक्शन प्लेंट अगर उस सब्जेक्ट मेंटर से रिलेटेड उसमें कोई अग्रिमेंट कर लिया है उस सब्जेक्ट मेंटर से रिलेटेड इस व्यक्ति ने कोई अग्रिमेंट किया किसी दूसरे व्यक्ति के साथ और इसमें उस दूसरे व्यक्ति का कोई इंट्रेस्ट क्रियेट हो गया है माल लीजी एक घर से related suit file करना था एक व्यक्ति को और वो व्यक्ति as an indigent person suit file करना चाता है उस घर का लेकिन इसने क्या किया है एक agreement के through इसने किसी दूसरे व्यक्ति को उस घर में interest दे दिया तो अब हो सकता है कि उस दूसरे व्यक्ति के पास पैसा हो आप भले indigent person है लेकिन आप create कर दिया उस subject matter में तो भी आपकी जो application है to see you as an indigent person और as a proper ये reject हो जाएगी इसी के तरह अगला भी है F देखिए where the allegations made by the applicant in the application so that the suit would be barred by any law for the time being enforced अगर वो suit barred है by any law ये हमने order 7 के rule 11 में भी पड़ा था कि अगर वो suit barred है by any law मान लीजे इस बाट बाइलिमिटेशन तो प्लेंट आपकी reject हो जाएगी वो ground इधर पे भी दिया हुआ है इसके बाद G D की तरह है जी दिखिए where any other person has entered into an agreement with him to finance the litigation किसी दूसरे उस indigent वेक्ति उसके खुद के पास बैसा नहीं है लेकिन उसने किसी दूसरे वेक्ति के साथ एक agreement कर लिया है और वो दूसरा वेक्ति इस indigent person का litigation finance करने वाला है उस agreement के थूँ अगर आपने कोई agreement कर लिया कि भाया हमा आप अपने आपको indigent बता रहे हैं और पोट से permission मांग रहे है suit file करने कि under order 33 वो application reject हो जाएगी तो I hope all the grounds are clear और इन सारे grounds को आपको दिमाग में रखना है यहां से question आता ही आता है बहुत important है यह rule 5 किन-किन ground पे reject होगा तो सबसे पहले तो 2 और 3 का compliance नहीं किया आपने या फिर property में जिस से related suit है in that case also your application में भी rejected या फिर इसके अलावा law से barred है वो suit तो भी application reject हो जाएगी या फिर अगर आपने किसी दूसरे वक्ति के साथ agreement कर लिया है कि कोई दूसरा वक्ति आपका यह litigation finance करेगा in that case also your application में भी rejected तो यह rejection के grounds है बहुत जादा important है आपका rule 5 इसके बाद rule 9 बात करता है withdrawal की rejection आपने application दी court ने देखा समझा hearing का रही reject कर दी कि आपको permission नहीं दे रहे withdrawal कब होगा rule 9 का जब permission आपको मिल गई है लेकिन उसके बाद court उस permission को withdraw कर रहा है एक बार देने के बाद court उस permission को withdraw कर रहा है that is rule 9 इसको देखिए जरा withdrawal permission to see you as an indigent person the court may on the application of the defendant defendant की application प of which seven days clear notice in writing has been given to the plaintiff. साथ दिन का return notice दिया जाएगा plaintiff को order that the permission granted to the plaintiff to see you as an indigent person be withdrawn कि भाया तुमने जो permission ले लिखी court से तुमें जो court ने permission दे दी थी to file a suit as an indigent person उसको withdraw किया जाना है किस ग्राउंट पर बिट्रो कर सकते है देखिए जरा ए वेक्सेशिया से और इंप्रॉपर कंड़क्ट है उसका कंड़क्ट सही नहीं है उस सूट में एक तो फुरी में परहेशन मिली है तुमें कोट ने फ्री में आपको यह सुबेदादी की चलो ठीक है आप कोट भी मत और शूट और उसके बाद आप hero बन वहाँ है वहां तो इस नोट अलाउट चीक है जैसे यह क्राश को चल रहा है यूट्यूब के लाई अब इसमें भी आपकी डिमांड्स कर्दम नहीं हो रही है जिस दिन में वाइट रखता हूं उस दिन जनता के टी सर वाइट कर लो तो यही चल भाहे आप क्लियर ही नहीं हो पाते हैं जीवन में कि इतना तरंगी देश है हमारा भारत एक यह जो कन्फूजन है अपके प्राइरटीज को लेके उसका मेरे पास एक बहुत अच्छा एक्जाम्पल है जो मैं हमेशा स्टूडेंट्स को देता हूं कि अच्छी मैं सेलेक्ट करते हूं असपर माया टायर कि आज ब्लैक है तो थोड़ा कंट्रास रहेगा बोट तो प्रॉपरली विजिबल रहेगा लेकिन मैं बता रहा हूं इस देश की जनता को सेटिस्फाय करना भाई साहब नेक्स्ट इंपसिबल है उपर से ब्रह्मा जी प उनको कंप्लीट करना असंभव है क्यों पता है इसा क्याराओं में क्योंकि यह वह देश है जहां कि जनता अगर बाहर जाती है खाना खाने किसी रेस्टोरेंट में तो वह ऐसा रेस्टोरांट होंती है जहां मिले घर जैसा खाना रेस्टोरां मार्केटिंग कर रहा है यह कि हमारे हैं घर जैसा खाना बिलता है, एक तो यह हो गया, कि आप जब बहर खाने जा रहे हैं, तो आपको चाहिए घर जैसा खाना, रेस्टराण पर जहां, जो यह बोलके मार्केटिंग कर रहा है, कि हम घर जैसा खाना देते हैं, वो रेस्टराण प्रफर कर रही जनता, और घम में खाना बनाने के लिए मसाले खरीदने जाती है मसाल वो खरीदती हो जो दे रेस्टोरेंट टेस्ट मसाले वाला क्या बोलके Marteस कर रहा है कि इसमें है भईया बजार वाला टेस्ट तो मेरे भाई backup तुम्हें बजार का टेस्ट चाहिए कि जब बाहर जा रहे हैं तो घर जीसा काना चाहिए और घर में बना रहे हैं तो रेस्टॉरों जीसा चाहिए अरे या इसलिए कोई भी विक्ति अपनी कि अपने चाहिए इसलिए मैं कहता हूं आप अपना समय कहां व्यर्थ कर रहे हैं कि कैसे करें इसी में पूरा समय आ रहा है इसलिए इस तरीके की मार्केटिंग भारत में सक्सेस्फुल हो जाते हैं समझ रहे हैं क्योंकि आपको बाहर जाना है तो घर जीसा चाहिए और भर में वने तो बाहर जाता है तो आजा यह सरा रूल नाइन पर वापस इसलिए अगर यह जो इंडिजेंट परसन है जिसको प अगर उसका कंड़क सही नहीं है आपको परमीशन दे दिये कि बिना कोट फीज के कर लो तो भाइया कंड़क जना हिसाब से रहना चाहिए उसके बाद आपका है थोड़ा सही कंड़क आपका होना चाहिए भी देखिए अगर बाद में कोट को लगता है कि इसके पास sufficient means है या आगए है इसको इंडिजेंट परसन की तरह सूट फाइल करने की जरूरत नहीं है in that case withdraw किया जा सकता है वो जो permission आपको दी गई है to file a suit as an indigent person see देखिए if he has entered into any agreement with reference to the subject matter of the suit under which any other person has obtained an interest in such subject matter आप permission लेने के बाद rejection वाले में भी ये similar point था लेकिन वहाँ क्या था कि आपने पहले ही agreement में enter कर लिया यहां आपको permission मिल गई है उसके बाद court को पता चल रहा है कि आपने एक agreement कर लिया है जिसमें आपने उस subject matter में किसी दूसरे बक्ती का interest create कर दिया है तो इस ground पे आपको जो permission दी गई थी to file a suit as an indigent person वह permission withdraw करी जा सकती है under c i hope that is clear यह तीनों ध्यान रखिएगा यह तीनों बहुत important है इसके बाद आजाए यह 9a this is also important 9a is also important court चाहे तो pleader भी दिला सकता है अब क्योंकि indigent वक्ती है इसके पास पैसे नहीं है court fee pay करने के तो वकील कैसे लाएंगे तो यहां लिखा है court to assign a pleader to an unrepresented indigent person अगर court को लगता है court ने किसी वक्ती को permission दे दी है to file a suit as an indigent person और court को लगता है कि इसको represent करने के लिए कोई वकील नहीं है कोई pleader नहीं है तो court अपने से assign कर सकता है pleader that is 9a इसके बाद आजाए 10 this is very very important सबसे ज़्यादा chances जो यहां आने के है रूल से question वो है आपका जो ज़्यादा chances है वो है 1, 5, 10 और 11 यह बहुत important है 10 देखिए cost where indigent person succeeds इसके बारे मैंने पहली बताया इस order को start करते समय cost where indigent person succeed indigent person जीत किया है plaintiff suit जीत किया है जो judgment आया है जो decree आई है वो plaintiff के favor में आई है plaintiff कौन है हमारा indigent person ऐसे किस में जो cost दिलाई जाएगी वो state government recover करेगा उस party से recover करेगा court जो direct करेगा अब ज़रूरी नहीं कि जीता वो ही recover करेगा दूसरे से court पूरे observe करता है proceeding क्योंकि cost के अलग-अलग purposes है जिनको हमने देखा है हमने cost already इसलिए पहले discuss कर चुके है हम वहां आपने cost के अलग-अगर आपने delay किया है proceeding में तो भी आपके ऊपर cost लगाई जा सकती है वो सारी बाते हमने देखी है तो भाई यहां कौन पे करेगा जिसको court order करे रूल 10 देखिए ज़रा गर the plaintiff succeeds in the suit the court shall calculate the amount of court fees which would have been paid by the plaintiff if he had not been permitted to sue as an indigent person अगर उसको indigent person की तरह suit file करने की permission नहीं मिली तो फिर court fees मिली जाएगी उससे such amount shall be recoverable by the state government this is very important such amount shall be recovered by the state government from किस से करेंगे recover यह बहुत important है from any party ordered by the decree to pay the same decree में जिसको order दिया जाएगा कि भी तुम्हें pay करना है cost वो pay करेगा and shall be a first charge on the subject matter of the suit और जो भी subject matter है suit का उसके उपर यह charge होगा charge समझते हैं कि वो subject matter अगर आपको बाद में लेके जाना है अगर आप उसके लिए entitled पाए गए और आप चाहते हैं कि court वो subject matter मान लीजे कोई अगर वो आपको मिल जा है तो पहले आपको वो पैसा पे करना पड़ेगा जो उस पर चार्ज है उस प्रपरिटी में वो पैसा पे करेंगा तब वो प्रपरिटी आपको मिलेगी that's what charge is ठीक तो 10 ध्यान रखिएगा court decree में जिसको सीधा सीधा सवाल आप से पूचा जाएगा कि indigent person succeed हुआ तो cost पे कौन पे करेगा तो court जिसको order करेगा जिस party को order करेगा decree में वो पे करेगा और इसको recover करने का काम करती है state government करती है इसके बाद आईए 11 11 बात करता है procedure where indigent person fails अगर indigent person fail हो गया दो एक तरीकी के failure है इंदर माल लिजे suit dismiss हो गया या माल लिजे उसकी application ही reject ह गई उसको permission नहीं मिली to sue as an indigent person अगर उसको permission नहीं मिली है to sue as an indigent person तो वो normal की तरह treat किया जाएगा और सारा पैसा उससे फिर लिया जाएगा अगर आपकी application reject हो गई है to file a suit as an indigent person तब तो आपसे साब मुवसूला जाएगा तो 11 देखिए where the plaintiff fails in the suit और the permission granted to him to sue as an indigent person has been withdrawn या फिर आपको जो permission दी गई थी to file a suit as an indigent person वो permission withdraw कर ली गई है और where the suit is withdrawn or dismissed या फिर suit ही withdraw कर लिया गया या suit dismissed हो गया ऐसे case में क्या होगा ये देखिए because the summons for the defendant to appear an answer has not been served upon him in consequence of the failure of the plaintiff to pay the court fee or postal charges if any chargeable for such service or to present copies of the plaintiff or concise statement इन में से किसी भी ग्राइट के अगर suit dismiss हो ये सब अपन अरटी पर चुके है कि अपको पहले तो permission मिली to file a suit as an indigent person लेकिन ये उसमें भी डील कर रहा है जहां आपको ऐसी permission withdraw कर ली गई है तो अगर permission withdraw कर ली कारण से suit dismiss हुआ है या फिर जो समंद सर्फ कराने थे dependent के उकर उसकी cost भी आप से ली जाती है आप वो करने में फेल हूँ इन में से किसी भी वज़े से एगर suit dismiss होता है या फिर B और because the plaintiff does not appear when the suit is called on for hearing या फिर plaintiff अपीर ही नहीं होता है सारी गलती किसकी plaintiff की basic बात अगर added as a co-plaintiff to the suit to pay the court fees which would have been paid by the plaintiff if he had not been permitted to see you as an indigent person तो फिर plaintiff से court fee pay कराई जाएगी इन circumstances में अगर माल लिजे आपकी जो application है विड्रॉ कर ली गई है या आपके failure के current suit dismiss हुआ है आपने सारी requisites fulfill नहीं करें आप अप यह ही नहीं हुए आपको permission में माल लिजे to see you as an indigent person और hearing वाल permission मिली है और उसके बाद आप रैसी हरकतें कर रहा हैं तो यह मत करिए जो मिला है फिल्म है उसका फायदा उटा ही है ठीक so that is 10 and 11 यहां से question आता है प्रिलिम्स में 10 बहुत important है और 11 भी equally important है दोनों याद रखिएगा rule 10 में अगर plaintiff succeed होता है तो जिस party को court order करेगी वो पे करेगा cost इसके बाद आजाईए 17 सीधे आजाईए rule 17 बहुत ज्यादा important नहीं है 17 और 18 लेकिन थोड़ा सा concept बस ध्यान रखिए देगा by chance पूछा जा सकता है defense by an indigent person अगर indigent person suit defend कर रहा है तो तो उसे filing तो करनी नहीं है file तो suit किसी और ने कर दिया लेकिन defendant को अगर मानलो कोई return set of या counter claim file करना है set of or counter claim पड़ा है order rate में defendant file करता है और set of or counter claim को भी plaint की तरह treat किया जाता है तो पैसे उधर भी लगेंगे तो अगर आप defendant है किसी suit में लेकिन आप indigent है और आप अगर set of या counter claim plead करना चाहते है तो आपके उपर भी यही सारे rule applicable होंगे जो अभी हमने पड़े केने का मतलब आपको वहाँ permission लेनी पड़ेगे और with permission आप बिना court fee कर सकते हैं file इसके बाद 18 देखिए power of government to provide for free legal services to indigent person अब सर provision बनाने का की duty या यह provision 18 में दिया है कि central government और state government इसके regarding rule बना सकती है कि अगर कोई वक्ती indigent है और उसको permission मिली है तो उसको legal aid free provide कराए जाए यह 18 में दिया है बहुत जादा important नहीं है बट कुछ exams में कई बार यह पूछा गया है जादा जो important है वो मैंने आपको अलग से whole flow chart is clear in your mind और जो relevant rules है वो भी हमने पढ़ लिए process क्या होता है वो भी मेरे ख्याल आपको clear हो गया है इसके बाद अगला जो order है that is 34 इसमें जादा चीज़े important नहीं है कुछ limited order के बस number याद रखिएगा that's it यह sorry rules के यह order का number तो आपको याद रखना है suits relating to mortgages of immovable property immovable property के mortgage से related है यह पूरा का पूरा order that is order 34 और इसमें limited rules सिर्फ head not याद रखिएगा in rules के जैसे rule 2 preliminary decree in foreclosure suit foreclosure के suit में preliminary decree pass करनी है third को यह लिखा है अब preliminary decree क्या होती है final decree क्या होती है यह मैं आपको समझा चुका हूँ already एक जो पूरी class हमने सिरफ judgment decree और उसके execution पर करी है इस series में उसमें मैं आपको बहुत clearly समझा चुका हूँ preliminary क्या होता है और final क्या होता और मैं आपको यह भी कहाता है कई बार यह सवाल आता है कि इनमें से कि suit में preliminary decree दी जाएगी किस में preliminary decree नहीं दी जाना है उस purpose के लिए यह important है rule 2 कहता है इदर preliminary decree in foreclosure के suit में preliminary decree दी जानी है इसे की तरह rule 4 देखिए इसके बाद preliminary decree in suit for sale, sale की suit होगा उसमें भी preliminary decree दी जाएगी इसके बाद 7 preliminary decree in redemption suit, redemption का जो suit file होता है उसमें भी preliminary decree दी जाएगी, redemption foreclosure क्या होता है यह भी मैंने deal किया है CPC के अंदर, इन्हीं classes में मैंने आपको brief में वो भी बताया था, जब आपन देख हाँ, चीक, तो 7 भी आपको ध्यान रखना चाहिए, preliminary decree, redemption के suit में preliminary decree दी जानी है, shall लिखा है और जगे, आप यह अगर पढ़ेंगे, जो तीनो rule मैंने आपको बताए, चाहे वो 2 हो, चाहे 4 हो, चाहे 7 हो, rule 2, rule 4, चाहे rule 7, इनमें लिखा है the court shall pass preliminary decree, चीक, तो बस इस point से यह relevant है, बाकी इस order से कुछ और पढ़ने की जरूरत आपको बिल्कुल नहीं है, इसके बाद सीधे आ जाईए, अगले order की तरफ, और जो अगला order आपका है, इसमें एक section है, और order है, बहुत जादा चीज़ें इसमें भी important नहीं है, बड़ यह topic काफी important है, CPC में इस topic से question आने के स बाकी जैसा मैंने आपको कहा, कल की class में मैं सारा बचा कुछ आपको बढ़ा दूँगा, जितने इसे section है, जिसके corresponding orders नहीं है, वो सब अपन कल कबर करेंगे, जितना portion बचा रहेगा, आई ता है कि कल अपन वो सब निपना देगी, तो देखिए 88 पे आईए ज़रा, इंटर इंटर प्लीडर की बात करता है, 88, यहीं हमने suits by और against government और public officers भी देखा था, तो यह जो part 4 है, part 4 की heading है suits and particular cases, अलग अलग specific cases में suits कैसे फाइल होंगे, उसके बारे में दिया हुआ था, तो government वाला औरड़ी पढ़ चुके है, इसके बाद, आज आईए ज़रा 88 पे, where interpreter suit may be instituted, इंटर प्लीडर suit कहां institute होता है, जरा मैं आपको फिर इस पूरे इंटर प्लीडर topic का brief बता दू, तो open provision पे जाएंगे, देखिए इंटर प्लीडर suit basically होता क्या है, कि माल लेजे मैं ये suit file करने जा रहा हूं, इंटर प्लीडर, तो ऐसे में होता क्या है, कि मेरे पास कोई property है मेरे पास किसी property की possession है, ये movable या immovable किसी भी तरीके की property हो सकती है, और दो लोग और है, मेरे अलावा दो और लोग हैं, जो इस party में अपना interest claim करने हैं, जो मांग रहे हैं ये property, adverse interest claim करने वाले दो लोग हैं, जो मेरे पास आके वो property claim कर रहे हैं, मैं उस property में कोई interest claim नहीं कर वो के रहा है मेरी है property भी मुझसे ये property मांग रहा है वो के रहा है मेरी है property अब मैं तो फच गया मैं कैसे determine करूँ कि A की है कि B की इसके लिए मैं क्या करूँगा मैं जाओंगा court और एक suit file करूँगा जिसको कहते हैं interpreter suit मैं जाके suit file करूँगा court में कि साथ मेरे पास ये property है और मैं इसमें अपना कोई interest claim नहीं कर रहा हूँ as such आप तो इस suit को determine ये दो लोग हैं इनको मैंने defendant बना दिया है आप जरा इनको लडवाओ इनसे evidence लो और आप court decide कर दे कि कि किसको मिलनी चाहिए property और उस वेक्ति को वो property दे दी जाए और ये जो suit आप देखो भाई मेरी तो property है नहीं मेरा तो कोई interest इस property में है नहीं तो फिर मैं जो court जा रहा हूँ पैसे खर्च कर रहा हूँ सूट फाइल कर रहा हूँ जो कश्ट ले रहा हूँ उसका क्या तो मुझे cost दिलवाई जाएगी क्योंकि मैं मैंने फाइल किया जबकि मेरा कोई interest नहीं था उस subject matter में तो होगा क्या जो भी property जो भी subject matter होगा उस पे cost जो होगी मेरी मुझे जो cost दिलवाई जाएगी वो चार्ज होगी इस इंटर प्लीडर की मेरी आब आके जरुवत नहीं है सूट में इन दोनों का पंड डिसाइड कर लेंगे तो मुझे वहां से हटा दिया जाएगा मुझे ऐसा पार्टी उस सूट से हटा दिया जाएगा इन दोनों को फिर आपस में लड़वाया जाएगा plaintiff defendant बना दिया जाएगा और वो अपना claim प्रूफ करते रहेंगे उस property के ऊपर that's what interpreter is and I hope that is clear यह जो सूट फाइल करता उस वेक्ति का आज सच इंटरेस नहीं है इसी के बारे में section 88 बताता है तो देखिए ज़रा where interpreter suit may be instituted where two or more persons claim adversely two or more persons claim adversely to one another the same debts sum of money or other property movable or immovable कैसी भी property हो सकती है from another person यह कि तीसरे वेक्ति से claim करने है और यह जो तीसरा वेक्ति है from another person who claims no interest therein other than for charges or cost और यह जो तीसरा वेक्ति है वो subject matter में कोई interest claim नहीं कर रहा वो सिर्फ चारा भया कि मेरा जो खर्चा हुआ है suit file करने में आप मेरे को दिला दो बात कातम मेरा इस property में कोई interest नहीं है मैं तो clear हू साय हूं की court determine करते and who is ready to pay or deliver it to the right claimant वो जो तीसरा वेक्ति है वो ready है कि साब मेरा कोई interest नहीं इस property में मैं तो जो सही वेक्ति है जो entitled है उसको देने के लिए ताया हूं लेकिन समझ्य का है यही समझनी आरा कि देना किसको है किसलिए court के पास आए such other person may institute a suit तो वो जो तीसरा safety for himself जित्ते भी लोग claim कर रहे हैं चाहे दो लोग claim कर रहे हूं चाहे पांच लोग claim कर रहे हों सबको मैं defendant मना दूआँ गा बैंटेफ रहूंगा और अगर court को ऐसा पता चलता है कोई एक party उसमें कहती है कि साभी subject matter selected already suit चल रहा है, माल लीजिए A और B मुझसे property claim कर रहा है, अब मैं confused जों कि किसको दूँ, मैं चला गया suit file करने interpreter suit, और वहाँ पर B कहता है कि साब मैंने already a again suit file कर रखा इस property को recover करने के लिए, तो जब already एक suit चल रहा है, in that case interpreter suit entertain नहीं होगा, ये भी section 88 कहता है, अब इसी का पूरा detailed जो progression है, ये तो सिर्फ मैंने आपको brief बात बता दी कि होगा क्या interpreter suit में, ये सब कैसे होगा, इसके लिए हमें पढ़ना पड़ेगा order 35 interpreter, पूरा order important नहीं है, सिर्फ धान रखिएगा, section number important है, समझना जरूरी है, interpreter suit होता क्या है, एक-एक rule में नहीं पढ़ा होगा, mains का बहुत important question होता है interpreter, तो mains में अपन पढ़ते हैं, इधर में आपको as such वो नहीं पढ़ा होगा, यहां बस आप इतना ध्यान में किये कि वाई साब section 88 plus order 35 ये मिला के बनता है interpreter suit, एक important सवाल इधर से आया है, आने के chances ज़्यादा होते हैं, वो ये कि कौन वो व्यक्ति है जो interpreter suit file नहीं कर सबता, ये एक important सवाल इस order से पूछा जाएगा, बाकि process मैंने आपको पूरी समझा दी है, वो ही सब in orders में दिया है, मेल्स के लिए कभी पढ़ियेगा, तो डीटेल में इसको आपको जानना और समझना चाहिए, यही बाते order में लिखी हुए, जो मैंने आपको बताई, इस देर इनी टेकनिकल ग्लेच, कृती कर रहे है, कुछ टेकनिकल ग्लेच हो रहा है, कोई ग्लेच है क्या भाई, वीडियो ओडियो में और एवरिटिंग इस पाइन, एक बार चरा कन्फरमेशन दे दीजिए, इफ एवरिटिंग इस पाइन, फाइन, फाइन लग दीजी एक बार या थम बया के बता दीजिए मुझे, अपने अपना अपना टेक क्या है कि मैं उस टाइप का वेक्ति हूं जो स्मार्टफोन लॉंच होने के बाद भी मार्केट में कीपड वाला फोन रहा था फिर मुझे मिला था नोकिया का सीफाइब बहुत मतलब 60% जनता स्मार्टफोन लेके घोम रही थी तब मैं कीपड व क्लियर पे तो है कॉंसेट कोई डाउट नहीं है मुझे इस पर है तो देखे एक प्रिंसेपल के अगेंस फाइल नहीं कर सकता जैसे माल लीजिए मैं किसी गत्ती का एजेंट हूं एक कंपनी है दिल्ली में उसने वह मुबाइल फोन बनाती है उसने मुझे एजेंट बनाया में बेचना है मैं उनका एजेंट हूं अब बाद में कोई व्यक्ति आके कहता है कि अरे यह मुबाइल फोन उस प्रिंसेपल कंपनी के नहीं है इसके लिए तो हम हमाना दिकार है इस पर और वो मुझसे क्लेम करते हैं और जिस कंपनी से मैंने लिये था जिसका मैं एजेंट वो टिनेंट उस लैंडलोड के टाइटल को चैलेंज जनरल ही नहीं कर सकता यह जगे लॉज में दिया हुआ है यहां पर भी वही चीज़ एपले के लेंडलोड के अगेंस और एजेंट अपने प्रिंसेपल के अगेंस यह नहीं कर सकता कोई तीसरा वेक्ति जो क्लेम कर रह है अगर उसने इंट्रस जराइफ किया है फ्रॉम दी लांडलोड हिंसेल्फ और फ्रॉम दी प्रिंसेपल हिंसेल्फ इन दाट केस मैं इंटर प्रिंसेपल कर सकता हूं इसके इलस्ट्रेशन दिये हैं जरा एक बार देख लिजे कुछ बढ़िया स्टेट के एक्जाम आप इसके लिए थोड़ा सा एक बार रूल फाइफ के जो इलस्ट्रेशन है वो देख लिजे और 35 का जो रूल फाइफ है एजेंस एंट्रेशन दिये हैं इसके इलस्ट्रेशन देख लिजे क्योंकि लिखाए जनरल ही आप नहीं करेंगे लेकिन अगर उस तीसरे रक्ती ने तो आपको क्लियर हो गया जो मैंने बताया उसी से हो जाएगा क्लियर उसके बाद जो टाइटर डराइफ करने वाली बात है जैसे मान लीजिए ये है प्रिंसिपल इसका है एक एजेंट ए इस प्रिंसिपल ने कुछ गुड्स दिये एको इंदी केपासिटी अजन एजन और फिर पी ने क्या किया इसके बाद पी ने जो गुड्स यहां दिये थे जैसे मान लीजिए एक बॉक्स था इसके पास इसमें कुछ गुड्स थे अब मान लीजिए एजन एजन ये होल्ड कर रहा था इसके बाद ये जो प्रिंसिपल है इसने वो गुड्स जो इसके एजन की position में है उनको as security रखके C से उधार ले लिया एक debt ले लिया C से C से पैसा उधार ले लिया किसने इस principal ने क्या करके यह जो goods अभी possession में इसी की है goods लेकिन इसको बना दिया क्या security for the debt security बना दिया यह भी यह बात जानता है कि security goods जो मेरे पास है वो security है अभी किसके लिए C से जो debt लिया गया पचास अजार रोपे का loan लिया है इस principal ने और इसको security रखा है security रखा का मतलब अगर principal पचास अजार रोपे वापस नहीं करेगा C के तो इसके लिए हकदार कौन है इस goods के लिए C हकदार हो जाएगा अब debt तो ले लिया इसके बाद बाद में थोड़े time बाद यह principal यह से कहता है कि भाईया उसका debt वेट पे हो चुका है तेरों को मैंने goods दिये थे तू वापस कर और यह जो व्यक्ति था जो creditor है इस principal का जिसने पैसे उधार दिये थे जिसक का agent can file a suit against the principal as well ऐसी situation में file किया जा सकता है interpleader suit यह ध्यान रखियेगा concept जानना थोड़ा जरूरी है illustration जो दिया है दोनों वही है जो मैंने आपको बता दिया and I hope that is clear to everyone यह हो गया आपका interpleader suit समाथ अब आगे बढ़ते हैं इसके बाद अब जो provision हम पढ़ने जा रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा दो मिनट आपको शान दिमाख से समझना पड़ेगा कि कौन से section और फिर कौन से orders relevant एक order और इसी sequence में summary procedure है उसको बस समझ लीजे उसके बाद हम उसके आएंगे summary procedure के लिए कोई हस्तच corresponding section की जरूरात नहीं है सिर्फ यह order ही है so order 37 जरा देखिए summary procedure ब्रीफ समझ लीजे इसका भी summary procedure क्या है अब देखिए summary procedure मतला जल्दी में निप्ताना है आपको पता civil suit लंबा चलता यही समस्या है civil suit की इसलिए जंदा भागती है कि कोट वोट कौन जाए क्योंकि जो चीज ल बनाया गया summary procedure बनाया गया जहां उतना detail procedure ने होगा जल्दी निप्तारा करेंगे लेकिन यह कुछ specific courts के पास ही अधिकार है और बेसे कुछ specific matters में ही deal होता है कुछ specific matters है जिन में यह summary procedure अपनाया जा सकता है high court permit करता है courts को कि कि किस court को summary procedure का अधिकार मिलेगा किसको नहीं उसमें मिलेगा यह बताया गया है और जहां वो summary procedure है उसमें होता क्या है जरा पहले brief में वो कहानी समझ लीजे ताकि फिर जब अपन रूल पढ़ें इधर से question भी आता है रूल में वो आप समझ लीजेगा देखिए एक तो आप यह चीज पढ़ेंगे कि कौन से वो court है जो summary procedure adopt कर सकते हैं दूसरी चीज़ आप यह पढ़ेंगे कि कौन से वो matters है जिन में summary procedure adopt किया जा सकता है चोटा procedure यह चोटा procedure है क्या तो चोटे procedure में यह होता है कि plaintiff अपनी plaint लेके आता है अपने allegations लगाता है और क्योंकि वो specific matter generally कौन से matter जिसमें पैसे ऐसे की recovery है बस नेगोशेब defendant को ऐसे ही नहीं chance मिलेगा to defend his case हमने normally पढ़ा है कि pleader के थरू भी आप अपने को defend कर सकते हैं और इनी सब में तो लंबा कार्यक्रम खिचता है इसलिए इधर पे इन्हों है क्योंकि summary procedure है और छोटे मूटे matters के लिए है इसलिए इधर पर क्या रखा है कि अगर defendant को इस suit को defend कर करने कि सहाब मैं इस suit को defend करना चाहता हूँ और या तो क्या होगा या तो यह होगा कि भाया plaintiff बोलेगा सहाब बस इतना सा मेरा claim है तो आप तो ऐसा कर यह claim दिलवादीजे अगर मालने चे वह appear होता भी है defendant और अपने आपको defend करने की बात या तो वह appear ही नहीं होगा खोद appear ही नहीं होगा defense के लिए अगर appear नहीं होगा तो सीधे-सीधे judgment पास कर दिया जाएगा in the favor of land और defendant को बोल दिया जाएगा भी यह यह पैसा है तु देदे इसको बात खतम इस तरीके के बात अपन ने CRPC में पढ़ी थी petty cases, petty cases में special summon याद है कि सीधे defendant को यह बोल दिया जाता है कि भाईया इतने इतने पैसे आपको fine लगा दिया जाता है summons के साथ ही कि यहां तो खोद आ जाईए या फिर यह fine भिजवा दीजे वो भी चलेगा आने की जरूरत नहीं है यह हमने CRPC में पढ़ा था याद है या नहीं special summon in petty offenses पैसा दे तो बात ही खत्म उसी तरीके का प्रोविशन यहां summary procedure में अपनाया जाता है कि अगर मान लिजे वो अपियर होके permission मानता है डिफेंट करने की तो फिर जो प्लेंटिफ है वो एक समन भेजेगा किस चीज की judgment की फिर एक समन भेजेगा कि भाईया अब तो जज इसके बाद अगर वो defendant convince कर देता है court को कि हा मुझे defend करना है तो फिर normal defend होके वो दोनों की बात सुनके फिर decision होगा और अगर यह अपने आपको defend करने के लिए agree नहीं होता है in that के सीदे सीदे print tip के favor में यह suit चला जाएगा यह basically summary procedure इदर है और CRPC में correct 206 में हमने पड़ा था व जो कि छोटा मोटा मामला है जल्दी से नफटा हो ज्यादा time खराब नहीं करना है तो देखिए जरा summary procedure कौन कौन से court कर सकते है रूल बन कहता है courts and classes of suits to which the order is to apply कौन से वो courts हैं और कौन से वो suits हैं जिन पर यह order applicable होगा this order shall apply to the following courts namely high court city civil courts and courts of small causes and other court other court में high court जिसको चाहे in power कर सक है इनके पास तो power है city civil courts high court or court of small causes इसके अलाबा other courts empower किये जा सकते हैं official gazette के थूरू यह empowerment हो सकता है इसके sub rule 2 में जरा देखिए subject matter बताये गए है किन पर यह applicable है एक brief नजर मांग लीजे बस गटने की जवरत नहीं है सिर्फ समझने के लिए देख लिए एक बार किन पर applicable है subject to the provisions of sub rule 1 the order applies to the following classes of suits नेमली इन पर applicable है suits upon bills of exchange undis promissory note इन पर applicable है suits in which the plaintiff seeks only to recover a debt or liquidity damage और money payable by the defendant with or without interest पैसे वैसे कई suit है या फिर negotiable instruments हो undis promissory note a bill of exchange इस से related है या फिर किसी written contract का suit है उससे आपको पैसा लेना है अटाश्मेंट से related है इसके बाद rule 2 में इसका institution बताया है यहां से सवाल पूछा जाता है प्री में प्री में जो सवाल यहां पूछा जाएगा this is very important जड़ा मैं आपको rule भी यहां लिदू कि कौन-कौन से important है so order 37 rule 1 तो सबसे पहले important है इसके बाद rule 2 भी important है rule 2 से भी question आता है कितने दिन का समय मिलेगा और वो defend होना है नहीं होना है यह सारी बात है तो rule 2 में अलग-अलग sub rule है कौन सा important है जड़ा उसको देखिये sub rule 1 बताता है कि suit institute हो जाएगा application पर that's it इसका जड़ा sub rule 3 देखिये rule 2 का sub rule 3 देखिये जड़ा बहरत में the defendant shall not defend the suit referred to in sub rule 1 unless he enters an appearance यह अंदरलाइन कर लिजे unless he enters an appearance and in default of his entering an appearance the allegations in the plaintiff shall be deemed to be admitted and the plaintiff shall be entitled to a decree for any sum not exceedingly sum mentioned in the summons together with interest तो भाया आपको appearance में enter होना पड़ेगा नहीं तो आपके against decree आजाएगी वो ही जो मैंने आपको बताया यह तो आईए नहीं तो decree दोनों में से कुछ एक अब इसके बाद जो rule 3 है इसका rule 3 है procedure for the appearance of defendant defendant के appear होने का procedure वो चार है क्या रहा है कि हाँ भाई मेरको appear होना है तो इससे related rule 3 इसका sub rule 3 ध्यान रखिया और इसका sub rule 5 important है rule 3 का sub rule 5 अब यह procedure for the appearance of defendant जो है मैंने जो आपको कहानी बताई भाई होता है उसको समन भेजी जाती वो आ जाता है आने के बाद वो permission मांगता है कि हाँ साब मैं defense enter होना चाता हूँ मेरको defend करना है suit को यह जब हो जाएगा कि हाँ वो defend करने के लिए agree होता है अगर तो फिर एक further summon भेजी जाएगी judgment के लिए कि इस दिन आपको आना है और उस दिन आपको आना है जो भी further summon भेजी जाएगी यह आपको समझ आ जाएगा अगर आप rule 3 का सब rule 1 2 3 4 पढ़ेंगे तो अपन सीधे आ रहे हैं सब rule 5 की तरफ जहां से सवाल आता है the defendant may at any time underline कर लीजे जरा the defendant may at any time within 10 days from the service service of such summons for judgment by if it or otherwise disclosing such fact as may be deemed sufficient to entitle him to defend underline कर ये apply on such summons for leave to defend such suit summons serv होने के बाद 10 दिन के अंदर आपको apply करना है कि साब मैं defend करना चाहता हूँ इस suit को ये सवाल पूछा जाता है problems में कि summons for judgment जब serv हो गई है defendant के उपर किते दिन के अंदर उसा ये application file करनी है कि वो suit defend करना चाहता है 10 दिन के अंदर summary procedure का purpose क्या है कम में निप्ताना जल्दी निप्ताना इसलिए time limit रखी गई है अगर आपने ये application file नहीं करी कि आपको defend करना है suit को तो आपके against judgment हो जाएगा बात करता है आपके against judgment हो जाएगा ज्यादा समय वेस्ट नहीं किया जाएगा वही इधर पर applicable है so that's it about order 37 अब अपना आते हैं अपने अगले orders की तरफ और इन orders को पढ़ने के पहले हमें कुछ section पढ़ना है जिसमें इन सबका mention है क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ CPC की जो पहली classes series में ली थी वही मैं आपको purpose बता दिया था कि section का purpose क्या और section बताता है कि क्या करना है court को orders बताते है कि यह चीज कैसे करी जाई तो क्या करना है section में देखेंगे पहले कैसे होगा वह अपर इदर order में देखेंगे सबसे पहले इन orders को पढ़ने के पहले आगे के जो orders अभी अपन पढ़ने जान पढ़ने वाले हैं जैसे order 38 यह है अरेस् प्रोविशन दिये हुए हैं यह जो तीन अलग-अलग हम और पढ़ने वाले हैं और इसमें भी अगर आप order 38 देखेंगे तो उसमें arrest before judgment है एक heading और rule 5 के ऊपर एक सब heading है attachment before judgment so arrest before judgment attachment before judgment और इसके बाद क्या temporary injunction interlocutory order और receiver इन सब के बारे में detailed rule इदर मिलेंगे लेकिन पहले section इन सब की बात करता है एक section इन सब की बात करता है कि कोट यह सारी चीज़े कर सकता है कैसे करना है वह आपको order में मिलेगा तो ज़रा section 94 निकालिए वेरेक्ट में आप निकालिए section 94 पार्ट 6 supplemental proceedings और section 94 section 94 जो है पार्ट 6 का supplemental proceeding की बात करता है 94 देखिए जरा supplemental proceeding in order to prevent the ends of justice from being defeated the court में if it is so prescribed ends of justice कहीं now for preventing the ends of justice ताकि एक case में एक suit में properly justice किया जा सके अच्छे से उस suit को decide किया जा सके इस purpose के लिए court कई सारे action ले सकता है देखिए एक चीज़ तो हमने ये पर ली कि court ने एक suit decide किया एक judgment आया एक decree आई और फिर उस decree को execute किया जाएगा यह हम पढ़ चुके हैं decree को execute कैसे किया जाता है यह भी देख लिया decree को execute करने के लिए arrest हो सकता है attachment हो सकता है यह सारी चीज़ें हो सकती है वो हमने देख लिया लेकिन अभी जो हम बाग कर रहे हैं वो यह कर रहे हैं कि for the ends of justice आप कुछ supplemental proceeding कर सकते हैं during the proceeding of the suit judgment आने के बाद execution के लिए आप करेंगे बहुत सारी चीज़ें that's a different thing execution is a different thing लेकिन during the proceeding कुछ supplemental चीज़ें कुछ power court को दिये गए हैं for the ends of justice आप यह सब कर सकते हैं क्या क्या कर सकते हैं वो देखिये ज़रा इदर लिखा हुआ है 94 में a issue a warrant to arrest the defendant and bring him before the court to show cause why he should not give security for appearance and if he fails to comply with any order for security commit him to civil prison court क्या कर सकता है for the ends of justice defendant को arrest करा के बुला सकता है अपने सामने अगर court को लगता है कि defendant पेश नहीं होगा property property dispose of करेगा security भरवाना है यह सारे काम कर सकता है क्या कर सकता है defendant को arrest करा सकता है उससे security furnish करा सकता है यह काम court करेगा कैसे होगा यह वो अभी अपना के पढ़ेंगे क्यों होगा वो सब order में पढ़ेंगे इसके बाद भी देखिए डारेट को अटेश अटेश में परवा सकता है उसकी प्रपरटी बुलवा सकता है इसके बाद सी देखिए grant a temporary injunction and in case of disobedience commit the person guilty thereof to the civil prison temporary injunction grant कर सकता है injunction क्या होता है कुछ करने या ना करने का order देना किसी वेक्ती को तो injunction grant कर सकता है और अगर कोई इस injunction का breach करता है तो उसके बदले में उसे civil prison में भेजा दा सकता है performance of his duties by attaching and selling his property इसके अलाबा कोट क्या कर सकता है receiver कर सकता है receiver किसलिए होता है property को manage करने के लिए मैंने आपको पहले भी बताया कि suit तो चल रहा है proceeding तो चल रही है judgment आना है कोट कर सकता है interlocutory मतलब जो during the proceeding किये जाने है जो जरूरी लगे वो during proceeding कर सकते हैं अब देखिया यह सारे power आपने court को दे दिये यह यह आपको करना है यह आप during dependency of the suit यह सब आप कर सकते हैं अब जरा एक बात यह समझिएगा कि यह यह जो power दिये है इनी के corresponding orders हैं जिनके बारे मैं भी आपको बता रहा था अब जरा एक बार दुबारा orders देखिए और उन orders की heading देखिए वो सब यहां लिखा है 94 में जो जो court को करना है वो ही करने के लिए detailed orders बनाए गए हैं तो सबसे पहले आप अगर order 38 देखेंगे arrest and attachment before judgment इसमें लिखा है arrest before judgment तो defendant को कब arrest कराया जा सकता है उससे देखिए क्योंकि 94 में लिखा था कि court ऐसा कर सकता है तो वो जो arrest or detention कराया जाना वो कैसे कराया जाएगा वो आपको इतर मिल जाएगा order के अंदर एक सबहट में फिर order 38 का जो rule 5 है उसके उपर जो submitting लिखी हुई है attachment before judgment property अटाच करा जाएगी तो इसका पावर भी section 94 में court को दे दिया है आप देखिए भी direct defendant to furnish security to produce security furnish करा सकते हैं कि भी यह property आप देखिए इस चीज़ का डीटेल्टर आपको मिल गया इसके बाद हमने देखा ग्रांट temporary injunction तो temporary injunction के लिए आप देखिए अगला order order 39 बात कर रहा है temporary injunction और interlocutory order की उसी का detailed version है यह बताएगा कि कैसे वो काम किया वहाँ तो बस लिख दिया कि temporary injunction आपको आप issue कर सकते हैं और अगर को appointment of receiver कैसे किया जाएगा क्या काम होगा यह सब इमें जो लिखा है make such other interlocutory order यह भी 39 में ही deal कर लिया गया है 39 का आप first part देखेंगे तो temporary injunction की बात करता है और rule 6 के ऊपर एक subheading लिखी है interlocutory order इसमें भी deal करता है तो 38 39 40 उन सारी चीज़ों का implementation बताएगे कि कैसे यह काम corresponding orders इनको हम साथ पढ़ते हैं कि यह section और फिर यह orders I hope that is clear I hope that is clear in your mind क्योंकि यह थोड़े scattered provision कई बार यह समझी नहीं आता कि execution भी तो पढ़ लिया उसमें भी तो arrest हुआ था उसमें भी तो attachment हुआ था फिर वो क्या था यह यह कौन सा अलग से आ गया supplemental proceeding क्या है यह तो वो मेरे रखता है क्योंकि उसकी structuring clear नहीं है दिमाग में वो एक बार clear होगे फिर कुछ नहीं है तो यह सप्लिमेंटल प्रसेडिंग अपने section में देखी इनके corresponding orders अपने कोई के करके पढ़ने हैं लेकिन before we move on to that 95 भी देखिए जरा उस part में 94 के बाद section पे आईए 94 के बाद 95 section भी दि अगर कोई विप्ती false application इसकी देता है इंजंक्शन लेने के लिए arrest कराने के लिए property attach कराने का false अगर आपने कोई application दी है वेक्सेशियस कोई claim किया है तो आपको compensation देना पड़ेगा दूसरी party को और यह heaviest compensation है CPC में 50,000 रुपे ज़रा 95 देखिए compensation for obtaining arrest attachment और injunction और insufficient ground आपके पा या injunction लगबा दिया या arrest करा दिया या फिर property attach करा दी इसका जो A और B clauses लिखे हैं subsection 1 में उसके नीचे देखिए ज़रा second line में आपको मिलेगा award against the plaintiff by its order such amount underline कर लीजे not exceeding 50,000 रुपीज पचास हजार रुपे तक का compensation दिलाया जा सकता है for obtaining an order of injunction, arrest or attachment on insufficient ground, insufficient ground के अगर आपने इन में से कोई order obtained किया है तो आपको compensate करना पर सकता है दूसरी party को 50,000 रुपे तक का compensation session, I hope that is clear, चलिए अब आजाईए जरा orders की तरफ तो आप पड़ पड़ देख लेते हैं की order का और कैसे हो तो इतर से सवाल बनते हैं बहुत important है यह orders 39, 40, 38, 39, 40 important है rules भी इसमें बहुत सारे important है वो भी पढ़ना है तो जरा इस supplemental proceeding को अपन थोड़ा set out कर लेते हैं तो हमने क्या-क्या पड़ा है सबसे पहले हमने पड़े sections, sections कौन-कौन से 94 और 95 हमने पड़े, अब हम क्या पड़ने जा रहे हैं orders, so order कौन सा पड़ने जा रहे हैं, पहले 38, 38 देखिए, arrest and attachment before judgment, पहले है arrest before judgment, rule 1 देखिए, बहुत important है, प्रीम सवाल पूछे गए हैं यहां से, where defendant may be called upon to furnish security for appearance, अपनी appearance के लिए security furnish करने को कब बोला, भाई, बहुत common sense और obvious सी बात है, आप CRPC मेरे साथ पड़ चुके हैं, सी defendant को कब बोला जाएगा कि भया तुम अपनी appearance की security बरो, जहां court को doubt होगा, कि या तो आप भागते हैं या भाग सकते हैं, ऐसे case में आपके ओपर विश्वास नहीं है, इसलिए court बोलेगा, तुम ऐसा करो security बर दो, आओगे कि नहीं हमको पता नहीं, या फिर आपका arrest करा लें सिर्फ ये section 16 के clause A to D में immovable properties or rated suit की बात है, उसको छोड़के बाकी सब के ये applicable है, तो ऐसे source में क्या करा रहा सकता है, ये देखिए, that the defendant underline कर लीजिए, क्योंकि ये grounds पूछे जाएंगे arrest कराने के, तो पहले बाले में underline करिए, with intent to delay the plaintiff or to avoid any process of the court, or to obstruct or delay the execution of any decree that may be passed against him, ये अंदेशा है कि ये जो defendant है, ये क्या किस intention के साथ, plaintiff को delay करने के intention के साथ, या फिर process of court को avoid करने के intention के साथ, इन में से अगर कोई एक काम करता है, जो तीन लिखे न, point, sub points, one, two, three, एक ए तीन sub points है, one, two, three, ये आपको बता रहा है कि defendant किस intention के साथ, वो तीन वैसे कोई काम कर रह है, उसका intention है, कि plaintiff delay हो जाए, या फिर process of the court को avoid, court से भागना चाहरा है, basically, court की process को avoid करना चाहरा है, या execution ना हो पाए, देखरी का बाद में, इस intention के साथ, क्या कर रहा है, first, देखिए, has absconded or left the local limit of the jurisdiction of the court, वो खुद भाग गया है, court की local jurisdiction से बाहर चला गया है, किस intention से, court की process स बचने के लिए, या plaintiff को delay करने के लिए, second, देखिए, or is about to abscond or leave the local limit of the jurisdiction, ला फिर अभी भागा नहीं है, लेकिन भागने वाला है, भाग सकता है, और भागने के पीछे intention क्या है, वही, court की process से बचना, third, has disposed of or removed from the local limit of the jurisdiction of the court, his property or any part thereof, या फिर वो उसकी जो property है, वो court के local jurisdiction स बाहर ले जा रहा है, और वो किस लिए कर रहा है, court की process से बचने के लिए, इन में से, तीन में से कोई एक काम कर रहा है, court की process से बचने के intention से, वो इन में से, तीनों में से कोई भी एक काम कर रहा है, तो, ऐसे case में उसके against arrest warrant issue हो सकता है, इसके बाद देखिए, B, या तो इन में से कुछ एक हो या फिर B में दिया है that the defendant is about to leave India वो भारत के बाहर जाने वाला है अगर court को लगता है कि जो defendant है वो इस intention से कि court की process को avoid करना है या plaintiff को delay करना है उस intention से इन तीन में से कोई एक काम करे या तो भाग चुका है jurisdiction से बाहर court के या jurisdiction से बाहर जाने की संभावना है या अपनी property वो jurisdiction से बाहर ले गया है तीनों में से कुछ भी या फिर वो भारत के ही बाहर जाने वाला है इन सारे circumstances में court क्या कर सकता है तो आगे देखिए the court may issue a warrant to arrest the defendant and bring him before the court to show cause why he should not furnish security for his appearance court उसके against arrest warrant निकल के उसको बुलवा लेगा और फिर उसको बुलेगा कि अब बताओ तुम से हम security furnish क्यों ना करा है तुम्हारी appearance की क्योंकि हमें तो यह सब अन्दाजे है या तो तुम भागी गया थे या जाने वाला है या प्रोपर्टी ले जाने वाला है या फिर भारत की बाहर जाने वाला है और यह सब क्यों कर रहा है विद्धी प्रोपर्टी अटाच ना हो जाए इन सबसे बचने के लिए तो यह भाई आपका इस तरीके से अरेस्ट कराया जा सकता है क्योंकि इन में से कोई एक अंदेशा है हमें आपके अरेस्ट हम करवा लेंगे और इसके बाद आपसी security furnish करा जाएगे वह रूल 2-3 सारे बताएग कहानी क्लियर होनी चाहिए वो मेरे ख्याल से बैट रही है दिमाग में कि यह चल क्या रहा है क्योंकि यह अंदेशा है को कि आप की प्रोसेस से बचना चाह रहे है इसलिए कोट यह order कर देगा जब judgment आ जाएगा decree उसके बाद execution में तो यह सब कराया जाएगा यह तो पहले की कहानी है कि कहीं आप कोट की प्रोसेस से बचने की कोशिच ना करें इसलिए इस सब कहानी है इसके बाद देखिए rule 4 important है इतर तो order 31 में क्या क्या important हो गया सबसे पहले rule 1 इसके बाद rule 4 rule 4 important है इस से प्रीमे सवाल पूछा गया है multiple states में procedure where defendant fails to furnish security और find fresh security अब आपको बोला गया कि security furnish करना है क्योंकि यह सब अंदाजे थे आप security furnish अगर नहीं कर पाएंगे अगर आप अपनी appearance की किसलिए court security furnish कर आ रहा है ताकि आप appear हो court की process से बचे ना अगर आप यह security furnish नही civil prison तो तुम्हें जेल में बेज़ दिया जाएगा defendant को जेल में बेज़ा जा सकता है until the decision of the suit or where a decree is passed against the defendant until the decree has been satisfied और अप जब तक decree pass हो के satisfy नहीं हो जाएगी तब तक आपको civil prison में रखा जा सकता है लेकिन ए प्रवाइशो है जो की बहुत important है provided that no person shall be detained in prison under this rule in any case underline कर लीजे in any case for a longer period than six months 6 minutes जाद नहीं रखना है nor for a longer period than six weeks when the amount or value of the subject matter of the suit does not exceed 50.50 रुके तक का subject matter तीन विक से जादा नहीं और कोई भी value वो subject matter की 6 मेने से जादा नहीं रखा जाएगा क्यों रख रहे है क्योंकि हमें doubt है आप process से बचेंगे आप court की process से बचेंगे इसलिए पहले ही आपको किदर रही है तो आपको rule बूल याद रखने में समस्या नहीं होती है तो rule 1 से 4 किसमें deal कर रहे थे arrest before judgment में इसके बाद आईए attachment before judgment rule 5 तो इदर rule 5 important है अब attachment की बाद और यह सब 94 में लिपा है कि यह सब करवा सकता court so देखिए attachment where defendant may be called upon to furnish security for production of property अब क्या कर रहे है defendant को बुला सकते हैं कि तुम security किस बात की furnish करो कि property produce करोगे अरेस्ट किसलिए कर रहे थे security furnish कर रहे रूल में किसलिए रहे थे कि आप appear हो court में आप भागेंगे नहीं court की process से यह जो security furnish करा रही है rule 5 में किसलिए करा रही है का कि आप property produce करें court में देखिए where at any stage of the suit किसी भी stage पे suit में the court is satisfied by if it or otherwise that the defendant with intent to obstruct or delay the execution of any decree that may be passed against him court को suit की proceeding के तौरान ही यह लगता है कि भाईया अगर इसके against decree आई तो यह वेक्टी decree execute होने नहीं देगा और उसके लिए यह क्या करेगा अपनी property ही या तो dispose of कर देगा या court के local jurisdiction से बाहर ले जाएगा ऐसा कुछ अंदेशागर court को है कि आप decree के execution को रोकने के लिए ऐसा कुछ कर सकते हैं तो court पहले ही आप से security furnish करा लेगा या आपकी property अपर्टी अटाइच कर लेगा तो देखिए आगे लिखा है अगर तो attachment में थोड़ी समस्या आती है फिर वहां transfer करना पड़ता है इन सब purposes के अगर suit के दौरा नहीं court को लग गया कि ऐसा कर सकता है in that case पहले ही उससे security furnish करा ली जाएगी या property attach करा ली जाएगी यह है आपका rule 5 I hope you got the idea about this यह किस बारे में बात कर रहा है और बहुत सारी चीजें इस attachment से related आके दी हुई है कई सारे rule है एक और suit dismiss हो जाता है property attach हो गई है defendant की लेकिन suit किसी वज़े से आके चलके dismiss हो गया तो जब suit dismiss होता है तो attachment remove कर दिया जाता है यह लिखा है 9 में rule 9 में याद रखने की ज़रूरत नहीं है मैं सिर्प कहानी समझ में है इसलिए mention कर रहा हूं rule 9 कि अगर मान लीजिए suit dismiss हो जाता है तो जो made before judgment in a suit which is dismissed attachment हुआ था और suit आप dismiss हो गया suit अगर dismiss हो गया तो रूल नहीं कहता है कि वह attachment भी खतम हो जाएगा तो अगर suit dismiss हो गया तो attachment खतम आगे देखिए suit which is dismissed for default shall not become revived merely by reason of the fact that the order for the dismissal of the suit for default has been set aside अप जड़ा इस कहानी को थोड़ा सा दिमाग लगा के समझ येगा तो ये rule और सब rule आप याद रख पाएंगे देखिए हमने पढ़ा है कि अगर किसी default के कारण suit dismiss होता है during the proceeding तो उस dismissal के order को set aside करा सकते है ये अपनने orders में पढ़ा है already जो आपको मैं पढ़ा चुपा हूँ स CPC में कि default के case में suit dismiss हो सकता है और suit के dismiss होने का ये और जो order है इसको set aside करा दिया जाएगा suit के dismiss होने के order को अगर आप set aside कराएंगे तो इसका मतलब क्या हुआ कि suit दोबारा revive हो गया है suit दोबारा चालू हो गया है yes or no yes तो क्योंकि अगर suit दोबारा revive हो गया है suit के जो dismissal का order उसको set aside कर लिया गया है merely इस order से वो attachment दोबारा revive नहीं होगा जो already खतम हो चुका है order 9 sorry rule 9 में जो क्योंकि suit dismiss हुआ था तो attachment भी खतम हो गया था अब माल लीजिए suit के dismissal के order को set aside करा दिया गया इसका मतलब suit दोबारा continue हो गया तो क्योंकि suit continue करने का order दे दिया गया है merely इस बात से दोबारा वो attachment revive नहीं होगा दोबारा वो property attached नहीं मानी जाएगी उसके लिए separate order करना पड़ेगा code को यह कहता है rule 11 a sub rule 2 यह समझ में आया या नहीं एक बार जड़ा यह सुनों लिखके बता दीजे कमेंट में क्योंकि इदर से प्रीमे सवाल पूछा जाता है इस इंपार कि आया भी यह समझ में कि आल्राइट चलिए बस इस order से इतना ही पढ़ना थे अगले पर आते है अगले पर आते हैं order 39 इसमें देखिए जरा क्या-क्या पढ़ना है और क्या-क्या इंपोर्टेंट है तो 39 में temporary injunction की बात और interlocutory order की बात है यह चीज 94 में दी थी कि temporary injunction लगाए जा सकते है और interlocutory order पास किया जा सकता है कि इस परपस के लिए बहुत इंपोर्टेंट सवाल प्रिलम्स में पूचा जाता है इस order के rule 1 से कि किस परपस के लिए temporary injunction दिया जाता है दूसरा यह भी बूचा जाता है कि कौन सा वो केस है जिसमें plaintiff के अगेंस्ट भी यह order दिया जा सकता है क्योंकि आप नॉर्मली देखेंगे सब कुछ डिफेंडेंट के अगेंस्ट चलेगा बट एक कहानी वह भी है जहां प्लिंटिफ के अगेंस्ट तुजरा आईए रूल बन पर और 39 का रूल बन देखें इन just and temporary rejection में भी मुझेंजाphones और शकन पूजसे कोई भी पार्टि कोर्पर्टि को भी बात नहीं है यह सवाल कई exam में बूच्छा गया है कि वह कौन सा ग्राउंड है जिसमें दोनों में से किसी भी पार्टी के अगेंस टेम्परेरी इंजंक्शन तो यह ए पॉइंट है देने प्रफर्टी इंडिस्ट्रॉट इन डेंजर ऑफ बिंग वेस्टे दैमेज्ट और एलिएटेड बाई एनी पार्टी तो दसूट किसी भी पार्टी पे अगर यह उस्टेट की प्रफर्टी को डेमेज्ड दिस्ट्रों यर एलिएट कर सकते हैं कर सकता है with the intention of defrauding the creditor मतलब जिलोगों को उससे पैसा लेना है वो पैसा ना ले पाए इसलिए यह अपनी property ही dispose off करने में लगा हुआ है किसी किसी के नाम transfer कर दे रहा है उनको दे दे रहा है इस किसी भी तरीकी से property dispose off कर रहा है ताकि उसके creditors उस property से पैसा ना बसूल कोई अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो temporary injunction लगाया जा सकता है see देखिए that the defendant threatens to dispossess the plaintiff or otherwise cause injury to the plaintiff in relation to any property in dispute in the suit जिस property का dispute चल रहा है वहाँ ही अलबेशा है कि यह जो defendant है उस property की possession से plaintiff को हटा सकता है during dependency of suit या फिर कोई और injury cause कर सकता है उस plaintiff को in respect of that property जिससे related suit चल रहा है ऐसे case में भी temporary injunction दिया जा सकता है किस के against defendant के against तो B और C में defendant के against A में दोनों में से किसी भी अगर जो subject matter जो property अगर दोनों में से किसी से भी यह खत्रा है कि उस property को damage destroy या alienate कर सकते है तो दोनों में से किसी के भी against temporary injunction file हो सकता है आगे देखिए C के बाद लिखा है यह जो सारे act हो रहे हैं अगर कोई भी party damage पहुचा रहे है यह property को या पहुचा सकती है तो उसके against उस act को उस damage पहुचाने के act को रोकने के लिए एक temporary injunction दिया जा सकता है अगर defendant ऐसा लग रहा है अगर ऐसा लग रहा है कि जो defendant है वो कोई property dispose off कर रहा है with the intention of defrauding his creditors तो उसको रोका जा सकता है वो property dispose off करने से या अगर ऐसा लग रहा है कि defendant plaintiff को injury cause कर सकता है in respect of the property या उसको disposes कर सकता है in that case also defendant को रोका जा सकता है by a temporary injunction तो injunction के ये सारे purposes हैं, बहुत important rule है, प्री में सवाल आने के बहुत chances होते हैं, rule 2 से भी सवाल आए हैं, तो इधर पे सबसे पहला हो गया rule 1, बहुत important, उसके बाद आ गया rule 2, injunction to restrain, repetition और continuous of breach, अब जो plaintiff है, वो court में ये भी application दे सकता है, आगे भी, same subject matter या property of suit को लेके, एक बार injunction हुआ, लेकिन उसको लग रहा, आगे भी defendant मान नहीं रहा, ऐसी हरकत कर सकता है, तो उसके continuation को रोकने के लिए भी court injunction दे सकता है, on the application of plaintiff, बस ये याद रखिएगा, कि continuous of breach को रोक लेगी, उसके repetition को रोकने के लिए भी injunction लगाया जा सकता है, and that is under rule 2, इसके बाद 2a तो बहुत ही जादा important है, 2a बहुत जादा important है, जो जादा important है, 1 और 2a, ये बहुत important है, हमने पढ़ा था न, section में भी, कि temporary injunction का order पास किया जा सकता है, जो injunction का order को breach करेगा, उसको civil prison में भेजा जा सकता है, तो 2a बता रहा है कि जब आपके against कोई injunction का order आया है, अगर आप उस order का violation करते हैं, उस injunction का अगर कोई breach करता है, तो उसको क्या consequence face करने पढ़ेंगे, ये 2a में दिये हैं, तो देखिए जड़ा consequence of disobedience और breach of injunction, अगर आप disobedience करते हैं, या breach करते हैं injunction का, तो यहाँ लिखा है in the case of disobedience of any injunction granted or other order made under rule 1 or rule 2, और breach of any of the terms on which the injunction was granted or the order made, the court granting the injunction or making the order, और any court to which the suitor preceding his front word, underline कर लीजे, may order the property of the person guilty of such disobedience or breach to be attached, अगर आपने किसी injunction का breach किया है, injunction में लगाईगी condition का breach किया है, तो आपके property attached हो सकती है, इसके बाद देखिए, and may also order such person to be detained in, यह भी underline कर लीजे, to be detained in civil prison for a term not exceeding 3 months, तीन मेने तक civil prison में भी रखा जा सकता है, तो अगर आपने temporary injunction का violation किया है, तो property attached हो सकती है बदले में या तीन महीने तक आपको civil prison में रखा जा सकता है, यह है rule 2A which was important, इसके बाद 3 pre के लिए as such important नहीं है, लेकिन 3A जानना जरूरी है 3 का भी, तो देखे 3 कहता है before granting injunction court to direct notice to opposite party, अब यह जो temporary injunction की application अगर एक party ने दी है, तो जिस party के against temporary injunction दिया जाना है, जिस party के against injunction का order आना है, उसको notice बेजा जाएगा, उसको notice बेजा जाएगा, उसको सुना जाएगा, उसके बाद injunction दिया जाएगा, ऐस अब rule 3 में देखा है, अपने प्री के लिए जो important है वो 3A है, 3A कहता है code to dispose of application for injunction within 30 days, जहां बिना notice दिये अपने injunction लगा दिया है, वहाँ उस party injunction की process को आपको 30 दिन में खतम करना है, त्योंकि आपने बिना notice दिया injunction लगा दिया है, उसको बहुत जादे दिन तर continue नहीं कर 3A में, where an injunction has been granted without giving notice to the opposite party, the court shall make an endeavor to finally dispose of the application within 30 days from the date on which the injunction was granted and where it is unable so to do, it shall record its reason for such inability, तो generally क्या होता है, एक पार्टी में अप्लिकेशन दी किसाफ injunction लगाई है तूसरी पार्टी के अगे, तो इस दूसरी पार्टी को notice बेजाएंगे, उसको सुनेंगे, उसकी बात सुनी जाएग तीस दिन में करना है, यह त्यार लखिएगा, बहुत important है, यह हो गया आपका temporary injunction से related provisions, बाकि 5 बहुत ज़्यादा important नहीं है, एक आद बार किसी exam में पूछा गया है, हायर जुडी शरी में पूछा गया है rule 5, तो injunction to corporation binding on its office, किसी corporation के against लगा temporary injunction है, तो वो उसके officers के against भी होत है, कि वो लोग जो काम करते हैं, उसी पे injunction लगा है, तो वो on officers पे भी applicable होगा, बस यह rule 5 बताता है, बहुत ज़्यादा important नहीं है, बट कभी कबार पूछ लिया गया है, बाकि ज़्यादा थो 2A, 3A और 1, यह सबसे ज़्यादा important है, इसके बाद interlocutory order पे आईए, order से हम चल जा रहा है, 6 में, माल लीचे कोई ऐसे goods है, कोई ऐसा subject matter है, कोई ऐसी property है, जो natural decay या speedy delay का subject है, जो खराब हो सकती है, उसको sale करने का interlocutory order दे सकते है, adjustment decree विकरी आती रहेगी, यह property सड़ दाई की तपतार, इसलिए पहले इसको बेज़ दो, जो net proceed बचाए अब हो देदे है उसके उसे preserve करा सकता है, यह सारे काम during the proceeding है, देखिए civil proceeding पूरी जो अपन ने अभी पढ़ ली, वो सब rules है, वो सब चल रहा है, उसके साथ-साथ यह क्या-क्या काम और court करा सकता है, यह अपन पढ़ रहे हैं, यह picture आपके दिमाग में आयो बन गई है, तो यह सब जो order rule है, 3 देख लिजिए, इतने में काम हो जाएगा, rule 1 देख लिजिए order 40 का, चल यह सब उसी के अंदर रहा है, जो section में अपन ने पढ़ा, वहीं यह सारे power दिये गए थे ना court को, कि court यह सब कर सकता है, court अरेस्ट करा सकता है, court property attach कर सकता है, for the ends of justice, या फिर court temporary induction दे सकता है, interlocutory order सकता है, receiver appoint कर सकता है, यह सब वहां लिखाता है, कैसे कर रहा है, वो अपन order में देख रहा है, कैसे यह काम किया जा रहा है, order 40 appointment of receiver, rule 1 important है, किस purpose के लिए, बस इतना ध्यान रखिएगा, appointment of receiver rule 1 में दिया है, purpose और बस सब clear है, mains में में पूछा जाता है, short note, dot note में ही सवाल, mains मे है, property की देख बाल के लिए होता है, receiver, वो इस सब बताया गया है, rule 1 में कि क्यों उसका appointment होता है, rule 3 में उसके duties बताई गई है, तो भाईया क्योंकि आपको एक property समालने को दी गई है, तो उसकी information time to time आप court को देंगे, आप से security भी furnish कराई जाएगी, क्योंकि एक property आपके का chance, बहुत कम chance होता है, प्री में ये पूछा जाने का, generally order पूछा जाएगा, और किस purpose के लिए receiver होता है, बस, rule 5 ज़रूर आप mark कर सकते हैं, ये कुछ exams में, yes, पूछा गया है, ऐसी property जो सरकार को revenue पे कर रही है, कोई पी ऐसी property जो government को revenue पे कर रही है, उस case में receiver किस को point किया प्यान रखनी चाहिए, ये हो गया आपका पूरा इन supplemental proceedings के regarding के इर्थ के इर्थ सारी बातें, section हमने पढ़ लिए, उनके corresponding orders, कहां क्या correlate हो रहा है, मेरे ख्याल आप समझ पा रहे हैं, बहुत अच्छे से, क्योंकि वहां लिखाता है, और कोट for the ends of justice तो उस से related order, क्योंकि वह तो कैसे होगा वो आपने इधर पढ़ लिया, इन सब को मिला जुला कि आप पढ़ेंगे, तो आपको समझ माझा जागा की कारेकरम चल क्या रहा है, और ये सब क्या चल रहा है, ये during proceeding कारेकरम चल रहा है, क्योंकि भाइया होने के बाद execution तो ये अलग का था है, उसको अपन अपन खतम कर दें, उसके बाद एक बार में before we end today's class, एक बार आपको पूरी वो picture दुबार क्लियर करा दूँगा कि कहा section, कितने order हमने पढ़ लिया है, किस ती से related कौन से section, उसके बाद जो बचा-कुचा portion है, वो अपन कल करेंगे, तो जरा sections पे आईए, एक particular chapter जो हमने start किय एक particular part जो हमने start किया, उसके जरा में section complete करा दूँ, part 5 निकालिए section में, बेरेक्ट में, part 5 निकालिए special proceedings, इसमें सबसे पहले subhead था arbitration, तो वो हमने पहले ही पढ़ लिया था, arbitration section 89 पहले ही पढ़ा जोका हूँ आपको, order के साथ correspond हो रहा था, वहां कर लिया हमने, फिर हमने, special case अभी हमने नहीं पढ़ा है, जो order 36 जिसमें deal करता है, ये section 90 आपको अभी रह गया है, जो order 36 से correspond करता है, तो इसके बारे में अपने को देखना है, तो कि commission हमने पहले complete कर लिया था, वो तो खेर चलो, पुरानी बात थी, एक second जरा, हां, तो 30 is, all right, 35 हमने पढ़ा, उसके बा 27 क्योंकि उससे रेटेट कर्रिस्पोंडिंग section का सवाल नहीं था, फिर हमने 94, 95 पढ़ा और और पढ़े 38, 39 और 40, आप एक चीज़ और पढ़ लीजे जरा, before we end today's class, that is section 90, जरा section 90 आईए, वो क्योंकि particular part अपने चालू कर दिया है, इसलिए उसको कुस part को निटकाएंगे हम तो special proceeding में सबसे पहले arbitration तर जिसमें हमने 89 पढ़ा, उसके बाद 90 के उपर एक सवाटिंग है कि यह special case, यह special case है क्या जरा समझ लेजिए, section 90 कहता है power to state case for opinion of court, यहां पे क्या हो रहा है, दो parties के बीच में एक dispute है, और उन दो parties का ऐसा मानना है, कि हमें इस dispute पे court का opinion लेना चाह क्या है, dispute है, दोनों इस बात के लिए अगरी कर रहा है, court का opinion लेने जा रहा है, कि आप बता दीजे क्या है, और court का opinion लोग है, तो भईया, वो जो बोलेगा, फिर वो होगा, जो कि court ऐसे तो बेटा नहीं है, court वो थोड़ी है, court वो candidate नहीं है, जिसका judiciary का exam निकल गया है, और खाली है न जीवन में, समय है उसके पास, उस candidate के पास भी समय है, लेकिन court के पास नहीं है, court के पास गए हो, तो फिर भईया, वो जो opinion देगा, वो आपको मन ना पड़ेगा, चीक, तो देखिए ज़रा special case 90 में, होता यह है कि दो parties opinion के लिए जाते हैं, और court accordingly इनका case dispose of करता है बस यह दिया हुआ है, तो section 90 देखिए, power to state case for opinion of court, where any persons agree in writing, to state a case for the opinion of the court, then the court shall try and determine the same in the manner prescribed, अगर दो लोग यह कहते हैं, जो parties and suit में, वो यह चाहते हैं, कि court का opinion ले लिया जाए, इस particular dispute से related, इस case में, court का opinion ले लिया जाए, तो वो court के पास जा सकते है, court उसको dispose of कर सकता है, कै special case, order देखिए, 36, order 36, special case, अब तब देखिए, इसमें कुछ पढ़ना वर्दा नहीं है, वो सारी बात नहीं कि कैसे क्या होगा, बस यह लिखा है, इसमें बस rule 6 mark कर लिए, वो बहुत जादा important है, rule 6 ज़रूर mark करी है, वो बहुत important है, सारी बातें बता ही है, आता बता कुछ नहीं है, सिर बाटर का number औ सूट, अब वो जो agreement है कि हाँ, हमें उपीनिल लेना, वो सूट की तरह रजिस्टर हो जाएगा, फिर 4 में parties to be subject to courts, jurisdiction, court के jurisdiction का subject है parties, 5, hearing and disposal of case, hearing and disposal, आप court दोनों party को सुनेगा, case को dispose of कर देगा, जैसे करता है normal किसी भी case में, वैसे ही, इसके बाद 6 important है, जो इसको अलग बनात है, क्योंकि ये दोनों party, mutual consent से court आए है, होता क्या है normally, plaintiff defendant से आगरे कर रहा है, भी या, तुने मेरे right का violation किया, इसके लिए remedy दे दे या, इसको सही कर दे, वो मान नहीं रहा, तो plaintiff, court आजाता है अपना अधिकार मागने, एक तो ये होता है, normal suit, यहाँ पर क्या है, दोनों party आपने decide कर लिया, वो जब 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 माल लेना, इसके बाद आपको appeal करने का chance नहीं मिलेगा, इसलिए इसका rule 6 मात कर लीजिए, यह बहुत important है, no appeal from a decree passed under rule 5, no appeal shall lie from a decree passed under rule 5, इससे कोई appeal लाए नहीं करेगी, यहाँ जो decree passed होगी, इस decree के against, कोई appeal लाए नहीं करेगी, दूसरे क defendant को summon बेच के बुलवा रहा है, normal तो हो नहीं रहा है, तो दोनों आए थे, उन parties का opinion था, उनके बीच में case था कि चलो court से opinion ले लिया जाए, तो जब आप फुद आए हैं, तो फिर तो भीया, आप court ने जो कह दिया, वो हो जाएगा, अब आप उसके against appeal, finally नहीं कर पाएंगे, So that is a special case, that is also important, तो यह section 90 और उसका corresponding order, अब ज़रा section पर वापस आईए, 90 के बाद भी एक part बचा है, इस part का एक sub-part बचा है, तो ज़रा 90 के बाद देखिये, public nuisances and other wrongful acts affecting the public, public nuisances related, दो provision important हैं, 91 और 92, यह दोनों बहुत important है, प्रीमे question पूछे जाते हैं, बिलकुल अलग जिसके related कई चीज़े से, 89 अपन ने पड़ा, 90 हमने पड़ा, now 91 and 92, public nuisances की बाद चल रही है, 91 देखिये, प्रीमे सवाल पूछा जाता है, public nuisances related section कौन सा है, 92 पूछा जाता है, public charity से related कौन सा है, कौन विक्ति यह suit file कर सकते हैं, यह बहुत important सवाल है, दोनों का, 91 से भी appropriate in the circumstances of the case, may be instituted, कौन institute करेगा, underline कर लीजे, बहुत important सबसे पहले, by the advocate general, advocate general यह suit institute कर सकता है, public nuisances हो रहा है कहीं पर, उससे related अगर injunction obtain करना है, तो advocate general कर सकता है, देखो एक बात समझना, public nuisances आप जानते हैं, generally crime consider किया जाता है, public nuisances, private nuisances है, तो फिर आप taught action ले सकते है, public nuis that's public nuisances, IPC में प्रफिशन पढ़े, इस सरे डिड़मने, लेकिन आप वहां से जा रहे तो और आप उस गड़े में गिर गए, तो आपके पास एक private action लाने का अधिकार है, उस गड़ा फुदने वाले के against compensation claim करने के लिए, तो वो private nuisances होगे आपके context में, यहाँ बात चल रह has been caused to such person, या तो advocate general suit file करेगा, institute करेगा, या फिर कोई दो लोग करेंगे, दो या दो से ज़्यादा लोग, भले ही उनको कोई special damage ना हुआ हो, तो जिसको special damage हुआ वो तो सीधे सीधे, tort का action लिया आएगा और compensation claim करने का अधिकार उसके पास तो है, लेकिन यहाँ हम बात कर रहे हैं, उस nuisance को खतम करवाने की, compensation claim करने की बात नहीं चल रही है, उस nuisance को खतम करने की विसकी बात चल रही है, तो इसके लिए कोई भी दो विक्ति भले ही वो, उनको कोई special damage उससे ना हुआ हो, कोई भी दो या दो से ज़्यादा विक्ति, ये suit institute कर सकते है, विद्धी लीव होते हैं, और वो कर सकते हैं रपला पैसे वैसे का, ठीक तो ये भी public interest की ही बात है, कि भाई या public का पैसा, दुनिया अबर के आप trust trust सब जानते हैं, उन सब detail में अपन नहीं जाएंगे, recent controversies भी चल रही है, आप जानते हैं, आभी इन से चीज़ों को लेके controversies चल रही है, त तो ये सब काम कौन करेगा, इसके लिए suit file कौन करेगा, तो यहां लिखा है, दो या दो से जादा व्यक्ति, यहां पे भी कोई भी वक्ति कर सकता, लेकिन वो interested होना चाहिए, जैसे public nuisance में भली उसको special damage ना हुआ हो, तो भी suit file कर सकते हैं, यहां थोड़ी सी कहानी अलग है, जैसे को देख लीजे, in the case of any alleged breach of any express or constructive trust created for public purposes of a charitable or religious nature, और where the direction of the court is deemed necessary for the administration of any such trust, जहां court का direction ज़रूरी है उस trust के management के लिए, the advocate general underline कर लीजे, the advocate general or two or more persons having an interest in the trust, यह important है, two or more persons having an interest in the trust, दो या दो से जादा लोग जिनका trust में interest है, वो, या फिर कोई advocate general ये institute कर सकते है, and having obtained the leave of the court, may institute a suit, court के leave obtain करके institute कर सकते है, दो या दो से जादा लोग जो trust में interest रख रहे हैं, वो या फिर advocate general, 91, 92 दोनों के लिए same section number याद रखिएगा, वो important है, प्लस कौन ही a suit institute करता है, ये दूसरा सवाल परी में पूछा जाता है, I hope that is clear to everybody तो ये हमने बहुत ही जादा substantive portion वाइसा आप CPC का cover कर लिया है, अब ज़रा content वाला portion open कर लिजे, और एक बार ये देख लिजे मेरे साथ कि अब क्या-क्या बचा है, क्योंकि वो सब हम cover करेंगे कल, तो ज़रा एक बार, पहले तो नजर मारिए आप sections की तरफ, कि कौन-कौन स section बचे हैं, क्योंकि बहुत सारे हम जो correlate होते जा रहे थे, पढ़ते जा रहे थे, तो section पर अगर मैं आऊँ, ज़रा content वाला portion open करी है, section 1 to 25 हमने generally नहीं पढ़ा है, section 2 में से degree विकरी पढ़ा थे, preliminary degree क्या है, final degree क्या है, partly preliminary, partly final क्या है, but हमने as such section को पूरा नहीं पढ़ा है, still there there are few things, जो हमने नहीं करी है, तो section 1 to 25 अभी हमें करना है, वो हमने नहीं किया है, इसके बाद 26 से अगर आप देखना चालू करेंगे, जो ये subhead institution of suit, ये हम कर चुके हैं, इसके बाद जो summer and discovery है, ये भी कर चुके है, 27 से लेके आखरी तक जो जो important था वो पढ़ा चुके है, फ इसके बाद जो cost है वो हम पढ़ चुके है, 35 A, B, पढ़ चुके है, part 2 जो है execution पूरा पढ़ चुके है, इसके बाद part 3, incidental proceeding में हमने commission पढ़ लिया, वो हम कर चुके है, commissions हम कर चुके है, कल की class में हमने complete कर लिया था commission, इसके बाद देखिए suits in particular cases में हमने क्या क्या कर लिया, suits by और against government public officer ये हम complete कर चुके है, suits against rulers और former Indian ये important नहीं है और उसको पर suits by aliens ये सब important नहीं है, 83 से लेके 87 भी तक ये पढ़ना ही नहीं है, दो सब एग्जाम में जनरल ही नहीं पूछा जाते हैं, उसको छोड़ दीजिए, इसके बाद inter pleader important था, वो हमने आज cover कर लिया, special proceedings में अगर आएं तो arbitration हम कर चुके है, special case हम कर चुके है, public nuisance हम कर चुके है, ये पूरा हमने पढ़ लिया, इसके बाद supplemental proceeding 94-95 ये हम कर चुके, तो यहां तक हम कर चुके है, 26 से लेके 95 तक जनरल ही हमने कर लिया है, एक से 25 बचा है और 96 से onwards बचा है, इसमें सिरफ appeal पढ़ना है, कुछ provision ही important है, वो अपन देखेंगे, reference review, revision पढ़ना है, बस उसका अगला part पूरा पढ़ने लायक नहीं है, जो part 9 है, वो पढ़ने लायक नहीं है, part 10 पढ़ने लायक नहीं है, miscellaneous में से कुछ limited section है, तो बहुत कम portion इदर से बचा है, जो major बचा है, वो आपका 1 से 25 बचा है, जितना pre के लिए ज़रूरी है, पूरी detail में जाने में तो फिर rest judicata पढ़ाने में मेरे को 4 class लगती है, कम सकम 2 गंटे, 8 गंटे के class मुझे सिर्फ rest judicata के लिए लगती है, rest subjects अगर पढ़ना है, तो चार से 6 गंटे सिर्फ उसके लिए लगते है, तो वो तो अपन चाहेंगे हम पढ़ेंगे pre के पर पस्ते हाई, basic understanding जो आपकी पस होनी चाहिए, जैस हमने बाकी सारे topic में किया है, वो जरूर हम करेंगे यहां ही, तो sections की कहानी है, ठीक है, miscellaneous वाले में से थोड़े बात पढ़ना है, order 1 पढ़ चुके है, order 2 frame of suit पढ़ चुके है, order 3, सिर्फ order number याद है, order 4 institution हो चुका है, 5 हो चुका है, issue and service of summon आप जानते है, defendant के against, reading generally पढ़ चुके है, 7 में blank पढ़ चुके है, 8 में return statement पढ़ चुके है, 9 में appearance of party और उनका consequence पढ़ चुके है, 10 में examination of party पढ़ चुके है, 11 में discovery inspection पढ़ चुके है, 12 में admission पढ़ लिया है, 13 में production impounding, सर्फ order number या चुके हैं, तीन बार adjustment होगा, इसके बाद next order, hearing of the suit and examination of witness ये पढ़ चुके है, judgment decree हम पढ़ चुके है, उसके बाद cost हमने देख लिया है, execution of decree order हमने देख लिया है, पूरा detail में सबसे बड़ा ये था, इसके सारे जो relevant चीज़ हैं देख चुके है, उसके बाद order 22 पढ़ चुक है, उसके बाद suit by or against government और public officer, जो section में relevant था, वो पढ़ लिया था, इधर से मैंने कहा था, बस number याद रखना order का, इसके बाद आगे के कुछ orders में सिर्फ number याद रखना है, बट मैं आपको सब बता चुका हूँ, mention का चुका हूँ, generally premium के में, इनके अंदर से सवाल नहीं पू 20A, जो, sorry, 32A है, उसके बारे मैंने भी आपको बता दिया, जो से border याद रखना है, 33 आज हमने कर लिया, suit by indigent person, डीटेल में पढ़ा है, जो क्यों उदर से rules से सवाल आते हैं, फिर 34 में से जो एक तो basic बात हैं जानने लायक थी, वो मैंने आपको बता दी, 35 हमने interpreter कर लिया, special case हमने समझ लिया होता क्या है, क्योंकि section दिया है उससे related, तो वो सारी कहानी समझ लिया, summary procedure हमने अलग से देख लिया, कहा होता है, क्या सवाल बनते हैं, अंदर से सवाल आते हैं, वो पढ़ लिया, उसके बाद हमने arrest and attachment, 38 पढ़ लिया, 39 पढ़ लिया, 40 पढ़ लिया, receiver हम appellate decree, orders, indigent person, supreme court, review, reference, इन में से एकाथ जगा कहीं कोई एक या दो rule important होंगे, बस, उतना ही पढ़ना है, बाकी नहीं पढ़ना है, इस और इन orders में से कुछ नहीं आता, सिर्व a sequence clear होनी चाहिए, इसलिए मैं, हर चीज मेंशन करते हुए चल रहा हूं, कि वो picture CPC की जो पहले 1225 और फिर वाकी 96 to end में जो important provision है, बो हमें पढ़ना है, इतना ही portion हम हमारे CPC कर रहे गया है, सो भाई, ऐसे ही बने रही है इदर, और लोगों तक इसे spread करते रहे है, like करते रहे है, comments अच्छे अच्छे या बुरे जैसा भी आफ फिल कर सकते हैं, dislike अब अगर आप ज्यादा जल्दी में है, तो I am sorry to disappoint you, उस जल्दी पे मैं जाना नहीं चाहरा था, इस course में हो सकता, आब आगे किसी वेकेंसी में अपन वो काम करें क्योंकि crash course अल्रेडी हो गया है, अब एक बार मेरा ये मानना था, कि एक बार थोड़ा सा detail में पढ़ना जरूरी है आपके, तो चलिए भाई, अब start करते हैं आज का हमारा session, जिसमें हमें पढ़ना है section 1225, इसके अलावा हमें पढ़ना है appeal, और appeal के बाद हम जाएंगे reference, review और revision की तरफ, इतने topic हमेरे remaining है, बाकि सब मैं आपको cover करा चुका हूँ, कल class end होने के पहले, इसके पिछली जो CPC की class है, आज की class के पहले वाली CPC की class है, उसमें मैंने ये सारी चीज़ें cover करवाई है, मैंने आपको एक overview with content करवाया था, कि क्या-क्या हम पढ़ चुके हैं, तो उसमें जो remaining portion निकल के आया था, वो सिरफ section 1225 था, appeal और reference review और revision है, जो आपको पढ़ना और कुछ miscellaneous के थोड़े बहुत provision तो उनको भी अपन देखेंगे, ठीक तो, चलिए section 1 से start करते हैं, जैसा आप जानते है section 1 किसी भी act का short title, commencement और extent बताता है, आपको थोड़ा, होई अगर आज पहली बार इस class में आया होगा, तो वो जरूर ये सोचेगा, ये बख्की बात है कि इन्हें law पढ़ाना नहीं आता है, क्योंकि आज CPC की मैं कह रहा हूँ, आखरी class है, और NBR starting with section 1, इसमें मेरा कोई दोश नहीं है, ये subject ही ऐसा है, कि अगर मैं आपको पहले दिन resudicator और resubjudice और in-sub के खेल में ले जाता, तो शायद आज जिस confidence के साथ इस direct को लेके आप बैठे हैं, वो नहीं बैठे होते हैं, इसलिए इसको पढ़ने की sequence थोड़ी अलग होती है, यहां तो फिर भी हमने direct order wise, section wise तीजने follow करी है, जब foundation course में ऐसी subject को मैं पढ़ाता हूँ, तो वहाँ individual topic उठाए जाते हैं, उस chain को बनाने के लिए, वो पूरा process आपके जहन में बैठना चाहिए, कि actually यह चल क्या रहा है, तो इस चीज़ को, अगर आपके जहन में यह खयाल आ रहा है, कि यह सर बार-बार बोल रहे हैं, कि आज आखरी class इस CPC की और पढ़ा रहे हैं, section 1, तो कृप्या उसके लिए आपको पिछली classes देखनी पढ़ेंगी और especially आपको पहली class देखनी पढ़ेगी, CPC की, जिसमें पूरा वो structuring है, तो देखिये, section 1, short title, commencement और extent की बात करता है, यह जो CPC है, force में आया है, underline कर लीजिए, first day of January 1909, एक जनवरी 1909 को, यह force में आया है, इसके बाद extent की बात अगर करें, तो पूरे इंडिया में applicable होता है except the state of Nagaland and tribal areas, वहाँ state government notification के थुरू apply कराएगी, generally Nagaland और tribal areas में applicable as such, पूरा नहीं होता है, that's it, यह है आपका section 1, इसके बाद section 2 पे आईए, तो section 2 में जो हमने specific definitions हमें पढ़ ली है, वो देख लेते हैं, कुछ हम पढ़ चुके हैं, जैसा कि आप जानते हैं, जैसा decree मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, decree हमने वहाँ पढ़ लिया था, जब हमने separate topic पढ़ा था, judgment decree and its execution, उसकी जब अपन ने बात करी थी, तो अब मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ, that is section 2, तो section 2 में इसके अलावा और कौन-कौन सी चीज़ें आपको पढ़नी है, वो थोड़ा सा देखते जाईए, तो section 2 में सबसे पहले आपको देखना है clause 2, clause 2 देखना है decree, यह मैं आपको अल्रेडी detail में पढ़ा चुका हूँ, क्या होती है decree, क्या essential है, preliminary decree क्या होता है, final decree क्या होता है, partly preliminary, partly final क्या होता है, सब कुछ बता चुका हूँ with example, तो इसके अपन दुबारा नह decree आई है, वो person decree holder होता है, इदर लिखा है, decree holder means any person in whose favor a decree has been passed or an order capable of execution has been made, तो अब आप ज़रा ये बताइए, क्या decree holder होने के लिए किसी वक्ति को party होना जरूरी है suit में, इस सबल का जवाब आप दे सकते हैं, क्या, यहां लिखा है decree holder कोई भी वक्ति है, जिसके favor में court का judgment आया ह जिसके favor में decree pass हुई है, जिसके favor में decree pass हुई है, वो decree holder है, क्या decree holder कोई ऐसा वक्ति हो सकता है, जो party नहीं था suit में, yes or no, चलिए इस सवाल का जवाब आप ढूड़िएगा, कुछ चिज़े में आपके उपर भी छोड़ देता हूँ, जो थोड़ा आप भी मेहनत करिएगा, यह important सवाल है, तो decree holder 3 में दिया है, इसके बाद 5 पे आईए, clause 5 पे आईए, 5 is foreign court, तो foreign court कोट कौन सा होगा, जो भारत के बाहर है, foreign court means a court situated outside India and not established or continued by the authority of the central government, भारत सरकार ने उसे establish ना किया हो और भारत सरकार की authority में वो ना चल रहा हो, भारत के बाहर हो और भारत सरकार की authority मे बात करना चल रहा हो, वो सारे court क्या कहलाएंगे, foreign court कहलाएंगे, और इसके बाद 6 भी important है, जो बात करता है foreign judgment की, तो foreign judgment क्या होगा, ऐसा judgment जो किसी foreign court ने किया, foreign court क्या होगा, यह आप देख लिए, clause 5 से पता चल जाएगा, इसके बाद 7a बस ध्यान रखिएगा कि high court होता क् है, सिर्फ clause आप ध्यान रख सकते हैं कि 7a में दिया है high court, बाकी पढ़ने की जरुरत नहीं है, specific inclusion बताया है, as such कोई meaning नहीं नहीं बताया high court का, इसके बाद 9 important है judgment, इसके बारे में already बात कर चुके है, order, judgment, decree, तीनों के बीच का difference आपको बता चुका हूँ पहले की class में, इसल के against decree pass हुई है, वो judgment debtor है, इसके बाद 11 में बताया गया है legal representative, this is again important, 11 is important, legal representative कौन होता है, दो execution में इसके बारे में आप already पढ़ चुके है, कि legal representative के against decree execute हो सकती है, किस amount तक होगी, जिता उसने deceased person से acquire किया है, उतने तक liable है वो execution में, यह मैं already आपको पढ़ा चुका हूँ, section, section important है, सारे मात करा है ते, देख यह जारा legal representative होता कौन है, legal representative means a person who in law represents the state of a deceased person, किसी मरे हुए वक्ति के property को जो represent कर रहा है, वो legal representative है, and includes any person who intermediates with the state of the deceased and where a party sues or is sued in representative character, the person on whom the estate devolves on the death of the party, so suing, तो भाइट, deceased person की property manage करने के लिए जो भी वक्ति है, वो आपका legal representative कहलाता है, clause 11 में दिया है, यह ध्यान रखियेगा, इसके बाद 12 है mean profit, अब mean profit भी मैं आपको बता चुका हूँ, already जब हम लोग orders पढ़ रहे थे, जहां आपने gender of cause of action देखा था, उसमें हमने देखा था कि अगर immovable property की recovery का suit है, तो कौन से cause of action add हो सकते हैं, मैं mean profit की बाद थी, और मैं आपको it, but shall not include profits due to improvements made by the person in all right, there was some am I audible what was the internet connection, that's what I felt, all right all right, okay, fine, fine, अभी fine, it is fine, चलिए, all right, all right, all right, चीक है, चीक है, तो भाई, 17 बात करता है public officer की और यह similar है, जैसा आपने public servant पढ़ा है, उसी तरीके का है, बस आप यह याद रखिएगा कि section 2 के clause में दिया है, इसके अलावा कुछ और पढ़ने की जरूरत आपको इधर नहीं है section 2 में, अब दूसरे sections की तरफ आ जाते हैं, जो हमें पढ़ने हैं, तो हमने jurisdiction की बात already कर ली थी, कि जब आप suit institute करने जाते हैं, तो यह जरूरी है, कि आप उस court के पास जाएं, जिस court का jurisdiction है matter यह jurisdiction primarily तीन तरीके का होता है, territorial jurisdiction, pecuniary jurisdiction और subject matter jurisdiction, pecuniary मतलब कितने amount तक का suit एक court सुन सकता है, और territorial मतलब area wise, subject matter मतलब किस चीज ते related suit आप सुन सकते हैं, इस तरीके से तीन parts में divided है, jurisdiction, pecuniary के बारे में section 6 बताता है, this is very very important, अब मैं section सिधर पर बताते जा रहा हूं, जो जो आपन section 6 is very important, so section 6 बात करता है, pecuniary jurisdiction की, यह simply बता देता है कि pecuniary jurisdiction होना चाहिए, court के पास जहां भी आप suit लेके गए है, अब किस court का कितना pecuniary jurisdiction है, यह state-wise vary करता है, अलग-अलग बता दिया गया है, यहां mention नहीं है किसी का pecuniary jurisdiction, बस section 6 करता है कि pecuniary jurisdiction होना चाहिए, इसलिए section number jurisdiction, दियान रखियेगा, section 6 deals with pecuniary jurisdiction, इसके बाद next part पर आजाईए, suits in general, इसकी एक subheading है, jurisdiction of the courts and resudicator, now this is very important, अब जो अपन बात करने जा रहे हैं, यह बहुत important है, और इदर हमें पढ़ना है section 9 सबसे पहले, section 6 के बाद हम क्या पढ़ने जा रहे है, section 6 के बाद जा रहे हैं, section 9 चलिए, separate heading के तहती मैं आपको पढ़ा दूँ, section 9, section 9 से सिर्फ यहां जो लिखा हुआ है, उतना ही important नहीं है, कुछ additional चीज़ें भी हैं, इस से related, I hope आप bear it के साथ साथ एक pen और copy लेके बैठे हैं, judgments भी, इस portion में कुछ landmark judgments जरूर आपको जानने चाहिए, तो that I'll give you the names of particular judgments, ज को जानने चाहिए, जहां से question भी problems में बन सकते हैं, इसलिए please ensure that you are sitting with a pen in a notebook as well, तो अब देखें जारा 9 है, क्या पहले समझते है, courts to try all civil suits unless barred, the court shall subject to the provisions here in contained, have jurisdiction to try, underline कर लेजिए, all suits of civil nature, किस तरीके के suit, try करना है court को, all suits of civil nature, suit of civil nature, word कांसा use किया गया है इदर, suit of civil nature, अब एक term और होता है civil suit, एक होता है civil suit और इदर पर क्या यूज किया गया है, suit of civil nature, what is the concrete and basic difference between these terms, suit of civil nature और civil suit ये समझना जरूरी है, उस पर मैं आता हूँ, जरा आगे का provision पढ़ते है, try all suits of a civil nature, except in suits of which their cognizance is either expressly or impliedly barred, अब देखें, section 9 दो पार्स में divided है, first part में वो ये बता दे रहा है, इसका जो positive aspect है, positive part है वो ये बता रहा है, कि civil courts जो है, वो कोई भी suit सुन सकते है, जो कैसा हो civil nature का, suit of civil nature सुन सकता है court, अगर वो suit expressly or impliedly barred ना हो, लेटर part जो है 9 का, वो एक negative clause की तरह देखा जाना चाहिए, वो ये general बात यह है, कि आप कोई भी suit सुन सकते है, जो suit of civil nature का है, लेकिन वो suit expressly or impliedly किसी law से barred नहीं होना चाहिए, ये कैसे होता है, मान दीजे को इस तो, बार-बार शोड़ीए, ये, आप सुप्ता हो बावर चाहिए, परले-परले ना हम स्पीछ को प्रियों, Is it fine now? Yes? Am I audible? चल लिए, ओलर-ए, there is some network issue today . कर लगता है टेक्निलोजी के बारे में कुछ ज्यादा ही मैंने बात कर लिए थी कि मुझे टेक्निलोजी पर भरोसा नहीं रहता है को आज चलिए लेट्स बिगिन चलिए वाई ओल्राइट इनकेस अगर कुछ आगे होता है तो इसलिए फ्राक्शन अफ सेकेंड जो नेटवर्क बीच में जा रहा है तो वी बोंट डिसकंटीनू वी त्राइग कि आज इस वोपन कर लें कंप्लेट अगर कुछ बहुत एक्स्ट्रीम आप से ठीक है तो यह टेक्निलोजी से माफी चाहता हूं है और मेरा कि आज मुझे कंप्लेट कर लेने काभी तक बहुत सांथ दिया है इस टेक्निलोजी ने थोड़ा सवर देदे ठीक है चलिए ओल्राइट आज है यह सेक्शन नाइं देखो सेक्शन नाइगर यह जो मैट अधिल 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 नाइगर आज है ना अब अधिल अधिल्ग कर लगता है अभी आगा मेरे खरणा पर लेक्स वह ल्राइट हो गया वह पस ना ठीक हैं अच्छा बहुत अधि अल्राइट ये अश्क यह जिए जीओ लगा विरे वाई इसे ही है इसलिए में कहता हूं सुछ टुए अधर लगा है जीओ फाइबर लगा है और नॉर्मल वाला इंटरेट नहीं है फाइबर लगा हुआ नॉर्मल इसमें कभी प्रॉब्लम नहीं होती है आज लेकिन टेक्नल विशाल के रहा है सेक्शन 10 कर लो पहले नौर ऐसा नहीं है सेक्शन से कह समस्या उसा चलिए वापस आ जाते हैं और अगर कुछ जादा लगेगा तो भी में आफ तो पोस्पोन इट है ना हो सकता उसको फिर अपन कल देखे बट मैं कोशिश कर रहा हूं कि इसा ना करना को बताया दो पास में divided है पहला पार्ट केता है कि जितने भी civil courts हैं वो हर वो सूट ट्राइ कर सकते हैं जो civil nature का है बस वो सूट expressly नहीं होना चाहिए expressly कैसे law में कोई भी additional law आया कोई भी दूसरा law है उसने कोई authority या court बना दिया है कि यह matter इस authority को decide करना है इस court को decide करना है इन that कि यह वहां यह यह लिखा हो सकता है कि civil court इस dispute को decide नहीं करेंगे यह सब होते है express bar तो ऐसा कोई express bar अगर लगाया गया है तो वो matter deal नहीं करेगा फि करने के लिए और वहां कोई authority या court established दिया गया है और जो special remedy है वो वो court प्रवाइड कर रहा है in that case उस law का overall structure देखा जाता है उसका object purpose सब देखा जाता है और फिए determine किया जाता है whether civil courts are barred or not तो अगर कहीं भी ऐसा है किसी भी law में कोई particular sort of civil nature expressly or impliedly bar है तो उन matters को civil court deal नहीं I hope that is clear इतना समझ में आया अब इस express bar को लेके ना दो तीर important cases है अब मान लेचिये कि किसी particular law में expressly यह नहीं लिखा है कि civil court का jurisdiction bar होगा या फिर यह नहीं लिखा है किसी उसमें कि वहाई सिर्फ इस court का या इस tribunal का jurisdiction होगा जास्ट एक additional law है और कुछ specific matters में वो deal करता है और उस law कहीं यह बात नहीं लिखी है कि civil court का jurisdiction नहीं होगा इस पे या फिर यह नहीं लिखा है कि in matters को सिर्फ in particular courts को ही सुनना है ऐसा भी नहीं लिखा है just because कि एक separate law है और उसमें separate authority दी हुई है जो उन matters को deal कर सकती है सिर्फ इस बात से यह presumption नहीं लिया जाएगा कि उन particular matters को civil court deal नहीं कर सकती just because कि उसके लिए एक special law है और उसमें कोई authority दी हुई है जो उसको deal करेगी सिर्फ इस बात से civil court का jurisdiction बार नहीं होगा यह बात ध्यान रखेगा और यह बहुत important point है जो held हुआ है number of cases में cases के नाम लिख लेजे अगर यह बात आपको convey हो गई है जो मैं समझाना चाहरा था I hope that is conveyed कि भाई एक special law है जिसमें authority को दी हुई है particular disputes को सुनने के लिए just because कि एक particular authority वहां बना दी गई इसका मतलब यह नहीं कि civil court का jurisdiction बार हो जाएगा उसके लिए कुछ होना चाहिए implied express कुछ होना चाहिए यह बात held हुए multiple cases में case के नाम लिख लेजे बहुत जादा important है cases इससे related धूला भाई वर्सेस state of MP case का नाम लिख लेजिए धूला भाई वर्सेस स्टेट ओफ एमपी दूला भाई वर्सेस स्टेट ओफ एमपी स्टेट अफ मध्यप्रदेश that is 1969 इस चीज़ होई है इस सिर्फ इस बात से कि ए डिशन कोट है सब्लकोट का jurisdiction बार नहीं होगा एक और क्यूस का नाम ले अब्द वर्सेस भावानी अब्द वर्सेस भावानी 1966 यह बी सिमिलर कर रहा है स्यम चीजल्ड होई है था कैसे मेलर चीज़ अब्द वर्सेस भावाई मग्रय सुबहए सेज शेव रतन ॎमग्र्द समेह यह वह जए किस बहुत इमनंपर चाहितर उन निए हम आडड से रिलिए और एक और किस बहुत इंपर्टन आज से रिलेट कुरु बस प्रसे। इस है रिलेट कुरू निंग वर्ट शूंग फिस फिनांशंग गुरुबक्ष निंग प्रसे। Financial Commissioners, गुरुबक्ष सिंह vrs Financial Commissioner 1991 का case है यह यह अलग है, इसमें अलग चीज हेल्ड हुए है, वो मैं बता रहा हूं आपको, गुरुबक्ष सिंह vrs Financial Commissioner 1991 का case है, इसमें यह held हुआ था कि अगर माझनीजे कोई separate ट्रैबिनल या separate authority बना भी दी गई है particular matters को सुनने के लिए अगर वो ultra wires काम करती है अगर वो natural justice follow नहीं करती है अपनी authority से अलग काम करती है in that case वहाँ भी civil court का jurisdiction होगा भले एक separate authority या code बना दिया गया है particular dispute को सुनने के लिए अगर वो ultra wires चीज करते हैं अपने jurisdiction से बाहर का काम करते हैं in that case दूसरे codes का या civil court का jurisdiction वहाँ होगा इस केस का नाम भी लिख लेजिए करेक्ट शालिनी municipal corporation वर्सस सलिल कुमार बेनर जी भी काफी सारे cases हैं इसमें जो आपको एक दो लैंडमाक है वो जानने चाहिए आगे जो हम topics पढ़ने जा रहे हैं 10 11 और बाकी की सारी चीज़ें इनमें multiple cases हैं लेकिन सब अपन discuss ना तो कर पाएंगे ना उसमें जाएंगे थोड़े जो बहुत जादा लैंडमाक है उनकी बात हम करेंगे तो ये तो एक बात हो गई बार की implied या एक्सप्रेस अब अपन आ जाते हैं इस चीज़ को समझ लीचे जारा ब्रीफ में suit of civil nature और civil suit देखे civil suit उन suits को कहा जाता है जहां purely एक legal right का violation हुआ है purely legal matter में जो deal कर रहे है civil right का violation sorry legal right का violation purely एक civil legal right का violation है उसको civil suit कहते हैं जैसे आपके और मेरे बीच में एक contract हुआ मैंने उस contract का breach किया that is purely a civil legal right उसको अपन बोलेंगे civil suit लेकिन यहां section 9 में सीपी से use करता है the word suit of civil nature suit of civil nature से ये reflect करना चाह रहे हैं कि कुछ ऐसे भी matter हो सकते हैं जनमें legal civil right तो है लेकिन थोड़े बहुत issues social या religious nature के भी है एक कोई particular ऐसा dispute है जिसमें थोड़ा सा issue जो है वो social और religious nature का भी है लेकिन along with that there should be some legal issue as well वो एक broader aspect है इसलिए अगर ये suit of civil nature है तो civil suit इसका एक sub-part हो सकता है उसके अंदर जहां थोड़ा बहुत religious है social nature का भी question decide करना है उससे related है उसको अपन कहते है suit of civil nature और civil suit थोड़ा सा narrow वो confined है towards a particular civil right civil legal right जैसे for example बात समझेगा जैसे मैं आपको ये बताया कि भाई आपके और मेरे बीच में contract है मैं उसका ब्रीच किया है that is purely a question of civil legal right ये civil legal matter है purely civil suit इसको आप बोल सकते लेकिंगे को जैसी चीज़े हो सकती है जा थोड़ा बहुत religion या society की चीज़ भी जैसे मान लीजिए एक व्यक्ति को उसकी caste से निकाल दिया जाता है एक व्यक्ति को जैसे होता है ना एक particular society boycott कर देती एक व्यक्ति को आप गाउं में इससे कोई बात नहीं करेगा आप बताइए क्या ये suit of civil nature में आएगा एक particular व्यक्ति है जिसको उसके caste के लोगों ने boycott कर दिया कि कोई अपने घर उसको शादी में नहीं बुलाएगा कोई उससे बात नहीं करेगा कोई उसके घर नहीं जाएगा क्या ये जो dispute है इसको आप suit of civil nature कह सकते हैं yes or no तो ये भीया suit of civil nature में नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा section 9 के तैस क्योंकि किसी legal right का violation नहीं है अब एक matter ऐसा हो सकता है जहाँ social या religious issue भी है साथ में legal right का violation है तब वो suit of civil nature में आएगा suit of civil nature में कोई चीज कब आएगी जब वहाँ social या religious concern भी है साथ में legal right का violation भी है in that case it will be considered as suit of civil nature वो कैसे होगा जैसे मैंने आपको example दिया कि कि किसी वेक्ति को कास से बाहर कर दिया गया अब मान लीजिये अगर इस वेक्ति को जिसे गाउने boycott कर दिया अगर जो public resources है वो use करने से कोई इसे रोकता है मान लीजिये गाउं में कुआ है उसमें से पानी भरने से कोई इसे रोकता है on any such ground now you tell me whether it is a violation of legal right or not या मान लीजिये उस गाउं में एक मंदिर है वहाँ जाने से इसको रोक दिया जाता है because of his caste or any such reason अब आप बताईए यहाँ legal right का violation है या नई so the answer is yes क्योंकि उसके पास अधिकार है वो काम करने का वो अपना एक religious procession निकालना चाहता है एक विक्ति जिसको गाउं ने boycott कर दिया वो अपनी एक religious rally या कुछ समारों निकालना चाहता है भया उसका fundamental right है religious procession निकालना उसका fundamental right है तो right legal right का violation है बले इसमें religious question भी involved हो बले इसमें social nature का भी question involved हो but in substance there is a violation of a legal right that's why it will be considered as suit of civil nature और जहाँ purely सिर्फ legal right की बात है that is civil suit और जहाँ legal right का violation ही नहीं altogether कोई ऐसा matter जो purely religious या social nature का है वो suit of civil nature में भी नहीं आएगा जहाँ purely इस तरीके की चीज़ है जहाँ legal right का violation नहीं है जैसे मैंने कहा है क्योंकि एक वक्ति को समाज से बाहर कर दिया गया उससे कोई बात नहीं कर रहा है अब बात नहीं करना कोई legal right का violation थोड़ी है देखिए आप जैसे या फिर मान लीजिए purely कोई respect का matter है जैसे मान लीजिए आप एक ये question है कि एक बहुत-बड़ा trust है बहुत-बड़ा यह बात explanation में क्लियरली लिखे होई है जरा explanation 1 देखिए आप प्रपर्टी क्लेम कर रहे है और उफिस क्लेम कर रहे हो यह कोई प्रपर्टी अगर आप क्लेम कर रहे हो तो इस पर्टिकुलर उस प्रस्ट के उसमट के ओफिस को कौन वेक्ति करेगा यह अगर वह बहुत प्रस्ट करता है पूरी दुनिया जाती है इट वहां साइट में खड़ा हो गया मैंने वह काम नहीं किया वह और मैंने नहीं दिया इसको आप सुट आप सिवल नेचर इसके लिए फाइल कर सकते हैं कि मैं एक व्यक्ति को उसकी दूरिस्पक्त नहीं दे रहा हूं तांसर इस नो क्योंकि यहां ओफिस का सवाल नहीं है ओफिस तो वो होल्ड कर रहा है इसी तरीके के एक्जाम्पल आपको पूछे जाते हैं प्रिलम्स में रिटने की बजाए मेरे ख्याल से इस कॉंसेट को अगर आपने समझ लिया है तो आप बहुत हित्तर सवाल बना ले जाएंगे यह समझ में आया भाई यह बता लिख के अगर बता दीजिया आ गया है तो तो आपको पहले ही बताया था के आपन जो करेंगे बहुत ज्यादा डीटेल में नहीं जाएंगे दो मैंने आपको बताया ना यह लेक्श काफी लंबे होते हैं आप सुट विल निचर पर काफी ल हम प्री के लिए कर रहे है टाइम कंस्टेंट है विल भी स्टिक्टो इंपोर्टन पॉइंट्स हाँ बट ऐसा भी नहीं कि एकलम समझ में आया ऐसा भी नहीं करेंगे इसके बाद आईए आप जारा सेक्शन टेन बात करता है स्टे ऑफ सूट की इसको रेस सब्जिडाइज भी कहते हैं सेक्शन टेन बहुत ज्यादा इंपोर्टन है स्टे ऑफ सूट बैसिकली पहले थोड़ा सा समझ लीजिए हो क्या रहा है एक सूट अल्रेड़ी चल रहा है मैंने आपको पहले दिनी सीपीजी के ग्लास में यह बात समझा दी थी कि भाई जहां पे भी आप यह समय व्यार्थ हो रहा है मल्टिपलिसिटी हो रही है तो अगर मान लीजिए एक कोट में एक मैंटर ऑल्रेड़ी चल रहा है जैसे मान लीजिए कोट वन में एक मैंटर ऑल्रेड़ी ऑन्गोइंग है सेम मैंटर अगर कोट टू में चलता है सेम मैंटर अगर कोट टू में चल रहा है तो यह वाला कोट क्या करेगा स्टी कर देगा प्रसीडिंग्स अपनी जो बाद में इंस्टीट हुआ है वो क्या करेगा अपनी प्रसीडिंग्स स्टी कर देगा प्रीवियस वाले के टेज्मेंट के लिए that's rest subjudice या फिर स्टी आफ सूट एक बार ज़रा section पड़ते हैं उसके बाद कुछ important terms है जिनका meaning मुझे आपको समझाना है no court shall proceed with the trial of any suit in which the matter in issue is also directly and substantially in issue in a previously instituted suit between the same parties or between parties under whom they or any of them claim litigating under the same title where such suit is pending in the same or any other court in India having jurisdiction to grant the relief claim or in any court beyond the limits of India established or continued by the central government and having like jurisdiction or before the supreme court अब देखिए subsequent suit subsequent court जो है वो इसके कर देवा प्रसेडिन अगर पता चलता है कि एक already एक court में ये मामला लंबित है ये proceeding already चल रहा है ये party same होना चाहिए subject matter same होना चाहिए directly and substantially issue होना चाहिए अब इस बात को समझने के पहले आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप इन terminologies को समझें now what do you understand by title what do you understand by subject matter पहले ज़रा brief में इनको समझ लेजे तो 10-11 समझने में समस्यानी होगी title subject matter matter in issue matter in issue ये कुछ terminologies हैं जो आपको इदर देखने को मिलती है चेक parties तो parties के बारे में तो पर अड़री detail में पड़े ही चुके हैं ये कुछ terms है जो आपको section 10 और 11 दोनों में मिल जाएंगे पहले सरा brief में एक sample से इन बातों को समझ लीजिए ताकि बहुत सारी चीज़े clear हो जाएंगे जैसे मान लीजिए दो लोगों के बीच में एक dispute है there is a landlord L और इसका एक tenant है T जो है एक घर की possession में है और इस landlord का ये कहना है कि साथ हमारे बीच में एक rent agreement हुआ था हमारे बीच में एक rent agreement हुआ था जिसकी validity थी 6 मैंने की और वो 6 मैंने समाप्थ हो चुके है अब मुझे घर की possession वापस चाहिए ये landlord क्या claim कर रहा है कि भया ये जो इस घर में रह रहा है ये मेरा किरायदार है और इसके साथ मैंने एक agreement किया था 6 मैंने का कि 6 म duration था वो expire हो गया है इसलिए ये जो landlord है ये इस tenant से घर खाली कराना चाहता है अब चरह इसमें आप देखिए कि क्या क्या चीज़ें ये जो मैंने इदर term लिखे हैं वो क्या है सबसे पहले जरा समझेए कि subject matter क्या है इसमें ये जो dispute है जरा बताते जाए ये comment box में subject matter क्या है इ या वो right जो वो claim कर रहा है that is also sometime maybe the subject matter ठीक तो वो property जो है जिससे related right claim किया जा रहा है that is basically the subject matter इसके बाद अगर मैं बात करूं कि भाई साहब इसमें title क्या है किस title के अंदर ये लोग claim कर रहा है तो ये जो विक्ती है ये being the L जो है he is claiming the property being the landlord this T is claiming the possession ये क्या claim कर रहा है tenant possession दोनों क्या claim करना चाह रहे है या landlord भी क्या claim करना चाह रहा Danum possession is the relief that he is looking for यह possession क्या है landlord जो चाह रहा है कि इस ते घर खाली करा दिया जाए एविक्शन चाह रहा है basically so eviction is the relief and tenant is looking for the possession so that is also the तो यह जो property है that is the subject matter of the suit और जो title basically उस व्यक्ति का relation है subject matter के साथ जो party है party का जो relation किस relation से वो subject matter से connected है that's what we call title I hope you are getting this यह व्यक्ति एल इस property से कैसे connected है being the landlord अगर इसके पास एक cause of action है आपको मैंने cause of action पहले ही बता दिया था cause of action मतलब existence of legal right and its violation that's cause of action वो cause of action कहां से derive कर रहा है किस relationship के तहत cause of action derive कर रहा है यह इस वक्ति का subject matter के साथ connection क्या है that's basically the title so he is claiming the property being the landlord और यह जो possession लेकर बैठे हैं भाई he is claiming he is doing that under the title of a tenant किरायदार की तरह so title is something by which a person is connected to the subject matter I hope that is clear और जिसके basis पे वो relief claim basically कर रहे हैं just legal capacity मैं I should say so title is the legal capacity जिससे एक वक्ति subject matter से connected है I hope that is clear इसके अलावा अब अगर मैं बात करूं matter in issue कि इधर पर matter in issue क्या है तो matter in issue वो चीज़ है जो इस व्यक्ति को वो legal capacity प्रोवाइड कर रही है ज़रा structuring समझना chronology समझना matter in issue वो चीज़ है जो इसका title बता रही है या इसको title दे रही है या फिर इसे cause of action प्रोवाइड कर रही है वो चीज़ matter in issue है जिससे यह वक्ति अपना title derive कर रहा है यह landlord कैसे बना यह अगर कह रहा है कि मैं landlord हूँ और यह अपना title claim कर रहा है यह अपना title assert कर रहा है और cause of action जो इसके पास आ रहा है वो किस चीज़ के प्रेट थू आ रहा है that is matter in issue तो यहां प्रूफ करने के लिए जो चीज़ छरूरी है उसको हम कहते है matter in issue, इसका cause of action proof करने के लिए क्या चाहिए हमें, ये rent agreement क्या चाहिए cause of action landlord का cause of action proof करने के लिए क्या चाहिए, rent agreement चाहिए, अगर वो eviction मांग रहा है कि भाया मैंने इसको किरायदार बनाया था और इसको 6 मैंने के लिए possession दी थी ये सब वो किस ground पर claim कर रहा है इस rent agreement के basis पर वो claim कर रहा है so that is the matter in issue ये है कि whether there exist, matter in issue क्या है, whether there exist a rent agreement between these two or not, ये matter in issue, और rent agreement उसका evidence है rent agreement क्या होगा, उसका evidence, landlord लाके दिखा देया code में copy जब ये rent agreement ते दोनों party sign किया है so matter in issue basically क्या है जिससे ये अपना title derive कर रहे है party जिससे, या party के पर जिससे cause of action आ रहा है these are called matter in issue I hope that is clear yes or no एक बार फिर बता दीजिए, party तो आप जानते ही है, और ये भी लिखा है parties claiming under the same title, उसको भी मैं ब्रीफ में बता देता हूं अब मालने चीए इस landlord ने tenant को दिया था और जो L है उसकी death हो जाती है इसकी जगे L का लडखा आ जाता है LS L का लडखा आ गया LS अब क्या ये claim कर सकता है बिल्कुँ claim कर सकता है क्योंकि उसने succession में लिया है अब इस case में जो title derived किया है उसने उस party से derived किया है तो that is one or the same thing चीक तो भाई देखिए एक बार फिर से एक बार breeze में फिर से इस chronology को समझी है subject matter ये property है जिस से related dispute है subject matter कई बार वो legal right भी होता है जो आप claim कर रहे हैं जैसे possession claim करी जा रही है अब subject matter को आप किस legal capacity से claim कर रहे हैं या relief अगर आप claim कर रहे हैं या आपके पास cause of action है किस legal capacity से है आप subject एक व्यक्ति एक पार्टी subject matter से किस legal capacity के तहत connected है उसको आप कहते हैं क्या title उसको हम क्या कहते हैं उसको हम कहते हैं title I hope this is clear वो legal capacity ये बंदा किस legal capacity में possession claim कर रहा है यहाँ property की being the landlord तो यहाँ जो title है वो क्या है landlord की तरह इसने किया अब ये समझ लेजे title बदलेगा कैसे माल लेजे rent agreement proof नहीं हो पाया court में और माल लेजे suit dismiss हो गया इसके बाद ये landlord क्या करता है अब ये court इमें एक suit file करता है और कहता है कि साब ये property मेरी है and I am the owner क्या कहता है that I am the owner of this property और ये जो व्यक्ति है T ये एक trespasser है ये कौन है ये एक trespasser है इसलिए उसको बगाईए adverse possession में है और मैं owner हूँ और मैं being the owner being the owner में इस property की possession क्लेम कर रहा है अब बताए पिछले suit में और इस suit में title बदल गया की नहीं इस और नो बताएए पिछले suit में और इस suit में title बदल गया की नहीं उसमें वो क्लेम कर रहा था being the landlord यहां वो क्लेम कर रहा है being the owner अब एक बात आपको समझनी पड़ेगी कि ये जरूरी नहीं है कि landlord हमेशा owner ही हो ये बिल्कुल जरूरी नहीं है आप जब rent control acts वगेरा पढ़ेंगे different states के आप इस बात को समझेंगे ये जरूरी नहीं है कि owner हो landlord वो वेक्ति होता है जो किराया लेने के लिए entitled है वो landlord है जरूरी नहीं कि owner हो इसलिए ये बात आपके जहन में होनी चाहिए तब ही आप इस बात को catch कर पाएंगे तो पिछली बार उसने कहा कि rent agreement expire हो गया फिर भी ये घर खाली नहीं कर रहा भगाईए लेकिन rent agreement court में proof नहीं हो पाया suit dismiss हो गया अब जब गुबारा suit file इसने किया क्या वो लिखे कि I am the owner अब ये matter in issue क्या होगा कि ये owner कैसे बन अमान ली जैसने बोला भाई हमारी कुष्टेनी प्रपर्टी है घर है हमारा हमारे पापा से succession में मिला था हमको तो matter in issue इधर ये हो जाएगा कि ये ownership कहा से आ रही whether he is the owner or not अब क्या पहले क्या था matter in issue अब होग ये बदल जाएगा इसलिए इस पर एपली के बल नहीं होगा सब्सक्वेंट सुट पर इसलिए बदल गया दूसरी के पासिटी में क्लेम कर लिया उसे इसके बाद मैं थोड़े से और examples आपको दूँआ तो थोड़ी और clarity आपको इस particular चीज़ पर हो जाएगी आप यहाँ जो एक word आप देख रहे हैं जो की section 10 में भी यूज है that is directly and substantially in issue तो इस बात को समझे directly and matter directly and substantially in issue तो matter directly and substantially in issue लिखने का मतलब जो important है वहाँ case में right और liability decide करने के लिए case की merit decide करने के लिए जो matter जरूरी है वो matter directly and substantially in issue है matter directly and substantially in issue का contrary क्या होगा इसका contrary होता है matter collateral collateral or incidental direct and substantial का contrary क्या होगा तो वो होगा collateral या फिर incidental जो actually issue था ही नहीं उस case में लेकिन उसको add कर दिया गया यहां striking out भी आएगा leading का court हो सकता हो court को relevant में होता नहीं है जो relevant है case decide करने के लिए उसी पर बात होगी उससे ज़्यादा बात court generally करना पसंद नहीं करता लेकिन फिर भी कोई है court 1 और court 2 माल नीचे matter चल रहा था इतर और इसमें चार अलग-अलग issues raise करे गए a b c और d यह चार matter इन issue थे चिक अब इधर पर जब court 2 में एक दूसरी proceeding चल रही है यहाँ पर a है b है लेकिन इसके अलावा x और x और y दो दूसरे issues हैं यहाँ पर चार अलग issues थे अब जब subsequent suit file हुआ है उसमें दो issues से हम हैं दो अलग है तो अब देखा जाएगा whether these two issues whether these two issues are directly and direct and substantial issues or not और इस प्रोसेडिंग में भी यह दो direct और substantial थे या नहीं यह देखा जाएगा अगर यह in that case इस suit में section 10 applicable नहीं होगा और अगर यह directly and substantially इन इसू है यह सेम चीज़ दर थी in that case stay लग सकता है section 10 applicable होगा क्योंकि सेम है और वो directly and substantially इन इसू है तो matter इसू से काम नहीं चलेगा आपको यह भी देखना पड़ेगा कि वो matter इसू directly and substantially इन इसू है या नहीं incidental भी कोई चीज़े हो सकती है उन बातों को 10 और 11 consider नहीं करता इसलिए यहाँ वो word यूज करे गए है directly and substantially इन इसू बाकि matter इन इसू तो आपको थोड़ी बहुत clarity matter इन इसू पर आपको हो गई है थोड़ी clarity आपको title के बारे में हो गई है कि title से क्या मतलब है title वो legal capacity है जिसमें एक वक्ति subject matter क्लेम कर रहा है आप section 10 के कुछ important questions जो आपको आते हैं सबसे पहले तो यहीं पूचा जाता है इसके अलाबा एसेंशल पूचे जाते हैं तो आपने लिए ब्रीफ में दरहा प्री के हिसाब से question mark कर लिए no court shall proceed with the trial of any suit तो trial पे applicable है यह किसी और proceeding पे नहीं in which the matter in issue is also directly and substantially in issue matter in issue दोनों cases में directly and substantially in issue होना चाहिए यह एक essential है इसके बाद in a previously instituted suit between the underline कर लिए same party suit किस के बीच में होना चाहिए same parties के बीच में होना चाहिए और between parties under whom they or any of them claim litigating under the same title या फिर जैसे मैंने वो बताया कि जो main party है उसकी death हो गई तो उसका जो बच्चा है वो आ रहा है लेकिन वो title कहां से derive कर रहा है उस party से ही उस पे भी stay of suit applicable होगा ऐसा नहीं कि अब लड़का आके दूसरा suit फाइल कर लेगा अगर यह चल रहा है तो व पेंडिंग इंगे सेम और इनी अधर court in India यह बहुत इंपॉर्टन धै जो प्रीवियर सूट है वो पेंडिंग कहा होना चाहिए in India जो प्रीवियर सूट पैंडिंग कहा होना चाहिए घ्या की इंडिया की पोच्छन से मैं पूछा जाता है तो यह जरूरा थे हैं द्खिये सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब नहीं है सिंपल सवाल प्रिलिम्स का यह ध्यान रखिए बाकी यह है किसलिए स्टे ओफ सूट एक प्रोसीडिंग अल्रेडी पेंडिंग है दूसरी अगर इंसिट्यूट हो गए यह तो उस पे स्टे लगा दिया जाएगा इस परपस के लिए सेक्शन टेन है कि तब ऑपरेशन में आता है तो उसका जवाब यही है कि जब यह सारे फेक्टर्स प्रूफ हो जाएं कि यह जो सूट है सेम पार्टी के बीच में और सेम सब्जेक्ट मैटर को लेके और जो मैटर इन इशू सब्सेंशली और इशू है इस सूट में वो ही एक प्रिवियस सूट अलरड़ी इंसेट्यूटेड है और उसमें भी यह सेम मैटर चल रहा है इस क्राउट पे सेक्शन 10 पोर्स में आता है सब्सेक्वेंट कोट जो है वो आगे प्रोसीड करने से रुक जाएगा क्योंकि पहली लाइन में लिखा है वो रोक देंगे अगर उन्हें पता चलता है कि एक प्रिवियस कोट में यह औरड़ी चल रहा है तो यहां पे उसको रोक दिया जाएगा सब्सेक्वेंट सूट में वो स्टॉप कर दी जाएगी इसको कहते हैं स्टे ओफ सूट इसके बाद आईए जरा 11 रेस्ट जोडिकेटा अब अगर आपको यह कहानी समझ आ गई है कि भाई matter in issue का मतलब क्या है वो मैंने आपको समझा दिया title का मतलब क्या है वो अब ब्रीफ में समझ गा अगर वो समझ में आ गया है 10 और 11 में 10 मात करता है कि एक प्रीवियर एक कोट में already matter चल रहा है subsequent कोट में अगर initiate हो गया है तो इसको stay कर दिया जाएगा whereas Resudicator क्या बोलता है कि अगर सेम matter already a court decide कर चुका है बस basic difference पहले समझना अगर same matter अगर same matter already a court decide कर चुका है competent jurisdiction का तो जो subsequent court है जहां दुबारा वो matter लेकर आया गया है वो इस matter को entertain नहीं करेगा वो competent ही नहीं है subsequent court competent ही नहीं हो उस matter को entertain करने के लिए because the same matter between the same parties and where the matter in issue was directly and substantially in issue यह सारे essential अगर इदर भी fulfill हुए है same party के बीच में है matter in issue directly and substantially in issue था पिछले में भी इसमें भी वो ही है और पिछला suit अगर already decide हो चुका है उसका judgment आ चुका है तो subsequent court उस matter को entertain ही नहीं करेगा अगर previous suit decide हो गया है पहले तो इस principle को हम कहते हैं कि भाया दोबारा same matter तो नहीं चलेगा बेसिक बात यही है क्यारा में और वो जो points है अगर आपको समझ में आ गए है matter in issue क्या है और directly and substantially in issue कब होता है जब वो merit decide अफेक्ट करें इतना important matter हो और merely incidental matter in issue नहीं होना चाहिए अब ज़रा देखिए 11 के करके essential or explanation देखते हैं उसके बाद मैं आपको कुछ और important points इससे related बताता है no court shall try any suit or issue in which the matter directly and substantially in issue has been directly and substantially in issue in a former suit एक पहले suit था उसमें भी यह matter in issue directly and substantially in issue था और अभी same matter लेके same party दुबारा आ गई है दूसरे court के सामने ऐसे में क्या होगा so between the same parties or between the parties under whom they or any of them claim litigating under the same title in a court competent to try such subsequent suit or the suit in which such issue has been subsequently raised and has been heard and finally decided by such court अब देखिए यहां फे भी same बात है यह है court 1 यह है court 2 क्या-क्या essential सा रिजुडिकेट रा कि उनको समझ लीजे याद नहीं करना है समझना है तूला सा तो ज़रा एक बात पहले अब इसमें former court और subsequent court की बात चल रही है former court कौन सा होगा subsequent कौन सा होगा सबसे पहले इस बात को समझ लीजे उसके लिए आ जाईए explanation 1 पे जरा इसका explanation 1 पढ़िए the expression former suit shall denote a suit which has been decided prior to the suit in question whether or not it was instituted prior there too तो भाया former court वो मना जाएगा जहां matter पहले decide हो गया बले institute बाद में हुआ हूँ लेकिन matter decide पहले हो गया जैसे मान लीजिए court 1 में एक matter institute हुआ in the year 2009 in the year 2009 एक matter start हुआ same matter start हो गया एक दुसरे court में court 2 में और यह हुआ आपका 2011 में institute यह हुआ 2011 में अब court 1 में यह matter decide हुआ है 2015 में 9 में institute होके 15 में decide हुआ इधर same matter 11 में institute हुआ और decide होगया 2013 में decide कब होगया 2013 में decide होगया अब बताइए इसमें former suit कौन सा यह अभी भी चल रहा है कियने का मतलब 15 इसको पन नहीं करते है इधर अभी चल रहा है इंसेट्यूट 2009 में हुआ था same suit between the same party जहां से मैटर है निशू था वो अधर 2011 में institute हुआ लेकिन 13 में उस court ने decide भी कर दिया अब रेजडिकेटा applicable होगा क्या इसमें former suit कौन सा माना जाएगा यह बताईगा कौन सा suit former माना जाएगा जो पहले decide हो गया है जो पहले decide हो गया है अब क्योंकि यह पहले decide हो चुका है already decide हो चुका है यह जो है इस पे लग जाएगा रेजडिकेटा इस पे लग जाएगा रेजडिकेटा और यहाँ जो डिखरी होती है वो वॉइड होती है रेजडिकेटा क्योंकि आपको try ही नहीं करना है अगर मान लिजेए इसको आपने decide पता ही नहीं चला कि दूसरा suit चल रहा था भाई देखिए एक court में already institute हो गई दूसरे court में इंस्टिटूट हो गई और इसने decide भी कर दी स्टे लगी नहीं पाया पता चली नहीं पाया इसने already decide कर दी सब्सिक्वेंट वाले ने 2009 में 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 स्टार्ट हुआ था दूसरे court में 11 में हो और 13 में decide भी हो गया अब क्यूंकि इदर already decide हो गया former court और कौन सा subsequent है अब अगर मान लीजिए former court था आपका मान लीजिए अगर former court था court 1 और जो subsequent है जहां matter चल रहा है वो है आपका court 2 इस से related कुछ essentials res judicator के यहाँ पे लिखे हुए है कि क्या क्या होना चाहिए तो भाई जब already court matter decide कर चुका है जो की है court 1 court 1 already matter decide कर चुका है between the same parties and everything तो इस court की proceedings पे इस सूट पे res judicator कब applicable होगा तो क्या क्या होना चाहिए parties same होनी चाहिए इदर ठीक है parties same होनी चाहिए और they are reclaiming under the same title ठीक है matter and issue वही होना चाहिए matter and issue और matter and issue कैसे होना चाहिए same directly and substantially matter and issue होना चाहिए इसके अलावा यह भी लिखा है अगर आप इसका end का portion देखेंगे तो इसमें end के portion में यह भी लिखा है 11 में litigating under the same title इना court यहां से ज़रा बेरिक देखिए इना court competent to try such subsequent suit पहले जिसमें decide हुआ है उसमें क्या जरूरी है कि यह जो पुराना court था यह competent होना चाहिए उस subsequent को भी try करने के लिए कहने का मतलब जो इस court में suit किया गया है अगर यह same suit पहले जब यह जो subsequent suit किया गया है वो अगर इधर किया जाता उस समय तो यह court competent होता तब्ही रेज जो डिकेटा लगेगा subsequent वाले पर otherwise नहीं इसलिए एदर लिखा है इना court competent to try the subsequent suit or the suit in which such issue has been subsequently raised and has been heard and finally decided by such court और इस court ने उसको finally heard and decide कर दिया हो finally heard and decided by this court यह competent भी होना चाहिए किस वाले के लिए subsequent वाले matter को सुनने के लिए competent होना चाहिए जिसने already decide कर दिया है प्लस इस court ने उस matter को finally heard and decide कर दिया हो अभी कुछ pending ना है सब कुछ complete तो यह जो subsequent suit file इदर हुआ है इस पे रेज जुडिकेटा लगता है अगर यह essential fulfill हुए है तो I hope that is clear यह आपको court की competency वाली बात थोड़ी समझ में आई या नहीं हमें यह भी देखना है कि जिस court के decision की वजए से हम इस court को बार कर रहे हैं under race जुडिकेटा जिस court के decision की वजए से यह court competent होना चाहिए उस subsequent वाले matter को सुनने के लिए जिस दिन यह original suit file हुआ था उस दिन यह competent court होना चाहिए इस दिन इस दिन और उसको आपको करना पड़ता है याद तो कि आप यह बात समझने को तहीं आई नहीं इसलिए इसलिए इसके बाद जारा बाकी के explanation पर आई यह कहानी बची है यह और बची है और बची आभी एक कहानी चेक सो देखिए explanation 2 for the purposes of this section the competence of a court shall be determined irrespective of any provisions as to write off appeal from the decision of such court अब जो competency की बात चल रही है इस बात से court के competency decide नहीं इसके बाद देखिए explanation 3 यह important है the matter above referred to must in the former suit have been alleged by one party and either denied or admitted expressly or impliedly by the other अब जो matter in issue जिसकी अपन बात कर रहे हैं कि यह जो matter in issue है यह same होना चाहिए directly and substantially in issue होना चाहिए दोनों proceedings में यह जो matter in issue है यह एक suit में eligible किया गया हो पिछले suit में वो उठाया गया हो और दूसरी party ने उसको deny या admit किया हो अगर हम इस ground पे कह रहा है कि साथ same matter in issue है इन दोनों के बीच में पहले एक court इसी matter in issue को deal कर चुका है तो यह प्रूफ करना पड़ेगा raise judicator के लिए कि यह matter in issue actually raise हुआ था और raise होने के बाद इसको दूसरी party ने या तो deny किया था या उसे admit किया था यह है आपका express raise judicator कि यहाँ वो matter उठाया गया और यहाँ वो या तो deny कर दिया दूसरी party ने admit और उस पे फिर court ने अपना judgment दिया चीक और वो से matter in issue subsequent proceeding में भी लाया गया है तो explanation 3 कहता है कि जिस matter in issue की वज़े से हम raise judicator applicable कर रहे है वो पिछली proceeding में eligible हो और उसको या तो admit या deny किया जाना चाहिए इसके बाद explanation 4 अब देखे 3 और 4 में basic difference समझना 3 कहता है जो matter उठाये गए वो अगर दुबारा subsequent court में उठाये गए हैं तो raise judicator applicable होगा 4 कहता है यह बात करता है constructive raise judicator की तो महां लिख लिजिए constructive raise judicator और इसको समझ भी लिजिए 3 और 4 के difference को और इस constructive raise judicator को constructive raise judicator का क्या principle है जो 4 में दिया है देखे ज़रा any matter which might and ought to have been made ground of defense or attack in such former suit shall be deemed to have been a matter directly and substantially an issue in such suit अब ये जो explanation 4 है ज़रा इसको समझ लिए explanation 4 कह रहा है 3 तो ये कह रहा था कि वो same matter an issue यहां raise हुआ हो और फिर yeah to deny किया हो या तो उसको admit किया हो और फिर save matter and issue आपने दुबारा उठा लिया ये तो explanation 3 ने बता दिया लेकिन explanation 4 ये कह रहा है कि यहाँ एक matter and issue उठा था लेकिन एक दूसरा matter and issue जो नए suit में उठाया गया उसे भी यहाँ raise किया जा सकता था पार्टी ने raise नहीं किया जो matter and issue उन्हों ने इधर raise किया वो यहाँ भी raise किया जा सकता था लेकिन उन्हों ने raise नहीं किया और अब वो इस suit में वो matter and issue raise कर रहे हैं तो इस पे भी raise जूडिकेटा applicable होका इसको कहते हैं constructive raise जूडिकेटा भले वो matter आपने इधर raise नहीं किया था लेकिन वो matter ऐसा है जो raise किया जा सकता था एक example से इसको समझ लीजिए जरा raise जूडिकेटा की कहानी constructive वाली तो देखिए होता यह है मान लीजिए एक person है A एक piece of land है जो कि किसकी possession में है B की possession में है और A जो है वो मांग रहा है यह land वो यह land मांग रहा है I am being the owner मांग रहा है He is being the owner मांग रहा है title क्या है owner का अब matter in issue क्या होता है matter in issue वो है जो इसे इस legal capacity में लाके खड़ा कर रहा है इस title को या इसको जो जो चीज इसको वो title दे रही है या cause of action दे रही है वो क्या है matter in issue है कि ये owner बना कैसे अब माल लेजिए एक suit file किया है A ने against B कि भाई साब ये land तो मेरा है क्योंकि ये land मुझे कैसे मिला है ये कहता है मुझे succession में मिला है क्या कहता है succession में मिला है अपने father से ये ground इस ने raise किया so that is the matter in issue in the suit yes or no समझ में आ रहा भाई जड़ा yes no लिखते जाहिए क्योंकि थोड़ा सा ऐसी चीज है जो बड़े अराम से समझ नहीं आती कि इसलिए थोड़ा सा अगर आप communicate करते रहेंगे तो मेरे लिए बेतर हो जाएगा समझ में आ रहा है yes चलिए तो ये इसने पहले suit में ये raise किया कि being the successor he is the owner और इसलिए उसको possession मिलनी चाहिए यहाँ पे इसका suit dismissed हो गया सक्सेशन के थ्रू ये प्रूफ नहीं कर पाया माल लिजे ये कहना चारा था कि मैं adopted son हूं उस person का और ये अपना adoption lawful clear नहीं कर पाया कि वह lawful adoption है जिसके थ्रूँ ये sun मना इसलिए किसी भी ground पे इसका सक्सेशन का सूट dismissed हो गया अब ये तुबारा एक सूट फाइल करता है against the same party for the same subject matter इसने क्या उठाया एक ऐसा बना through will बना testamentary transfer था इधर matter in issue क्या है testamentary transfer और उसका proof होगा दो will अब ये कह रहा है कि मुझे will में मिला है ये line अब आप बताईए ये जो subsequent suit है जिसमें ये कह रहा है कि will के through मुझे मिला है यहाँ पे जो इसने बात raise करी यहाँ पे जो matter in issue इसने raise करा क्या ये पिछले suit में raise किय गया था the answer is no पिछले में raise नहीं किया पहले एलीज किया था कि मैं इस property का owner will के through हूँ नहीं इसने ये बात इलीज नहीं करी थी तो इस पे क्या explanation 3 इस पे क्या explanation 3 applicable है क्या explanation 3 के हिसाब से इस पे पिछले suit में दोस ने सिर्फ succession मोला था इसी लिए explanation 4 आता है जो principle लाता है constructive rejudicator का और constructive rejudicator ये कहता है कि ऐसा matter जो आपने raise तो नहीं किया था पिछले suit में लेकिन आप कर सकते थे which ought to be raised लिखा है ये थे which ought to be raised 4 में आप देखिए लिखा है might and ought to be raised किया जा सकता था तो करना साना भईया हमने क्या पढ़ा है quote का समय बहुत important थे frame of suit पढ़ा है इसलिए बाकी चीज़े पढ़ा है ताकि ये थोड़ा ज्यादा connect हो पाए frame of suit पढ़ा है frame of suit पूरे order का अगर essence निकाला जाए तो क्या था कि भईया आपके suit की framing ऐसी होनी चाहिए कि finally ये matter dispose of हो जाए it decide हो जाए इसके बाद कुछ रहना जाए इस तरीके से आपको frame करना है अपने suit को और आपने क्या करा एक ऐसा matter जो आप वहा है raise कर सकते थे आपने नहीं करा explanation 4 इस matter पे भी raise जो डिकेटा apply कराता है इस पे भी explanation 4 के हिसाब से अब आप ये suit file नहीं कर पाई क्योंकि ये matter आप already raise कर सकते है वह बात अलग है कि अगर मान लीचे इस बात की चानकारी आपको वह suit होने के बाद मिली पहले इसको will के बारे में नहीं पता था इसमें condition भी रहेगी देखिए जब इसने पिछला suit file किया on ground of succession तभी अगर इसको पता सा कि मेरे पास will भी है तो तो यह किसके हिसाब से बार्ड है यह जो subsequent suit है किसके हिसाब से बार्ड है यह वाला बार्ड है explanation 4 के हिसाब से कि भले आपने matter raise नहीं किया था पिछले में लेकिन आप कर तो सकते थे ना कर सकते थे तो कर लेना चाहिए था ठीक यह है आपका constructive raise judicator अशाली ने का doubt है sir it means यह according to explanation 4 that's correct correct यह बार्ड है under constructive raise judicator under explanation 4 it is barred I hope that is clear yes or no आया भाई समझ में पटाफट बताते जाओ काफी सामें अल्रेडी अपना टेक खा गई आज का चली all right all right so that is explanation 4 explanation 5 थेखिए any relief claimed in the plaint which is not expressly granted by the decree shall for the purposes of this section by deemed to have been refused आप ने एक सूट में माल लीजिए अगर चार relief claim करे और कोट ने सिर्ष 3 पे ही decree grant करी है एक के बारे में बाती नहीं करी आप ने चार relief claim करें suit में तीन पर decree आई एक के इसके बाद आईए explanation six where persons litigate bona fide in respect of a public right और of a private right claimed in common for themselves and others all persons interested in such right shall for the purpose of this section be deemed to claim under the person so litigating ये basically representative suits की बात कर रहे हैं अब लिख लिजे चाहे तो वहाँ ये basically बात चल रही है representative कि अगर एक representative ने suit फाइल किया बहुत सारे लोगों के बिहाफ पे तो अब मानलो वो हार गया representative suit तो वो decree सबके अगे इंस applicable होती है ये आप ने पड़ा है आप उन में से कोई वेक्ती जाकर कि भाया वो तो represent ने किया था अब हम आ रहे हैं suit file करने ये नहीं चलेगा माना जाएगा कि आप नहीं suit file किया था तो यहां भी रेजुडिकेटा applicable होगा जहां किसी और ने आपको represent किया था inner suit अब आप नहीं जा सकते दुबारा लेके इसके बाद देखिए seven seven simply ये बताता है कि execution of decree पे भी applicable है the provisions of this section shall apply to a proceedings for the execution of decree बस इतना लिख लिजे से explanation साथ बताता है execution of decree पे भी applicable है रेजुडिकेटा इसके बाद explanation 8 पे आईए ये important थोड़ा सा मतब आपको क्योंकि याद करना है थोड़ा सा समझ लेंगे जो मैंने आपको 11 का later part बताया था न इस court की competency को लेके उस से related explanation 8 है अब ज़र एक example से explanation 8 को समझे जा कि होना क्या चाह रहा है ये जो मैंने आपको बताया कि court 1 में एक suit institute हुआ decide हो गया और matter in issue substantially and directly in issue है दोनों suit में party वाटी same है सबकुछ same है हमने एक essential 11 में ये भी पढ़ा है कि जो subsequent suit है जो subsequent suit है जिसको आप रोक रहे हैं जिस पे आप रिज़ुडिकेटा applicable कर रहे हैं ये भी एक condition है section 11 में कि जो former court है वो competent होना चाहिए इस suit को भी entertain करने के तो कई बार हो सकती है जैसे माल लीजिए इस court में जब वो original suit फाइल हुआ था एक property का dispute था माल लीजिए एक piece of land का dispute था और इधर पर माल लीजिए ये फाइल हुआ था 1990 में अब 1990 में इस land की कीमत थी 10 लाग रुपर और ये suit इस court में institute हुआ था क्योंकि इसका pecuniary jurisdiction लेट से 12 लाग था कि 12 लाग तक के matter ये court सुन सकता है कितना pecuniary jurisdiction 12 लाग था 10 लाग की property थी इसले suit हो गया है अब 1990 में ये matter decide हो गया है बाद में एक party same suit लेके एक दूसरे competent court के पास जाती है इसके पास और ये जो piece of land है ये जो subsequent suit है लेट से ये आया है 2000 में सन 2000 में आया है वो 1990 में था ये 2000 में आया 2010 में ये suit आया है अब ये जो property थी जो 10 लाग रुपे की थी आज की date में वो land कित्ते का हो गया है धर भी यह तो जो 10 लाग का था 1990 में 2010 में वो एक करोड के असपस आगे होगा अपन मान लेते हैं 80 लाग हो गया कि वह 80 लाक हो गया प्राइज उसका अब अगर आज जो suit इसकी competency कितनी थी बारालाग रुपे थी जब यह original suit पाई लुगा थे कितनी थे बारालाग रुपे तो क्या 80 लाग का suit entertain करने के लिए competence हो यह नहीं होगा क्या वह सब्सक्राइब हो जाएगा इससे तो पूरे रेस जुटिकेटर के प्रिंसिपल का परपस ही फूर फीट इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर यह court उस समय सक्षम नहीं था आज जो suit फाई हुआ है subsequent उसको entertain करने के लिए क्यों because of its limited jurisdiction तो इस पे भी रेस जुडिकेटर एप्लिकेबल होगा ऐसे subsequent suit पे भी रेस जुडिकेटर एप्लिकेबल होगा otherwise होता क्या कि इस तरीके के cases का फाईदा उठाके दोबारा court को सताने चले जाते और जैसा हमने पड़ा कि भाईया court का समय ही सब कुछ है court का time ही सब कुछ है तो फिर तो रेस जुडिकेटर का purpose 4 feet हो जाता इसलिए explanation आट इदर लिखा है I hope you got this yes और नो लिखके एक बर जरत तुरन बता दीजे आप explanation आट अपके समझा आया है नहीं और जो 11 का लेटर पार्ट जो मैं आपको सम्झाना चारा था वो क्यों सम्झाना चारा था I hope you got that as well yes or no वो गया that's about रेस जुडिकेटर explanation से question आते ही आते हैं और आप मेरे ख्याल से रटेंगे नहीं आप समझ लिया है याद रखिए लाएगा चीड एसेंशल ध्यान रखिएगा और यह कुछ बाते हैं जो ध्यान रखिएगा question तो भाईया रेस जुडिकेटर से इतने बनते हैं concept अगर थोड़ा clear हुआ है तो काफी सारे question आप कर लेंगे लेकिन बहुत number of questions बनते हैं MCQ भी number of बनते हैं और जैसा मैंने कड़ा कि इसको पड़ाने में बहुत समय लगा यह तो मैंने बड़े brief में आपको एक एक point का सिरफ crisp बता दिया है उपर-उपर का conclusion यहां तक कैसे पह conceptual clarity आपको चाहिए जो detailed जा सकती है इस limited समय में उस दलल में आपको मैं नहीं ले जाता हूँगा and I hope you all understand that इसके बाद आईये section 12 की तरह अब आईये कौन-कौन से section अपन देख रहे हैं आप कुछ specific sections की अपन बात करेंगे तो सबसे पहले section 12 बहुत important है pre के लिए बार टु फर् in respect of any particular cause of action he shall not be entitled to institute a suit in respect of such cause of action in any court to which the court applies section 12 सिरफ इस बात का declaration है कि अगर कहीं और already किसी रूल में ये कह दिया गया है कि एक बार आपका suit खता हुआ तो आप further suit ये लेके नहीं जाएंगे ऐसा हमने क्योंकि हमने पूरा CPC पहले पढ़ लिया है इसलिए अब आपको इस बात को समझने में कहीं मुश्किल नहीं होगी कि कई जगे ऐसा लिखा है कि further suit file नहीं होगा same cause of action पर further suit file नहीं होगा कल जगे आपने पढ़ा है section 12 बस इस बात का declaration है कि अगर किसी रूल में ऐसा लिखा है कि further suit आप file नहीं कर सकते तो वो prevail करेगा आप further suit file नहीं कर पाएंगे just because क्यो वो entitlement आपको नहीं मिलेगा वो rule supersede करेगा यह है आपका section 12 इसके बाद आईए section 13 और 14 पर foreign judgment की बात करते हैं section 13 और 14 बहुत important है आपके यह दोनों provisions when foreign judgment not conclusive और 14 है presumption as to foreign judgments इन provisions को पढ़ने के पहले ज़रा ब्रीफ में इसकी story समझ लीजे कि यह चल क्या रहा है ठीकि होता क्या है मांग लेजिए किसी foreign court में matter decide हो गया है बाकि सबको से में party से में matter हो गया है अब दो चीज़े है कि या तो वो जो matter हो गया है उसको लाक यापन directly भी execute करा सकते हैं ऐसा भी प्रावधान यहां है CPC में ऐसा भी प्रावधान है कि foreign court की decree को सीधे आप execute यहां करा सकते हैं या तो जब आप भारत में उस suit को institute करते हैं अब जो foreign court ने already judgment दे दिया है उसकी evidentiary value क्या है मान लीजे दो parties है A और B इनके बीच में matter already कहीं foreign court में decide हो गया है कुछ अब वो जो foreign court का judgment है वो जो foreign court का judgment है उसकी evidentiary value यहां जो suit file हो रहा है उसमें क्या होगी तो section 13 कहता है कि भाया conclusive म माना जाएगा कुछ exception है जहां यह लिखा है कि वो judgment conclusive नहीं माना जाएगा conclusive माना जाएगा का मतलब आप समझते है na evidence की basic जनकरी तो आप रखते है na conclusive माना जाएगा का मतलब वहाँ जो चीज़ करती है foreign court ने उस case में जो चीज़ करती है अगर आप उस judgment की certified copy यहां ले आए है इस suit की trial में तो उसने जो बातें decide करती है उसके लिए अब इस present trial में जो भारत में चल रही है evidences नहीं लिए जाहेंगे किसी party से क्योंकि वह conclusive माना जा रहा है वह जो ज़जमेंट था वह conclusive माना जा रहा है conclusive का मतलब अब उस बात का ribittal नहीं होगा उसको आप ribitt नहीं कर पाएंगे conclusive है मतलब वह सर्व मान जा है अब अगर यहां judgment की copy ले आए हैं तो अब उस matter को यह court दोबारा अपॉर्चुनिटिंग देगा party को evidences लाने की उसको disprove करने की अगर वह conclusive है तो तो section 13 बताता है कि कब foreign judgment conclusive होगा और कब conclusive नहीं होगा इससे related है section 13 2013 देखिए quickly a foreign judgment shall be conclusive as to any matter thereby directly edicated upon between the same parties or between the parties under whom they or any of them claiming litigating under the same title except अगर foreign judgment आ चुका है है उसकी certified copy आपके पास है तो उससे conclusive माना जाएगा except यह exceptions लिखें है a से लेके f तक वो conditions बताई गई है जब foreign judgment को conclusive नहीं माना जाएगा kब नहीं माना जाएगा बहुत simple common sense के चीज़ें है इससे question आता है लेकिन a देखिए where it has not been pronounced by a court of competent jurisdiction competent jurisdiction के court ने नहीं दिया था अगर तो conclusive नहीं माना जाएगा b where it has not been given on the merits of the case merit पे नहीं दिया गया है तो भी conclusive नहीं माना जाएगा c where it appears on the face of the proceedings to be founded on an incorrect view of international law or of a refusal to recognize the law of India अगर international law के किसी incorrect view पे वो judgment हो गया है या फिर law के इंडिया के किसी law को आपने recognize करने से refuse कर दिया है उस judgment को सुनाते समय ऐसे किसमें वो judgment conclusive नहीं माना जाएगा भारत में इसके बाद देखिए d where the proceedings in which the judgment was obtained are opposed to natural justice जिस proceeding में वो foreign judgment obtained किया गया है वो opposed to natural justice थी natural justice की basic एकाद principle बता दीचे ज़रा पढ़ चुके हैं आप जैसे audio अल्टरम पार्टम की दोनों party को chance मिला हो अपने आपको कहने का अगर natural justice के किसी भी principle का violation है उस proceeding में हुआ है तो वो conclusive judgment नहीं माना जाएगा यह देखिए where it has been obtained by fraud fraud से obtained किया हुए judgment है तो भी वो conclusive नहीं माना जाएगा if where it sustains a claim funded on a breach of any law in force in India अगर आपने वहाँ पे जो claim obtain किया है वो किस तरीके से किया है Indian law जो कि force में है उसके breach में किसी Indian law का breach करके आपने वो relief अगर यह claim आपने लिया है उस judgment से तो वो judgment conclusive नहीं माना जाएगा तो A से लेकर F तक ground है यह बताते है कि कब एक foreign judgment conclusive नहीं मना जाएगा अब 14 क्या है presumption as to foreign judgment तो भाया हमने 13 के A में पढ़ा कि court of competent jurisdiction ने अगर दिया है अगर court of competent jurisdiction ने दिया है foreign court ने तभी वो conclusive होगा otherwise नहीं 14 इसके regarding presumption बताता है 14 यह कहता है कि अगर आप उस judgment की certified copy लाके इधर इंडिया के court में पेश कर रहे हैं तो इंडिया का court shall presume इंडिया का court यह presume करेगा कि वो competent court नहीं दिया इंडिया कोई presume करना नहीं बट एक रिबटेबल presumption क्योंकि शाल लिखाओ यह एक रिबटेबल presumption है कि जस judgment की copy यहाँ दी गई है वो एक competent court ने दिया अपोजट पार्टी के पास यह मौका होगा कि वो evidence देके इस बात का थंडन कर पाए इस बात को disproof कर पाए evidence देके अपोजट पार्टी किसाब यह जो judgment की बात करने हैं जिसको आप यहाँ conclusive proof की तरह use करने वाले हैं पहले यह तो देख लीजे तो कि section 13 के clause A में तो यह लिखा है कि आप इसको conclusive तभी मान सकते हैं जब यह judgment वहां के जिस foreign court ने दिया है वो उसके पाद वो competent court हो यह जरूरी है तो पहले यह तो चेक कर लीजे कि competent court ने दिया है या नहीं तो court बुलेगा भई है section 14 में लिखा है कि अगर हमारे पास वो copy आई है तो हम तो यह मानेंगे कि यह competent court ने दिया है आपको समझ से है तो आप evidence ले आई है बस यही बात 14 में लिखी हुई है तो इंडिया का court यह presume करेगा अगर इसके सामने certified copy लाए गई है कि यह जिस court ने judgment पास किया है वो competent jurisdiction का था आगे लिखा है unless unless the contrary appears on the record या तो on the record contrary appear होना चाहिए but such presumption may be displaced by proving want of jurisdiction तो अगर मान लिजे आप presumption रखेंगे यह कि आपके सामने अगर certified copy आई है तो आप मानिए कि competent court नहीं दिया और क्योंकि competent court ने दिया इसलिए वो conclusive proof होगा उस बात का जो उस court ने decide करा है उस matter का यह conclusive proof माना जाएगा लेकिन अगर adverse party के पास chance है तो adverse party के पास यहाँ chance होगा कि वो evidence देखे इस बात को disprove कर सकते हैं कि साथ यह competent jurisdiction ने नहीं दिया और अगर adverse party ने यह proof कर दिया है कि यह जो judgment जिसको आप conclusive proof मान रहे हैं उस matter का यह तो competent court ने दिया ही नहीं है अगर यह proof कर देती है adverse party तो फिर उस judgment को conclusive proof under section 13 clause A नहीं माना जा सकता that's the whole story around 13 and 14 and I hope you got it आ गया भाई समझ में yes or no जड़ा लेख के बता दीजे yes or no that's about foreign judgment yes all right चलिए आगे बलते हैं place of suing next जो subhead आप देख पार रहे है that is place of suing कहा suit file करना है basically jurisdiction की कहानी है कौन से jurisdiction की territorial अब यह जो कहानी है place of suing यह basically किस की कहानी है territorial किस court में जाना है किसका jurisdiction होगा 15 से लेके 25 तक किसी से related सारे provision है किसी के इर्द किर्द important है सबसे पहले section 15 बहुत important है प्री में पूछा जाता है तो place of suing से related जो section है वो देख लिए जिए जरा place of suing इसमें देखिए सबसे पहले section 15 section 15 बताता है कि आपको उस territorial jurisdiction के उस court के पास जाना है जो lowest competent court है देखिए 15 कहता है every suit shall be instituted in the court of the lowest grade competent to try it जो सबसे छोटा court है जैसे मान लीजिए एक ही शहर में अलग-अलग hierarchy of civil court है एक है civil judge junior division और एक है district court तो भाईया अगर आपका जो matter है उस पे जो lowest grade का court उस territory में बैठा है उस territory का जो lowest grade का court बैठा अगर उसके पास competent है आपके matter को सुनने के लिए तो आपक वो suit file करने उसके पास जाना है सीधे आप higher court के पास मत चले जाएए जो lowest grade का court है उस territory में आप वहाँ जाएंगे यह कहता है section 15 this is important इसके बाद 16 बताता है इम्मोवेबल प्रपर्टी के suit से related F जो है for the recovery of movable property actually under this stream का attachment F जो है बस वो movable property की बात करता है लेकिन वो movable property कहां है कहीं attachment में है distress में किसी particular place पे है तो वो movable property भी कैसी हो गई इम्मोवेबल की तरह हो गई क्योंकि उसे move नहीं किया जा रहा है मासी वो already वहाँ attached है fix इसी लिए यह बात कहीं गई है तो यह सब किसी से जहां property एक particular location पे situated है बाई तो यह जो सारे suits हैं जो majorly immovable property की बात कर रहे हैं यह सारे suit कहां institute करे जाएंगे जहां वो property situated है उस जगे उस territory में यह suit institute किया जाएगा प्रोवाईजो यह कहता है कि अगर मान लीजे प्रोवाईजो को आप brief में समझ लीजे इसका प्रोवाईजो यह कहता है कि अगर मान लीजे जो defendant है जिसने इस तरीके कि किसी immovable property के साथ कोई wrong commit किया है उससे आपको अगर सिरफ compensation लेना है और defendant एक अलग jurisdiction में है और immovable property किसी और jurisdiction में defendant कहीं और रहता है लेकिन उसने जो wrong commit किया है किस से related किया है उस immovable property और उसमें आपको सरफ damage वामेज लेना है जहां इस defendant का personally appearance जरूरी है अगर ऐसी situation है कि defendant की personal appearance जरूरी है और defendant किसी और territory में रहता है और immovable property कहीं और situated है जिसके साथ उसने wrong commit किया है in that case proviso कहता है क आप दोनों में से कहीं भी suit file कर सकते हैं आप वहाँ भी कर सकते हैं जहां वो immovable property situated है जिसके साथ wrong commit हुआ है या फिर आप उस जगे पे भी कर सकते हैं जहां वो defendant reside करता है या business करता है तो जहां defendant रहता है या business करता है वहाँ भी करा जा सकता है in such cases जहां आपको कोई claim करना है defendant के अगेंस और जिसमें उसकी personal appearance required होगी in that case आप defendant की place पे भी कर सकते हैं या immobile property जहां situated है वहाँ भी दोनों में से कहीं भी कर सकते हैं ध्यान रखेगा 16 important है 17 देखिए suits for immobile property situated within jurisdiction of different court आप माल लीजे जो property अलग-अलग court के jurisdiction में situated है माल लीजे एक अंकल है एक अंकल है यूँ इनका एक घर है भोपाल में भोपाल में घर है इनका indoor में एक piece of land है और भयानक प्रोपर्टी इनने मद्यब्रदेश के चार-पास शेरों मना रखिया लग-अलग अंकल के निपटने के बास जब इनके court के jurisdiction में situated है थोड़ी बहपाल में थोड़ी इन और में थोड़ी कहीं और तो फिर किस court का jurisdiction होगा यहां पर कहा suit file किया जाएगा इसके regarding 17 बात करता है इसलिए 17 का head note क्या कहता है suits for immobile property situate within jurisdiction of different अलग-अलग court के jurisdiction में situated property है भाई साब तो ऐसे में क्या होगा किसी में भी कर सकते हैं जहां-जहां जिस-जिस court के jurisdiction में property का कोई part है आप वहाँ suit file कर सकते हैं where a suit is to obtain relief respecting or compensation for wrong to immovable property situate within the jurisdiction of different courts the suit may be instituted in any court within the local limits of whose jurisdiction any portion of the property is situate जहां कोई भी portion situated हो वहाँ आप कर सकते हैं that is 17 so 17 is also important जहां property अलग-अलग court के jurisdiction में situated है इसके बाद 18 अब 18 में certain ही नहीं है कि कि किस court के jurisdiction में अधारा बात करता है place of institution of suit where local limits of jurisdiction of courts are uncertain court की local limiting uncertain है समझ ही नहीं आ रहा है यह property किस particular court के jurisdiction में जा रही है इसे कि इसमे के लिए भी 18 केता है दोनों में से किसी में भी आप कर सकते हैं बस अगर यह uncertainty है तो इस बात को राइटिंग में record किया जाएगा कि uncertainty थी लेकिन इस particular court में suit institute कर दिया गया है बाकि इसका जो subsection 2 है वो appellate court के और revisional court के power बताता है तो भाई या वो यह कहता है कि इस ground पे आगे चलके अगर कोई dispute होगा तो यह देखा जाएगा कि पहले आपने तो सेम आपकी रहेंगी है तो वहां पर भी दोनों में से किसी भी court में करा जा सकता है जहां दो अलग अलग court के jurisdiction में property आ रही है वहां भी किसी में करा जा सकता है section number याद रखना यह जादा section number बहुत जाद है important है कि 17 किसकी बात कर रहा 18 किसकी बात कर रहा है यह जरूरा ज्यां रखिएगा इसके बाद 19 तो 19 बात करता है अभी तक अपने इम मुवेबल के बारे में पढ़ रहे थे 19 बात करता है मुवेबल की या फिर रॉंग टु परसन जैसे डिफेमिशन प्रपरटी के अगेंस नहीं होता है तो परसन के अगेंस है या फिर मुवेबल प्रपरटी अगेंस है तो कहां फाइल करेंगे उसके ल राइज हुआ उस जगे का जूरुष्डिक्शन या फिर जहां डिफेंडेंट रहता है या ब GOD कर ता है उस जगे का जूरुष्डिकशन तो मुवेबल या फिर परसन में आप आए दिल्ली से भोपाल और यहां कि आपने मेरी विजदती करी defamation आपने कमिट किया और फिर आप चले गए वापस दिल्ली अब मेरे पास option है cause of action कि तरह राइस हुआ है भोपाल में तो मैं या तो भोपाल कर सकता हूं या जहां defendant रहता है बिजनस करता है आप डिली में रहता है तो इन दोनों पोट का jurisdiction यहां रहेगा illustration से question आता है इसके बाद 20 देखिए तो यह suits to be instituted where defendant resides or cause of action arises subject to the limitations of course it every suit shall be instituted in a court within the local limits of whose jurisdiction तो बाकी सारे court कहा है किन-किन courts का jurisdiction होगा बाकी matters पर तो A में लिखा है the defendant or each of the defendants where there are more than one at the time वो जहां reside करते हैं या वोलिंटरली बिजनस करते हैं CDC बात simply समझ येगा A और B दोनों उसी की बात करते है defendant की और defendant की रहने की या उसके occupation या business की और C बता रहा है the cause of action holy or in part arise तो 19 और 20 में same बात है जहां defendant रहता है या business करता है या फिर जहां cause of action arise हुआ तो चाहे movable से related wrong हो person से related हो या कोई और हो इन में सब में दो जागे का jurisdiction आता है जहां cause of action जहां defendant रहता है यह movable property के case में वहां होता है जहां movable property situated है that's the conclusion of these provisions explanation corporation की बात करता है तो corporation के regarding simple सी बात explanation में यह लिखी है कि अगर मान लीजिये अब यहां पर भी दो सावाल आएंगे क्योंकि 20 में अपन ने एक मट ज़रा यह explanation और थोड़ा से समझ लेना है 20 वाला regarding corporation तो corporation के case में यह होगा कि मान लीजिये भारत में उसका एक ही office है उस corporate अगर मान लीजिये किसी जिवस्टिक person के अगेंज suit file होना किसी company के अगेंज अब या तो दो condition होगी या तो उसका भारत में एक ही office है अलग अलग जगे ब्रांच है मान लीजिये कैसी company है जिसका सिरफ दिल्ली में office है और उसने कोई wrong commit किया या उसका cause of action arise हुआ है भुपाल में तो दोनों के jurisdiction आ जाएंगे दिल्ली का भी आ जाएगा भुपाल भी हो जाए क्योंकि यह corporation defendant है यह company defendant है तो उसका क्योंकि office दिल्ली में है तो वह हो गया या फिर cause of action arise हुआ तो cause of action भुपाल में arise हुआ जो एक्स्पाल में arise हुआ है द्यान से अगर cause of action भुपाल में arise हुआ है और भुपाल में इसकी एक ब्रांच है in that case jurisdiction दिल्ली के court का नहीं होगा इसमें दोनो cause of action भी भुपाल में arise हुआ है और उस corporation का office भी है भुपाल में तो दोनों तरीके से जो jurisdiction आना है चाहे वो cause of action से आए चाहे place of business से आए दोनों जगे से cause of jurisdiction सरफ और सरफ भुपाल शहर का आएगा यह बात आप ध्यान रखिएगा हां लेकिन मान लीजिए एक office उसका head office उसका दिल्ली में है ब्रांच office उसका इन दौर में ब्रांच office नहीं है लेकिन cause of action भुपाल में अराइज हुआ है इन दाट केस दोनों का jurisdiction आएगा भुपाल जहां cause of action अराइज हुआ या फिर प्रिंसिपल सीट जहां है head office जहां है दिल्ली इन दोनों का आएगा I hope that is clear explanation आपका बताता है एक बार ज्यान से पढ़ेंगे और अंडूस्टाइब that is section 20 इसके बाद आगी 21 पर section 21 ऑब्जेक्शन की बात करता है जूरिस्टिक्शन से अगर अगर objection है तो वहिया आपको court of first instance में ही फाइल करना है जिस सब्सक्राइब जहां पहली बार आपने फाइल नहीं किया और उसके बाद आप appellate court के पास जा रहे हैं तो appellate court कभी entertain करेगा जब वो यह ensure हो जाए कि आपने court of first instance के यहां भी जितना जल्दी संबह वो सक्का था उतना जल्दी यह objection raised किया था in that case only the appellate court will entertain this otherwise not यह लिखा है एक किस में objections to jurisdiction no objection asked to the place of suing shall be allowed by any appellate or revisional court unless underline कर लोजे unless such objection was taken in the court of first instance अगर आपने court of first instance में जहां actually suit file किया था जिसके jurisdiction से आपको समझ चाती पहले आप उसको तो बताते अगर आपने उसको नहीं बताया तो appellate court इस बात को entertain करेगा आगे लिखा है at the earliest possible opportunity and in all cases where issues are settled at or before settlement and unless there has been a consequent failure of justice एक तो court of first instance में भी आपने यह objection raised किया हो plus उस lack of jurisdiction की वजए से जो suit decide हुआ है क्योंकि आप किसके पास देखिए यह 21 का जो objection है यह क्या बता रहा है कि जब आप appellate court या revisional court के पास गया है और उन से जाके आप यह कह रहे है कि साथ जिस court नहीं है decide किया है matter उसका तो jurisdiction ही नहीं था तो appellate या revisional court यह देखेगा दो बाते चेक करेगा सबसे पहले वो यह देखेगा कि आपने quota first instance में objection raise किया था कि नहीं earliest possible opportunity पे plus इस lack of jurisdiction की वज़े से failure of justice हुआ है या नहीं अगर यह दो बाते प्रूफ हो गए in that case only appellate jurisdiction will consider this otherwise it will not यह बात ध्यान रखेगा 21 में 21A इसके बात section 21A भी important है 21A बात करता है bar on suit to set aside decree on objection as to place of suing बार on suit बार on suit का मतलाग अगर माल लीजे एक court ने decree दे दी है और एक party को उस decree से यह समस्या है कि जिस court में वो decree pass करी है उसके पास jurisdiction ही नहीं था वो competent court नहीं था तो इस decree को set aside कराने के लिए आप दूसरा suit file नहीं कर सकते 21A क्या बार करता है देखिए 21 बात कर रहा था कि appellate court का बंटेटीन करेगा अपील में जा सकते हैं 21A क्या रहा है कि अगर आपको jurisdiction की समस्या थी एक decree में एक decree को आप set aside कराना चाहते है इस ground पे कि साप competent court का jurisdiction ही नहीं था उसके लिए आप एक similar court में जाके suit file नहीं कर सकते है अपील कर ये लेकिन उसके लिए आप suit लेके नहीं आ सकते हैं यह है 21A तो 21 बताता है इस ground पे आप suit फाइल नहीं कर सकते है ध्यान रखिएगा 21A इसके बाद 22 से लेके 23 24 25 ट्रांसवर से रिलेटेड बातें करते हैं इसके इसके लिए इसके बाते हैं ऑद नहीं कर सकता है अब माल लेजिए कि एक कोट में किसी एक कोट में कर सकता है plaintiff माल में जे plaintiff ने suit file किया in the court where cause of action was arised जहां cause of action arise हुआ था plaintiff ने वहां suit file किया अब defendant के पास ये option है कि defendant अगर चाहे तो इस suit को transfer करा सकता है दूसरे jurisdiction के पास दूसरे jurisdiction किस court का है जहां defendant reside करता है ये कामाप application देखे करवा सकते है अगर आपके पास justified तो देखे 22 where a suit may be instituted in any one of two or more courts and is instituted in one of such courts any defendant किसके पास है अधिकार defendant any defendant after notice to the other parties बाकी सबको notice देने के बाद में at the earliest possible opportunity and in all cases where issues are settled at or before such settlement apply to have the suit transferred to another court and the court to which such application is made after considering the objections to the other parties if any shall determine in which of the several courts having jurisdiction the suit shall proceed तो भाइसा यहां 22 में आपने किसको अधिकार दे दिया section 22 में आपने अधिकार दे दिया defendant को कि जो multiple courts के jurisdiction है अगर किसी एक particular court में suit institute हुआ है तो आप दूसरे के पास आ सकते हैं आप यह application दे सकते हैं कि यह सूट भाइया transfer कर दिया जाए defendant की सहुलियत पर यह transfer हो सकता है जैसे मान लेजिए court 1 में institute किया किसने plaintiff ने लेकिन जो हमारा defendant है वो चारा है कि हम जहां रहते हैं वहां हो जाए इसने case ground पर कर दिया plaintiff ने cause of action arise हुआ था लेकिन इस court का भी jurisdiction है तो अब जो defendant उसके पास option है कि भले इस suit institute यहां हुआ है वो चाहे तो इसे transfer इदार करवा सकता है अगर court को satisfy करते properly तो वो करवा सकता है suit institute किदर हुआ है तो institute आपका हुआ है यहां यहां suit institute आप समझेए 23 बताता है कि इस कि application किसके पास देनी है कौण यह decide करेगा कि दोनों मैंसे किस court में होगा किसके पास दोगए आप application उसी court के पास तो दोगए ने तो किसके पास application देना है उसके लिए 23 बता रहा है तूट court application like किस court के पास application like करेगी तो इसमें सबसे पहले लिखाया मैं ब्रीफ कर देता हूँ आपके लिए अगर ये जो दोनों court है जिनका jurisdiction है अगर ये दोनों court same court के subordinate है subordinate से मेरा मतलब अगर इन दोनों court की appeal appellate court appeal जहां जाती है इन दोनों court की अगर वो court same है वो court है ये कौन सा court इसको अपन नाम दे देते हैं C3 इसको अपन क्या नाम दे देते हैं C3 court 3 है जिसके जिसके पास appeal जाती है अगर इन दोनों के same court के पास appeal जाती है तो फिर court 3 entitled होगा उस case में court 3 उस case में entitled होगा जहां जाती है क्या appeal इसके पास आपको application देनी है और यह decide करेगा कि दोनों में से किस court में यह suit institute आपका होना चाहिए चीक अगर मान लीजिए इनके appellate court अलग अलग है मान लीजिए इसका appellate court तो यह है लेकिन जो हमारा दूसरा है that is court 2 जो है जहां defendant वाला इसका appellate court अलग है इसका appellate court इसके जो appeal जाती है वो जाती है मान लीजिए C4 में court 4 में जाती है ऐसे किस में कौन decide करेगा इन दोनों के उपर अगर same high court बैठा है तो यह high court decide कर देगा अगर इन दोनों के उपर same high court बैठा है तो high court decide कर देगा अगर दोनों सेम हाई कोट के अंदर आ रहे हैं, तो फिर आपएलेट कोट अलग अलग है, तो फिर इन दोनों के उपर जो हाई कोट बैठा है, वो डिसाइड करेगा, किसमे करना है, है और माल लीघे तो नों के हाई पर बीज़े एलगे यह चोड कहते चंप Sprint Is को temptation करेंगा तो इसका जो क्लास थै वह कहता है इस शुक्राइब करेगा जहरा सूटerd Office sto शुक्न 3 एक यह वर सच इसाड़ी परुद इस constellation इसका हाई कोट कौन है यह वाला हाई कोट तो यह हाई कोट डिसाइड करेगा कि कहाँ चलेगा अब जरा एक बात मुझे यह बताईए कि अगर अपन इस हाई कोट कोई अधिकार दे रहे हैं डिसाइड करने का अब यह यह लिए जवाला यह तो अलग हो गया ना यह सेम छोडिश्डिक्शन थोड़ी है तो आप logically अगर थोड़ा सा सोच के देखें कि ये high court अपने jurisdiction के बाहर की चीज़ कैसे decide कर लेगा कि ये दूसरे jurisdiction में होगा suit file या इधर होगा क्योंकि इसका territorial limit तो एक तरीके सबस अपने state तक ही limit है लेकिन इसका clause 3 तो कह रहा है कि आप decide कर लो जहां institute होगा इससे related a case है बहुत important जिसमें ये बताया गया है कि 23 का जो subsection 3 है वो सही नहीं है वो applicable नहीं है और वो valid नहीं है इसलिए अब ये repugnant हो चुका है case का नाम लिख लेजे जरा दुरगेश शर्मा वर्सिस जैश्री 2008 ये case है इसको note down कर लेजे जरा इसमें held किया था कि भाया अब दो हाइप के बीच की बात है इस से एक स्टेट से दूसरे स्टेट में डालना है तो ये काम तो किसका है सुप्रीम कोर्ट का होना चाहिए आप कहा से जुरिस्टिक्शन आपका तो इतना ही है तो इसलिए ये कॉन इसके बाद आईए जरा 24 पर अब जन्रल पावर है 24 और 25 आप देखेंगे तो वह बात करते हैं जन्रल पावर की इसका किसकी बात कर रहा है तो देखिए शेक्शन 24 तुन परावर राफ ट्रांस्वराए विड्रॉल कि एप्लिकेशट इंपतिर पर आपर आपडि फिसके पारवर आप डिसके पास पार है High Court and District Court के पावर है कि अपने जो Subordinates है उनमें वो इधर से उधर केस Transfer कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं अपना केस दूसरे के पास Transfer कर सकते हैं सेम चीज अपने CRBC में पढ़े हैं तो अपना केस ये Subordinate को दे सकते हैं अपने Subordinate Courts के बीच ये General Power High Court and District Court का 24 में दिया है बाकी ज़्यादा चीज़ें इंपर्टेंट नहीं है एक बार रीड करिएगा, that's it 25 पर आईए तो 25 बात करता है Supreme Court इसमें दो-तीन क्वेश्चन की Subsection 1 को आप देखेंगे तो उसमें आपको ये चीज़ मिल जाएगी इसमें एक question और जो important है कि ये application of party पर होता है जनरली, party अगर application दे तब ही ये होता है, जैसे आप 25 का जरा Subsection 1 देखिए on the application of a party and after notice to the parties and after hearing of such of them as desired to be heard the Supreme Court may at any stage, if satisfied ये ये कर सकता है, party की application पर तो इसमें ये भी लिखा है, section purchase में ये भी लिखा है कि किसी ने अगर vexatious या फिर frivolous application दी, कोई justified ground नहीं था case transfer कराने की application देने का उसके बाद भी अगर आपने application दी है तो जरा इसका Subsection और जो है, उसकी second last line देखिए यहां आपके उपर compensation लगाया जा सकता है compensation to any person, जिस person को उसके transfer से नुकसान हुआ है, उसको compensation दिलाया जा सकता है, not exceeding 2,000 rupees, तो इधर से ये भी ध्यान रखिएगा rupees 2000 का सवाल भी पूछा जाता है, not exceeding 2,000 rupees, that is also important from 25, so that's all for 1 to 25 अभी और चीज़ा है, पढ़ना है एक दो, तो एक से 25, बाकी 26 से कल मैंने आपके पूरे दिखा दिया थे आपको एक एक करके सारे section हम complete कर चुके हैं already, तो सीधे आप आजाईए अब appeal पे, क्योंकि उसके पहले हम कर चुके हैं पिछली class में, पिछली class में supplemental proceedings अपन ने कर लिया 94, 95 में आपको करा चुका हूँ अब आजाईए appeals 96 appeal के लिए order order corresponding पढ़ने की जरूरत नहीं है सिर्फ review में एक order आपको मैं refer कराऊँगा उसके अलाबा order सब पढ़ने की जरूरत नहीं है वो हमकाली खतम कर चुके हैं 96 appeal from original decree कोई ज्यादा complexities नहीं है simple सा है CRPC का appeal में तो काफी कुछ है कहां जाएगी किस से जाएगी इसमें कुछ है नहीं बहुत simple simple सिर्फ section number याद रखना है एक तो important बात है याद रखनी है उनके बारे में 96 देखिए appeal from original decree original decree से मतलब first appeal की बात चोल रही है एक trial court ने decree दिया उसके against आप appeal में जा रहे है इसके लिए कहा गया है कि appeal original jurisdiction में सबसे पहरे first appellate court के पास जाएगी save where otherwise expressly provided in the body of this code or by any other law for the timing in force the appeal shall lie from every decree passed by any court exercising original jurisdiction to the court authorized to hear appeals from the decisions of such court जिसने अभी किसी भी court ने original jurisdiction में अगर कोई decision लिया है decree पास करी है तो उसकी appeal होगी, appeal कहा होगी जहाँ appeal जानी है, generally जो भी appeal जाती जो भी RRK vote की बहाँ जाएगी इसका subsection 2 केता है appeal may lie from an original decree passed ex-party ये भी धहन रखियेगा कि decree बले ही ex-party pass हुई हो, उससे भी appeal लाएग करती है ex-party decree से भी appeal लाएग करती है subsection 3 देखिए, important है कौन से order की बात चल रही है कौन से order के कौन से rule की बात चल रही है पहली पढ़ा चुका हूँ आपको मैं consent decree की बात है ये ये बात चल रही है consent decree की consent decree की जहाँ compromise कर लेते हैं consent decree ली जाती है वहाँ appeal लाएग नहीं करेगी इसके बात देखिए subsection 4 no appeal shall lie except on a question of law ये बहुत important है subsection 4 से सवाल आता है कि small causes court से जो cognizable proceedings है जो small causes court से cognizable है उसके case में appeal generally lie नहीं करेगी अगर no appeal shall lie except on a question of law from a decree in any suit of the nature cognizable by courts of small causes when the amount or value of the subject matter of the original suit underline कर लीजे does not exceed 10,000 रुपे अगर 10,000 से उपर का subject matter नहीं है तो court of small causes से appeal लाए नहीं करेगी except on question of law अगर question of law है कोई तो तो करेगी otherwise लाए नहीं करेगी if the subject matter is up to 10,000 रुपे 10,000 तक का subject matter है तो generally लाए नहीं करेगी बढ़ हाँ अगर question of law है तो करेगी that's subsection 4 and it is important for documents इसके बाद 97 97 is very very important बहुत ज्यादा important है अपील के अगर मैं बात करूँ तो भाई साहब 97 बहुत important section है कौन कौन से section अपन पढ़ रहे है तो section हमने पढ़ा पहले 96 और उसके बाद अपन आ जाते हैं section 97 97 is important appeal from final decree where no appeal from preliminary decree अगर आप difference बहुत अच्छे से जानते हैं preliminary decree और final decree का preliminary decree पास करी है quote ने अगर उस preliminary decree के against आपने तुरंट appeal नहीं करी preliminary decree आने के बाद आपने appeal नहीं करी आपने wait किया है preliminary decree आने के बाद preliminary decree आने के बाद अगर आपने उसके against अगर आपने वेट किया है final decree आने का तो भाइया final decree आने के बाद अगर आप अपील में जाएंगे तो उस preliminary decree की appeal नहीं सुनी जाएगी preliminary decree जब आई है उसके बाद ही आपको appeal करना है preliminary decree के अगेंस final decree के पहले अगर यह आपने नहीं किया है तो preliminary decree की appeal सुनी नहीं जाएगी that is very important यहां लिखा है where any party agreed by a preliminary decree passed after the commencement of this court does not appeal from such a decree he shall be precluded from disputing its correctness in any appeal which may be preferred from the final अब final decree के बाद अगर आप appeal करने जाएगे तो preliminary decree पे सवाल नहीं उठा सकते हैं अगर आपको preliminary decree पे सवाल उठाना था तो preliminary decree पास सुने के बाद ही appeal में आना था यह कहता है 97 and this is very important इसके बाद 98 है decision where appeal heard by two or more judges बहुत ज्यादा important तो नहीं है बट कुछ exams में पूछा गया है brief में समझ लीजिए जहां even number of judges ने appeal सुनी है 2, 4, 6 और उनका जो opinion है वो equally अगर divided है दोनों का opinion अगर equally divided है मान लिजे चार जजजिस हैं तो दो कुछ कह रहे हैं दो कुछ same बात कह रहे हैं contradictory बात कह रहे हैं ऐसे में वो क्या करेंगे matter refer करेंगे किसी दूसरे judge को या combination of judges को और फिर finally देखा जाएगा कि जिनको उनने refer किया प्लस पहले जन्होंने appeal सुनी इसमें majority किस की है अगर मान लिजे पहले चार जजजिस थे दो कह रहे थे कि भाया decree सही है और दो कह रहे थे appeal में कि नहीं ये decree set aside होनी चाहिए उन्होंने एक दूसरे judge को refer किया उसने भी बोल दिया set aside होनी चाहिए no decree to be reversed or modified for error of or irregularity not affecting merits of jurisdiction कुछ irregularities की बात करी गई है decree आ गई है उसके बाद आप appellate court में गए है appeal के लिए तो कि ये section किसके अंदर पढ़ रहे है appeal के अंदर so original jurisdiction का जो court है वो decree pass कर चुका है अब आप appeal के लिए गए है और appellate court के पास जाके आप को irregularity का ground ले रहे है कि साब इस तरीके की irregularity थी इसलिए decree set aside कर दीजे तो appellate court तभी decree set aside करेगा जब ये proof हो कि उस उस irregularity की वज़े से failure of justice हुआ है otherwise decree set aside ये reverse नहीं होगी देखिए no decree shall be reversed or substantially varied nor shall any case be remanded in appeal on account of any misjoinder non-joinder के ground पे ये नहीं होगा of parties or cause of action or any error defect or irregularity in any proceeding in the suit not affecting the merit of the case और the jurisdiction of the case बाकी कोई भी error हो अगर जब तक उससे jurisdiction affect ना हुआ हो या merit affect ना हुई हो case की तब तक हो valid नहीं होगा और non-joinder और misjoinder के ground पे तो decree का भी reverse नहीं होगी unnecessary sorry अगर necessary party को आपने नहीं जोड़ा है तो फिर reverse हो सकता है तब ये applicable नहीं है ये बात provision में लिखी है provided that nothing in the section shall apply to non-joinder of a necessary party या हमने concerned order में भी पढ़ा था तो I hope that is clear but 99 is important इसके बाद सीधे important है आपका 100 section 100 is important after this section 100 देखिए जरा second appeal की बात करता है अब original jurisdiction का जो court था उसने judgment decree सुनाई उसके against आप first appeal में गए आप first appeal में जो judgment आया है उसके against आप second appeal में जा रहा है second appeal कहां होगी सबसे पहला सवाल ये 2-3 सवाल pre-K सबसे पहले second appeal के section में दी है 100 कहां appeal file होती है second appeal तो high court में होती है दो सवाल को सबसे पहले ये important save as otherwise exclusively provided in the body of this court or by any other law for the timing and force an appeal shall lie to the high court from every decree passed in appeal decree passed होई है किसमे? appeal में तो फिर second appeal कहां जाएगी? high court के पास जाएगी? by any court subordinate to the high court if the high court is satisfied that the case involves a substantial question of law और किस ground पे होती है second appeal ये भी बहुत important है जहां substantial question of law involved हो तभी second appeal होगी question of fact पे second appeal नहीं है तो second appeal सरे रेटेट परी के कहां के question section number कहां जाएगी? किस ground पे जाएगी? तीनों important है इसके बाद इसका subsection 2 भी important है appeal में lie under this section from an appellate decree passed ex-party अगर appellate decree भी ex-party पास होई है appeal की में जो decree पास होई है बस यह दो-तीन question यहां important है section 100 से इसके बाद सीधे आजाएगी section 102 की तरफ section 102 no second appeal in certain cases कुछ cases में second appeal होगी ही नहीं वो कौन से है no second appeal shall lie from any decree when the suit sorry when the subject matter of the original suit underline कर लिजे is for recovery of money not exceeding 25,000 rupees 25,000 रुपे तक का अगर recovery of money का suit है और उसमें first appeal हो चुकी है तो ऐसे suit में second appeal नहीं होगी जहां 25,000 तक का suit है recovery of money का suit है उसमें तो second appeal होगी ही नहीं यह 102 कहता है चीक 25,000 से ज़ादा होना चाहिए तब second appeal होगी otherwise नहीं होगी यह बहुत important question है इसके बाद सीधे देख लेजे section 104 यह बहुत ही ज़ादा important है appeal से बहुत ज़ादा important है सीधे section number भी पूछा जा सकता है भाई देखिए अभी हम किस से appeal की बात कर रहे है decree pass होई है decree से appeal में आप गए है order से भी appeal file होती तो order से appeal किन-किन cases में हो limited cases में order बहुत limited order है जिन से appeal लाइ करती है बहुत limited वो कहां दिये गए है 104 में पहला question तो यह आता है orders from which appeal lies किन से लाइ करती है अब अगर आप इन order को देखेंगे तो याद रखने में समस्या नहीं होगी क्योंकि CPC अपन अल्रड़ी पढ़ चुके है इन orders के बारे में आप अल्रड़ी जानते है जैसे सबसे पहला देखिए एन order under section 35A ज़रा बताते जाए 35A किस order की बात करता है यह आपको पढ़ा चुका हूँ मैं already section 35A मैं कौन सा order होता है किस चीज का order पास होता है section 35A में so the order of cost cost से related है इसके बाद है एन order under section 9192 तो 91 और 92 किस से related है 91 और 92 किस से related थे भाई कली पढ़ाए है मैंने आपको यह आपको यह सा मत करो रहा है कली पढ़ाए है तो public nuisance और public charity से related उस से related अगर है तो appeal लाए करेगी इसके बाद देखिए next an order under section 95 फिर एन order under any of the provision of this code imposing a fine directing the arrest or detention in the civil prison of any person except where such arrest or detention is in execution of decree execution of decree में अगर arrest detention किया गया है तो उस order के against appeal लाई नहीं करेगी लेकिन इसके अलावा इसके अलावा अगर कोई भी order पास किया गया है fine impose करने का या arrest या detention का in that case appeal लाई करेगी ऐसे order से appeal लाई करेगी इसके बाद last देखिए any order made under rules from which an appeal is expressly allowed by rules अगर किसी order में expressly दिया हुआ है किसी order से related expressly provision दिया है कि इस order के against appeal लाई करेगी वहाँ भी लाई करेगी और अगर expressly नहीं दिया है तो यह तीन category है बस कौन-कौन सी section 35A के order के against section 91 92 के order के against और section 95 के order के against जो वह supplemental proceedings फरजी करवाती है उस पर जो compensation लगता है सबसे ज़्यादा यह पढ़ा था न 95 अब आपने क्योंकि section पढ़ ली है सेलिए मुझे लगता आपको याद रखने में ज़्यादा problem नहीं होगी इन चीज़ों को तो यह 104 important है इसका सब्रूल 2 भी important है 104 का सब्सेक्शन 104 का subsection 2 भी देखिए इसका अपील नहीं का मतलब order के अगें second appeal नहीं हो order pass किया original jurisdiction के court ने first appeal में आप चलेगा 104 में अब 104 में appeal में जो decide हुआ है उसके अगें second appeal नहीं हो इसे decree के अपने second appeal देखी 107 सिरफ section number देख लिजे power बताता है appellate court के और आप बहुत अच्छे से जानते हैं अगर आपने CRPC पड़ा है appellate court के पास सब power होता है appellate court के पास कफी सारे power होते हैं इसलिए 107 पढ़ेंगे नहीं बस section number देख लिजे powers of appellate court determine कर सकते हैं 109 important है इदर जो आपको जानना चाहिए इदर से भी question बनते है 109 when appeal lies to supreme court अभी high court की बात अपने कर लिए second appeal दाती है supreme court में appeal कब जाएगी तो इसके लिए high court अगर certify करता है किसी matter को अगर किसी matter को high court certify करता है वो जाएगा supreme court और high court कब certify करता है इसके लिए आप 100 में में देखेंगे दो अलग-अलग clauses दिया है 1 और 2 पर आजाएए सीगे तो 1 देखिये जरा that the case involves a substantial question of law of general importance अगर high court को ऐसा लगता है किसी case में कि इस case में substantial question of law है जो general importance का है तो वो certify कर देगा कि supreme court में अपील ले जाहिए second that in the opinion of the high court the said question needs to be decided by the supreme court अगर high court को लगता है कि यह particular question supreme court को ही decide करना चाहिए in that case also the high court will certify और high court बोलेगा भाईया वहाँ लेगा यह वहाँ करिए इसको चीक तो यह important है इसके साथ अब appeal के यह तो हमने section पड़े एक particular order का एक particular rule important है जिससे MPCJ में तो mains में भी सवाल आया है cross objection कहां दिया है बहुत important है होता क्या है जरा समझ लीजी एक बार order 41 rule 22 निकालिए बेरेक में order 41 rule 22 निकालिए तो order 41 जो है वो आप देखेंगे तो appeals from original decree की बात करता है और इसका जो rule 22 है उसको देखिए जरा upon hearing respondent में object no decree as if he had preferred a separate appeal मैं आपको कहानी समझा देता हूँ cross objection की की है क्या देखिए माल लेजए एक appeal में respondent कौन होता है जरा बताईए तो ए अगर appeal file करने गया है court में तो ए कौन है appellant है जिसके against वो appeal file हो रही है वो कौन है respondent है और appeal किसके against हो रही है तो appeal file हो रही है भाई या decree के against yes or no decree के against तो obviously decree किसके against आई होगी इस appellant के against इसलिए appeal करने जा रहा है decree किसके favor की है इस respondent के favor के decree है कभी तो उसके against appeal करने appellant जा रहा है कि साल ये decree जहीं नहीं है अब जब appellant decree के against appeal करने अगर appellate code के पास जा रहा है तो ये rule 22 कहता है कि ऐसी appeal में अगर respondent को लगता है कि मुझे भी इस decree से समस्या है कुछ अगर इस respondent को भी कोई समस्या है और respondent separately appeal file कर सकता था तो rule 22 कहता है कि respondent इसी same appeal में जो appellate ने file करी है इसी में अपना objection भी file कर दें कि आपको क्या objection है मानली ची ये satisfied नहीं है कि आपने जो compensation मेरे को decrement दिलाया वो sufficient नहीं है ज्यादा चाहिए मुझे जबकि अपिलेट इसली आया है और respondent क्या कह रहा है उसे चलिए इसके बाद आजाईए next part पे sections पे वापस आईए section 113 14 15 अब अपना आते है reference review और revision की बात पे तो तो सबसे पहले देखते है अपन section 113 113 देखिए reference to high court बहुत plain simple है अगर आपने CRPC का reference पढ़ा है मेरे साथ तो आधर्वाइस भी तो आपको पता होगा reference में किसी भी matter को trial court क्या करते है high court के पास भेज देखते हैं उसके opinion के लिए यह decide करने के लिए CPC में भी same चीज है यहां लिखा है subject to such conditions and limitations as may be prescribed any court may state a case and refer the same for the opinion of the high court कोई भी court matter भेज सकता है high court के पास opinion के लिए कौन सा and the high court may make such order there on as it thinks fit तो कोई भी matter कोई भी court high court के पास भेज सकता है 113 reference में लेकिन इसका प्रवाइजो कहता है कि अगर court को किसी particular act ordinance या regulation की validity को लेके समस्या है प्रवाइजो बहुत important है यह mandatory यह तो है इधर तो देखे इसका जो 113 का जो main portion है वहाँ तो लिखा है कि any court में स्टेटा केस चाहे तो भेज सकते हैं discretion है बट एक जगे binding है प्रवाइजो वो कहता है provided that where the court is satisfied that a case pending before it involves a question as to the validity of any act, ordinance, regulation इन सब की validity को लेके अगर सवाल है तो इस प्रवाइजो की last line में आप देखेंगे the court shall state a case stating out its opinion and the reasons thereof and refer the same for the opinion of the high court अगर किसी act, ordinance या regulation की validity को लेके सवाल है और उससे related case trial court में चल रहा है तो यह mandatory है कि आपको high court के reference के लिए भेजना यहाँ शाल लिखा है बस यह बाते हैं यह दो बातें important है reference related section number कौन सा है reference का किसके पास भेजा जाता है तो high court के पास भेजा जाता है सारे court भेज सकते हैं कोई भी matter लेकिन जहाँ ordinance या इनकी validity को लेके सवाल है वहाँ भेजना mandatory है इसके बाद आईए section 114 पर 116 प्री में limited सवाल पूछे जाते हैं इदर से so review देखिए subject as a for said any person considering himself agree review होता क्या है CRPC में review कौन से section में है बताईए जरा CRPC के किस section में review दिया है रेफरेंस तो थन्वीर ने बता दिया review कौन से section बताओ भाई so the answer is there is no review in CRPC criminal court के पास यह power नहीं है कि अपने ही दिये हुए judgment को दोबारा review कर ले यह power criminal court के पास नहीं है लेकिन civil court के पास है under 114 114 review का power देता है जिस court ने matter decide किया वो दोबारा review कर सकता है अपने ही judgment को that's a review अब यहाँ पर देखिए दो तीन सावार आते हैं सबसे पहले किस section में review दिया है किन cases में review exercise होगा यह बहुत important है जो 114 में दिया है इसके अलावा review किन grounds पर होता है यह order में बताया है दो मिनट के लिए उसको रेफर में करूँगा पहले 114 देखिए subject has afforded any person considering himself a by a decree or order from which an appeal is allowed देखिए कहा review होगा कहा नहीं होगा यह बहुत important है यहां तीनों में बताया गया है कि कहा review कर सकते हैं किस case में तो पहला case क्या है by a decree or order from which an appeal is allowed ऐसी decree ऐसा order जिससे appeal allowed तो है लेकिन आगे लिखा है by this court but from which no appeal has been preferred ऐसे decree order है जिससे appeal allowed तो है लेकिन आपने prefer करी नहीं है तो आप review करा सकते हैं तो आप review करा सकते हैं भी देखिए by a decree or order from which no appeal is allowed by this court CPC जिन order या decree से appeal allowed ही नहीं करता उस case में आप review करा सकते हैं C by a decision on a reference from a court of small causes small causes के reference पे कोई decision आया था उस decision से आप review करवा सकते हैं तो small causes court के reference के decision का review कर सकता है court इसके अलाबा जहाँ appeal allowed है लेकिन prefer नहीं करी गई है वहाँ review कर सकता है और जहाँ appeal allowed ही नहीं है, वहाँ भी review कर सकता है, basically appeal होनी नहीं चाहिए, अगर appeal कर दी है, तो फिर review नहीं है, आगे लिखाए, may apply for a review of judgment to the court which passed the decree, तो review कौन करता है, जिसने decree pass करी, वो court खुद अपने judgment को review करता है, इसके corresponding order पर आ जाईए, वहाँ से भी एक सवाल important है, कि किन grounds पर review होता है, that is also important order 47 का rule 1, निकाल लीजे तुरंट, order 47, rule 1, निकाल लिए ज़रा, बेरेक्ट में, तो देखिए, reference related भी order है, लेकिन पढ़ना नहीं है, 46, उसमें से कुछ आता नहीं, बस number याद रखिएगा, सारे इनके मैंने आपको कल की class में बताया था, कि number order के याद रखना है, इसके बात देखिए, order 47 देखिए, review की बात कर रहा है, application for review of judgment, यहाँ बताया है, कि किन ground के करेंगे, तो पहले तो यहीं बताया है, किन cases में review की application होगी, ABC, same बात कर रहा है, जो अपन ने section में पड़ा, उसके आगे देखिए, and who from the discovery of new and important matter or evidence, which after the exercise of due diligence was not within his knowledge, or could not be produced by him at the time when the decree was passed, or order made, or on account of some mistake or error apparent on the face of the record, or for any other sufficient reason, तो देखिए, क्या-क्या ground है, किनके इन ground पे आप यह review file करेंगे, सबसे पहला, कोई नई discovery हो गई है, from the discovery of new and important matter, कोई नया matter या evidence, court ने जब decide किया, तब वो evidence नहीं था, decide होने के बाद मिला है party को, तो इस ground पर review कराया जा सकता है, या फिर लिखा है, error apparent on the face of the record, इस पंडरलेंग कर लेजे, error apparent on the face of the record, देखते ही समझ में आ रहा ह या फिर कोई दूसरा sufficient reason, तीन grounds हैं, जिस पर review करवाया जा सकता है, और किन cases में allowed है, वो अपन ने already पढ़ लिया, so that's all for review 114, इसके बाद आईए 115, इसके बाद आईए section 115, section 115 is revision, revision क्या होता है, तो भाई, revision basically यह होता है, कि high code जो है, अपने subordinate code के records मंगा लेता है case के, कि आप आपने सही decide किया है या नहीं, grounds क्या है, वो सब दिये हुए है, किन grounds पे revision होता है, वो देखिये, the high code may call for the record of any case which has been decided by any court subordinate to such high court, and in which no appeal lies, underline कर लीजे, जहाँ appeal lie नहीं करती, वहाँ revision होगा, सबसे important question है, underline कर लीजे, in which no appeal lies, there too, and if such subordinate court appears, ground क्या होंगे, यह देखिये, to have exercise a jurisdiction not vested in it by law, अब जो jurisdiction है, उसके बाहर का काम कर दिया, कोई ऐसा काम कर दिया, जिसका powery vest नहीं है, ultrawires काम कर दिया, किसी court ने, इस ground पे revision हो जाएगा, अगर appeal lie नहीं करती है, in that case, भी देखिये, to have failed to exercise a jurisdiction so vested, जो काम करना था, आपने वो काम नहीं किया, इस ground पे भी revision हो जाएगा, say to have acted in the exercise of its jurisdiction illegally or with material irregularity, या फिर आपने अपना jurisdiction exercise तो किया है, लेकिन material irregularity या illegally आपने अपना jurisdiction exercise किया है, इन तीनों ground पे high court revision कर सकता है, लेकिन case case ऐसा होना चाहिए, जहाँ appeal lie नहीं करती, यह बहुत important है, तो high court records मंगा के revision कर लेगा, CRPC पे आपने revision पढ़ाया है, पर थोड़ा स के लिए करेगा, अगर court को लगे कि इस matter को मैं reverse कर दूँ, तो ऐसे case से court का judgment जो है, वो change हो जाए, merits affect होनी चाहिए, revision किन matters का करेगा, किन चीज़ों का, जिससे merit affect हो रहे है, अगर merit affect नहीं हो रही है, तो revision नहीं करेगा, high court फाल तो अपना समय खराब नहीं करेगा, क्या आप होगा, बस revision के लिए इतना ही important है, corresponding order है ही नहीं, तो पढ़ने की ज़रुत नहीं है, इसके बाद सीधे आजाईए, आप miscellaneous पे, reference review revision के बाद, miscellaneous provisions पे आजाईए, important जो provision है, वो देख लेजे, pre के question सीधे-सीधे आते है, 132 बात कर रहा है, exemption of certain women from personal appearance, बहुत जादा important है, section 132, section 132 is important, जो परदानशी women है, उनकी appearance compel नहीं करेंगे, लेकिन, अगर execution of decree में, arrest होना है, in that case, arrest कर लिया जाएगा, ये 132 में लिखा है, women who according to the customs and manners of the country ought not to be compelled to appear on public, shall be exempted from personal appearance in court, उनकी personal appearance required नहीं होगी, लेकिन इसका subsection 2 देखे, nothing here in content shall be deemed to exempt such women from arrest in execution of civil prison, in any case, in which the arrest of a woman is not prohibited by this court, arrest अगर करना है, तो वो कर लिया जाएगा, appearance आपकी हम माफ कर देंगे, लेकिन अगर arrest होना है, तो फिर arrest हो जाएगा, परदानशी women का, 132 में appearance से, किस section में exemption मिला है, ये pre का बहुत important सवाल है, ध्यान रखिएगा section 132, 133 भी बहुत जादा important है, अब ये कुछ special लोग है, जिन court में appear होनिक जरूरत नहीं है, इसलिए CRPC के commission और CPC के commission में भी difference है, वो बनाते समय भी मैंने आपको ये बात बताया था, कि यहां exemption दे दिया गया है, कुछ लोगों को appearance से, the following persons shall be entitled to exemption from personal appearance in court, namely कौन-कौन है, सारे बड़े अधिकारी, देखिए, एक hierarchy देख लिएगा, तो administrative council के वो, और इसके अलाबा ministers हैं जो state के वो, high court के judges, कितने लोग important है, पूरी जो hierarchy, union की hierarchy में, देखो important लोग कोन है, president, vice president, इसके अलाबा आपके judges, supreme court के ministers और presiding officers दोनों house के, तो presiding officer आपने लोग सभा का लिख दिया है, राज सभा का क्यों नहीं लिखा, तो कि राज सभा का pres प्रेइड ऑफिसर, vice president होता है जो अल्रेटी लिखा हुआ है, तो president, vice president, president, presiding officer of the house, और ministers इनको exemption मिला है, same hierarchy state में चलेगी, High court के judges को exemption मिल गया है, उसके बाद आपके governor को मिल गया है, ministers of state को मिल गया है, और यहां के houses के presiding officers को भी मिल गया है, इन सब को exemption मिला है, इसके बाद दे यह judges magistrate के exemption की बात कर रहा है arrest से exemption from arrest under civil prison no judge magistrate और other judicial officer shall be liable to arrest under civil process underline कर लिजे कब arrest नहीं होगा while going to presiding in or returning from his court जजसाब जब court जा रहे हैं court में preside over कर रहे हैं या court से घर वापिस आ रहे हैं इन तीन समय पे किसी भी civil process में जजसाब को arrest नहीं किया जाएगा यह ध्यान रखियेगा 133 में दिया है इसके बाद 135 A भी important है section 135 A अब यह बात कर रहा है member of assembly, member of parliament member of loog sabharaj sabhar and member of state legislative assembly इनको exemption नहीं मिला 133 में आप देखिया, ministers को मिला है presiding officers को मिला है, members को नहीं मिला उनको किदर मिला है 135 A में कब है exemption उनके लिए इन सब के लिए जो exemption है वो जो ABC clause लिखे हैं उनमें उनका description दिया है, जो मैंने आपको अल्रडी बता दिया उसके बाद जो लिखा है वो देखिये एक तो इन members को तब मिला है जब parliament का assembly का session चल रहा हो जब वो meeting attend कर रहा हो parliament या session की तब exemption मिला है appearance से या फिर session के 40 दिन पहले और session के 40 दिन बाद session के 40 दिन पहले during session और session के 40 दिन बाद इस duration में इन्हे personal appearance से exemption sorry, arrest से exemption मिला है no person shall be liable to arrest or detention in prison under civil process civil process में यह जो विदायक और सांसद है इनका arrest नहीं होगा कब नहीं होगा जिस समय parliament का session चल रहा है यह meeting attend कर रहे है वो उसके 40 दिन पहले 40 दिन बाद तक इनका arrest नहीं होगा in civil proceeding it is not exemption in appearance it is related to arrest यह ध्यान रखेगा इसके बाद यह होगा आपका 135A इसके बाद सीधे आजाईए 144 अब यह तो exemption से related था एक separate provision है section 144 दो इसके बारे में भी आपको execution में भी decree में मैंने आपको बताया था विगास इस deemed decree विसलिए इसके बारे में बताया था application for restitution 144 का जो order होता है यह deemed decree माना जाता है मान लिजे decree holder के favor में decree आ गई है किसके against आई है judgment data के against decree holder के favor में decree आ गई इसने कुछ receive कर लिया इस decree holder में out of that decree कुछ receive कर लिया decree आ गई decree holder के favor में मान लिजे इसने पचास हजार receive कर लिया है मान लिजे इसने property receive कर लिया decree आने के बाद तो बहुत एक तो सब करणने के लिए इस सिरफ एप्लिकेशन देना है 144 का सब सेक्षण टू कहता है इसके लिए आप सेपरेट सूट फाइल मत कर जबंदे अब इसके लिए आप separate suit file मक करिये, court को अपना काम नहीं बढ़ाना है भाया, आप सिर्फ original jurisdiction का जो court था, उसके पास application दे दीजे, restitution की application under 144, और court आपको वापस दिलवा देगा, यह जो समान चला गया है आपस, वो आपको वापस मिल जाएगा, क्योंकि appellate court ने, आपके favor में कर इसके बाद आईए 148, अब कुछ छोटे मोटे provisions और हैं, जिन में है, section 148, enlargement of time, this is very important, भाई साब, CPC में जहां भी court को power दिया गया है, कोई time limit, निरधारित करने का power है, time limit दी हुई है, इसको extend कर सकता है court, कितने दिन तक, यह भी important, एक तो section भी important, enlargement of time, और एक discretionary power है, कि प्रसक्राइब और allowed by this court, the court may in its discretion from time to time, underline करिये, enlarge such period, not exceeding 30 days in total, total मिला के किते दिन, तो भाईया 30 days total, इस से जादा नहीं, यह आप कर सकते हैं, दोनों सवाल important है, इसके बाद 148, बहुत ही जादा important है, section 148, कफी important है, caveat की बाद करता है, अब देखें, caveat क्या है, जैसे मान ले मुझे यह अन्देशा है, कि मेरे अगेंस कोई civil proceeding initiate हो सकती है, या हो चुकी है, और इसमें court मुझे बुला सकता है, या मेरा involvement हो सकता है, तो मैं क्या करूँगा, court में caveat file कर दूँगा, अगर मुझे अन्देशा है, कि मेरे अगेंस कोच, soit court file हो सकता है, तो मैं पहले ही एक caveat file कर दूँगा, सोट में, कि साब मेरे अगेंस अगर कोई मामला आए ना, तो बस इतनी महरवानी कर देना कि मेरे पास notice भुजवा देना इस बात का, तो कि मैं busy रहता हूं, मुझे बच्चों को पढ़ाना है, मुझे MPCJ के interview चल भाना है, मुझे foundation batches की class लेनी है, मुझे रात मेरे वीडियो थोड़े शेयर कर दें, वीडियो लाइक कर दें, थोड़े comments कर दें उस वीडियो पर, इसलिए मेरे आप ऐसा करना है कि कहीं मुझे वो miss ना हो जाए matter, कहीं मेरे अगेंस दूसरी actions ना हो जाए, इसलिए मैं caveat file कर दूँगा उस quote में जाकर, जहां मुझे लग बहुत crash course करा लिया तो उन्हें और CPC पूरा बड़ा भी दिया है, अब आज हो जाए, ठीक, तो यह होता है basically caveat, it warning, कि मैं पहले ही वो दे देता हूं quote में application कि कोई आए तो मेरे को बता देना, notice बिजवा देना, यही करा जाता है caveat में, ठीक, कित्ते दिन valid होता है, दो सवाल important इसके बाद inherent power देखिए 151, इसके बाद क्या important है, 151 important है, section 151 और section 152, 153 तीनों बहुत important है, 151, 152, 153, saving of inherent power of court, inherent power का आप मतलब समझते हैं, expressly कुछ नहीं भी लिखा है, तो court कर सकता है, for the ends of justice, nothing in this court shall be deemed to limit or otherwise affect the inherent power of the court, to make such orders as maybe necessary, underline कर लिजे, for the ends of justice or to prevent the abuse of process of law, ends of justice के लिए, या process of law के abuse को रोकने के लिए court कुछ भी कर सकता है, वो भले इसमें ना दिया हो, इस court का कोई भी provision court को अपने इस power से नहीं रोकेगा, restrict नहीं करेगा, यह inherent power किस section में दिया है, ध्यान रखिएगा, 151 में दिया है, ऐसे ही 153 एक provision है, 152 एक provision है, 152 देखिए, amendment of judgment, decrees or order, तो यहां लिखाए, clerical या arithmetic error अगर कोई हो गया है, judgment decree order में, उसको correct किया जा सकता है, that is 152, clerical or arithmetic mistakes in judgments, decrees or orders, or errors arising therein from any accidental slip or omission, may at any time be corrected by the code, either of its own motion, or on the application of any of the parties, ठीक, अपने से भी कर सकता है, party की application से भी, clerical or arithmetic mistake कर सकते है, इसके बाद 153 actually proceeding की बात कर रहा है, कि proceeding में correction आप कर सकते हैं, किसी भी stage में, so 153 देखिए, general power to amend, the court may at any time, and on such term as to cost or otherwise, as it may think fit, underline कर लीजे, amend any defect or error in any proceeding in a suit, and all necessary amendments shall be made for the purpose of determining the real question or issue raised by or depending on such proceeding, अगर real question determined नहीं हो पा रहा है, तो आप proceeding में कोई भी चीज़, कोई भी defect अगर हुआ है, proceeding में, आप उसको amend कर सकते हैं, cost was लगाके, defect आप amend कर सकते हैं, क्योंकि real question in control, वर्सी clear होना चाहिए, नहीं तो प्रोसेडिंग का direction सही नहीं रहता है, इसलिए general power to amend 153 में है, clerical arithmetic amendment 152 में है, और 151 में है inherent power, तीनों section बहुत important है, और इस तरीके से भाई साब आपका खतम होता है CPC, अब जारा एक बार बेरक्ट उठा के आप बिल्कुल देख सकते हैं, सारे section हमने पढ़ लिए, interest वाला section भी मैंने आपको mark कराया था, महां बस की ध्यान रखना, 6% interest लगाया जाता है CPC में बस, बाकी orders में जो जो important थे, वो सारे हमने पढ़े हैं, जो नहीं पढ़े हैं, उन थोड़े concepts भी देखें हैं, और इस तरीके से जैसा मैंने आपसे वादा किया था, कि CPC भी मैं आपको वैसे ही कराऊंगा, जैसे CRPC कराया है, concept भी समझेंगे, direct question भी पढ़ेंगे, overall picture भी समझेंगे, इस पूरे subject की कि ये चल क्या रहा है, and I hope कि वो आपके समझ में आया है, और अगर आगया है, तो आपको पता ही है, आपको करना क्या है, तो वो जरूर करिएगा, कि इस series को CPC के, not only UP का free, उसके बाद भी आप बाती लोगों तक पहुचाएं, कि भाई अगर आपको एक सही जान चाहिए, subject का और easy तरीके से आप सरपढ़ना चाहते हैं, तो इधर आएं, ताकि इसी तरीके से थोड़ा, क्योंकि मैं बिना मतलब के time करता नहीं हूँ, या आप बहुत अच्छे से जाने का हैं, अपन वो नहीं है कि यार, तुम तो बस पढ़ लो, और तुम तो हमें credit भी मत दो, हमें बस याद रखना, अपन मतलब याद नहीं है, याद ब बले मत देना, लाइक कर देना, शेर कर देना, और कमेंट्स कर देना, ठीक, चलिए, थांक्यू सो मच पर जॉइनिंग, गुड़नाइट एवरीवान,